So hello and welcome everyone, welcome to this session. I think आप सभी लोगों को मेरी वॉइस और वीडियो क्लियर होगी। जल्दी से एक बार चैट सेक्शन में कंफर्म करो। सभी लोग आ जाओ यार, फटाफट स्टार्ट करते हैं आज MAHA REVISION। ठीक है, एक तो होता है रिवीजन और एक होता है MAHA REVISION। तो MAHA REVISION में बेसिकली पूरा फर्स्ट टॉपिक से लेके आखिरी टॉपिक तक एक शॉट में पूरा का पूरा फिनिश करते हैं। ठीक है, वैसे तो आज वीकेंड है, ठीक है, आप सोच रहे होगे कि सर वीकेंड वाले दिन तो पार्टी होनी चाहिए, बट यही अपनी पार्टी भाई, जब तक gate का एग्जाम नहीं हो जाता तब तक कॉपी किताब पेन यही सब हमारी पार्टी के कंपोनेंट्स हैं, इसी के साथ हमको पार्टी करनी है। ठीक है, परफेक्ट, बहुत ही बढ़िया। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले बताओ क्या हाल चाल आप लोगों का, कैसी तैयारी चल रही है, फुल लेंथ टेस्ट वगैरह दे रहे हो या नहीं दे रहे हो? ये देखो भाई, गांव तो बसने दो यार। गीतेन ठाकुर पूछ रहे हैं सर कितने घंटे चलेगा? जब तक खत्म नहीं हो जाएगा भाई चलेगा। अप्रॉक्सीमेट मान के चलते हैं कि फाइव टू सिक्स आवर्स के बीच में we should finish it off. ठीक है, पाँच से छः घंटे के बीच में आ, हम इसको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, मगर गांव तो बसने दो भाई, लुटेरे पहले आ गए। देखो एक शॉट में पूरा फिनिश करते हैं। आ, चलिए, तो आप सभी लोग कॉपी पेन लेके बैठे हुए हो, ठीक है, पानी वानी रख लिया बगल में, रेडी हो सभी लोग अगले चार पाँच घंटे के लिए। हर आधे एक घंटे चालीस मिनट के बाद आपको पोमोडोरो टेक्निक के तहत हम लोग रिवीजन, रिलैक्सेशन करते रहेंगे, सो that एक शॉट में पूरा फिनिश कर लें। चलिए एक बार सभी लोग चैट बॉक्स में जल्दी से रेडी लिख दो, शुरू कर देते हैं आज का सेशन। रेडी, चलो तो मैं ऑब्जेक्टिव बताता हूं आज के सेशन का ऑब्जेक्टिव क्या है। देखिए I think आप सभी लोगों ने control system कहीं ना कहीं पे पढ़ ही लिया होगा, शायद बहुत सारे लोगों ने फुल कोर्स किया होगा, बहुत सारे लोगों ने क्रैश कोर्स किया होगा, सब कुछ पढ़ लिया होगा। तो आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज के बारे में, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स के बारे में, जो सिली मिस्टेक्स हो सकती हैं उसके बारे में, और जितने पॉसिबल कवरेज हो सकती है सारी की सारी चीज़ें हम लोग वन बाय वन कवर करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो I think हम लोगों को शुरू कर देना चाहिए, तो <clears throat> शुरू करते हैं यार। ये है आपका control system का MAHA REVISION। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले चैप्टर ब्लॉक डायग्राम और सिग्नल फ्लो ग्राफ के साथ। ठीक है, तो ब्लॉक डायग्राम और सिग्नल फ्लो ग्राफ में कौन-कौन सी वो इंपॉर्टेंट बातें हैं जो हम सभी लोगों को बहुत अच्छी तरीके से याद होनी चाहिए, या फिर हम सभी लोगों को याद होगी जस्ट उसको हमें रिकॉल कर लेना चाहिए। देखिए ब्लॉक डायग्राम रिडक्शन टेक्निक में सबसे पहले हम लोग ये बोलते हैं कि हम किसी भी सिस्टम को ट्रांसफर फंक्शन से रिप्रेजेंट करते हैं और उसी ट्रांसफर फंक्शन को अगर हम एक ब्लॉक लेवल पे रिप्रेजेंट कर दें तो हम बोल देते हैं कि भाई ये ब्लॉक डायग्राम रिप्रेजेंटेशन हो गया। तो बेसिकली जो भी ब्लॉक होता है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, एक सिस्टम रिप्रेजेंट करता है। ब्लॉक के अंदर आप हमेशा क्या लिख सकते हो, सिस्टम का ट्रांसफर फंक्शन आप यहाँ पे लिख सकते हो। ट्रांसफर फंक्शन कैसे कैलकुलेट किया जाता है, ट्रांसफर फंक्शन कैलकुलेट करने के लिए आउटपुट का लाप्लास ट्रांसफॉर्म डिवाइडेड बाई इनपुट का लाप्लास ट्रांसफॉर्म और इनिशियल कंडीशंस को हम लोग जीरो के बराबर पुट कर देते हैं तो हमारा ट्रांसफर फंक्शन कैलकुलेट हो जाता है। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे हमारा ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि हमें बहुत कॉम्प्लेक्स एक ब्लॉक डायग्राम के कनेक्शंस दिए होते हैं। इसमें एक इनपुट का आपका साइन होता है, एक आउटपुट का साइन होता है। तो आप क्या चाहते हो कि ये जो आपका कॉम्प्लेक्स कनेक्शन है ना, इसको कुछ रूल्स लगा के आप रिड्यूस कर दो ताकि ये एक सिंगल ब्लॉक में कन्वर्ट हो जाए। जब भी आप ब्लॉक डायग्राम रिडक्शन टेक्निक लगाते हो तो उसका लॉजिक एक ही होता है कि हमारा आउटपुट चेंज नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो ये जो ब्लॉक डायग्राम रिडक्शन टेक्निक्स होती है ये हमें अलाउ करती हैं या फिर हमको इंकरेज करती है कि आप हमारी टेक्निक्स यूज करिए, हम गारंटी लेते हैं कि आउटपुट में बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। इतनी बात सबको क्लियर है? आइए नोटेशंस वगैरह की बात करते हैं। ठीक है, देखिए जनरली क्या होता है कि control system में हम अपने सिस्टम को जीएस से रिप्रेजेंट करते हैं। एक्चुअली ये सिस्टम का ट्रांसफर फंक्शन होता है, या आप ऐसा बोल सकते हो कि हमने इस सिस्टम को लाप्लास ट्रांसफॉर्म के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया। इनपुट को हम लोग आरटी से रिप्रेजेंट करते हैं टाइम डोमेन में, बट एस डोमेन में आप लाप्लास लेके उसको आरएस कर लेते हो। सिमिलरली आउटपुट आपका सीटी होता है, एस डोमेन में आप CS से रिप्रेजेंट कर लेते हो। तो जो आपका आउटपुट आता है वो हमेशा इनपुट का और सिस्टम के ट्रांसफर फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन होता है, कौन से डोमेन में, लाप्लास ट्रांसफॉर्म में। ठीक है, तो इनपुट का लाप्लास, सिस्टम का एस डोमेन का रिप्रेजेंटेशन मल्टीप्लाई करोगे तो आउटपुट आपको एस डोमेन में मिल जाएगा। यहां से अगर आप सभी लोग इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म कैलकुलेट करोगे तो आप मुझे बता सकते हो क्या, क्या यहां से आपका जो आउटपुट आएगा वो टाइम डोमेन में आ जाएगा? बिल्कुल, है ना। तो अगर हम कभी भी अपने आउटपुट को टाइम डोमेन में कैलकुलेट करना चाहते हैं, आइडिया बहुत सिंपल है कि पहले आप आउटपुट को एस डोमेन में समहाउ कन्वर्ट कर लें या कैलकुलेट कर लें, फिर उसका इनवर्स लाप्लास ट्रांसफॉर्म ले लेंगे तो आपको ये टाइम डोमेन में मिल जाएगा। सिंप्लीफिकेशन के लिए हम लोग क्या करते हैं, जनरली इनपुट को आर से रिप्रेजेंट कर देते हैं, इसको जी से और इसको सी से, है ना। इसको ऐसे बार बार R S, G S, C S नहीं लिखते हैं। तो ये बेसिक नोटेशन हम लोग यूज करते हैं। ठीक है ना, याद आ रही सारी बातें? चलो बहुत ही शानदार। तो नोटेशन वाइज तो हम सभी लोगों को क्लियर हो गया। आइए कुछ बात करते हैं कि जब आप एक ब्लॉक डायग्राम को रिड्यूस कर रहे होगे तो वहां पे आपको कौन-कौन से इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स दिख रहे होंगे। ठीक है, सबसे पहले आपको जो एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट दिख रहा होगा वो दिख रहा होगा समर। समर की बेसिक डेफिनेशन क्या होती है? समर हमेशा आपका एक मल्टी इनपुट, कैसे डिवाइस होता है समर? हमेशा एक multi input and multi output device होता है। ठीक है, तो आउटपुट आपका मल्टी हो सकता है या फिर आउटपुट आपका सिंगल हो सकता है, बट जो इनपुट है वो मल्टी होना चाहिए, दैट इज फॉर श्योर। ठीक है, क्या ये बात सभी लोगों को याद है?
परफेक्ट, है ना। तो मल्टी इनपुट होता है, आउटपुट सिंगल भी हो सकता है, मल्टी भी हो सकता है। तो आइए कुछ समर के बेसिक कंपोनेंट्स देखने की कोशिश करते हैं। समर आपको कैसा दिख रहा होगा, देखिए क्या इस वाले ब्लॉक को आप समर बोल सकते हो। ये देखिए कि यहाँ पे सर्कल बना है, इसके कंपार्टमेंट्स हमने शो कर दिए, चार कंपार्टमेंट्स आपको दिख रहे हैं। इसमें एक एक्स वन इनपुट एंटर करने की कोशिश कर रहा है, एक एक्स टू, आउटपुट आप लिख सकते थे X one plus X two. Similarly अगर आप इस वाले समर ब्लॉक को देखो तो एक्स वन और एक्स टू इसमें एंटर करने की कोशिश कर रहे हैं, ये प्लस ये प्लस, तो यहाँ पे दो आउटपुट्स वो आपको शो कर रहे हैं, एक वाई वन का, सॉरी एक वाई टू और दूसरा भी वाई टू। अगर आप इस वाले आउटपुट की वैल्यू देखो या फिर इस वाले आउटपुट की वैल्यू देखो, क्या आपको दोनों सेम दिख रही है? जल्दी से कंफर्म करेंगे सभी लोग। परफेक्ट परफेक्ट। इस वाले में भी देखो, इस वाले समर में भी चार कंपार्टमेंट्स हम लोगों ने बना रखे हैं, बट यहाँ पे तीन इनपुट सप्लाई हो रहे हैं, एक ये वाला, एक एक्स थ्री, एक एक्स टू। यहाँ पे जो आपको ये वाला ऊपर वाला साइन दिख रहा है, सपोज इसको मैं माइनस कर देता हूँ तो मुझे बताइए आउटपुट क्या आपको X one minus X two plus X three दिख जाएगा? यस। तो समर का बेसिक, अ, रिप्रेजेंटेशन हमको आना चाहिए। समर आपका मल्टी इनपुट सिंगल आउटपुट भी हो सकता है, मल्टी इनपुट मल्टी आउटपुट भी हो सकता है। डन है, जल्दी से डन करो, आगे बढ़ते हैं फिर। सारे पॉइंट्स रिवाइज करेंगे, छोटे से छोटे बड़े से बड़े, ठीक है, सब कुछ हमारे दिमाग में क्विकली रिकॉल होना चाहिए, ठीक है। आइए अब बात करते हैं कि हम किसी समर ब्लॉक को न्यूट्रल कैसे बना सकते हैं। अगर हम किसी भी समर ब्लॉक को न्यूट्रल बनाना चाहते हैं तो उसका क्या तरीका होता है, आप लोग चैट बॉक्स में लिखते भी जाओ, मैं देखता जाऊंगा कि आप लोगों को कितना याद है। तो आप बोलोगे किसी भी समर ब्लॉक को अगर हमें न्यूट्रल बनाना होता है तो हमें उसकी पोलैरिटीज बाहर खींच लेनी चाहिए। जैसे इस समर वाले ब्लॉक के कंपार्टमेंट्स में यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस दिख रहा है, अगर मैं इसको न्यूट्रल बनाना चाहता हूँ तो अंदर इसके जो ये प्लस वाला साइन है इसको मैं बाहर खींचने की कोशिश करूंगा। ये जो प्लस वाला साइन दिख रहा है और ये जो माइनस वाला साइन दिख रहा है, तो प्लस वाले साइन को अगर मैं बाहर खींच के ले आता तो ये वैल्यू आपकी हो जाती प्लस वन और यहाँ पे ये वैल्यू हो जाती माइनस वन। अगर आप नोटिस करें तो इस बार चारों के चारों कंपार्टमेंट्स खाली हो गए। कभी भी समर के अगर चारों के चारों कंपार्टमेंट्स खाली होते हैं तो it is as good as कि आप वहां पे प्लस का साइन भी लिख सकते थे। जैसे अगर मैं यहाँ पे प्लस यहाँ पे प्लस लिख देता तो उससे क्या ही फर्क पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता है ना। तो चाहे तो आप प्लस प्लस लिख दें, यानी कि किसी भी समर को न्यूट्रल बनाने का मतलब होता है कि उसके इनपुट वाले कंपार्टमेंट में समहाउ प्लस का साइन जनरेट कर देना। प्लस का साइन आप तभी जनरेट कर सकते हो जो आप माइनस का साइन वहां से बाहर खींच लो। फायदा क्या होता है समर को न्यूट्रल बनाने का? समर को न्यूट्रल बनाने से का फायदा ये होता है कि अगर आपने समर को न्यूट्रल बनाया तो जब आप ब्लॉक डायग्राम से सिग्नल फ्लो ग्राफ में मैपिंग करते हो तो वहां पे आप अपने समर को सिंपली एक नोड से रिप्रेजेंट कर सकते हो। समर को एक नोड से तभी रिप्रेजेंट किया जा सकता है व्हेन एंड ओनली व्हेन आपका समर न्यूट्रल हो। अगर समर न्यूट्रल नहीं है तो फिर आप उसको डायरेक्टली एक नोड से रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, करोगे भी तो फिर कुछ ना कुछ आंसर में गलती हो जाएगी। डन है, एब्सोल्युटली, है ना, ठीक है। तो बेसिकली हमको समझ आ गया कायदे से, हम अगर सिर्फ इस माइनस को भी बाहर खींच लेते तो यहाँ प्लस यहाँ प्लस हो जाता, तो ये वाला पूरा का पूरा समर न्यूट्रल बन जाता। न्यूट्रल का मतलब जो इनपुट वाले कंपार्टमेंट्स है वहां प्लस का साइन जनरेट करना है। बट एक आदत हमें होती है कि भाई इस प्लस को भी बाहर खींच लेते हैं तो ये प्लस वन हो गया, इस माइनस को भी बाहर खींच लेते हैं ये माइनस वन हो गया, तो ये आपका एक न्यूट्रल समर बन गया। डन है, ये आपका कैसे समर बन गया?
न्यूट्रल समर। परफेक्ट। चलो आगे बढ़ा जाए। चलो देखो यहाँ पे ये जो न्यूट्रल समर बनाने का यहाँ पे प्रोसेस लिखा हुआ है, क्या ये बिल्कुल ठीक है? क्या इसमें तीन इनपुट्स एंटर कर रहे थे? जरा ध्यान से देखने की कोशिश करिए, क्या यहाँ पे तीन इनपुट्स आपको एंटर करते हुए दिखाई दे रहे थे? ये देखिए, पहला यहाँ से देखिए, दूसरा यहाँ से देखिए, तीसरा, है ना। यहाँ पे भी माइनस था, माइनस था, तो इस माइनस को भी आप बाहर ड्रैग करोगे, इसको भी, इसको भी, तो इवेंचुअली अगर आप नोटिस करो तो देखो एक माइनस वन का ब्लॉक यहाँ दिख रहा होगा, एक माइनस वन का ब्लॉक यहाँ पर और एक माइनस वन का ब्लॉक यहाँ पर, और ये जो समर है ये आपका एक न्यूट्रल समर की कैटेगरी में चला गया, ठीक है। तो ये किस कैटेगरी में चला गया? न्यूट्रल समर, है ना। जो इसके इनपुट वाले कंपार्टमेंट्स थे, अगर आप वहां पे प्लस वन प्लस वन भी लिख देते तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता। ओके, बात समझ आ गई सबको? क्लियर, बहुत ही बढ़िया। I think हम लोगों को आगे बढ़ना चाहिए। परफेक्ट। तो देखो वही चीज़ मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था, जैसे अगर इस समर को देखो मैंने न्यूट्रल बना दिया, I think सभी को दिख रहा होगा। इस बार देखो प्लस वाले साइन को बाहर ड्रैग नहीं किया, माइनस वाले को बाहर, इस माइनस वाले को बाहर ड्रैग किया, तो ये समर हमारा न्यूट्रल बन गया। जैसे ही समर न्यूट्रल बना ना, आप देखिए आपने इसको सिंपली एक नोड से रिप्रेजेंट कर दिया। तो ये एक बड़ा छोटा सा पॉइंट होता है जो एग्जाम में जल्दीबाजी में, हड़बड़ी में हम कभी-कभी गलती कर देते हैं। हमेशा याद रखिए यार, इस बात को बार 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 मैं रिपीट कर रहा हूँ, समर को नोड से तभी आप रिप्रेजेंट कर सकते हो जब समर न्यूट्रल हो, ठीक है। ये बात बिठा लो दिमाग में, घुस गए बिल्कुल दिलो दिमाग तक ये बात, जल्दी बताइए। इंपॉर्टेंट पॉइंट का रनिंग नोट्स लेते हुए चलेंगे, ठीक है। ऐसे हाथ जोड़ के बैठ के मैराथन सेशन अटेंड नहीं करेंगे, ऐसे हाथ जोड़ के नहीं करना। चेयर टेबल पे आप होपफुली आप लोग बैठे होगे, एक रनिंग नोट्स लेते हुए चल रहे होगे, ठीक है। सारी चीज़ें नोट नहीं करनी है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रहा हूँ उसका रनिंग नोट्स आप लोग लेते हुए चलेंगे, तो उससे क्या होगा ना, बेह-, बेहतर आपका और मेरा कोऑर्डिनेशन बनेगा और आप ज़्यादा लंबे समय तक कॉन्सेंट्रेट कर पाओगे, ठीक है। हाथ पे हाथ धर के बैठोगे तो चीज़ें आप कोरिलेट नहीं कर पाओगे, ठीक है। चलो, तो हम लोग क्या पढ़ रहे थे, हम लोग देख रहे थे कि ब्लॉक डायग्राम के केस में, ब्लॉक, ब्लॉक डायग्राम के केस में आ, <laughs> ये देखो आ, आ गए लोग, कुछ सर थोड़ा और फास्ट चलो, थोड़ा फास्ट होगा, कुछ लोग बोलेंगे थोड़ा स्लो चलो। तो भाई पहले ये क्लियर कर लेते हैं कि टीचर कौन है और स्टूडेंट कौन है। मैं तो यार इस फिराक से आया था कि शायद मैं टीचर हूँ और आप लोग स्टूडेंट हो, तो क्या करें, या तो आप ही लोग बता दो कैसे कैसे पढ़ाना है, या तो फिर मैं अपने हिसाब से पढ़ा लूँ। पहले तो भाई इस पर हम लोग एक सहमति जता लेते हैं, जल्दी बताओ कौन टीचर और कौन स्टूडेंट है, एक बार इसको जल्दी से क्लियर कर लेते हैं। मैं टीचर हूँ, ये मान रहे हो आप लोग? सभी लोग इस बात पे अग्री कर रहे हैं कि चलो दिल पे पत्थर रख के इसे ही मान लेते हैं सर, कम से कम तीन चार घंटे के लिए आप टीचर हो, ठीक है। तो जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ शांति से सुनते हुए चलो सारी बातें, ठीक है। सुनना इंपॉर्टेंट है। अब फास्ट पढ़ाने का मतलब क्या होगा कि कोई टॉपिक मैं छोड़ दूंगा बीच में, उसका कोई लॉजिक नहीं, ठीक है। जैसे चार घंटे वैसे ही साढ़े चार घंटे, कोई ज़्यादा फर्क तो पड़ेगा नहीं, ओके। चलो आ जाएगी स्पीड धीरे धीरे, इंजन गर्म होने में टाइम लगता है ना भाई। ट्रेन में आप बैठते हो वंदे भारत में तो तुरंत थोड़ी भागने लगता है, थोड़ा डिस्कशन होता है, थोड़ा आप लोग भी आपका भी इंजन थोड़ा गर्म होगा, मेरा भी, फिर उसके बाद स्पीड पकड़ेंगे अभी, ठीक है। चलो टेक ऑफ पॉइंट। तो हम लोग क्या पढ़ रहे थे? हाँ, हम लोग क्या पढ़ रहे थे कि अगर एक पूरा ब्लॉक डायग्राम दे रखा है उसमें कौन-कौन से कंपोनेंट्स दिखते हैं। तो समर वाला कंपोनेंट हमें क्लियर हो गया। दूसरा आपको दिखता है take off point. Take off point के भाई जल्दी से चैट बॉक्स में डेफिनेशन बता दो। क्या टेक ऑफ पॉइंट में ये पक्की बात है कि हमेशा इनपुट सिंगल होगा? आई थिंक यस, है ना, हमेशा सिंगल इनपुट होगा और आउटपुट मल्टी होना चाहिए, मल्टी आउटपुट होना चाहिए, तभी उसको हम टेक ऑफ पॉइंट बोल पाएंगे, अदरवाइज तो फिर वो टेक ऑफ पॉइंट नहीं कहलाएगा। यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे नोट्स दे रखे हैं, फटाफट एक बार जल्दी से आइडेंटिफाई करके बता दो कि कौन-कौन सा टेक ऑफ पॉइंट है और कौन-कौन सा समर पॉइंट है। जैसे कि अगर मैं इस वाले पॉइंट की बात करता, इस वाले पॉइंट की अगर मैं बात करता तो यहाँ पे देखो एक एरो घुस रहा है और बाकी दो एरोस बाहर निकल रहे हैं, तो दो वाला तो हमारा हो गया टेक ऑफ, ठीक है। चलिए तीन वाले पॉइंट के बारे में फटाफट बताइए, तीन वाला पॉइंट क्या होगा? देखिए यहाँ पे आपके दो एरोज एंटर कर रहे थे तो जाहिर सी बात है ये आपका हो गया समर, हो गया ना समर, ठीक है, परफेक्ट। वन वाला बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। तो आप बोलोगे सर अगर वन वाला जानना चाहते हो तो ये जो नीचे वाला पाथ दिख रहा है इसकी डायरेक्शन बताइए। तो चलिए इसकी डायरेक्शन मैं आपको ऐसे असाइन कर देता हूँ। अब मुझे बताइए कि क्या इसकी डायरेक्शन असाइन करने से दो वाले की डेफिनेशन पे भी इंपैक्ट आएगा? एब्सोल्युटली। अगर मैं इसकी डायरेक्शन डिफाइन कर देता ना तो फिर ये दो वाला टेक ऑफ नहीं रह जाता, बल्कि दो वाला आपको समर बोलना पड़ता, और जो आपका वन वाला था फर्स्ट वाला वो आपका क्या हो जाता, फर्स्ट वाला आपका फिर टेक ऑफ हो जाता। बात समझ आ गई सभी लोगों को, ठीक है, परफेक्ट परफेक्ट। आगे बढ़ा जाए, चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और पॉइंट्स की चर्चा करना शुरू करते हैं। ये देखिए जो हम लोगों ने पढ़ा उसको जल्दी से मैंने समराइज कर दिया। समिंग नोड है तो इनपुट जो है वो मोर देन वन, अ, या फिर ग्रेटर देन और इक्वल टू टू होना चाहिए। मोर देन वन का मतलब हो गया दो या दो से ज़्यादा, और आउटपुट हमेशा मल्टीपल हो सकता है, इस केस में कोई इशू नहीं है। बट टेक ऑफ के केस में इनपुट हमेशा आपका कैसा होना चाहिए, इनपुट हमेशा आपका वन होना चाहिए एंड आउटपुट हमेशा मल्टीपल होना चाहिए। ओके, चलिए ये टेबल भी हमारी क्लियर हो गई। I think this is well and good, अच्छा चल रहा है, सारी चीज़ें हम लोगों को याद है। चलो अब मैं आप लोगों को कुछ रूल्स बताता हूँ, ठीक है, क्या-क्या रूल्स हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं रिडक्शन के लिए। तो उसके लिए जल्दी से एक छोटी सी कहानी सुन लो, उसके बाद उस रूल्स को मैं आप लोगों से एज अ क्वेश्चन पूछ लूंगा, वो क्वेश्चन आप लोग मुझे बता देना, ठीक है। देखिए हम क्या करते हैं, तीन अलग-अलग कंपोनेंट्स को फिक्स करते हैं। एक होता है गेन ब्लॉक, एक होता है समर और एक होता है टेक ऑफ पॉइंट, है ना। तो इनके कॉम्बिनेशन आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, बस आप एक बार कहानी सुन लो, आपको ये हमेशा याद हो जाएगा, ठीक है। देखिए तो पहला जो कॉम्बिनेशन मैं लेके चल रहा हूं ना, उसमें मैं क्या कर रहा हूं, सिर्फ समर को और गेन ब्लॉक को मैं आपस में रिलेट करने की कोशिश कर रहा हूं। तीन अपने पास है कंपोनेंट, टेक ऑफ है, समर है, गेन है। पहले केस में मैं किसको किसको रिलेट करने की कोशिश कर रहा हूं, समर को और फॉरवर्ड गेन को मैं रिलेट करने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए अगर आप समर की बात कर रहे हो, टेक ऑफ की बात कर रहे हो और गेन की बात कर रहे हो। तो इन तीनों में जो गेन होता है ना, वो राजा आदमी होता है। राजा का मतलब हो गया वो अपनी जगह से नहीं हिलेगा। गेन अगर कहीं पे है तो आपको वो उस गेन को कहीं भी शिफ्ट नहीं कर सकते हो। अगर गेन और समर का कॉम्बिनेशन है तो समर उस गेन के पीछे जाएगा या फिर समर उस गेन के आगे आएगा। गेन राजा आदमी है, वो बिल्कुल नहीं हिलेगा, बोलेगा भाई समर अगर तुमको आगे जाना है या पीछे जाना है तुम अपने हिसाब से समझो, मैं नहीं हिलने वाला हूँ। ठीक है, तो समर, अ, गे-, अ, स-, गेन की कैरेक्टरिस्टिक सबको समझ में आ गई, बोलिए। ठीक है, गेन की कैरेक्टरिस्टिक आई थिंक सबको समझ में आ गई। दूसरा मैं आपको एक टेक ऑफ की कैरेक्टरिस्टिक बताता हूँ। टेक ऑफ जो होता है ना, दुबला पतला होता है ना, बस एक लाइन ही तो खींचते हो। जनरली आप लोग देखोगे कि जो बहुत दुबले पतले लोग होते हैं बड़े चिड़चिड़े टाइप के होते हैं, है ना, क्योंकि खाते पीते रहते हैं मगर वो शरीर में लगता नहीं है। तो टेक ऑफ जो होता है ना, वो थोड़ा सा चिड़चिड़ा आदमी होता है, वो हमेशा उल्टी खोपड़ी का होता है, उल्टा काम करता है हमेशा। अगर आप ये दो कैरेक्टरिस्टिक्स याद रखते हो ना, तो आप देखो ये सारी चीज़ें आप रिलेट कर पाओगे। देखो यहाँ पे समर था, यहाँ पे गेन था, ये तो हिलेगा नहीं, यानी कि समर को ही आपको उठा के आगे लेके आना पड़ेगा। भाई राजा से आप आगे जा रहे होगे तो फिर आपको इसकी स्ट्रेंथ बढ़ानी पड़ेगी ना, ऐसे थोड़ी इसके आगे निकल जाओगे। <laughs> कोई बोल रहा है मोदी जी, मोदी जी भी मान सकते हो, मोदी जी ये नहीं जाएँगे, ठीक है। ये आप इनके आगे जाने की कोशिश कर रहे हो, जो आप इसके आगे जाने की कोशिश कर रहे होगे तो ये जो एक्स वन है इसमें जो घुस रहा था ये तो सीधा जी को हिट कर देगा, तो आपको ये दूसरा वाला जो इनपुट था ना इसकी स्ट्रेंथ बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि आप इससे आगे जाने की कोशिश कर रहे थे ना, तो इस वाले टर्मिनल पे आप एक जी का गेन इंट्रोड्यूस कर देना। आई थिंक अब अगर ये लॉजिक से हम याद करें तो शायद हमें कभी भूलने की नौबत नहीं आएगी, है ना। गेन अपना राजा आदमी, आपको उसके आगे लेके जाना है, तो दूसरे वाले इनपुट की आपको ताकत बढ़ानी पड़ेगी, अदरवाइज आप कैसे आगे जा सकते हो। डन है, याद हो गया ये, याद हो गया, बहुत ही बढ़िया। इसका दूसरा वाला देखो, ये देखो, ये समर, ये गेन, गेन राजा आदमी हिलने से रहा, ये अभी ये नहीं हिलेगा। अब आप इसको पीछे लेके जा रहे हो, भाई इसके पीछे अगर आप इसको लेके जा रहे हो तो एक्स वन जो जी में एंटर कर रहा था इसी में एंटर कर जाएगा, और ये अपनी स्ट्रेंथ थोड़ी बहुत कम भी कर सकता है, ठीक है। इसके पीछे जा रहे हैं तो थोड़ा हल्के हो लेते हैं, तो इसका यहाँ पे इस टर्मिनल पे वन बाई जी का गेन इंट्रोड्यूस हो जाएगा। तो केस ए केस बी में कोई भी एक अगर केस हमको याद है, है ना, तो दूसरा तो अपने आप ही याद हो जाएगा, समझे। हाँ, ये, ये तो भाई राजा आदमी, ये तो कभी हिल नहीं सकता, ठीक है। पहला पॉइंट सबको क्लियर हो गया। सेकंड पॉइंट पे चलें भाई साहब, आइए सेकंड पॉइंट पे चलते हैं। अब सेकंड पॉइंट में कॉम्बिनेशन बनाते हैं ब्लॉक का, ब्लॉक डायग्राम का, मतलब गेन का और टेक ऑफ पॉइंट का। अब देखना यहाँ पे चिड़चिड़ा आदमी आ जाएगा, ये देखो, ये gain take off point, take off point को मैं थोड़ा सा हैवी कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए टेक ऑफ पॉइंट है ना, अब ये टेक ऑफ पॉइंट है, है ना। ये गेन तो हिलेगा नहीं, बोलेगा भाई तुमको आगे जाना है तुम जाओ, है दुबला पतला, दिख रहा है आपको कितना दुबला पतला चिड़चिड़ा आदमी, इसको आप आगे लेके जाओगे उल्टा काम करेगा, उल्टी खोपड़ी का है, इसको आप आगे लेके जाओगे तो ये अपनी स्ट्रेंथ कम करने के बजाय यहाँ पे वन बाई जी का गेन लगा देगा। चाहो तो आप चेक कर लो, जैसे आप इसको आगे लेके आ रहे हो ये अपने टर्मिनल पे वन बाई जी का गेन लगा दे रहा है, उल्टी खोपड़ी का आदमी उल्टा काम करेगा ये, ठीक है। वैसे तो नॉर्मल, नॉर्मल, लॉजिक यही हम लोगों को लगना चाहिए, नॉर्मल लॉजिक शायद हम लोगों को यही लगना चाहिए कि अगर आप राजा से आगे जा रहे हो तो ज़्यादा ताकत होनी चाहिए ना, मगर ये उल्टा आदमी है तो यहाँ पे वन बाई जी का गेन मिल जाएगा। अच्छा, यहाँ से लॉजिकली आप मुझे खुद सोच के बताइए, ये टेक ऑफ पॉइंट और गेन का कॉम्बिनेशन है, गेन तो हिलेगा नहीं, इस टेक ऑफ पॉइंट को अगर आप पीछे खींच के लेके आओगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये राजा आदमी है, आपको जनरली लग रहा होगा कि इसकी ताकत कम होगी, मगर नहीं, टेक ऑफ पॉइंट है, चिड़चिड़ा आदमी, ये फिर वापस क्या करेगा, सेम गेन के साथ पीछे ट्रांसफर हो जाएगा। डन है, याद रखेंगे ये बात सभी लोग। ओके, तो अब गेन और टेक ऑफ वाला पॉइंट बहुत अच्छे से क्लियर हो गया भाई। टेक ऑफ को आगे लेके जाओगे उल्टा ही काम करेगा, है ना, तो वहां पे वन बाई जी का गेन, पीछे लेके आओगे उल्टा ही काम करेगा, जी का गेन अपने टर्मिनल पे लगा देगा। क्लियर है? चलिए, तो इसको भी याद रखिएगा, याद रखिएगा। कभी-कभी एक आधा नंबर का क्वेश्चन डायरेक्ट इसी पे आ जाता है, ठीक है, एक आधा नंबर का क्वेश्चन डायरेक्ट इसी पे आ जाता है। हालांकि जैसे मैंने बताया कि अगर आपको नहीं भी याद है तो आपको अल्टीमेटली एक ही चीज़ मेक श्योर करनी है कि ये y1 और y2 की वैल्यू ना चेंज होने पाए। y1 की वैल्यू है gx, y2 की वैल्यू है x, तो यहाँ पे भी y1 आपका gx आना चाहिए और y2 x आना चाहिए, है ना। लॉजिक ये है, लॉजिक आपका यही है कि भाई आपको y1 और y2 की वैल्यू सेम लेके आनी। अगर ये y2 यहाँ पे x है और y1 यहाँ पे gx है ना, तो यहाँ पे भी सेम चीज़ होना चाहिए था। y1 आपको gx मिल रहा होगा, y2 x मिल रहा होगा, है ना। तो कभी-कभी हम लोग मैथमेटिक्स से भी क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे, बट अगर डायरेक्टली याद है तब तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। आइए अगला वाला केस देखते हैं, ये भी मैं आपको याद करवाने की कोशिश करता हूं, जरा ध्यान से देखिए। इसमें इस बार हम लोग समर और टेक ऑफ का कॉम्बिनेशन ले रहे हैं, दिख रहा है सभी को, समर और टेक ऑफ, है ना। समर और टेक ऑफ में हमेशा समर का जो, अ, प-, प-, प्रेफरेंस होता है वो ज़्यादा होता है, टेक ऑफ इसके आगे जाएगा। एक चीज़ मैं आपको समझाता हूँ, जरा ध्यान से देखिएगा। जब आप इस टेक ऑफ को आगे लेके आ रहे थे गेन के, तो देखो क्या टेक ऑफ के रास्ते में गेन आया था, वन बाई जी जी जो भी आया था उससे मुझे फर्क नहीं पड़ रहा है, बट हाँ गेन आया था, है ना। यहाँ पे भी देखो टेक ऑफ को आप पीछे लेके गए थे तो टेक ऑफ के रास्ते में आपको गेन दिख रहा होगा। बिल्कुल सेम चीज समर के साथ होती है। अगर आप इस टेक ऑफ को उठा के आगे लेके आओगे ना तो टेक ऑफ के रास्ते में एक समर आ जाएगा, क्योंकि आप समर से आगे उसको लेके जा रहे हो, समझे मेरी बात को। तो अगर आप इस टेक ऑफ को उठा के समर के आगे लेके आ रहे हो ना, तो देखो चाहे तो इसके रास्ते में ही ये समर आ गया, दिख रहा है आप सभी लोगों को। अब बताइए टेक ऑफ को जो आप आगे लेके जा रहे हो तो क्या होना चाहिए। जैसा मैंने बताया कि दुबला पतला चिड़चिड़ा आदमी, तो एक इनपुट तो इसका इमीडिएटली क्लियर हो। मैं आपको ना एक दूसरा डायग्राम यहाँ पे बना के दिखाता हूँ, उससे थोड़ी ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी, ठीक है, उससे ना ज़्यादा क्लैरिटी। इसमें इसने डायरेक्ट सामने कनेक्ट कर दिया, सामने के बजाय ना इसको नीचे कनेक्ट करते हैं। ये भी ठीक है, ये गलत नहीं है, ये भी ठीक है। ये देखो प्लस माइनस प्लस, ठीक है। इसके बाद फिर मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूँगा, ठीक है। ये आपका एक्स वन एंटर हो रहा था, ठीक है, और ये वाई वन था, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये आपका एक्स टू था। देखिए आपने इसको ऐसे ही रहने दिया ना, इस वाले को तो आपने छेड़ा ही नहीं। X one X two Y one जो आपका आ रहा था, X one plus X two, इसमें तो भाई कुछ भी आपने चेंज नहीं करा, ठीक है। अब इस टेक ऑफ को उठा के आप आगे लेके जा रहे थे, टेक ऑफ को जैसे ही आप आगे लेके गए तो इसी के रास्ते में एक समर डाल दो, डाल सकते हो समर, यहाँ पे प्लस, और इस समर का जो आउटपुट आएगा वो हम बोल रहे हैं वाई टू हो जाएगा। तो बस एक ही चीज़ आप देखा करो, एक ही चीज़ देखा करो, जैसे आप इस टेक ऑफ को आगे लेके जा रहे हो ना, आपका खुद पता आपको चल रहा है इसका एक इनपुट ये है, दूसरा इनपुट आपको कहाँ से मिलेगा, उसके लिए इस समर का दूसरा इनपुट देख लिया करो। ये एक्स टू आपको दिख रहा था, कौन से साइन के साथ, प्लस, टेक ऑफ को आगे लेके जा रहे थे तो यहाँ माइनस करके आप एक्स टू लगा देना। उल्टा काम करता है ना, टेक ऑफ आगे लेके जाओगे उल्टा ही काम करेगा। क्लियर है मेरे भाई, समझ आ गई ये बात सभी को? तो कुछ इसमें याद करने वाली बात ही नहीं, आप इसको आगे लेके आओगे, इसके रास्ते में समर डाल दो। समर का एक इनपुट ऑलरेडी फिक्स्ड है कि हाँ भाई प्लस ही आने वाला है। दूसरा इनपुट आप पिछले वाले समर का देख लो, एक्स टू था, आगे लेके जाओगे उल्टा काम हमेशा करेगा, ये सीधा काम टेक ऑफ कर ही नहीं सकता, ये प्लस था तो इसको माइनस कर लो, दैट्स इट. क्लियर, परफेक्ट, बहुत ही शानदार। चलो अब देखो सिमिलर लॉजिक से, सिमिलर लॉजिक से ये वाला चीज़ भी आप बना सकते हो। जैसे मान लो इस वाले टेक ऑफ को अगर आप पीछे लेके जाओगे तो देखो इसी के रास्ते में एक समर इंट्रोड्यूस हो गया, एक इनपुट तो इस समर का ऑलरेडी फिक्स्ड है, दूसरे इनपुट के लिए आप इसके पास गए, ये प्लस था तो इसने भी प्लस ले लिया, चेक कर लो, ठीक है। तो देखो हमेशा ना ऐसे दो दो के कॉम्बिनेशंस में क्लब कर लिया करो, ये छह रूल्स आपको याद होने चाहिए। पहले वाले में हम लोगों ने क्लब किया था एक गेन के ब्लॉक को और एक समर को, दूसरे वाले में हम लोगों ने फिक्स किया था एक गेन के ब्लॉक को और एक टेक ऑफ को, थर्ड वाले में समर और टेक ऑफ को हमने आपस में फिक्स कर दिया, है ना। टेक ऑफ की एक खासियत होती है कि अगर टेक ऑफ को आप, अ, ब्लॉक के आगे लेके जाओगे गेन के आगे तो रास्ते में गेन आ जाएगा, समर के आगे लेके जाओगे रास्ते में समर आ जाएगा। हाँ, इससे कभी कभार मैचिंग वाले क्वेश्चंस आ जाते हैं, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है। टेस्ट सीरीज वगैरह में भी एक दो क्वेश्चंस मैंने आप लोगों को दिए थे, तो आ जाते हैं बेसिक क्वेश्चंस एक आधा नंबर में। आ, आपको रूल अगर याद है अच्छी बात है, नहीं याद है तो आउटपुट सेम रखने की कोशिश करिए। जल्दी से आप लोगों से एक एक क्वेश्चन पूछ लें, बताओगे भाई? बोलो, चलो फटाफट बता लो, दो तीन क्वेश्चंस मैं पूछ लेता हूँ तो जल्दी से हमें ये सारी चीजें रिकॉल हो जाएगी। चलिए बताइए, अगर मान लीजिए आपके पास एक गेन का ब्लॉक है और एक समर का ब्लॉक है, ठीक है, मैं समर के ब्लॉक को गेन के पीछे लेके जा रहा हूं तो समर के ब्लॉक के दूसरे इनपुट में क्या इंट्रोड्यूस हो जाएगा, फटाफट बताएँगे सभी लोग। गेन की वैल्यू जी मान लो, हाँ कुछ भी करो आउटपुट सेम आना चाहिए बस। कुल मिला जुला के घूम फिर के बात यही है कि बहुत ही बढ़िया, one by G, one by G, one by G आना चाहिए। शानदार, बहुत ही बढ़िया, परफेक्ट। चलो अगला बताओ, अगला बताओ। सपोज हमारे पास एक समर है और उसके पीछे एक टेक ऑफ लगा हुआ है, ठीक है। उस टेक ऑफ को अगर मैं आगे लेके गया तो टेक ऑफ के रास्ते में एक समर आ जाएगा। उस समर का इनपुट बताओ क्या होना चाहिए। अगर पहले समर का एक इनपुट एक्स टू है तो इधर क्या लगना चाहिए, प्लस एक्स टू या minus X two? Minus X two, बहुत ही बढ़िया, ठीक है, शानदार, ठीक है। तो बस इतनी बात आप अपने दिमाग में रखना, बाकी तो फिर आउटपुट सेम आने के लिए आप जज कर सकते हो हाँ क्या करना है, बट रूल्स भी याद रखिएगा, रूल्स भी याद रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं, गेन और दो गेन्स अगर आपस में पैरेलली कनेक्टेड हैं तो कैसे पता चलेगा कि ये पैरेलल कनेक्शन है? बड़ा आसान होता है। पैरेलल कनेक्शन के लिए सबसे पहली चीज आपको ये देखना चाहिए कि पैरेलल है किन दो नोड्स के बीच में। अच्छा आप मुझे बताइए, नेटवर्क्स में जब आप पैरेलल सीरीज पढ़ते हो तो पहले नोड फिक्स कर लेते हो ना भाई कि इन दो नोड्स के बीच में मैं डिसाइड करने वाला हूँ कि कौन से रजिस्टर्स पैरेलल में है कौन से सीरीज में। सिमिलर तरीके से यहाँ पे भी होता है, पहले नोड फिक्स करो कि जैसे आपने नोड फिक्स कर दिया एक्स और वाई, उसके बाद आपने देखा कि ये एक्स और वाई के बीच में ये दोनों जो गेन्स कनेक्टेड हैं, इसमें ऊपर वाला जो गेन आपको दिख रहा है क्या इसका डायरेक्शन ऑफ फ्लो एक्स से वाई की तरफ है? एब्सोल्युटली। नीचे वाले गेन का डायरेक्शन ऑफ फ्लो एक्स से वाई की तरफ है? एब्सोल्युटली। और क्या ये दोनों एक कॉमन समर पे आके ऐड या सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं, है ना? तो इस केस में अगर मैं अपना आउटपुट लिखता तो देखो क्या बहुत आसान है, मैं आउटपुट ऐसा कुछ लिख देता, minus plus G one plus minus G two. यहाँ पे माइनस ऊपर प्लस नीचे था, यहाँ पे प्लस ऊपर माइनस नीचे था, उसके हिसाब से मैंने लिख दिया। तो हमेशा जो इक्विवेलेंट आप प्लेस करते हो ना, पैरेलल का इक्विवेलेंट जो आप प्लेस करते हो भाई, वो हमेशा इस एक्स और वाई के बीच में ही प्लेस करोगे। समझ गया मेरी बात को? ऐसा नहीं कि आपने कहीं पे भी प्लेस कर दिया। सबसे पहले नोड फिक्स कर लिया करो कि किन दो के बीच में मैं चर्चा करना चाहता हूँ, ठीक है। तो minus plus G one plus minus G two, ये है इसके हालात। क्लियर? तो पैरेलल में एडिशन भी हो सकता है, सब्ट्रैक्शन भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि पैरेलल का मतलब ऐड ही करोगे, वो डिपेंड करता है कि समर ने कौन-कौन से ब्लॉक्स यूज करे हुए हैं। Okay perfect. Gains connected in cascade, cascade में अगर ये गेन्स कनेक्टेड हैं तो मुझे बता सकते हो इसका इक्विवेलेंट गेन कितना आ जाएगा? तो आप बोलोगे कि हाँ सर ये तो बता सकते हैं। यहाँ से देखिए हमने आर लगा दिया, यहाँ से हमको सी मिल गया, तो जो इसका इक्विवेलेंट गेन आ जाएगा वो जी वन जी टू आ जाएगा। इसमें कौन सी बड़ी बात भाई, इसका equivalent gain G one G two आ जाएगा। अब एक छोटा सा कंसेप्ट हम लोगों ने सीखा था कि कैस्केडिंग में आप गेन्स को मल्टीप्लाई तभी कर सकते हो जब लोडिंग इफेक्ट को हम जीरो कंसिडर करके चलते हैं, मान के चलते हैं कि भाई आई की वैल्यू जो है यहाँ पे जीरो, एक सिस्टम दूसरे सिस्टम को लोड नहीं कर रहा है या फिर जो करंट है वो यहाँ तक जीरो जा रही है। मान लीजिए अगर एक करंट नॉन जीरो होता तो हम डायरेक्टली गेन्स को मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, बट control system में ब्लॉक डायग्राम के केसेस में हम लोडिंग इफेक्ट को नेग्लिजिबल मान के चलते हैं, तो कैस्केडिंग में डायरेक्टली हम गेन्स को मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। फीडबैक, चलो बताओ फटाफट बताओ यहां से सी बाई आर क्या हो जाएगा?
फीडबैक आपने कैसे देखा, आर यहाँ पे आया, ये प्लस ये माइनस, ठीक है। तो सी बाई आर यहाँ से आपको मिल जाएगा G upon one plus G H. Actually ये सारे के सारे एस डोमेन पैरामीटर्स हैं, G S upon one plus G S H S हमको लिखना चाहिए था, बट ठीक है, हमने स्टार्टिंग में बोल दिया कि भाई कहीं पे भी अगर जी एच लिखा हुआ, this is the function of S, this is also function of S, this is also function of S, ये भी सारे एस का फंक्शन है, तो हम बार बार उसको नहीं लिख रहे हैं, नोटेशन हमारे थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हो जा रहे हैं। एट द सेम टाइम आप जब भी इस समर का आउटपुट देखते हैं, यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको बड़ी आसानी से दिख रहा होगा कि एक आपका आर आ रहा है, दूसरा सी आ रहा है। अगर ये दोनों सब्ट्रैक्ट होते हैं, यहाँ पे स्पेसिफिकली अगर नेगेटिव का साइन होता है तो यहाँ पे जो सिग्नल आता है उसको हम एरर सिग्नल की संज्ञा दे सकते हैं, एरर सिग्नल उसको बोल सकते हैं। ओके, क्लियर एवरीवन? ठीक है, ऐसे फीडबैक को जनरली हम क्या बोलते हैं, नेगेटिव फीडबैक। तो ऐसे फीडबैक को क्या बोला जाता है, नेगेटिव फीडबैक, ठीक है, निगेटिव फीडबैक, जो कि <clears throat> आप हमेशा देते हो अपने टीचर्स का। टीचर कितना भी अच्छा पढ़ाए और फीडबैक फॉर्म आपके पास आता है तो आप सोचते हो अच्छा कंट्रोल का टीचर है, चलो नेगेटिव फीडबैक ही दे देते हैं इसको, बोल रहा था बड़ा स्टेबल होता है, देखते हैं क्या करेगा उसके बाद, ठीक है। तो वो अलग-अलग चीज़ें होती है भाई दोनों, समझे। ये देखिए, इसका बताइए कौन सा फीडबैक है ये, सी बाई आर की वैल्यू बताइए। सी बाई आर हो जाएगा G upon one minus G H, है ना। यहाँ पे अगर आप नोटिस करें ये आर और ये सी एच, इसमें सिम, ये मैंने सी लिखा था क्या, इसको सी एच कर लो, दिस इज सी एच, ठीक है। तो आर और सी एच यहाँ पे जुड़ रहे हैं, तो यहाँ पे जो आपको सिग्नल मिलेगा ना उसको मिक्सिंग या मिक्सर बोलते हैं या मिक्स्ड सिग्नल बोलते हैं, ठीक है। एंड, uh, ऐसे फीडबैक को क्या बोलते हो आप, पॉजिटिव फीडबैक, ठीक है, पॉजिटिव फीडबैक ऐसे सिस्टम्स को बोला जाता है। आगे बढ़े, बहुत ही बढ़िया। देखिए ऐसे क्वेश्चंस को आप कैसे डील करोगे, जहाँ यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस है, नीचे वाले माइनस में तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, यहाँ माइनस हो प्लस हो हम हैंडल कर लेंगे। यहाँ पे कभी माइनस आ जाए ना तो आप इसको बाहर खींच लिया करो। देखिए मैंने इस माइनस को बाहर खींचा तो आप मुझे बताओ क्या ये इफेक्टिवली एक नेगेटिव फीडबैक का सिस्टम बन जाएगा? भाई फीडबैक तो अभी भी नेगेटिव है, बस इसमें क्या हो रहा है, ये माइनस वन का गेन जैसे ही बाहर आपको मिला तो यहाँ पे एक डब्बा माइनस वन का बन गया। अब इफेक्टिवली ये दोनों कैस्केड में आ गए, तो सी बाई आर को हम सिंपली लिख सकते थे minus G upon one plus G H. बताइए याद आ रही सारी बातें, सब कुछ हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है, सारे पॉइंट डिस्कस करेंगे भाई, एक भी पॉइंट क्लास में छोड़ेंगे नहीं, ठीक है, भले ही वो कितना भी ऑब्वियस पॉइंट हो, भले ही कितना छोटा पॉइंट हो, डिस्कस सारे पॉइंट्स करने हैं हमको, ठीक है। अरे बोलो, आज तो वीकेंड है ना भाई, परफेक्ट, बहुत ही शानदार। आगे बढ़ा जाए, चलो यहाँ पे बताना भाई, यहाँ पे बताओ क्या हो जाएगा, चलो फटाफट बताओ। क्या यहाँ पे जैसे ही माइनस को आप बाहर निकालोगे, ये प्लस ये प्लस, तो इफेक्टिवली एक पॉजिटिव फीडबैक का सिस्टम बना, एब्सोल्युटली। इसको लिख दोगे आप G upon one minus G H, minus one आपका बाहर बैठा हुआ है, तो क्या सी बाई आर हमारा minus G upon one minus G H हो जाता है ऐसे केसेस में? बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। Problem solving technique, block diagram के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कौन सी टेक्निक्स हम लोग यूज करते थे, आपको याद है? चलिए उनको टेक्निक्स को क्विकली मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ, क्विकली मैं रिवाइज करवा देता हूँ। सबसे पहले जब भी कोई ब्लॉक डायग्राम दिखता है आपको, तो पूरे ब्लॉक डायग्राम में आप स्कैन करते हो अपनी पैनी नज़र से कि कहीं पे कोई कॉमन नोड तो नहीं है। जैसे मान लो अगर यहाँ पे मुझको एक कॉमन नोड दिख गया, common node generally take off के फॉर्म में ही होता है। देखिए एक इनपुट और एक से ज़्यादा आउटपुट। जैसे ही आपको यहाँ पे कॉमन नोड मिलता है, आप इसको हमेशा दो पैरेलल पाथ्स में ब्रेक कर देते हो। दो पैरेलल पाथ्स में ब्रेक करने का मतलब क्या हो गया कि आप एक पाथ यहाँ से लेके आओगे जो वाया एच टू, जो वाया एच टू इसमें एंटर कर रहा था। दूसरा पाथ भी आप यहीं से लेके आओगे जो वाया एच टू एच वन इसमें एंटर करने की कोशिश कर रहा होगा। समझे मेरी बात को? हाँ, एस एफ जी तो लगा ही सकते हो, बट बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं वहां पे एस एफ जी भी हम क्यों लगाएंगे? मतलब ऑब्वियसली आप मुझे खुद से बताओ यार, क्यों आप एस एफ जी यहाँ पे लगाना चाहोगे? अगर ये आपका डायरेक्ट एक लाइन में क्वेश्चन सॉल्व हो रहा होगा, है ना, तो क्यों एस एफ जी लगाएंगे? तो क्या होता क्या है, इसको दो पैरेलल पाथ्स में ब्रेक कर लेते हैं। देखो मैंने ठीक किया, यहाँ से देखो एक पैरेलल पाथ एच टू के थ्रू यहाँ से कनेक्ट कर दिया, और दूसरा पैरेलल पाथ हम लोगों ने via H two as well as H one यहाँ से कनेक्ट कर दिया। चेक करो, तो बेसिकली इसको आपने दो पैरेलल पाथ्स में ब्रेक कर दिया है, ठीक है ना, बहुत ही बढ़िया। तो ये था problem solving technique number one. इसके बाद जनरली फिर आप पूरे पूरे डायग्राम को स्कैन करिए। अगर मान लीजिए आपको कहीं पे तीन इनपुट का समर दिखता है तो आप उसको हमेशा दो दो इनपुट समर्स में ब्रेक कर सकते हो, ठीक है। हर एक तीन इनपुट समर को एज सुन एज पॉसिबल दो दो इनपुट समर्स में ब्रेक करने की कोशिश करें। जैसे आपको ये दिख रहा है तो आपको आउटपुट पता है X one plus X two minus X three आएगा, आप इसको दो समर्स में ब्रेक कर लीजिए। कर दिया आपने दो समर्स में ब्रेक, ठीक है। चलो ध्यान से सुनो, अगर आप इसको दो समर्स में ब्रेक कर चुके हो ना, तो कभी-कभार क्या होता है कि हम रिस्पेक्टिव इनपुट्स को भी चेंज कर सकते हैं। देखिए अल्टीमेटली y हमको क्या चाहिए, x one plus X two minus X three. तो यहां से अगर आप y सेम लाना चाहते हो तो क्या आप इस एक्स टू को और इस एक्स थ्री को स्विच कर सकते हो? हमेशा याद रखिए जब भी आप इनपुट्स को स्विच करते हैं तो उस पर्टिकुलर टाइम पे आपको इनपुट पोलैरिटी के साथ स्विच करना चाहिए। मतलब अगर आप इस एक्स थ्री को उठा के यहाँ ले जा रहे हो तो इसकी ये नेगेटिव वाली पोलैरिटी भी आगे लेके जाना, अगर आप इस एक्स टू को उठा के यहाँ पे ला रहे हो ना तो ये पॉजिटिव वाली पोलैरिटी भी लेके आना। तो मैं स्टेटमेंट बोलता हूं, उस पर थोड़ा गौर करिए मैं क्या बोल रहा हूं। Every three input summers can always be written as two, two input summers and their respective inputs can be changed with proper polarity. जो भी पोलैरिटी उसके साथ आप उनको स्विच कर सकते हैं, ठीक है। तो सेकंड वाला पॉइंट याद हुआ सभी को? याद आया?
बहुत ही बढ़िया यार, मजा आ गया। इसमें देखो, इसके अलावा क्या बोल रहा है, मान लीजिए आपको किसी क्वेश्चन में ना दो इनपुट समर्स दिख रहे हैं, बट वो बहुत दूर दूर हैं, है ना, दो इनपुट समर्स थोड़ा आगे पीछे हैं, तो आप उसको रिजॉल्व करने के लिए क्या कर सकते हो, दोनों समर्स को हमेशा बैक टू बैक लाने की कोशिश किया करो, समर्स को हमेशा एक दूसरे के पास लाने की कोशिश किया करो। जब आप समर्स को एक दूसरे के पास लेके आते हो तो देखिए फिर ये दो समर्स हो गए ना, दो दो इनपुट समर्स, अगर नीडेड है तो इनके इनपुट्स को आप रिस्पेक्टिव पोलैरिटी के साथ चेंज कर दीजिए। तो सेकंड में बोल रहा है कि थ्री इनपुट समर को दो दो इनपुट में ब्रेक करो, और मान लो किसी क्वेश्चन में दो दो इनपुट समर्स ऑलरेडी प्रेजेंट हैं, कहीं पे दूर दूर प्रेजेंट है, उनको पास पास लाएँ, और अगर ऐसा लग रहा है कि उनके रिस्पेक्टिव इनपुट चेंज करने से हमारा जो डायग्राम है वो सिंपल हो जाएगा, तो आप ऐसा कर सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। ओके, चलिए, तो ये तीन पॉइंट्स थे जो आप लोगों को याद रखना चाहिए ब्लॉक डायग्राम जब भी आप रिड्यूस कर रहे हो तो। फाइन, आगे बढ़ें, चर्चा आगे बढ़ाई जाए। चलो आगे बढ़ाते हैं, बात करते हैं हम लोग जितने भी सिस्टम्स अभी तक डिस्कस हुए वो सारे single input single output systems थे। आइए अब डिस्कस करते हैं हम लोग multi input multi output systems. मुझे बताइए multi input multi output systems के केस में क्या हम कभी भी ट्रांसफर फंक्शन कैलकुलेट कर सकते हैं? Absolutely no. ट्रांसफर फंक्शन का जो पैरामीटर होता है वो हमेशा डिफाइन होता है single input single output systems के लिए। तो जब multi input multi output systems होते हैं तो वहां पे आप नेट आउटपुट की बात करते हैं। जैसे आप यहाँ पे कोई ट्रांसफर फंक्शन नहीं निकाल सकते। भाई ट्रांसफर फंक्शन क्या होगा, C one by R one होगा कि C one by R two होगा कि C three by R three होगा, हमें क्या पता इसमें क्या होगा, है ना, we don't know anything about this, बताइए, नहीं कैलकुलेट कर सकते। बट क्या आप इसमें सी वन की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो? तीन आउटपुट है ना, तो सपोज अगर मेरी नज़र इस पे है अभी कि मैं इसको कैलकुलेट करना चाहता हूँ, ठीक है, इस पे है मेरी नज़र, मैं इसको कैलकुलेट करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, एक बार मैं इस आर वन को एक्टिवेट करूंगा, इन दोनों को डीएक्टिवेट करूंगा और देखूंगा सी वन की क्या वैल्यू मुझे मिल रही है। फिर उसके बाद मैं आर टू को एक्टिवेट करूंगा, इन दोनों को डीएक्टिवेट करूंगा और देखूंगा सी वन की वैल्यू क्या मिल रही है। फिर इस आर थ्री को एक्टिवेट करूंगा, इसको इसको डीएक्टिवेट करूंगा, फिर देखूंगा मुझे सी वन की वैल्यू क्या मिल रही है। यही मेरा इफेक्टिव आउटपुट हो जाएगा। क्या इसी प्रिंसिपल को आप लोग सुपरपोजिशन प्रिंसिपल बोलते हो कि अगर किसी सिस्टम में एक से ज़्यादा सप्लाई प्रेजेंट है तो एक supply at a time activated रखोगे, उसका इंपैक्ट देखोगे आउटपुट पे क्या जा रहा है और उस आउटपुट को आप लिख लोगे सी वन टी। उसके बाद फिर दूसरे इनपुट को आप एक्टिवेट करोगे, देखोगे आउटपुट पे उसका इंपैक्ट क्या जा रहा है, उस आउटपुट को लिख दोगे C two T. At the same time फिर से किसी तीसरे इनपुट को एक्टिवेट करोगे, देखोगे आउटपुट पे उसका क्या इंपैक्ट जा रहा है, उसको आप लिख दोगे, अ, सी थ्री टी और फिर इन तीनों, इन दोनों को आपस में एडअप कर दोगे। क्लियर है?
ओके, चलो जैसे मान लो अगर मैं यहाँ पर एक दूसरा ब्लॉक डायग्राम बना के देता हूँ, देखिए एक ऐसा ब्लॉक डायग्राम बना के देता हूँ आपको जिसमें तीन इनपुट है और एक ही आउटपुट है। तो अभी देखना अगली स्लाइड पे जो मैंने लिखा हुआ है क्या वो ठीक है? देखो ये मैंने बोल दिया आर वन, ये are to और ये आर थ्री, ठीक है। और यहाँ पर एक ही आउटपुट हम लोग बोल रहे हैं सी। ऑब्वियसली ये आपका multi input single output system, transfer function define नहीं होगा जब तक सिस्टम आपका सिंगल इनपुट सिंगल आउटपुट नहीं होगा। तो आप मुझे बताइए यहाँ पे कैसे कैलकुलेशन करेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ। पहले ये डायग्राम देख लो, I think सभी को डायग्राम दिख रहा है अच्छी तरीके से, जरा देखिए, जरा देखिए इसमें बताइए क्या सबसे पहले हम लोग C one S by R one S calculate करेंगे? C one S by R one S जब कैलकुलेट करोगे तो are to भी जीरो होगा, आर थ्री भी जीरो होगा, और सपोज मैं इसकी वैल्यू रख देता हूं, जो भी आ रहा है इसको मैं बोल देता हूं एच वन एस, करेक्ट। फिर आप क्या करोगे, क्या आप C one S by R two S calculate कर सकते थे? देखो आपने दूसरे वाले इनपुट को एक्टिवेट किया, R one zero R three zero, इसका नाम रख दिया एच टू एस। इसको जरा देखिए गौर से, ये क्या लिखा हुआ है यहाँ पे चेक करिए, क्या यहाँ पे आपको दिख रहा है C one by R three, R three के करस्पॉन्डिंग कैलकुलेट किया आर वन भी जीरो, are to भी जीरो, एस थ्री एस। तो ये तीनों ट्रांसफर फंक्शन नहीं है ना, ये ट्रांसफर फंक्शन है ना ये ट्रांसफर फंक्शन है ना ये ट्रांसफर फंक्शन है। जनरली इनको बोलते हैं हम लोग रेशियो पैरामीटर्स, है ना, दीज आर रेशियो पैरामीटर्स। तो इस केस में आप कैलकुलेट क्या कर सकते हो, आप सी वन की नेट वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो। कैसे? C one S will be R one S into H one S, R two S into H two S, R three S into H three S, और तीनों को आपस में एडअप कर दोगे। देखिए क्या यहाँ पे नेट आउटपुट आप हमेशा कैलकुलेट कर सकते हो? बिल्कुल। तो मल्टी इनपुट सिंगल आउटपुट के केसेस में आप हमेशा नेट आउटपुट कैलकुलेट कर सकते हो। Concept of transfer function is generally invalid in this case. Okay, ठीक है, शानदार। चलो बताओ, कुछ क्वेश्चंस हैं बेसिक वाले, फटाफट आप इनका आंसर बता दो, बीच बीच में कुछ क्वेश्चंस भी आते रहेंगे, ठीक है, सो that बिल्कुल सेशन मोनोटोनस ना हो जाए। हाँ, बट बेसिक क्वेश्चंस आएंगे जो आपने पढ़ा है ना, उसी के बेसिस पे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। चलिए बताइए, transfer function of a system is defined as Laplace transform of step response, Laplace transform of sinusoidal input, Laplace transform of ramp response, या फिर Laplace transform of impulse response. तो आप बोलोगे सर इंपल्स रिस्पॉन्स होता है एच टी, एच टी का जैसे ही आप लाप्लास ट्रांसफॉर्म कैलकुलेट करते हैं तो आपको मिल जाता है एच एस, विच मीन्स कि जो लाप्लास ट्रांसफॉर्म आना चाहिए इंपल्स रिस्पॉन्स का, वही होना चाहिए था हमारे सिस्टम का ट्रांसफर फंक्शन। ओके, ठीक है, चलो ये क्वेश्चन देखो, इसका आंसर बता दो यार, क्या आना चाहिए इस क्वेश्चन का आंसर। फाइन, इसका बताओ, in above block diagram what is the representation of the symbol G. G को यहाँ पे क्या बोलोगे अगर ये पूरा का पूरा सिंबल आपको दिख रहा है तो? तो आप बोलोगे सर बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, जी जो है यहाँ पे ये आपका रिप्रेजेंट करता है ओपन लूप गेन। क्या रिप्रेजेंट करता है? Open loop gain. Transfer function कर नहीं सकता है, क्लोज लूप गेन हो नहीं सकता है। ओके, आ, बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस का स्कोप तो नहीं है यार, ऑब्वियसली I think आप लोग भी लिमिटेशन समझते होगे। अगर हर टॉपिक पे बहुत सारे क्वेश्चंस करवाने लगेंगे तब तो फिर <clears throat> तब तो फिर कब है पेपर? चार तारीख को, पाँच को पेपर कब आपका gate का? पाँच तारीख को? तो भाई समझ गए, फिर वो दो हज़ार चौबीस वाली बात हो जाएगी, ठीक है, ओके। और और मुझे लगता है कि हम लोगों ने क्रैश कोर्स में बहुत सारे क्वेश्चन किए हैं भाई, बहुत सारे, ऑलमोस्ट मैंने फुल कोर्स ही करवा दिया था, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट, है ना, ठीक है। एडमिट कार्ड वगैरह कर लिया आप लोगों ने पूरा डाउनलोड सब कुछ? आ, वो क्या बोलते हैं उसको यार, आ, आता है ना वो जिसमें आप लोग सारा कॉपी पेन सब कुछ रख लेते हो, तो वो अभी अभी से कर लेना भाई, ठीक है। एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना, सेंटर के बारे में सर्च कर लेना, सब कुछ पूरा पावर पैक्ड रखना, तीन चार दिन पहले करने की कोशिश मत करना, ओके। सब कराएँगे भाई, कंट्रोलर कंपनसेटर सब होगा, ठीक है। अब अगला चैप्टर स्टार्ट होने से पहले यार, जैसा कि हमारा हमारा एक विधि विधान होता है, थोड़ा सा ब्रेक लो, पानी पियो, जल्दी से रिलैक्स कर लो, दिमाग तक ऑक्सीजन पहुंचाओ, ठीक है। पोमोडोरो भाई आपको पूछ रहे हैं, मेरे बगल में ही बैठे हुए हैं चेयर पे, बोल रहे हैं बच्चों को मेरा नाम बताओ। तो पोमोडोरो टेक्निक क्या बोलता है कि भाई काम धाम कुछ मत करो, सिर्फ आराम करते रहो, पाँच मिनट पढ़ो, पचपन मिनट आराम करो। हालाँकि वो इस चीज़ से इस चीज़ से ये नहीं बताता कि इससे आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, वो बोलता है बस ये करते रहो, ठीक है। रिजल्ट कुछ वो नहीं बताता, रिजल्ट अच्छा होगा ख़राब होगा क्या होगा, ओके। चलो हो गए रेडी सभी लोग, रिलैक्स हो गए, ब्लॉक डायग्राम याद आ गया सब कुछ ए टू जेड, ठीक है। चलिए अब अगला डिस्कशन स्टार्ट करते हैं सिग्नल फ्लो ग्राफ का। क्या होता है signal flow graph? Signal flow graph actually एक ऐसी टेक्निक होती है जिसमें हम लोग पूरे के पूरे पूरे के पूरे ब्लॉक डायग्राम को एक ग्राफ में कन्वर्ट कर देते हैं, है ना। और ऐसा दावा किया जाता है कि अगर आपने पूरे के पूरे ब्लॉक डायग्राम को एक सिग्नल फ्लो ग्राफ में कन्वर्ट किया तो आप सिग्नल फ्लो ग्राफ में भी सर्टेन प्रिंसिपल्स लगा के ट्रांसफर फंक्शन निकाल सकते हो। यानी ब्लॉक डायग्राम रिडक्शन करो या फिर सिग्नल फ्लो ग्राफ यूज करो, आप ट्रांसफर फंक्शन कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले बताइए गेन ब्लॉक को आप लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हो, बोलते जाओ भाई, ठीक है, थोड़ा थोड़ा आपको ही बोलना पड़ेगा, नहीं तो फिर <laughs> नहीं तो फिर ऐसा ना हो कि मैं ही बोलता रह जाऊँ और आप सो जाएं। तो बोलते रहिए, इन्वॉल्व रहिए, सो that हम लोग पूरा सेशन कंप्लीट कर पाएँ। ये देखिए, तो हम इसको सिंपली किससे रिप्रेजेंट कर देते हैं, एरो से रिप्रेजेंट कर देते हैं, उसके ऊपर जी लिख देते हैं कि भाई आर से लेके आप सी तक जा रहे हो ना, तो रास्ते में जी का गेन आपको फेस करना पड़ेगा। पोटेंशियल कैसे लिखते हो सिग्नल फ्लो ग्राफ में? सपोज मुझे सी का पोटेंशियल लिखना है, तो सी का पोटेंशियल मैं कैसे लिखूंगा? आप बोलोगे अच्छा इस नोड का पोटेंशियल लिखना चाहते हो, एक काम करो इसके पिछले वाले नोड पे चले जाओ, इसका पोटेंशियल कितना था आर, रास्ते का गेन कितना था जी, तो सी की वैल्यू हो जाती सिंपली आर जी, करेक्ट है।
परफेक्ट, बहुत ही बढ़िया। जरा बताइए समर ब्लॉक को आप कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो सिग्नल फ्लो ग्राफ के रूल्स के मुताबिक? तो आप बोलोगे सर देखिए समर को पहले एक काम करिए, बना लीजिए न्यूट्रल और उसके बाद उसको एक नोड से रिप्रेजेंट कर दीजिए, काम खत्म करिए। जैसे अगर मुझे इस गिवन सिस्टम को, इस गिवन ब्लॉक डायग्राम को अगर मुझे रिप्रेजेंट करना होता एक सिग्नल फ्लो ग्राफ में, तो मैं ये नेगेटिव का साइन बाहर निकालता, यहाँ से नेगेटिव का साइन बाहर निकालता, इस समर को रिप्रेजेंट कर देता एक नोड से। देखिए क्या एक्जैक्टली सेम फिलोसफी मैंने यहाँ पे फॉलो करी, ये समर अब एक नोड से रिप्रेजेंटेड हो गया और ये माइनस वन माइनस वन का गेन यहाँ से बाहर निकलने लगे, ठीक है। तो समर को आप हमेशा नोड से एक रिप्रेजेंट कर सकते हैं, प्रोवाइडेड वो न्यूट्रल। बहुत ही बढ़िया यार, शानदार। आगे बढ़ा जाए, चलो अब कुछ बेसिक चीजों की आप लोगों से चर्चा कर लेते हैं। Take off point, take off point को हमेशा एक नोड से रिप्रेजेंट कर दो। टेक ऑफ पॉइंट को ना हमेशा एक नोड से रिप्रेजेंट किया जाता है। बहुत सारे लोग इसमें कुछ थ्योरी भी डेवलप करते हैं, बहुत सारे लोकल ऑथर किताबों में लिखा होता है कि अगर आपका जो टेक ऑफ पॉइंट है वो समर के पहले है तो टेक ऑफ पॉइंट और समर को एक ही नोट से रिप्रेजेंट कर देना, अगर टेक ऑफ पॉइंट समर के बाद है तो दोनों को अलग अलग नोट से रिप्रेजेंट कर, कर देना। बट मैं क्या बोलता हूँ कि ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं भाई, कहीं पर भी टेक ऑफ दिखे उसको एक अलग से नोट दे दो। समझे मेरी बात को? तो ये फालतू के रूल्स हम नहीं याद कर रहे हैं। टेक ऑफ पॉइंट आपका समर के पहले आता है, समर के बाद आता है, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, ठीक है। हालाँकि आप चाहो तो कर सकते हो सिंगल नोट से रिप्रेजेंट, थोड़ा सा छोटा हो जाएगा सिस्टम, बट इतना याद रहेगा नहीं, तो जाहिर सी बात हम इसको यूज नहीं कर रहे हैं। ओके, देखो यहाँ पे कुछ नोट यहाँ पे लिखा हुआ उसने कि समर को आप हमेशा एक सिंगल नोट से रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। टेक ऑफ पॉइंट को आप हमेशा एक सिंगल नोट से रिप्रेजेंट कर सकते हो। और यहाँ पे देखो वही लिखा हुआ है कि समर के बाद टेक ऑफ आ रहा है तो सिंगल नोट से रिप्रेजेंट कर सकते हो या डबल नोट से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, ठीक है। तो हम डबल वाले ही ले लेंगे ना, याद इतना कौन रखेगा, ठीक है, परफेक्ट। और अगर आपका जो टेक ऑफ पॉइंट आ रहा है वो समर से पहले आ रहा है तो समर को और टेक ऑफ को अलग अलग नोट देना पड़ेगा, इसको वन इसको टू, ठीक है, बट हम इसको भी वन टू दे देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके एवरीवन, ठीक है। चलो अब एक काम करो, आ जाते हैं हम लोग इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस पे। बहुत सारी इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हमने यहाँ पे पढ़ी थी, एक एक करके सारी डेफिनेशंस मैं आपसे ही पूछता पूछ, पूछता जाता हूँ और आपको समझाता भी जाता हूँ, ठीक है। पहला हमारा डिबेट हुआ था input node versus initial node के बीच में। तो सबसे पहले आप मुझे बताइए इनपुट नोड क्या होता है। तो आप बोलोगे सर देखिए इनपुट नोड बड़ा सिंपल होता है। इनपुट नोड उसी नोड को बोला जा सकता है जहाँ से सिर्फ और सिर्फ strictly and strictly outgoing branches हो। अगर ब्रांचेस उसमें इनकमिंग है फिर हम उसको इनपुट नोड नहीं बोल सकते। यानी कि किसी भी एसएफजी का जो पहला नोड होता है, सबसे पहला नोड होता है, वो या तो इनिशियल नोड हो सकता है या तो इनपुट नोड हो सकता है। जो सबसे पहला नोड होता है वो आप इनपुट नोड तभी बोल सकते हो जब उससे सारी ब्रांचेस आउटगोइंग दिख रही हो। अगर उसमें एक भी ब्रांच इंटर कर रही है तो पहले नोड को आप जनरली इनिशियल नोड बोल देते हो, है ना। तो देखिए इनिशियल नोड भी क्या होता है, पहला नोड होता है। This is also the first node, very first node in the SFG, but this may have incoming as well as outgoing branches, ठीक है ना।
I hope this definition is very very clear to everyone और सबको ये याद है कि हम लोगों ने इस पर इतना जोर क्यों दिया था इनपुट नोड और इनिशियल नोड पे। कोई बताएगा इस पर इतना जोर क्यों देते थे कि इनपुट नोड क्या है, इनिशियल नोड क्या है? क्योंकि थोड़ी देर में अभी आएंगे एक भाई साहब जिनका नाम है मैशन, ठीक है। मैशन गेन फॉर्मूला जनरली अगर आप किसी से पूछोगे कि भाई किस लिए यूज़ किया जाता है, तो लोग बोलते हैं कि मैशन गेन फार्मूला यूज़ किया जाता है ट्रांसफर फंक्शन कैलकुलेट करने के लिए। मैंने बोला था कि ऐसा कोई स्टेटमेंट हम अपनी क्लास में नहीं देते। मैशन गेन फार्मूला एक ऐसा फार्मूला होता है जो दो नोड्स का रेशियो कैलकुलेट करने के लिए यूज़ किया जाता है, दो नोड्स के पोटेंशियल का रेशियो कैलकुलेट करने के लिए यूज़ किया जाता है, और ये आप तभी अप्लाई कर सकते हो, तभी यूज़ कर सकते हो जब उसमें ऊपर वाला नोड, तो कोई भी नोड हो it does not matter, but नीचे वाला नोड स्ट्रिक्टली एंड स्ट्रिक्टली क्या होना चाहिए, इनपुट नोड होना चाहिए, तभी मैशन का फॉर्मूला वहां पे लगता है, अदरवाइज फॉर्मूला इनवैलिड हो जाता है। ओके डन है, I think it is perfect. चलो जल्दी से एक बार ये वाला डिस्कशन भी रिकॉल कर लेते हैं, जल्दी से ये वाला डिस्कशन रिकॉल कर लेते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये था आर, ये जी, ये सी। मुझे बताओ क्या ये आर आपका इनपुट नोड है? आप बोलोगे हाँ, यहाँ से सिर्फ आउटगोइंग ब्रांचेस है, इसमें कोई दो राय नहीं। क्या मैं इसको पकड़ के पीछे खींच सकता था? बिल्कुल। तो आप बोलोगे सर इसको पीछे खींचो, बट एक बात हमेशा याद रखना, उसका नाम हमेशा एक्स रख देना, आर मत रख देना। तो हमने इसको पकड़ के पीछे ड्रैग किया, इसका नाम एक्स रख दिया। मुझे बता सकते हो जैसे आपने ये ड्रैगिंग करी, क्या अभी ये आर आपका इनपुट नोड नहीं रह गया? नहीं, क्योंकि इसमें एक ब्रांच एंटर भी करने लगी। क्या एक्स आपका इनपुट नोड हो गया? बिल्कुल। क्या एक्स और आर के बीच में आप रिलेशन लिख सकते थे? बिल्कुल लिख सकते हैं। एक्स और आर के बीच में रिलेशन आ जाएगा आर इक्वल टू एक्स। ये हम लोगों ने पोटेंशियल वाले फॉर्मूले से कैलकुलेट करके लिख दिया। क्लियर है? चलिए एक बार जल्दी से इसको देखिए, यहाँ पे देखिए, ये जो आपका आर वाला नोड है, क्या इसको आप इनपुट नोड बोल सकते थे? यहाँ पे नहीं बोल सकते थे। क्यों? क्योंकि ये ब्रांच तो आउटगोइंग है, बट यहाँ से ये जो सेल्फ लूप है ये खुद इसमें घुसने की कोशिश कर रहा है। तो this R is not an input node, rather it is an initial node. ठीक है, चलिए अब मुझे बताइए क्या यहाँ पे इनपुट नोड बनाया जा सकता है? आप बोलोगे बिल्कुल। इसको पकड़ के पीछे खींचते हैं। पकड़ के जैसे आपने इसको पीछे खींचा तो यहाँ पे जो भी नोड आएगा, हमने शुरू से आदत डाल रखी है कि भाई इस नोड की वैल्यू एक्स ही लिखेंगे, इसका नाम एक्स रखेंगे और कुछ नहीं रखेंगे। तो हमने इसका नाम जैसे ही यहाँ पे एक्स रखा, आप मुझे बता सकते थे इस एक्स और आर के बीच में एक्चुअल रिलेशन क्या है? तो आर पे खड़े हो जाइए, आर का मतलब R will be X into one plus R into H, दिख रहा है सभी को? तो इस केस में आर एक्स के बराबर नहीं आया। तो हम तो ये बात कहीं ना कहीं एक्सेप्ट कर ही चुके हैं भाई कि जो हमारा बैकवर्ड ड्रैगिंग होता है, this may और may not result in the same potential. हो सकता है पोटेंशियल सेम हो, हो सकता है पोटेंशियल डिफरेंट हो। ओके क्लियर? चलो वही सारे लॉजिक्स यहाँ पे भी हैं, फटाफट एक बार कंफर्म करते जाओ सभी लोग। बस मैं आपसे पूछता जाता हूँ, ठीक है, पूछता क्या जाता हूँ, बताता जाता हूँ, बस आप लोग देखते जाओ। देखो ये आर आपका इनपुट नोड नहीं है, ये इनिशियल नोड है। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक आउटगोइंग ब्रांच है और एक इनकमिंग ब्रांच है। क्या इसको पकड़ के पीछे खींच सकते थे? बिल्कुल खींच सकते थे। पीछे खींचा, वैल्यू एक्स पुट कर दी। What will be this R? This will be X into one plus C into H. Check करेंगे और बताएँगे। अब आर आपका क्या हो गया, अभी भी इनिशियल नोड है, but this X can be called as your input node. ठीक है, चलो ठीक है, इस केस में भी देखते हैं, ये जो आपको दिख रहा है क्या ये एक इनपुट नोड है? बिल्कुल नहीं। अगर आप नोटिस करेंगे तो एक ब्रांच इसमें एंटर करने की कोशिश कर रही थी और ये खुद भी घूम के अपने अंदर एंटर करने की कोशिश कर रहा है। So obviously in this case also this R is initial node and it is not an input node. तो अगर मैं इसको पकड़ के पीछे खींचता तो इसका पोटेंशियल एक्स हो जाता, X can be called as input node, और आर और एक्स के बीच में रिलेशन आप बड़ी आसानी से लिख सकते थे, R will be X minus C H plus R H one. Check करो, ठीक है, याद आ गया सारा discussion input node initial node वाला, बहुत ही शानदार, परफेक्ट परफेक्ट। ठीक है, आगे बढ़ो। आउटपुट नोड क्या होता है? आउटपुट नोड वो नोड होता है जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इनकमिंग ब्रांचेस आनी चाहिए। आउटपुट एक ऐसा नोड होता है ना जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इनकमिंग ब्रांचेस आनी चाहिए। बट ये डेफिनेशन कोई बहुत स्ट्रिक्ट डेफिनेशन नहीं है। जैसे ये भी हमारा आउटपुट नोड है ना, बट कहाँ इसमें सिर्फ और सिर्फ इनकमिंग ब्रांचेस, यहाँ से एक ब्रांच निकल के भी जा रही है, एक एंटर भी कर रही है। तो जनरली हम बोलते हैं किसी भी एसएफजी का जो सबसे लास्ट नोड होता है, किसी भी एसएफजी का जो सबसे लास्ट नोड होता है ना, उसी को हम बोलते हैं आउटपुट नोड, है ना। मान लीजिए कि अगर, मान लीजिए कि अगर हम इस डेफिनेशन को सेटिस्फाई करवाना ही चाहते हैं तो हम क्या करते हैं, इसी सी वाले नोड को आगे की तरफ खींच देते हैं, ठीक है, फॉरवर्ड ड्रैगिंग। मैंने आप लोगों को एक कंसेप्ट बताया था कि जो फॉरवर्ड ड्रैगिंग होता है, this always results in the same potential. अगर आप फॉरवर्ड ड्रैगिंग कर रहे हो, जैसे मान लो हमने इस सी को फॉरवर्ड ड्रैग कर लिया और जेड पे पहुँचा दिया, तो देखो क्या जेड और सी का पोटेंशियल हमेशा सेम आएगा? बिल्कुल, है ना। तो अगर मान लो कोई अड़ गया, ठीक है, बिल्कुल बात आ गई इस बात पे कि यार इस सवाल का जवाब देना ही पड़ेगा बेस्ड ऑन द डेफिनेशन, तो आप डेफिनेशन के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो उसको। आप बोल सकते हो कि ठीक है भाई, अगर जानना चाहते हो कि आउटपुट नोड है और वहाँ पे सिर्फ इनकमिंग ब्रांच होनी चाहिए, तो जो लास्ट नोड है उसको आप फॉरवर्ड ड्रैग कर लो, आपकी ये भी मनोकामना पूरी हो जाएगी। ओके, ठीक है, चलिए अब भाई ये दोनों स्टेटमेंट्स जिसको कि मैंने बोला था गोल्डन और डायमंड स्टेटमेंट, ठीक है, चलो बताओ, चेक करो, एक एक स्टार दोनों पे लगा दिया मैंने। क्या ये स्टेटमेंट सही लिखे हुए? Backward dragging may or may not result in the same potential, but forward dragging always results in the same potential. ठीक है, सेम पोटेंशियल, ओके, ठीक है, चलो आगे बढ़े। चलो तो हम लोगों ने इनपुट नोड की डेफिनेशन देख ली, इनिशियल नोड की डेफिनेशन देख ली और एट द सेम टाइम हम सभी लोगों ने आउटपुट नोड की डेफिनेशन देख ली। अब जरा बात करते हैं फॉरवर्ड पाथ की। फॉरवर्ड पाथ क्या होता है, चलो जरा देखते जाओ। आप बोलोगे it is the path connecting first node to the last node, generally input node to the output node. Direction हमेशा किधर से किधर की तरफ होगा, इनपुट से आउटपुट की तरफ। Any node should not be traverse twice. जब भी आप फॉरवर्ड पाथ की बात कर रहे हो ना, तो कोई नोड दो बार ट्रैवर्स नहीं हो सकता भाई साहब। ऐसा नहीं हो सकता कि आप किसी नोड को दो बार ट्रैवर्स कर लें। विच मीन्स, विच मीन्स जो फॉरवर्ड पाथ होगा it should never be in the loop form, ठीक है, लूप के फॉर्म में नहीं हो सकता। ओके, ठीक है, क्या ये कॉन्सेप्ट आपकी शादी करवा देगा? नहीं भाई, ऐसा नहीं है। शादी तो ऊपर वाला करवाता है ना। हो सकता है कि जिसको ये कंसेप्ट नहीं भी आता हो उसकी शादी आपसे पहले हो जाए, समझे? और उसी से हो जाए जिससे आप करना चाहते थे। तो इस भुलावे में मत रहो कि ये आपकी शादी का, हाँ नौकरी दिलवा देगा, नौकरी दिलवा देगा, बाकी आपके ऊपर है, उसके बाद आप क्या करवा पाते हो। ओके, नौकरी दिलवा देगा, ये पक्की बात। ठीक, चलो फॉरवर्ड पाथ की डेफिनेशन सबको क्लियर हुई। आइए जरा देखते हैं, देखते हैं लूप क्या होता है। It is the path which originates and ends at the same node. जिस नोड से निकले उसी नोड पे खत्म हो जाए, ठीक है। At the same time generally दो टाइप के, अ, लूप्स होते हैं, एक होता है आपका सेल्फ लूप और एक आपका होता है नॉन सेल्फ लूप, ठीक है। नॉन सेल्फ लूप, ये देखिए ऐसा। और जाहिर सी बात है अगर आप लूप की बात कर रहे हो भाई तो ये पहला नोड छोड़ के बाकी सारे नोड को तो ट्रैवर्स करेगा ही ना, तो केवल फर्स्ट नोड ऐसा होना चाहिए जो दो बार ट्रैवर्स होना चाहिए, ठीक है। All the other nodes, nodes must be traversed only once, ठीक है। तो लूप वगैरह की डेफिनेशन तो आपको क्लियर, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। हाँ चलो अब बताओ मेशन गेन फॉर्मूले पे आते हैं, ठीक है। मेशन गेन फॉर्मूले पे आते हैं और यहाँ से कुछ कंक्लूजन्स देखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले बताओ मेशन गेन फार्मूला यूज़ किस लिए किया जाता है। मेशन गेन फार्मूला यूज़ किया जाता है कैलकुलेट करने के लिए ratio of two node potential, दो नोड्स के पोटेंशियल के लिए यूज़ किया जाता है पोटेंशियल, ठीक है। सपोज मैं लिख देता हूँ ऐसा कुछ। Okay, so this can be any node, output हो सकता है, इंटरमीडिएट हो सकता है, कुछ भी, but this has to be strictly and strictly input node, ठीक है। तो ऐसा जनरली कैलकुलेट करने, यू, अ, कैलकुलेट करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ऑब्वियसली यहाँ से फिर ट्रांसफर फंक्शन भी कैलकुलेट कर सकते थे आप सी बाई आर करके, अगर आपका सी क्या है, आउटपुट नोड है, और आर क्या है, इनपुट नोड है। तो पहले इसने लिमिटेशन बता दी कि मैं इन्हीं दोनों का रेशियो कैलकुलेट कर पाऊंगा। अगर आपको ट्रांसफर फंक्शन निकालना है तो ऊपर वाले नोड का नाम आउटपुट नोड रख दो और नीचे वाला तो जाहिर सी बात है आपका इनपुट नोड है, ठीक है। ओके क्लियर भाई साहब, डन है। हाँ, ratio of two node potential, बहुत ही शानदार, परफेक्ट, रेशियो, रेशियो, ठीक। चलिए फॉर्मूला क्या होता है शायद आपको बताने की जरूरत नहीं है। तो इस फॉर्मूले में आपको होता है y by x summation of, ये देखिए पी के डेल के, के की वैल्यू वन से लेके एन तक लिख दीजिए। इसमें बहुत ज़्यादा क्लैरिटी नहीं आती है, तो मैंने आप लोगों को हमेशा सजेस्ट किया था कि फॉर्मूले को तोड़ के लिखा करो, ऐसा P one delta one, P two delta two, P three delta three बटा डेल्टा, है ना। जितने फॉरवर्ड पाथ होंगे उतनी बार ये आपका एक्सटेंड होता चला जाएगा। दो फॉरवर्ड पाथ है दो ही बार लिखना, तीन फॉरवर्ड पाथ है तीन बार लिखना, चार फॉरवर्ड पाथ है चार बार लिख देना, एंड सो ऑन, ठीक है। ओके चलो डेल्टा बताओ यहाँ पे क्या होता है। डेल्टा की डेफिनेशन आपको मैं याद दिलाता हूँ, जल्दी से याद करिए। दिस इज डेल्टा, ठीक है। और मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछता हूँ कि देखिए कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर कर पाते हैं। डेल्टा, डेल्टा, डेल्टा क्या होता है? सबसे पहली चीज, जो डेल्टा की कैलकुलेशन होती है क्या वो इंडिपेंडेंट ऑफ फॉरवर्ड पाथ होती है? जैसे मान लीजिए कि अगर आप फर्स्ट नोड से लेके लास्ट नोड तक नहीं भी गए तब भी क्या डेल्टा हमेशा पूरे एसएफजी का कैलकुलेट होता है? डिस्टर्बेंस वाला कंसेप्ट भी डिस्कस, सब डिस्कस करेंगे यार, चिंता मत करो, ठीक है। देखो यस, तो it is independent of forward path. किसी भी नोड से लेके किसी भी नोड तक आप पहुंचे, किसी भी दो नोड्स का पोटेंशियल कैलकुलेट करें, डेल्टा हमेशा कंप्लीट एसएफजी का कैलकुलेट होता है। कंप्लीट एसएफजी मतलब कंप्लीट एसएफजी का कैलकुलेट होता है। एट द सेम टाइम बहुत ही बढ़िया, किसी ने बोला कि ये एसएफजी की इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है, बिल्कुल सही बात है। किसी भी एसएफजी का डेल्टा हमेशा फिक्स रहेगा। आप फॉरवर्ड पाथ पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाएं, पॉइंट ए से पॉइंट सी तक जाएं, पॉइंट ए से पॉइंट डी तक जाएं, it does not make a difference. Similarly जो आपका डेल्टा होता है ना, ये सारे के सारे लूप्स को कंसिडर करता है जो एसएफजी में प्रेजेंट होते हैं। फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है, one minus sum of all loop gains, जितने भी लूप गेन्स हैं सबका सम करिए, उसके बाद प्लस का साइन लगाइए, फिर प्लस के साइन के बाद अभी आपको क्या कैलकुलेट करना है, अभी भी सम लेना है, बट किसका, दो नॉन टचिंग लूप गेन्स का। आप फाइंड आउट करने की कोशिश करिए कि कौन से दो ऐसे लूप्स हैं जो नॉन टचिंग इन नेचर है। जो भी दो नॉन टचिंग लूप्स है ना, पहले उनके पेयर बना लो, उनको मल्टीप्लाई कर लो, बाद में उनका सम लिख लेना। तो हमेशा याद रखिए कि यहाँ पे भी सम लिखना है, यहाँ पे भी सम लिखना है। यहाँ पे इंडिविजुअल लूप गेन्स का सम लिखोगे और यहाँ पे सम आपको लिखना है जो भी नॉन टचिंग लूप्स है ना, उनके दो का प्रोडक्ट। सिमिलरली यहाँ पे देखिए माइनस का साइन लगाइए, sum of product of three non touching loop gains. तो आपको डेल्टा में हर एक जगह पे सम ही लिखना है। सबसे पहले one minus sum of all the loop gains plus sum of two non sorry sum of product of two non touching loop gains. फिर आप उसके बाद माइनस का साइन लगाइए, sum of product of three non touching loop gains. I hope ये फॉर्मूला आप सभी लोगों को इमीडिएटली याद आ गया कि हाँ सर याद आ गया, और साथ के साथ डेल्टा वन का भी फॉर्मूला याद आ गया। बस वहां पे एक एडिशनल स्टेटमेंट हम लोग इसमें ऐड करेंगे। क्लियर? बोलो बोलो बोलो, जल्दी बोलते जाओ यार, ठीक है, परफेक्ट। चलो तो डेल्टा के की डेफिनेशन बताइए। डेल्टा के की डेफिनेशन में आपको सबसे पहली चीज ये मेक श्योर करनी भाई कि जो डेल्टा के होता है ना, वो आपका डिपेंड किस पे करता है। डेल्टा के आपका डिपेंड किस पे करता है? फॉरवर्ड पाथ पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो यहाँ पे बड़ा मैटर करता है कि भाई आप कौन सा फॉरवर्ड पाथ चूज कर रहे हो, किस पॉइंट से किस पॉइंट तक आप जाने की कोशिश कर रहे हो, है ना। तो डेल्टा के की डेफिनेशन क्या हो जाती है, मैं डेफिनेशन आप लोगों को बताता हूं। It is one minus sum of all the loop gains not touching kth forward path plus sum of product of two non-touching loop gains also not touching first forward path या maybe kth forward path, फिर plus sum of product of three non-touching loop gains not touching kth forward path. Done है, करेक्ट। चलो तो ये भाई फॉरवर्ड पाथ पे डिपेंड करता है, ठीक है। इस बात को आप लोग दिलो दिमाग में बिठा लीजिए, ठीक है, दिलो दिमाग में इस बात को बिठा लीजिए, ओके परफेक्ट। अब फिर आ गया भाई साहब, ये देखो आपका स्टार वाला, ठीक है। चलो स्टार निकालते हैं, स्टार लगाते हैं इसमें। स्टार वाले तो बहुत ही शानदार कंसेप्ट हैं अपने। इस पे कितने स्टार लगा दें? दो, दो स्टार लगा देते हैं, ठीक है, बहुत है दो स्टार भाई, ठीक है। देखो self loop at initial node of loop gain unity और non unity can always be ignored, this may or may not make the initial node as input node. बहुत ही शानदार कंसेप्ट, ठीक है। आप लोगों को ये स्टेटमेंट सुनते ही सारी कहानी याद आनी चाहिए। किसी भी एसएफजी को अगर आप सॉल्व कर रहे हो, किसी भी एसएफजी को अगर आप सॉल्व कर रहे हो, सबसे पहले देखिए जो इनिशियल नोड है, पहला नोड है, पहला नोड जो है, अगर बाय the way उस पर सेल्फ लूप आ रहा है, भले उसका गेन यूनिटी हो, माइनस वन हो, एच हो, माइनस एच हो, कुछ भी हो, आप उसको हटा दें, हटा दें। हटाने से शायद जो आपका पहला नोड था वो इनपुट नोड बने, शायद ना भी बने, कोई गारंटी नहीं है, बन भी सकता नहीं भी बन सकता, बट आप उसको हटा के एटलीस्ट अपने पूरे के पूरे एसएफजी को सिंप्लीफाई तो कर ही सकते हो। यस और नो? बोलो भाई, कर सकते हो? परफेक्ट, परफेक्ट। अब बताइए जरा मुझे, मान लीजिए आपके एसएफजी में, मान लीजिए आपके एसएफजी में किसी भी पॉइंट पे, किसी भी पॉइंट पे सेल्फ लूप आता है, एक्सेप्ट फर्स्ट नोड, पहला नोड मैं छोड़ देता हूं, बाकी सारे नोड पे मान लीजिए सेल्फ लूप आता है, तो क्या उसको इग्नोर कर सकते हैं या नहीं कर सकते? पहले ये बताओ। बोलो यार, जल्दी बोलो, इतना टाइम क्या लगा रहे हो? कमेंट मत पढ़ो, मेरी बात को सुनो, अपनी कॉपी को देखो और यहाँ पे आंसर करने की कोशिश करो। जूही शर्मा ने बिल्कुल सही आंसर दिया। उन्होंने बोला कि सर अगर गेन यूनिटी होगा तो हटा सकते हो, बट अगर गेन माइनस वन हुआ या कोई दूसरा गेन हुआ तो नहीं हटा सकते। तो बात हो रही है सेल्फ लूप की। किसकी बात हो रही है? सेल्फ लूप की बात हो रही है। सेल्फ लूप पहले नोड पे है तो हटा दो, फिर गेन मैटर नहीं करता, बाकी उसके अलावा कहीं पे भी है तो as long as you are willing to get the finite transfer function, as long as you are willing to get finite C by R, in that case all the self loops must be ignored which is having unity gain। ठीक है, तो इस पे भी लगा देते हैं स्टार। ठीक है, दो स्टार इसको भी दे देते हैं, इसको तीन दे देते हैं। ठीक है, तो आपको थोड़ा याद रहेगा कि हाँ ऐसा कुछ डिस्कशन हमारा क्लास में हुआ था। पढ़ो जरा फटाफट क्या बोल रहा है, बॉक्स में बंद करते हैं इसको। ये बोल रहा है self loop at initial node of unity और non unity can be ignored and answer will remain the same. Self loops at intermediate node, बीच वाले किसी नोड पे अगर यूनिटी गेन है, है ना, तो 100% it will result in an inconsistent C by R, which means the value of C by R will become infinite. और अगर आप चाहते हैं कि हमारा C by R जो है वो फाइनाइट आ जाए, तो उस केस में फिर आप उसको इग्नोर कर दें। ठीक है, पढ़ो। हाँ, माइनस वन को इग्नोर नहीं कर सकते भाई, इग्नोर प्लस वन को ही करना है। Self loop at intermediate nodes having unity gain inconsistent nodal equation में रिजल्ट करेगा, which mean C by R को इन्फिनिटी की तरफ ले जाने की कोशिश करेगा, बट अगर आप finite C by R calculate करना चाहते हैं तो self loop of unity gain can be ignored, can be क्या, शुड बी इग्नोर्ड। ठीक है, कैन किसने लिख दिया यहाँ पे? एक तो यार इंजीनियर और ऊपर से इंग्लिश, बिल्कुल ही विरोधाभास है ना। ठीक है, एक बार ऐसी क्लास में मैंने लिख दिया था शुड बी इग्नोर्ड, तो एक प्राणी था क्लास में, बोलता है कि सर ये मस्ट क्यों नहीं लिख सकते यहाँ पे, अगर मस्ट लिख देंगे तो कंसेप्ट में क्या फ़र्क आ जाएगा, समझे?
उससे मैंने पूछा कि तुम्हारी ब्रांच क्या है, कौन सी ब्रांच से हो तुम? हाँ ऐसा सच में, सच में ऐसा हुआ था। उसने बोला था अगर यहाँ मस्ट हम लोग कर दें शुड की जगह पे तो उससे क्या फ़र्क पड़ जाएगा। तो मैंने उससे पूछा कि भाई तुम्हारी ब्रांच क्या है, कौन सी ब्रांच से हो आप? तो वो बोलता है सर मेरी ब्रांच तो Electronics एंड कम्युनिकेशन है, मगर फर्स्ट ईयर में हमारी एक ब्रांच थी, फर्स्ट ईयर में हमारा एक सब्जेक्ट था इंग्लिश करके, और उसकी मैम बहुत अच्छी थी। तो सर तब से मुझे दोनों चीज़ों से प्यार हो गया, इंग्लिश से भी और मैम से भी। मैम तो समझ में नहीं आई, इस चक्कर में इंग्लिश भी समझ में नहीं आई, तो मैं दोनों में कंफ्यूज रहता हूँ। तो मैंने कहा भाई वो दोनों छोड़ो, ये समझ लो, नहीं तो कोई और मैम जो आने वाली है ना वो भी नहीं आ पाएंगे तुम्हारी ज़िंदगी में। ठीक है, तो शुड हो मस्ट हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कहने का मतलब उसको हटाना ही पड़ेगा भाई, और कोई ऑप्शन ही नहीं, और कोई ऑप्शन ही नहीं है। ठीक है, आइए आगे बढ़ें। चलो ये देखो, है ना, ये मेरे ख्याल से हम लोग सातवीं आठवीं बार पढ़ रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट, अ, कहीं पे रिवीजन में, कहीं पे कई बार पढ़ चुके हैं इसको। ठीक है, फिर से एक बार जल्दी से आपको याद दिला देता हूँ, मैं काउंट नहीं करूँगा भाई इसको, ठीक है, बस आपको एक बार याद दिला देता हूँ कि ऐसी टेबल हम लोगों ने पढ़ी थी। ओके, ऐसी टेबल हमने पढ़ी थी, ठीक है, देख लो इसको, केस वन, इसको प्रैक्टिस करके ज़रूर जाना, ज़रूर प्रैक्टिस करके जाना आप सभी लोग। फॉरवर्ड पाथ दो, इंडिविजुअल लूप दो, pair of two non touching loop one हो जाएगा इसमें। ठीक है, तो इसको मैं क्विकली एक बार दिखाता हूँ, आप लोगों को होमवर्क भी दिया था मैंने, सभी ने इसको I think calculate भी किया होगा। और अगर आप क्वेश्चंस वगैरह लगा रहे होगे ना तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस में आपको ऐसे मॉडल्स दिख रहे होंगे, मे बी एस एफ जी बनाने के बाद, मे बी एस एफ जी बनाने के पहले, समझे मेरी बात को? चलो, तो यहाँ पे फॉरवर्ड पाथ छः, individual loop zero, two non touching individual loops आपके जीरो हो जाएंगे। केस टू, बीच में जंपर नहीं है, बीच में एक उसने नोड मेंशन कर रखा है, तो आप जब यहाँ से आओगे तो एक रास्ता इधर भी आपको जाने को मिलेगा। केस थ्री में इसी की जगह पे उसने जंपर डाल दिया था, जैसे ही आप यहाँ पे जंपर डालते हो तो फिर आप यहाँ से मुड़ नहीं सकते हो, नहीं मुड़ सकते हो आप, ठीक है, कैसे मुड़ोगे यहाँ से, नहीं मुड़ सकते हो। ये देखो आप यहाँ से जाओगे, यहाँ जंपर आपका रास्ते में आ गया, तो ऐसे केस में सिर्फ फॉरवर्ड पाथ आपके चार रहेंगे, एक भी लूप इसमें नहीं रहेगा, और अगर एक भी लूप नहीं है तो दो नॉन टचिंग लूप की पॉसिबिलिटी भी आपकी जीरो हो जाएगी। ओके, चलिए बहुत ही बढ़िया, बीच में जंपर है इसमें, ठीक है। यहाँ पे देखो एक नोड ये, एक नोड ये, एक नोड आपका ये, एक नोड आपका ये, एक नोड ये, एक नोड ये, ठीक है, ये हो गया आपका। ऐसे केस में ये जो ऊपर वाला, ये ना पिछले सात आठ, सात आठ सालों से मिसप्रिंट है ना, मैं इसको सही कर रहा हूँ ना कोई और इसको सही कर रहा है, हर बार क्लास में ही करना पड़ता है इसको सही, ठीक है।
चलो इस होपफुली अगली बार में ये टाइप सही हो जाए। आइए देखिए, ठीक है। तो ऐसे केस में, इस केस में अगेन आपको फॉरवर्ड पाथ कितने मिलने वाले हैं, छः, फ-, लूप कितने मिल जाएंगे, तीन, और दो नॉन टचिंग तो आपको दिख ही रहे होंगे, एक ऊपर वाला और एक नीचे वाला, ये दोनों नॉन टचिंग होंगे तो वो उसकी पॉसिबिलिटी एक आ जाएगी, ठीक है। एक केस इसमें अपना और था, ये वाला, जिसमें ये हमने जंपर की जगह पे बीच में एक नोड लगा दिया था, है ना। तो इस केस में फॉरवर्ड पाथ छः आ जाएंगे, इंडिविजुअल लूप चार और पेयर ऑफ दो नॉन टचिंग लूप्स आपके वन हो जाएंगे, ठीक है भाई। हाँ, नोड की मार्किंग बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। नोड की मार्किंग करने के बाद फिर यार एप्टीट्यूड है और क्या, जाओ एक रास्ते से दूसरे रास्ते कैसे जा सकते हो कैसे नहीं जा सकते हो, बैठ के आराम से फाइंड आउट करते रहो, ठीक है। बट मेरा रिकमेंडेशन आप लोगों को यही रहता है, जैसे मान लो अगर gate के एग्जाम में कोई एस एफ जी बेस्ड क्वेश्चन आ गया है ना, या के मैप का क्वेश्चन आ गया, या मान लो, माइक्रो प्रोसेसर तो अब हट गया सिलेबस में, या कोई ऐसे क्वेश्चन आ गया ना जो आपको पता है कि आसान है बट शायद उसमें थोड़ा मिस कैलकुलेशन के चांसेस है, शायद कोई मैं लूप छोड़ ना दूं, कुछ ना कर दूं, तो ऐसे क्वेश्चंस को छोड़ दिया करो, ठीक है। बाद में आप कैलकुलेट किया करो, ओके फाइन। हाँ, मतलब सेकंड अटेम्प्ट में कर लो या फिर थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाए उसके बाद कर लो, ठीक है। हाँ, मतलब उसको फर्स्ट, फर्स्ट वाले में मत किया करो, वो अननेसेसरी का टाइम बर्बाद करता है, ठीक है। चलो अगला डिस्कशन करें। इसके बाद हम लोगों ने एक कंसेप्ट देखा था, calculation of transfer function between intermediate and input nodes, है ना। जैसे मान लो अगर, अगर, अगर इस वाले एस एफ जी को हम देखें केयरफुली, ठीक है, जल्दी से यार देख के मुझे बताते जाओ सभी लोग कि मैं ठीक कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। जैसे मान लीजिए इस वाले एस एफ जी की अगर मैं बात कर लूँ, देखो, ठीक है, तो क्या आप Y1 by R calculate कर सकते थे? बिल्कुल, Y1 को इंटरमीडिएट नोड था, आर हमारा इनपुट नोड था। क्या हम Y3 by R calculate कर सकते थे? बिल्कुल कर सकते थे। तो आप मुझे बताइए, अगर हम Y1 by R calculate कर पा रहे हैं, Y3 by R calculate कर पा रहे हैं, तो क्या हम Y3 by Y1 भी तो कैलकुलेट कर सकते थे? ठीक है, यानी कि मेसन गेन डायरेक्टली भले ही दो इंटरमीडिएट नोड्स के पोटेंशियल का रेशियो नहीं बता पाए, बट इनडायरेक्टली तो बता ही सकता है। दो बार आप अलग-अलग मेसन गेन अगर लगा दें, दो बार अलग-अलग लगा दें मेसन गेन, जिसमें एक बार आप, अ, यहाँ से वाई थ्री से आर तक पहुंचे और एक बार सॉरी are से वाई थ्री तक पहुंचे और एक बार आर से वाई वन तक पहुंचे, और दो अलग-अलग बार अगर आप मेसन गेन लगाएं तो आप रेशियो जैसे कैलकुलेट करोगे उसी टाइम पे आपको Y three by Y one का रेशियो मिल जाएगा। मुझे बताइए, अगर दो इंटरमीडिएट नोड्स का रेशियो हम कैलकुलेट करते हैं तो क्या डेल्टा की कैलकुलेशन यहाँ पे नीडेड होती है? <laughs> नहीं, गलत इस्तेमाल नहीं है शक्तियों का, ये तो सही इस्तेमाल है यार।
नहीं है ना, डेल्टा की कैलकुलेशन मैंडेटरी नहीं होती है। ओके, तो देखो यही सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं, एक बार रिकॉल करेंगे आप सभी लोग इन सारी बातों को, और मुझे लगता है कि ये वाला अपना केस भी सॉर्टेड है। ठीक है, Mason gain can be applied between intermediate node and input node. In this case, delta needs to be calculated. अगर आप इनपुट नोड को ले रहे हो पिक्चर में तो डेल्टा यहाँ से आपको कैलकुलेट करना ही पड़ेगा, समझे, डेल्टा तो कैलकुलेट करना पड़ेगा, but Mason gain can not be directly applied between two intermediate nodes. Directly तो अप्लाई नहीं कर सकते, ये बात भी सच है, बट निकाल तो सकते ही हो ना। ठीक है, और जब ऐसा आप करोगे तो डेल्टा की कैलकुलेशन इग्नोर्ड, ठीक है, डेल्टा की कैलकुलेशन इग्नोर कर देंगे आप, कोई प्रॉब्लम वाली बात है नहीं। ठीक, परफेक्ट, हाँ रेशियो में कैंसिल हो जाएगा, रेशियो में आपका कैंसिल हो जाएगा। चलो अब बात करते हैं mapping of block diagram to SFG. Block diagram से एसएफजी की मैपिंग कैसे की जाती है, बताएगा कोई? देखो ये देखो टेबल ठीक है, बताना क्या इसी के अनुसार हम ब्लॉक डायग्राम से, अ, एसएफजी की मैपिंग करते हैं? ठीक है, तो इंपॉर्टेंट होता है यहाँ पे नोड की नंबरिंग करना। जैसे मान लीजिए एक इनपुट नोड एक आउटपुट नोड, उसकी नंबरिंग कर लो, बीच में जितने आपको ब्लॉक्स दिख रहे हैं, टेक ऑफ दिख रहा है उसको नंबर दीजिए, समर दिख रहा है उसको नंबर दीजिए, है ना, और उनके नंबर्स के बीच में आप सिंपल कनेक्शन कर दीजिए। चलिए एक, एक छोटा सा आपको मैपिंग का तरीका भी दिखाता हूँ। जैसा मान लीजिए ये क्वेश्चन आपको दे रखा है सपोज, है ना, चलो इसको फटाफट एक बार मैप करके रिकॉल कर लेते हैं कि हम लोग कैसे मैपिंग करते थे, क्योंकि मोस्टली क्वेश्चंस में हम block diagram reduction technique generally नहीं लगाते हैं until unless it is very easy, until unless it is very easy. Okay, हम एसएफजी से ही क्वेश्चंस को क्रैक करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो जब आप इसको कन्वर्ट करोगे तो क्या सबसे पहले हमको नंबरिंग कर लेनी चाहिए। तो इनपुट को दिया एक, इस समर को दे दिया दो, आगे बढ़े आगे बढ़े आगे बढ़े, तीसरा समर दिखा इसको बोल दिया तीन, फिर आगे बढ़े एक टेक ऑफ दिखा इसको बोल दिया चार, आउटपुट नोड को बोल दिया पाँच, यहाँ पर एक टेक ऑफ दिख रहा है ये देखिए इसको बोल दिया छः। ठीक है, तो one two three four five six आपको दिख गया। बस इस one two three four five six को आप यहाँ पे मार्क कर लो, one two three four five और नीचे सिक्स। ठीक है, इनके नोट्स आइए शो कर देते हैं और इनको आपस में कनेक्ट कर दो, बस यही काम आपको करना रहता है। एक छोटी सी मिस्टेक जनरली जो होती है ब्लंडर कि हम समर को न्यूट्रल नहीं बनाते हैं, इस बात को हमेशा ध्यान रखेंगे यार, समर को हमेशा न्यूट्रल बनाना चाहिए आप सभी लोगों को। ठीक है, तो देखिए एक से दो के बीच में आपने इसको कनेक्ट किया, इसका गेन प्लस वन, दो से तीन के बीच में गेन है आप सभी लोगों के लिए जी वन, तीन से चार के बीच में जो आपका गेन है वो है जी टू, चार से लेके पांच के बीच में जो गेन है वो गेन है आपका प्लस वन। अब चार से वापस उठा के लेके आओ, ये हो गया आपका एच टू। ये मुझे बता सकते थे इसका गेन कितना होगा? माइनस वन। क्यों? क्योंकि माइनस वन पीछे खींचोगे ना तभी तो ये समर न्यूट्रल बनेगा भाई। बिल्कुल सही बात है, यहाँ पे minus one. So I hope कि हम सभी लोगों ने, अ, ये मैपिंग रिकॉल कर ली, और बड़ा इंपॉर्टेंट हिस्सा होता था मैपिंग का, क्योंकि जनरली हम 80-90% क्वेश्चंस एस एफ जी से ही करने का ट्राई करते थे। ठीक है, हाँ, मैथ्स के लिए रिवीजन सेशन है भाई ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी को, ठीक है, क्योंकि मैं सैटरडे संडे ही क्लास ले सकता हूँ। I think आप सभी लोगों को पता होगा कि पेड में मेरी क्लास एच वन है, हाँ ये माइनस, माइनस एच वन कर दो, पेड में मेरी क्लास भी चल रही है ना, तो मंडे टू फ्राइडे तो मैं ब्लॉक्ड हूँ ऑलरेडी, तो अगले संडे आप लोगों को पूरा मैथ का रिवीजन करवाएंगे, ऐसे ही सारे फॉर्मूले, सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें, छोड़ेंगे कुछ नहीं, ठीक है। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। चलो, तो इसी के साथ साथ अपना पहला चैप्टर खत्म होता है, ठीक है। खुशी का माहौल होना चाहिए हमारे बीच में कि पहले चैप्टर से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट बातें रिकॉल कर ली, सब कुछ हो गया, ठीक है। सिग्नल का, आ, सिग्नल का सिग्नल का तो सिद्धार्थ सर करवाएंगे ना, कल ही करवाएंगे मेरे ख्याल से, कल करवाएंगे सर, आ, सात से स्टार्ट होगा। कम्युनिकेशन का एक बार मुझे देखना पड़ेगा शेड्यूल में कब कब है कम्युनिकेशन का, बट मैथ्स का तो ट्वेंटी नाइन्थ को ये मैंने आपको बताया, ओके। हाँ, सिग्नल का कल को है, ठीक है, परफेक्ट। तो पहला चैप्टर सबको रिकॉल हो गया, सारी इंपॉर्टेंट बातें सब कुछ हम लोगों ने बहुत अच्छी तरीके से रिलेट कर ली। आइए अब अगले चैप्टर पे बढ़ने से पहले पानी पी लो यार, मैं भी पानी पी लेता हूँ, ओके। पानी पी लो फ्रेंड्स फटाफट, चाय पी लो, पानी पी लो, जो पीना पी लो, रिलैक्स, पहुंच गए दिमाग तक ऑक्सीजन। दिल्ली एनसीआर वाले मत लेना भाई डीप ब्रीथ। एनालॉग शायद आपका थर्टी को शिफ्ट हुआ, एक्चुअली सिग्नल कल ही लेने वाले थे सर, बट समहाउ नहीं ले पाए, बट कल, कल वो ले लेंगे, ठीक है। चलो शुरू करते हैं टाइम रिस्पॉन्स। तो रेडी एवरीवन टाइम रिस्पॉन्स के लिए। टाइम रिस्पॉन्स में तो फॉर्मूले बहुत सारे डिस्कस करने हैं, उनकी लिमिटेशन क्या होता है क्या नहीं होता है, सब कुछ डिस्कस करना है इसमें, ओके।
चलो, time response of an LTI system. यहाँ पे दो वर्ड्स आपको दिख रहा होगा, एक टाइम और एक रिस्पॉन्स। रिस्पॉन्स का मतलब कोई बताएगा क्या होता है? आप बोलोगे सर रिस्पॉन्स का मतलब होता है आउटपुट, यानी कि इस पूरे चैप्टर का ऑब्जेक्टिव एक ही होता था कि भाई हम आउटपुट को टाइम डोमेन में कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो बेसिकली ये पूरा का पूरा एक बहुत ही बेसिक ऑफ सिग्नल सिस्टम का आइडिया आप लोगों को यहाँ पे मिलना चाहिए कि कैसे भी करके आप इस आउटपुट को टाइम डोमेन में निकालिए। पहला तरीका तो क्या है कि आप एक्स टी और एस टी का कॉन्वोल्यूशन ले लो, जिससे कि हम लोग दूर भागते हैं। तो हम दूसरा तरीका अपनाने की कोशिश करेंगे, वाई एस निकालेंगे, एक्स एस एच एस से मल्टीप्लाई करेंगे, इसका इनवर्स कैलकुलेट कर लेंगे तो हमें आउटपुट मिल जाएगा। नॉमेनक्लेचर वगैरह कुछ कुछ देखने की कोशिश करिए। एक्स टी को आप बोलते हो क्या, इनपुट और या फिर एक्साइटेशन, इनपुट बोल सकते हो या फिर एक्साइटेशन बोल सकते हो। वाई टी को आप बोलते हो आउटपुट या फिर रिस्पॉन्स, ठीक है। कई कई बार हम लोग जोश में आके आउटपुट रिस्पॉन्स भी बोल देते हैं तो थोड़ा अच्छी फीलिंग आती है तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। आउटपुट रिस्पॉन्स भी बोल दोगे बात सेम ही, हालाँकि आउटपुट और रिस्पॉन्स दोनों सेम ही चीज़ होती है, ठीक है। टाइम रिस्पॉन्स जब भी आप कैलकुलेट करते हो तो कुछ नॉमेनक्लेचर्स बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए आउटपुट में आप बोल रहे हो कि मैं इंपल्स रिस्पॉन्स कैलकुलेट करना चाहता हूं, तो कैलकुलेट तो आप रिस्पॉन्स चाहते हो, आउटपुट। इंपल्स रिस्पॉन्स का मतलब है इनपुट पे आपने एक इंपल्स सिग्नल लगा रखा होगा। अगर वर्ड है यूनिट इंपल्स तो आपने यहाँ पे वन डेल्टी लगा रखा होगा, बट अगर वर्ड है इंपल्स रिस्पॉन्स ओनली तो हम यहाँ पे ए का फैक्टर जरूर लेके चलेंगे। सिमिलरली सपोज अगर कोई हमसे बोलता है कि भाई स्टेप रिस्पॉन्स कैलकुलेट करो, तो हमारे दिमाग में दो सिग्नल्स जाने चाहिए। पहला सिग्नल जाना चाहिए कि हमें कैलकुलेट आउटपुट करना है, क्योंकि स्टेप रिस्पॉन्स का मतलब ही हो गया कि आपको आउटपुट निकालना है। बट कब? जब हमने इनपुट पे एक स्टेप सिग्नल लगा रखा हो। जनरली स्टेप सिग्नल का मतलब ए यू टी लेके चलते हैं, यूनिट स्टेप बोल देगा तो वन यू टी ले लेंगे। सिमिलरली अगर मान लो एग्जामिनर हमसे कभी बोलता है कि आप रैंप रिस्पॉन्स कैलकुलेट करके बताइए, तो दो चीजें हमारे दिमाग में क्लिक होनी चाहिए। सबसे पहला कि आपको निकालना रिस्पॉन्स है, यानी कि आउटपुट कैलकुलेट करना है। इनपुट पे आप एक रैंप सिग्नल लगा सकते हो A T U T. Generally अगर वो यूनिट रैंप बोलते हैं तो आप इसको टी यू टी कर लेंगे, ठीक है। तो नॉमेनक्लेचर क्लियर हो गया, सबको याद आ गई नॉमेनक्लेचर वाली सारी बातें, impulse response, step response and ramp response. चलो बहुत ही बढ़िया। अब देखो ट्रांसफर फंक्शन, दो तरीके के ट्रांसफर फंक्शन जनरली हम लोग यहाँ पे देखते थे। एक ट्रांसफर फंक्शन आपका होता था रैशनल, रैशनल का मतलब होता है पॉलिनोमियल बाय पॉलिनोमियल, और एक होता है इररैशनल। इररैशनल का मतलब होता है कि इसमें कोई ट्रांसेंडेंटल फंक्शंस आ जाएँगे। ट्रांसेंडेंटल का मतलब क्या होता है? एक्सपोनेंशियल, साइनोसॉइडल, है ना, लॉग, ये सारे के सारे टर्म्स वगैरह जो आते हैं उनको हम लोग ट्रांसेंडेंटल बोलते हैं। तो जैसे e to the power s upon s plus one दिख रहा है तो ऑब्वियसली ये हमारा एक ट्रांसेंडेंटल फंक्शन हो गया, या फिर इस ट्रांसफर फंक्शन को आप इररैशनल ट्रांसफर फंक्शन भी बोल सकते हो। समझ गए मेरी बात को? रैशनल ट्रांसफर फंक्शन को आगे हम लोग दो हिस्सों में डिवाइड करते थे। रैशनल ट्रांसफर फंक्शन के भी दो हिस्से होते थे। पहला आपका होता था पोल जीरो फॉर्मेट और दूसरा आपका होता था टाइम कॉन्स्टेंट फॉर्मेट, है ना। पोल जीरो फॉर्मेट में आप जब भी अपने फंक्शन को लिखते थे तो s प्लस समथिंग के फॉर्म में लिखते थे। यहाँ पे s का कोएफिशिएंट वन रहना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता था, तो s minus Z one, s plus Z one, s minus P one, s plus P two, ऐसा करके आप लिखते थे। बट जो आप टाइम कांस्टेंट फॉर्मेट में लिखते हो तो आपका जो, अ, लिखने का अंदाज होता है वो वन प्लस समथिंग होता है, ठीक है। तो उसमें आपको जो कांस्टेंट वैल्यू है उसको हमेशा वन बनाना पड़ता है। दोनों आपस में इंटरचेंजेबल होते हैं, आप इसको इसमें और इसको इसमें जब मर्जी चाहे वो कन्वर्ट कर सकते हैं। जनरली जब आप बोर्ड प्लॉट वगैरह बनाते हैं तो आपको ट्रांसफर फंक्शन नीडेड होता है टाइम कांस्टेंट फॉर्मेट में। जब भी आप, अ, रूट लोकस वगैरह बनाते हैं तो वहाँ पे आपको फंक्शन नीडेड होता है in the form of pole zero format, ठीक है। बाकी नाइक्विस्ट का दोनों में काम चल जाता है, नाइक्विस्ट के लिए ऐसा दो ऐसा दो, उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्लियर? बहुत ही बढ़िया। Open loop system, open loop system क्या होता है? ओपन लूप सिस्टम का मतलब होता है कि इसमें कोई फीडबैक प्रेजेंट नहीं है। दो बातें यहाँ पे ध्यान देने वाली है गौर से कि ये है, ये जो सिस्टम मुझे दिख रहा है, ये जो सिस्टम मुझको दिख रहा है ये होता है ओवरऑल ओपन लूप सिस्टम, और इसी ओपन लूप सिस्टम का कैलकुलेट होता है ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन, जिसको क्या बोलते हो, जीएस। तो एक सिस्टम होता है और एक उसका ट्रांसफर फंक्शन होता है। ये है ओपन लूप सिस्टम और इसका ट्रांसफर फंक्शन हो जाएगा जीएस। सिमिलरली एक होता है क्लोज्ड लूप सिस्टम। जब भी आप क्लोज्ड लूप सिस्टम की बात करते हो तो उसमें दो तरीके के ट्रांसफर फंक्शन एग्जिस्ट करते हैं, एक क्लोज्ड लूप ट्रांसफर फंक्शन और एक open loop transfer function. Example के तौर पे अगर हम एक क्लोज्ड लूप सिस्टम की चर्चा यहाँ पे करें तो ये जो क्लोज्ड लूप सिस्टम आपको दिख रहा है ना, इसके दो तरीके के ट्रांसफर फंक्शंस निकलते हैं। एक तो होता है इसका C L T F, C L T F of close loop system, और दूसरा होता है O L T F of close loop system. याद है आप सभी लोगों को? तो क्या ये जो भी आता है this, can we write this, write it like this, one plus minus G S H S, जैसा भी फीडबैक वगैरह दिया हो, है ना। तो ये तो हो गया C L T F. And what about this O L T F? O L T F आपका होता है forward gain multiplied by feedback gain, G S H S. Clear? याद आई सारी बातें? ठीक है। तो क्लोज लूप सिस्टम के दो ट्रांसफर फंक्शंस होते हैं, एक सी एल टी एफ और एक उसका O L T F. C L T F का मतलब वही C S by R S, O L T F का मतलब होता है G S into H S. Perfect. आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं degree of a transfer function. जब भी आप डिग्री की बात करते हो किसी भी ट्रांसफर फंक्शन की, डिग्री और ऑर्डर सेम होता है। पॉलिनोमियल के लिए ना आप डिग्री वर्ड यूज करो या ऑर्डर वर्ड यूज करो, सेम होता है। डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए डिग्री और ऑर्डर में फर्क हो जाता है, ठीक है। जब आप डिफरेंशियल इक्वेशन की बात करते हो ना, फिर डिग्री ऑर्डर अलग-अलग डिफाइन होता है। पॉलिनोमियल के केस में आप डिग्री बोलें ऑर्डर बोलें, कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। तो किसी भी ट्रांसफर फंक्शन का, कैसा भी ट्रांसफर फंक्शन हो, आप अगर उसकी डिग्री कैलकुलेट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप ये देखें कि उस ट्रांसफर फंक्शन में क्या न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कोई पावर कैंसिल तो नहीं हो रही, कोई फैक्टर कैंसिल तो नहीं हो रहा, उस फैक्टर को पहले आप कैंसिल आउट कर दें। उसके बाद देखें कि जो डिनोमिनेटर है उसकी हाईएस्ट पावर क्या है, वही आपके ट्रांसफर फंक्शन की डिग्री हो जाती है। Degree of a transfer function अगर आप नोटिस करें तो इसने सिर्फ ट्रांसफर फंक्शन वर्ड यूज किया। ये ट्रांसफर फंक्शन आपका क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन हो सकता है, ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन हो सकता है, किसी भी तरीके के ट्रांसफर फंक्शन के लिए आप डिग्री की कैलकुलेशन कर सकते हो। बस आपको उसके डिनोमिनेटर की हाईएस्ट पावर देखनी है आफ्टर पोल जीरो कैंसिलेशन। ठीक है, ओके, बहुत ही बढ़िया। इसके बाद आ जाता है type of a system. Type of a system क्या होता है पहले मैं आपको समझा देता हूं, फिर ये सारे पॉइंट्स मैं पढ़ाता हूं। मुझे बताइए टाइप ऑफ अ सिस्टम क्या strictly and strictly close loop system के लिए डिफाइन होता है? बिल्कुल। Type of a system is always defined for a closed loop system. तो आप हमसे पूछोगे कि सर कैलकुलेट कैसे करेंगे? Type of a closed loop system is always calculated from its open loop transfer function, यानी कि वहां से जीएस और एचएस को मल्टीप्लाई करके आप लिख लीजिए और वो जो जीएस एचएस का एक्सप्रेशन होगा वो बताएगा कि इसका टाइप क्या है। कैसे बताएगा? जो भी आपने जीएस एचएस लिखा उसमें आप चेक करिए कि ओरिजिन पे कितने पोल्स आ रहे हैं। जितने पोल्स ओरिजिन पे आ रहे होंगे वही उस करस्पॉन्डिंग क्लोज लूप सिस्टम का टाइप बताएगा। फिर से मैं रिपीट करता हूं, टाइप हमेशा क्लोज लूप सिस्टम के लिए डिफाइन होता है। टाइप क्लोज लूप सिस्टम का कैलकुलेट करने के लिए उसका ओएलटीएफ आप ऑब्जर्व करते हो जीएसएचएस और देख लेते हो उसमें ओरिजिन पे कितने पोल्स प्रेजेंट हैं। देखिए क्या यही सारी बातें यहां पर भी लिखी हुई हैं जो मैंने आपको बताया। बोलो, चेक कर लो, ठीक है, सारे पॉइंट रिवाइज करेंगे, सब कुछ रिवाइज करेंगे, A to Z every point. Type of a closed loop system, type of a system is a parameter defined for closed loop system. To calculate type of a closed loop system, open loop transfer function of CLS is used. To calculate type of a closed loop system, number of poles at origin of OLTF is counted. ठीक है, परफेक्ट। आगे बढ़े, चलो ये देखिए, देखिए जरा। अब बात करते हैं हम लोग first order close loop system की। First order close loop system का जो बेसिक प्रोटोटाइप होता था, मान लो अगर उसने क्वेश्चन में कुछ नहीं मेंशन किया, वैसे तो अगर वो मेंशन कर देगा तो हम उसी का उठा लेंगे, बट मान लो कहीं पे उसने क्वेश्चन में कुछ नहीं मेंशन किया तो बेसिक प्रोटोटाइप आप क्या लेके चलोगे फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम का, बताना। ऐसे लेके चलोगे, ये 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 प्लस, ये minus, this is one by T S, ये आपका सी टी, ये feedback and this is R T, correct है, परफेक्ट। यहां से बताइए आपका जो C S by R S आता था वो आपको डायरेक्टली याद तो करने के लिए मैंने नहीं बोला था कि आपको याद होना चाहिए फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम एटलीस्ट, ठीक है। यहाँ पे आप सारी चीज़ें डिराइव करके भी निकाल सकते थे, ठीक है। ये तो हो गया ट्रांसफर फंक्शन। मान लो कि अगर हमसे कोई पूछता कि what will be the step response, ठीक है, तो स्टेप रिस्पॉन्स के लिए आप बस मुझे ये बता दीजिए कि आप यहाँ पर आर टी क्या चूज़ कर लोगे। आर टी आपका हो जाएगा ए यू टी, मतलब आपका जो आर एस होगा क्या हम उसको ए बाई एस लिख सकते थे? एब्सोल्युटली। तो CS आप सभी लोगों को यहाँ से मिलता वन बाई टी, नीचे आपका एस आ जाता one S plus one by T आ जाता, ठीक है। और जब भी आप इसका टाइम डोमेन वर्जन कैलकुलेट करते हो तो वो आपको मिलता है A into one minus E to the power minus T by T U T, ठीक है। चलो, तो ये कुछ बातें हैं जो, अ, मोर देन द रिजल्ट मैंने बार बार आप लोगों को स्ट्रेस किया था कि इस डेरिवेशन पे हमेशा रिलाई करना है ना। फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम्स में कोई भी रिजल्ट हम याद नहीं करते हैं, कोई भी रिजल्ट याद नहीं करते हैं, हम, अ, क्वेश्चन के हिसाब से रिएक्ट करते हैं। क्वेश्चन अगर दे रखा है तो उसको बेसिक्स ऑफ लाप्लास के तरह ट्रांसफॉर्म करके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सेकेंडली, मान लो किसी क्वेश्चन में सिस्टम नहीं दे रखा है तो फिर हम इस स्टैंडर्ड सिस्टम के बेसिस पे अपनी कैलकुलेशन को आगे बढ़ाते हैं। यहाँ पे सी टी का एक्सप्रेशन आ जाएगा A one minus E to the power minus T by T U T. याद रखिए कोई भी सिस्टम हो, कोई भी सिस्टम हो, अगर आप उसका स्टेप रिस्पॉन्स कैलकुलेट कर रहे हो तो वो हमेशा अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू पे सेटल होता है, है ना। कोई भी सिस्टम की अगर आप बात करें, अगर आप उसके रिस्पॉन्स की कैलकुलेशन करते हैं तो वो हमेशा अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू पे जाके सेटल होता है। जैसे अगर आप इस केस में बताओगे कि ये कहाँ पे सेटल होगा, तो मैं इसका अगर प्लॉट आपको बना के दूं तो देखिए, अगर इसकी प्लॉटिंग हम करें तो ये वैल्यू आपकी है C T, this value is T, ठीक है। ये था आपका C T, A one minus E to the power minus T by T. इसकी स्टेडी स्टेट वैल्यू कैलकुलेट करिए सी इनफाइनाइट, क्या ये वैल्यू आप सभी लोगों को ए के बराबर मिलनी चाहिए थी? बोलिए एब्सोल्युटली। अगर ये वैल्यू आपको ए के बराबर मिल रही है भाई, तो मुझे बताओ क्या ये ए पे ही सेटल होने की कोशिश करेगा? बिल्कुल। जो आपका first order close loop system होता है उसका जो स्टेप रिस्पॉन्स आता है it is very similar to the charging curve of a capacitor. जो कैपेसिटर का चार्जिंग कर्व होता है उसके जैसा आपको देखने को मिलता है। इसके कर्व में आप दो कंपोनेंट्स हमेशा हमेशा ब्रेक कर सकते हो। एक तो भाई कि ये, एक तो आपका ये यहाँ से यहाँ तक का रीजन, अगर ये पॉइंट मैं सेटलिंग टाइम मान लूँ तो ये आपका हो जाता है स्टेडी स्टेट रीजन, सही बात है, ये हो गया स्टेडी स्टेट रीजन। और ये वाला आपका, सॉरी ये वाला आपका ट्रांजिएंट रीजन, ट्रांजिएंट रीजन, ठीक है, परफेक्ट, ओके। चलो ट्रांजिएंट रीजन क्या होता है बताना। ट्रांजिएंट रीजन आपका वो रीजन होता है जहाँ पर अगर आप सी टी लिख रहे हो तो सी टी आपका आया कुछ ऐसा, e to the power minus T by T, okay. तो अगर आपने यहाँ पे टी की जगह पे इनफाइनाइट डाला तो ये हो गया ए माइनस जीरो, मतलब ये वाला जो कंपोनेंट था this was representing the transient response. तो ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स वो रिस्पॉन्स होता है जो टी टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे लगभग डाई डाउन कर जाता है। तो टोटल रिस्पॉन्स का ये वाला जो हिस्सा है इसको आप बोलते हो ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स, ओके। नहीं, ग्राफ याद होना चाहिए भाई। ग्राफ में क्या है, चार्जिंग इक्वेशन ऑफ कैपेसिटर याद ही होना चाहिए। और इसको बनाने का तरीका भी मैंने आपको बताया था, टी की जगह पे जीरो डालोगे तो वैल्यू आपको मिल जाएगी जीरो, है ना। टी की जगह पे इनफाइनाइट डालोगे वैल्यू मिल जाएगी ए। अब आपको जीरो से ए के बीच में जाना है और एक एक्सपोनेंशियल पाथ फॉलो करना है, तो ऐसा बना दो, इसमें कौन सी बड़ी बात है, ओके। आई बात समझ में? ठीक है। अब बात करते हैं स्टेडी स्टेट रिस्पॉन्स की। यही था हमारा total response, C T is equal to A minus A E to the power minus T by T. Again अगर मैं इसमें टी की जगह पे इनफाइनाइट पुट करता हूँ तो देखिए ये ए है और ये जीरो है। जो रिस्पॉन्स आपका टी टेंडिंग टू इन्फिनिटी पे बचा रह जाता है उसको जनरली हम लोग क्या बोलते हैं, स्टेडी स्टेट रिस्पॉन्स, ठीक है। तो जो इन्फिनिटी पे डाई कर गया वो ट्रांजिएंट और जो बच गया वो स्टेडी स्टेट रिस्पॉन्स आपका कहलाता है। समझ गए बात को? याद आ गई सारी बातें सभी को? चलो, यानी कि इस ग्राफ में हमने ये देख लिया कि यहाँ से यहाँ तक वाला कंपोनेंट इसके आगे के कंपोनेंट को मैथमेटिकली कैसे रिलेट करेंगे। अब बात आती है सेटलिंग टाइम की। सेटलिंग टाइम की कोई डेफिनेशन बताएगा क्या होता है सेटलिंग टाइम? तो आप बोलोगे सेटलिंग टाइम असल में डिपेंड करता है कि आप फाइनाइट चाहते हो या इनफाइनाइट चाहते हो। जनरली सेटलिंग टाइम आपका इनफाइनाइट ही होता है, क्योंकि अगर हम इनफाइनाइट टाइम का फ्रेम देंगे उसको तभी हमारा जो ये इन जो हमारा ग्रीन कलर का या फिर आउटपुट रिस्पॉन्स आ रहा है ये हमारा स्टेडी स्टेट वैल्यू पे जाके सेटल होगा, टी टेंडिंग टू इनफाइनाइट पे। बट अगर कोई पूछता है कि फाइनाइट सेटलिंग टाइम हमको चाहिए तो फाइनाइट सेटलिंग टाइम के लिए फिर आप पूछोगे कि भाई आप कितने परसेंट का एरर बैंड सहने के लिए रेडी हो, है ना। तो हमेशा जो सेटलिंग टाइम होता है वो डिपेंड किस पे करता है, एरर बैंड पे। अगर एरर बैंड आप बढ़ा दोगे सेटलिंग टाइम कम हो जाएगा, एरर बैंड आप कम कर दोगे सेटलिंग टाइम बढ़ जाएगा। तो आइए देखते हैं सेटलिंग टाइम क्या होता है। सेटलिंग टाइम देखिए एरर बैंड पे हमेशा डिपेंड करता है। जैसे आप सभी लोगों को दिख रहा होगा कि इसकी स्टेडी स्टेट वैल्यू ए थी, इसके अराउंड मैंने प्लस माइनस दो परसेंट का एरर बैंड बनाया और प्लस माइनस दो परसेंट के एरर बैंड में अगर आप नोटिस कर रहे होंगे तो आपका जो आउटपुट है वो समहाउ यहाँ पे जाके उसने कट कर दिया, है ना। ये तो 1.02 था, 0.98, यहाँ से यहाँ तक जाने के दौरान इसको इसने कट कर दिया, तो इस केस में ये हमारा सेटलिंग टाइम हो गया, है ना। तो सेटलिंग टाइम की कैलकुलेशन बड़ी आसान होती है, आपको बस एरर बैंड बताने की जरूरत है। एरर बैंड एक बार पता चल गया, आप स्टडी स्टेट वैल्यू के अराउंड एरर बैंड बना दीजिए और देखिए आपका रिस्पॉन्स कौन सी वैल्यू पे जाके उसको कट कर रहे हैं। समझे बात को? परफेक्ट। जैसे मान लो अगर मैं 5% का एरर बैंड बनाता तो फिर हमारा सेटलिंग टाइम यहाँ पे आ जाता है ना। और देखिए जाहिर सी बात है कि ये जो आपका इंटरसेक्शन हो रहा है इसमें सेटलिंग टाइम तो काफ़ी कम हो जाएगा ना इस केस में। देखो ये टी एस टू जो है ये टी एस वन से तो काफ़ी कम आएगी, बैंड बढ़ाया आपने तो पहले इंटरसेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो आइए सेटलिंग टाइम से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हम लोग देख लेते हैं। ओके, ये देखिए ये सारे पॉइंट्स एक बार जल्दी से क्विकली हम लोग रिजॉल्व करते हैं कि क्या सेटलिंग टाइम से रिलेटेड ये पॉइंट्स हमको याद है। देखिए settling time is the time required for the input to settled in the pre defined error band. Error band is plus minus M percent of input into DC gain, या फिर आप बोल सकते थे is plus minus M percent of steady state value, ठीक है, परफेक्ट। अगला देखिए, क्या आपका जो सेटलिंग टाइम होगा वो हमेशा और हमेशा हमेशा और हमेशा एरर बैंड का फंक्शन होगा? बोल के देख के बताइए। देखिए settling time is function of error band. जैसे जैसे एरर बैंड बढ़ेगा वैसे वैसे सेटलिंग टाइम कम होता जाएगा। मान लो अगर कोई बोलता है कि हमको 0% का एरर बैंड चाहिए तो 0% एरर बैंड के लिए फिर क्या सेटलिंग टाइम इनफाइनाइट हो जाएगा? बिल्कुल, फिर 0% एरर बैंड के लिए आपको सेटलिंग टाइम इनफाइनाइट कंसिडर करना पड़ेगा। Up to finite settling time transient region almost dies down. अगर आप सेटलिंग टाइम ले लोगे ना तो लगभग लगभग आपका ट्रांजिएंट रीजन डाई डाउन कर ही जाता है। And after finite settling time steady state region starts. तो एक बार ये सारे पॉइंट्स क्विकली देख लो, इसमें एक ही पॉइंट इंपॉर्टेंट है that, uh, settling time is the function of error band. Error band अगर आप बढ़ाओगे सेटलिंग टाइम कम हो जाएगा, एरर बैंड कम कर दोगे तो सेटलिंग टाइम बढ़ जाएगा, ठीक है। ओके चलो सेटलिंग टाइम का फॉर्मूला बताइए इस केस में कि अगर हम लोग यहाँ पे, uh, सेटलिंग टाइम का फॉर्मूला लिखें तो ये हो जाएगा फोर्टी थ्री टी। फोर्टी कब होगा? For plus minus two percent error band, ठीक है। और ये वाला फॉर्मूला कब होता है? For plus minus five percent error band. क्या ये जनरल फॉर्मूला है, कहीं पे भी लगा सकते हो? बिल्कुल नहीं। ये फॉर्मूला जो आप लिख रहे हो this is strictly and strictly for the block diagram जो हम लोगों ने बनाया। जो अभी ब्लॉक डायग्राम आपने बनाया ना, स्ट्रिक्टली उसी के लिए फॉर्मूला आप यूज कर सकते हो, सबके लिए यूज नहीं कर पाओगे।
ठीक है, तो ये formula strictly first order close loop systems के लिए है, that to the standard system जो हम लोग यहाँ पे, अ, नोट डाउन कर रहे हैं। ओके, ठीक है, three T for plus minus five percent error band. ठीक है, एरर सिग्नल मान लीजिए अगर हम यहाँ पे कैलकुलेट करना चाहते हैं तो एरर सिग्नल आपका क्या हो जाएगा, ये देखिए इसके समर के आउटपुट पे जो भी सिग्नल आता है वही एरर सिग्नल होता है। ठीक है, बाकी एरर अभी डिटेल में पढ़ ही रहे हैं, तो यहाँ पे भी एरर सिग्नल आप चाहते तो निकाल सकते थे। जैसे इस ब्लॉक डायग्राम के हिसाब से एरर सिग्नल क्या होगा, इसने यहाँ पे के लगा दिया and this is R T, तो ये आपका हो जाएगा K R T minus C T. जो भी समर के आउटपुट पे सिग्नल दिख रहा है उसी को आप एरर सिग्नल के तौर पे क्वालिफाई करवा सकते हो। ओके, समझ आई बात सभी को? बहुत ही शानदार। चलिए, ये तो जो आपने, ये तो जो आपने ब्लॉक डायग्राम बनाया वन अपॉन एस टी ये है ना, इस ब्लॉक डायग्राम को अगर हम एक प्रैक्टिकल सिस्टम से रिलेट करने की कोशिश करें तो वो होता है आपका एक लो पास फिल्टर, है ना। ये जो आपका लो पास फिल्टर वाला सिस्टम है, ये देखिए, इस लो पास फिल्टर का अगर सपोज मैं लाप्लास ट्रांसफॉर्म में कन्वर्ट कर दूँ इस पूरे सर्किट को, ये आर, ये वन अपॉन एस सी, तो बताओ इसका ट्रांसफर फंक्शन क्या आप सभी लोग ऐसा लिख सकते थे, one by R C upon S plus one by R C, ऐसा आई थिंक हम सभी लोग लिख सकते हैं। देखिए कहीं ना कहीं क्या ये आपका one by T upon S plus one by T से मैच कर रहा है? बिल्कुल। यानी कि जो फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम में आप कैपिटल टी पढ़ रहे थे, क्या ये कैपिटल टी आपके सिस्टम का टाइम कांस्टेंट रिप्रेजेंट कर रहा था? आई थिंक यस, है ना। तो जो कैपिटल टी था वो सिस्टम का टाइम कांस्टेंट रिप्रेजेंट कर रहा था, capital T equal to R C. Done है बात ये, ठीक है, ओके। चलो, थ्री डी बी बैंडविड्थ क्या होती है लो पास फिल्टर की, बताइए। अगर आप थ्री डी बी बैंडविड्थ इसकी कैलकुलेट करना चाहते हो, सपोज मैं हर्ट्स में कैलकुलेट करना चाहता हूँ, तो ये होता है one upon two pi R C, ठीक है, या ओमेगा में one by R C. This is called as three D B bandwidth of R C low pass filter. Okay, यहाँ से एक कंसेप्ट हमारा यूज होता है कि अगर हम लोग इस ट्रांसफर फंक्शन का पोल जीरो डायग्राम बनाएं, ये जो R C low pass filter था one by R C upon S plus one by R C, ठीक है, तो अगर हम इसका पोल जीरो डायग्राम बनाते हैं तो इसका पोल मिलेगा minus one by R C. देखिए ज़रा यहाँ से दो चीज़ें हमको समझ में आनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ हमको ये समझ में आना चाहिए कि टाइम कांस्टेंट का क्या आप ये फॉर्मूला लिख सकते थे, one upon real part of, ये मॉड का साइन लगा रहा हूँ बाहर, real part of देखिए अगर मैं यहाँ से टाइम कांस्टेंट का फॉर्मूला लिख रहा हूँ तो टाइम कांस्टेंट देखो आपने इसका रियल पार्ट लिया और इनवर्स कैलकुलेट कर दिया, ये होता है टाइम कांस्टेंट का फॉर्मूला, ठीक है। और बैंडविड्थ की वैल्यू देखिए, क्या यहाँ से वन बाई टी आपको मिल जा रही है रेडियन पर सेकेंड में, है ना। इसको बोला जाता है one by magnitude of real part of the pole given. मान लो एक से ज्यादा पोल अगर इसमें आ जाते तो आप वो पोल कंसिडर करते जो ओरिजिन के ज्यादा क्लोज होता, ठीक है। तो जनरली इसका फॉर्मूला होता है one upon magnitude of real part of dominant pole. Dominant pole का मतलब होता है कि वो पोल जो ओरिजिन के ज्यादा क्लोज होता है। तो कहने का मतलब होता है कि आप ये देखिए कि ओरिजिन के सबसे ज्यादा क्लोजेस्ट पोल कौन सा है, उसका रियल पार्ट कैलकुलेट करके उसका इनवर्स लेके मैग्नीट्यूड निकाल दीजिए तो आपको टाइम कांस्टेंट मिल जाता है। इस केस में बैंडविड्थ और टाइम कांस्टेंट हमेशा एक दूसरे से इनवर्सली रिलेटेड है, याद रखिएगा। ये जो रिलेशन है बैंडविड्थ और टाइम कांस्टेंट के बीच में, this relation is valid only for the first order system. Second order system में आप ये रिलेशन यूज नहीं कर सकते, ठीक है। सेकेंड ऑर्डर में टाइम कांस्टेंट का उल्टा करके बैंडविड्थ कैलकुलेट आप नहीं कर सकते हो, ठीक है, याद रखिएगा इस बात को। जब भी आप सेकेंड ऑर्डर सिस्टम्स पढ़ोगे, अंडर डैम्प हो गया, अनडैम्प हो गया, क्रिटिकली डैम्प हो गया, किसी भी तरीके के सिस्टम में आप इनवर्स निकाल के उसका बैंडविड्थ कैलकुलेट नहीं करते। हाँ, टाइम कांस्टेंट के लिए फॉर्मूला सबके लिए वैलिड है, किसी भी तरह के सिस्टम के लिए आप टाइम कांस्टेंट को इससे रिलेट कर सकते हो। Okay, rise time, rise time की डेफिनेशन क्या होती है फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम्स के लिए? देखिए फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम्स के लिए राइज टाइम की डेफिनेशन होती है कि आपका जो स्टेप रिस्पॉन्स है फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम का, इसको 10% से 90% ऑफ इट्स फाइनल वैल्यू या स्टेडी स्टेट वैल्यू तक पहुँचने में कितना टाइम लगेगा। अगर आप यही second order under damp system के लिए पढ़ोगे ना तो वो फिर 0% से 100% हो जाएगा। मतलब आपका जो राइज टाइम का डेफिनेशन होता है वो सिस्टम टू सिस्टम डिपेंड करता है। अगर आप फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम की बात करते हो तो उसमें 10% से 90% हो जाता है, और अगर आप under damp second order system की बात करेंगे तो वो 0% से 100% हो जाएगा for the very first time. तो अभी उस फॉर्मूले पे भी आते हैं, इसका आंसर बताइए क्या हो जाएगा। अगर हम लोग सब कुछ स्टैंडर्ड लेके चलते हैं तो ये होता है टू पॉइंट टी, ठीक है। और अगर आप इसमें टी की जगह पे आर सी पुट करना चाहें आप पुट कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम का जो राइज टाइम होता है वो होता है 2.2 गुना आर सी या टाइम कांस्टेंट। यहीं से आप लोग राइज टाइम और बैंडविड्थ में एक रिलेशन भी स्टैब्लिश कर पाते हो। Rise time is equal to point three five times bandwidth. याद रखिएगा जब आप ये रिजल्ट यूज करते हो तो बैंडविड्थ हमेशा हर्ट्ज में होनी चाहिए, ठीक है। Not very important from GATE point of view, but हाँ आगे चल के बार्क वगैरह के जो आप एग्जाम्स दोगे या किसी भी तरीके के पब्लिक सेक्टर के एग्जाम्स दोगे ना तो उसमें बड़ा इंपॉर्टेंट होता है फॉर्मूला। याद रखिएगा नीचे बैंडविड्थ को हमेशा हर्ट्ज में आप यूज करेंगे। ओके, परफेक्ट, आगे बढ़ते हैं। अगला कंसेप्ट होता है, अगला कंसेप्ट आपका होता है डिले टाइम का, ठीक है। डिले टाइम का यहाँ पे फॉर्मूला यूज नहीं लिखा है तो मैं लिख देता हूँ डिले टाइम। बताओ डिले टाइम का फॉर्मूला क्या होता है? डिले टाइम का मतलब होता है जो आपका आउटपुट रिस्पॉन्स है वो 0% से 50% ऑफ इट्स फाइनल वैल्यू पहुँचने में कितना टाइम ले रहा है, ठीक है। तो डिले टाइम यहाँ से आपका हो जाता है 0.693 टी, ठीक है, इसको भी याद रखो। फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम के लिए, किसी भी सिस्टम में मत लगा देना, फर्स्ट ऑर्डर स्टैंडर्ड सिस्टम के लिए आप इसको यूज करिए। ओके, क्लियर। चलो अब आ जाते हैं सेकंड ऑर्डर सिस्टम्स की तरफ। फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम सबको समझ में आ गया, याद आ गई सारी की सारी बातें। जल्दी से बताओ भाई कि हाँ सर सारी बातें फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम से रिलेटेड आ गई। अब देखो सेकंड ऑर्डर सिस्टम में बहुत सारे फॉर्मुलेज अपने डेवलप होने वाले हैं, बहुत सारे फॉर्मुले डेवलप करने वाले हैं। इसके बाद फिर एरर का कंसेप्ट भी सीखेंगे, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन आज करके जाना, आज ही सब कुछ पक्की तरीके से दिमाग में बिठा लेना, ठीक है। चलो सेकंड ऑर्डर सिस्टम्स पे आते हैं। फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम को एनालाइज करने के लिए एक ही पैरामीटर की नीड होती है, जिसको कि आप लोग बोलते हो टाइम कांस्टेंट, है ना। आपने देखा भी अभी भी कि सिर्फ टाइम कांस्टेंट की मदद से आप फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम को एनालाइज कर सकते हो। बट सेकंड ऑर्डर सिस्टम को एनालाइज करने के लिए भाई साहब आपको दो पैरामीटर्स चाहिए होंगे, एक जीटा और दूसरा ओमेगा एन, ठीक है। जीटा को बोलते हैं डैम्पिंग रेशियो, ओमेगा एन को बोला जाता है अनडैम्प नेचुरल फ्रीक्वेंसी, ठीक है। आइए देखते हैं कौन-कौन से पैरामीटर्स की हमें नीड होती है। पहले तो ये पॉइंट देख लो, इसमें अगर कोई डाउट है तो बताओ। जीटा और ओमेगा एन चाहिए होता है, परफेक्ट। सेकेंड ऑर्डर का ओपन लूप सिस्टम अगर आप मुझसे पूछोगे कि सर अगर सेकंड ऑर्डर का एक ओपन लूप सिस्टम बनाना चाहें तो कैसे बना सकते हैं, तो उसके तो हजारों लाखों तरीके हैं। बट अगर हम एक स्टैंडर्ड सेकंड ऑर्डर सिस्टम की बात कर रहे हैं जहां पे हम सारे के सारे सेकंड ऑर्डर के कैरेक्टरिस्टिक्स को एक सिंगल जगह पे एनालाइज कर पाएं, तो उसके लिए फिर हम ओमेगा एन और जीटा को यहाँ पे डालते हैं। ये होता है second order standard open loop system. C S by R S की कैलकुलेशन आप करोगे तो आपको मिलेगा omega N square upon S into S plus two zeta omega N. इसका अगर आप पोल जीरो डायग्राम बनाओगे तो आप मुझे बता सकते हो इसका पोल जीरो डायग्राम आपको कैसा दिखेगा। अगर आप इसका पोल जीरो डायग्राम बनाओगे तो इसका पोल जीरो डायग्राम के आप बोलोगे कि सर दो पॉसिबल केसेस एग्जिस्ट कर सकते थे, क्योंकि आपने अभी तक ओमेगा एन और जीटा की रेंज पे फोकस नहीं किया, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो मैं बोल सकता हूं कि ओमेगा एन हमेशा पॉजिटिव होगा एंड जीटा जो है वो माइनस इन्फाइनाइट से प्लस इन्फाइनाइट कोई भी वैल्यू चूज कर सकता है। तो जीटा हमेशा माइनस इन्फाइनाइट से प्लस इन्फाइनाइट वेरी कर सकता है एंड ओमेगा एन हमेशा पॉजिटिव होगा। तो आप मुझे बताइए फर्स्ट केस की अगर मैं बात करूं तो यहाँ से एक पोल यहाँ पे आ जाएगा, एक यहाँ पे आ जाएगा। कब? जब जीटा को आप पॉजिटिव मान के चल रहे हो तब। अगर मान लो आप जीटा की नेगेटिव वैल्यू ले लेते हो बाय the way, है ना, तो फिर एक पोल यहाँ और एक पोल यहाँ पे आ जाएगा। जीटा को सपोज आपने जीरो ले लिया तो दोनों पोल्स आपके ओरिजिन पे ही आ जाएंगे। क्लियर है?
समझ गए मेरी बात को? तो ये था second order open loop system. आइए इसको क्लोज कर देते हैं, आइए इसको क्लोज कर देते हैं। जैसे आप इसको क्लोज करोगे तो मैंने यहाँ पे कुछ सर्टेन केसेस बना रखे हैं, मैं चाहूँगा कि जल्दी से आप इन सारे केसेस का C S by R S मुझे लिख के बता दो, ठीक है। बताओ यहाँ से C S by R S आपको क्या मिलेगा? C S by R S आपको मिल जाएगा omega N square upon S square plus two zeta omega N S plus omega N square, correct है? परफेक्ट है ना। C S by R S ये रिजल्ट सभी को याद होता है, ओके परफेक्ट। इसका बताइए C S by R S क्या हो जाएगा इस केस में? इस केस में जो C S by R S है it is K omega N square upon S square plus two zeta omega N S plus omega N square, यही होगा। परफेक्ट परफेक्ट, ठीक है, शानदार। इसमें बताइए C S by R S आपका क्या हो जाएगा इस केस में? इस केस में जब आप C S by R S की कैलकुलेशन करेंगे तो आपको मिलेगा K omega N square upon S square plus two zeta omega N S plus K omega N square, is it correct? अगर आप नोटिस कर पा रहे हो, अगर आप इन case A, case B, case C को नोटिस कर पा रहे हो तो तीनों जगह पे जरा गौर से देखिए, ऊपर कुछ कांस्टेंट था और नीचे आप सभी लोगों को दिख रहा होगा S square two zeta omega N S plus omega N square. यहाँ पे भी ऊपर कुछ constant S square two zeta omega N S plus omega N square, ऊपर कुछ कांस्टेंट नीचे सेम। जब भी आपका ट्रांसफर फंक्शन में ऊपर वैल्यू कांस्टेंट आए और नीचे आपका एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट आ जाए S square plus two zeta omega N S plus omega N square type का, ऐसे ट्रांसफर फंक्शंस को बोला जाता है स्टैंडर्ड ट्रांसफर फंक्शन, ठीक है, बोल सकते हो स्टैंडर्ड ट्रांसफर फंक्शन। जैसे इस केस में बताइए C S by R S जो आप कैलकुलेट करेंगे, क्या ये आपका एक स्टैंडर्ड ट्रांसफर फंक्शन है या फिर ये आपका एक नॉन स्टैंडर्ड ट्रांसफर फंक्शन है? जरा इस चीज़ को एक बार आप लोग कंफर्म करके बताइए। तो आप बोलोगे सर देखिए इसमें ऊपर वाला टर्म कांस्टेंट नहीं था, क्योंकि ऊपर वाला टर्म कांस्टेंट नहीं था तो इस वजह से ये एक नॉन स्टैंडर्ड ट्रांसफर फंक्शन की कैटेगरी में फॉल करेगा। मैंने आप लोगों को बताया था कि कभी भी आप अगर सेकेंड ऑर्डर सिस्टम के क्वेश्चंस को सॉल्व करना चाहते हैं तो सबसे पहली चीज़ आपको जो क्वेश्चन में ऑब्जर्व करनी चाहिए वो ये कि जो ट्रांसफर फंक्शन क्वेश्चन में दे रखा है वो स्टैंडर्ड है या नॉन स्टैंडर्ड। ऐसा हम लोग क्यों करते थे? क्योंकि आप जितने भी फॉर्मूलेज याद करते हो सेकेंड ऑर्डर सिस्टम्स के लिए, चाहे वो राइज टाइम का फॉर्मूला हो, चाहे आपके पीक ओवरशूट का फॉर्मूला हो, चाहे वो आपके पीक अंडरशूट का फॉर्मूला हो, चाहे वो आपका परसेंटेज ओवरशूट का फॉर्मूला हो, कोई भी फॉर्मूला जो आप याद करते हो वो स्ट्रिक्टली एंड स्ट्रिक्टली वैलिड होता है किसके लिए? स्टैंडर्ड ट्रांसफर फंक्शंस के लिए। अगर ट्रांसफर फंक्शंस नॉन स्टैंडर्ड आ गए तो फिर आपको वो सारे पैरामीटर्स कैलकुलेट करने के लिए क्या डेरिवेशन की मदद लेनी पड़ेगी? एब्सोल्युटली, है ना। तो इस केस में आप लोगों को मैं रिकमेंड करूँगा कि एक बार डेरिवेशन आप लोग जरूर देख लीजिएगा कि पीक ओवरशूट का डेरिवेशन कैसे होता है, पीक अंडरशूट का कैसे होता है, ठीक है, राइज टाइम कैसे कैलकुलेट करते हैं एंड सो ऑन। ओके, वैसे कभी नॉन स्टैंडर्ड पे क्वेश्चन gate में पूछा नहीं गया पिछले 25 सालों में, आज तक नहीं पूछा गया, बट इसका मतलब ये नहीं कि पूछा नहीं जा सकता, पूछा जा सकता है। ओके, आगे बढ़े, चलो बाकी ये वाली स्लाइड को मैं ज़्यादा महत्व नहीं दे रहा हूँ क्योंकि मैं इसमें से कोई भी फॉर्मूला याद रखने के लिए आपको रिकमेंड नहीं करता हूँ। अगर आपको ओ एल टी एफ निकालना है तो direct G S upon one plus G S करके आप कैलकुलेट कर लो, है ना, G S upon one plus G S लिख के कैलकुलेट कर लो। हाँ, कंपैरिजन कर सकते हैं, उस पर भी आते हैं, ठीक है, कंपैरिजन वाली स्लाइड भी है अपने पास, ठीक है। आइए अब कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस फटाफट क्विकली, अ, गो थ्रू कर लेते हैं। देखो, system damping ratio zeta, zeta की यूनिट बताएँगे आप लोग, बताओगे सर जीटा यूनिटलेस क्वांटिटी होती है, रेंज माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक वेरी करती है, और जो भी, जो भी इस आपके आउटपुट रिस्पॉन्स में ऑसिलेशंस आते हैं उसके लिए जीटा ही रिस्पॉन्सिबल होता है, क्योंकि e to the power minus zeta omega n के टर्म्स में ये कंट्रीब्यूट आपका करता है। ठीक है, बहुत ही बढ़िया। ओमेगा एन पे आते हैं, अनडैम्प नेचुरल फ्रीक्वेंसी, रेंज इसने दे रखी थी, हाँ रेंज दी थी, omega n, undamped natural frequency, omega n. Omega n का काम क्या होता है? आप बोलोगे सर ओमेगा एन जो होता है, ओमेगा एन जो होता है वो फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन रिप्रेजेंट करता है किसका? आउटपुट का। आउटपुट का फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन रिप्रेजेंट करता है in the absence of damping force, मतलब जब जीटा जीरो हो जाता है तब जो आपका आउटपुट आता है वो ओमेगा एन की फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करता है। डन है, चलो फिर उसके बाद होता है डैम्प्ड नेचुरल फ्रीक्वेंसी, इसका फॉर्मूला भी लगे हाथ हम लोग याद कर लेते हैं। डैम्प्ड नेचुरल फ्रीक्वेंसी होता है आपका omega n under root one minus zeta square, ठीक है, वन माइनस जीटा स्क्वायर। और ये क्या होता है, ये बोल रहा है कि अगर मान लीजिए आपके सिस्टम का जीटा नॉन जीरो है या जीटा जीरो से वन के बीच में है, तो जो आपका, अ, आउटपुट आएगा वो ओमेगा डी की फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करेगा। जैसे अंडर डैम्प सिस्टम्स कौन सी फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करते हैं, ओमेगा डी की फ्रीक्वेंसी से, और अनडैम्प सिस्टम्स कौन सी फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करते हैं, ओमेगा एन की फ्रीक्वेंसी से ऑसिलेट करते हैं। ठीक है, ओके, कुछ कुछ याद आ रही सारी बातें, चलो ठीक है। अब हम लोगों ने कुछ पैरामीटर्स भी यहाँ पे लिखे थे, ठीक है। जीटा तो आपको पता ही है, ओमेगा एन भी आपको पता चल गया, ओमेगा डी भी आपको पता चल गया। एक टर्म होता है जीटा ओमेगा एन, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, डैम्पिंग फैक्टर। ओके, डैम्पिंग फैक्टर इसको बोला जाता है। बाकी ऊपर वाले तीनों के नाम तो मैंने डिफाइन कर ही दिए। ओके, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। जीटा और ओमेगा इनको मल्टीप्लाई कर दोगे, इसको बोला जाता है डैम्पिंग फैक्टर। बहुत ही बढ़िया। चलो अब आ जाते हैं response of a close loop system with unity negative feedback. ठीक है, ओके। चलो देखो यहाँ पे क्या डिस्कस करने वाले हैं, बहुत ही फंडामेंटल चीज़ें यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। देखिए मैं आपको एक सिंपल सी चीज़ समझाता हूँ और उसके बाद ये सारे डिस्कशन को ना, सारे डिस्कशन को हम लोग आसानी से कोरिलेट करने की कोशिश करते हैं। देखिए इसका इक्विवेलेंट डायग्राम तो यही हो जाएगा, S square two zeta omega N S omega N square, ये आपका आर एस और ये आपका CS है ना, ये इसका इक्विवेलेंट डायग्राम बन गया। ठीक है, अब एक चीज़ आप यहाँ पे समझने की कोशिश करिएगा, ये जो आपको सेकेंड ऑर्डर सिस्टम दे रखा है ना, ये सेकेंड ऑर्डर सिस्टम के अंदर कुछ पावर्स होती हैं, कुछ पैरामीटर्स होते हैं, कुछ इसके अंदर खासियत होती है। यानी कि अगर मैं इस सिस्टम का जीटा वेरी करूँ तो इस सिस्टम का नाम चेंज होता जाएगा। नाम चेंज होने का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए अगर इसका जीटा जीरो से वन के बीच में है तो मैं बोलूँगा कि ये सिस्टम अंडर डैम्प सिस्टम है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका तो कोई मतलब निकला ही नहीं भाई, अंडर डैम्प सिस्टम कैसे होगा, सिस्टम तो बस जीटा बता रहा है जीरो से वन के बीच में होता है। तो इसका मतलब ये होता है कि अगर आपने बोला कि ये सिस्टम अंडर डैम्प है, it means अगर आप इसमें कोई भी इनपुट लगाओगे आउटपुट का नेचर आपको अंडर डैम्प दिखेगा। अंडर डैम्प का मतलब आपका जो आउटपुट आएगा वो steady state value of output के अराउंड ऑसिलेट करता हुआ दिखेगा और ऑसिलेशंस घटते हुए भी दिखेंगे। ये पॉइंट सबको समझ में आया? जैसे आप सिस्टम का नाम बोल रहे हो अनडैम्प सिस्टम, उसका कोई मतलब थोड़ी है, वो तो नाम है उसका अनडैम्प सिस्टम। कहाँ से पता चल रहा है कि वो अनडैम्प है? उसमें आप किसी भी प्रकार का इनपुट लगाइए, आपको जो आउटपुट देखने को मिलेगा वो steady state value of output के अराउंड ऑसिलेट करेगा, बट उसमें ऑसिलेशंस डिके नहीं होंगे। मान लीजिए आपने जीटा को वन चूज कर लिया, सिस्टम हो गया critically damp. Critically damp system का मतलब क्या है? मतलब ये है कि उसमें आप किसी भी प्रकार का इनपुट लगाइए, जो आपका आउटपुट रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा it will be having a critical damping. What do you understand by critical damping? Critical damping का मतलब होता है कि जो आपका आउटपुट रिस्पॉन्स आना चाहिए it should never oscillate and it should settle in the least possible time. तो इसी डैम्पिंग को क्रिटिकल डैम्पिंग बोलते हैं कि भाई ऑसिलेशन होना ही नहीं चाहिए, एक भी ऑसिलेशन नहीं, कोई ओवरशूट नहीं होनी चाहिए उसमें, आपकी स्टडी स्टेट वैल्यू के ऊपर ग्राफ कभी जा ही नहीं सकता। सिमिलरली अगर मैंने बोल दिया कि जो मेरा सेकंड ऑर्डर सिस्टम है ये ओवर डैम्प सिस्टम, इसका मतलब क्या है? ओवर डैम्प सिस्टम का मतलब है किसी प्रकार का आप इसमें इनपुट डालेंगे जो आपको आउटपुट रिस्पॉन्स दिखेगा ना, it will be having a over damp behaviour. Over damp का मतलब इसमें भी आपको steady state value of output के अराउंड कोई भी ऑसिलेशन देखने को नहीं मिलेंगे, बट इस बार जो आपका रिस्पॉन्स होगा वो थोड़ा सा स्लगिश हो जाएगा और सेटल होने में थोड़ा ज्यादा टाइम ले लेगा। बात समझ आई सबको?
ठीक है, अब देखो जैसे जैसे मान लो अगर हम ये बोल रहे हैं कि भाई जीटा जीरो से वन के बीच में है तो ये अंडर डैम्प सिस्टम है। इसका मतलब अब आप समझ गए ना कि अंडर डैम्प सिस्टम का मतलब मैं इसमें कोई भी आउट इनपुट अप्लाई करने की कोशिश करूंगा तो मेरा जो आउटपुट रिस्पॉन्स आएगा वो अंडर डैम्प आएगा। तो देखो क्या पहली लाइन बहुत ब्यूटीफुली इसका बिहेवियर स्टैब्लिश कर रही है, output response is under damp, इसकी वजह से इसका नाम रख दिया कि भाई आप अंडर डैम्प सिस्टम हो। फिर बोल रहा है output response follows the constant parameter in input. Constant parameter in input का मतलब हो गया अगर आप स्टेप इनपुट लगाओगे तो वो स्टेप इनपुट का कांस्टेंट पैरामीटर मतलब उसका एम्पलीट्यूड फॉलो करने की कोशिश करेगा। अगर आप इंपल्स लगाओगे तो वो एरिया को फॉलो करने की कोशिश करेगा। अगर आप रैंप लगाओगे तो वो उसके स्लोप को फॉलो करने की कोशिश करेगा। ठीक है, output response nature is independent of input applied, मतलब ये बोल रहा है कि आप चाहे इसमें इंपल्स इनपुट लगाइए, चाहे रैंप लगाइए, कुछ भी लगाइए, आपको जो आउटपुट रिस्पॉन्स का नेचर, वैल्यू नहीं बोल रहा, नेचर अंडर डैम्प ही मिलेगा, समझे। तो इसमें देखना ये नेचर पे मैं थोड़ा अंडरलाइन करता हूँ, ये वैल्यू नहीं बोल रहा कि आपको ये वैल्यू सेम मिलेगी, नेचर बोल रहा है अंडर डैम्प मिलेगा। आप कुछ भी लगाइए, इस पर रैंप लगाइए, इंपल्स लगाइए, कोई कोई सा भी इनपुट अप्लाई करिए। तो ऐसे सिस्टम्स को अंडर डैम्प सिस्टम बोला जाता है। क्या ये सारे पॉइंट क्रिस्टल क्लियर हैं आप लोगों को? मेरे ख्याल से सारे पॉइंट क्रिस्टल क्लियर होने चाहिए। अंडर डैम्प सिस्टम का मतलब output response is under damp, output response follows the constant parameter in input, जो भी आप लगाओगे उसका कांस्टेंट पैरामीटर फॉलो करना है। रिस्पॉन्स का नेचर अंडर डैम्प ही होगा, आप कुछ भी लगाएं कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे हमारे पास कुछ ग्राफ्स भी हैं, देखिए जरा। जैसे मान लीजिए कि अगर हम अगर हम यहाँ पर एक स्टेप इनपुट लगाते हैं, है ना, ये हमारा स्टेप इनपुट था, देखिए तो जो हमारा आउटपुट रिस्पॉन्स आएगा इस केस में वो इसी स्टेप इनपुट पे ही तो सेटल होने की कोशिश करेगा, जिसको कि बाद में चल के हम लोग steady state value of output भी बोल देते हैं। ठीक है, ये इसी पे सेटल होने की कोशिश करेगा, मगर इसके अराउंड पहले ऑसिलेट करेगा। देखो ऑसिलेशन दिन ब दिन कम भी होते जा रहे हैं, है ना। तो ये जो बिहेवियर है this is called as the under damp behaviour. अब जैसे मान लो अगर मैंने यहाँ पे इनपुट अप्लाई कर दिया डेल्टा टी का, ठीक है, सपोज यहाँ पे मैंने ये इनपुट अप्लाई किया इंपल्स इनपुट का, तो इंपल्स इनपुट का कांस्टेंट पैरामीटर क्या है, ए, तो फिर ये तब तक ऑसिलेट करता रहेगा जब तक इसका एरिया ए के बराबर नहीं पहुंच जाता है, है ना। जब तक इसका एरिया ए के बराबर नहीं पहुंच जाएगा तब तक ये ऑसिलेट करता रहेगा। देखो इसके भी ऑसिलेशंस डाई आउट करते जा रहे हैं, अगर आप नोटिस कर पा रहे हो तो ये देखिए इसके भी ऑसिलेशंस डाई आउट करते जा रहे हैं, कम होता जा रहा है, कम होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। कब तक ये कम होता जाएगा? जब तक इसका नेट एरिया वापस से किसके बराबर नहीं पहुंच जाता, ए के बराबर नहीं पहुंच जाता। जैसे अगर यहाँ पर मैं इसको सेटलिंग टाइम बोल देता, है ना, यहाँ पर भी अगर सपोज हमारे पास एक सेटलिंग टाइम होता और सपोज यहाँ पर भी हमारे पास एक सेटलिंग टाइम होता, है ना, तो यहाँ पे सेटलिंग टाइम आप कैसे कैलकुलेट कर लेते हैं? सेटलिंग टाइम वो टाइम होता जहाँ पर सपोज ये point nine eight times of A पहुँच जाता। यहाँ पर सेटलिंग टाइम कैसे कैलकुलेट होता? वो टाइम होता जहाँ पे आपका ये एरिया जो है वो point nine eight eight times पहुँच जाता। यहाँ पे सेटलिंग टाइम कैसे कैलकुलेट करते हैं? जहाँ पे आपके आउटपुट रिस्पॉन्स का slope T equal to T S पे पॉइंट नाइन एट के बराबर पहुंच जाता, समझे? तो सेटलिंग टाइम का डेफिनेशन कैलकुलेशन बहुत इजी है, आसानी से आप लोग समझ पा रहे होंगे। जैसे रैंप वाला भी अगर आप देखो तो इसमें आपने अप्लाई क्या किया था, जरा गौर से देखिए। देखिए इसमें क्या अप्लाई किया था, ये ना, ये अप्लाई किया था आप लोगों ने। तो क्या होगा, जो आउटपुट रिस्पॉन्स आएगा वो कांस्टेंट पैरामीटर इन इनपुट यानी स्लोप के अराउंड ऑसिलेट करने की कोशिश करेगा, तब तक ऑसिलेट करता रहेगा जब तक रफली इसका जो स्लोप है ना, वो इसका स्लोप तो ए था, इसका स्लोप 0.98 ए ना हो जाए, लगभग 98% ऑफ द इनपुट स्लोप को वो अचीव ना कर ले। बोलो भाई, समझ आई बात सभी लोगों को? ठीक है, तो आप जरा नोटिस करिए, आप जरा नोटिस करिए, अगर आपको ये पता चल जाए कि सिस्टम का जीटा जो है वो 0 से 1 के बीच में, तो रिस्पॉन्स का अंदाजा हम लोग लगा सकते हैं, बहुत आसानी से लगा सकते हैं रिस्पॉन्स का अंदाजा। हम क्या करेंगे, बस ये देख लेंगे कि इनपुट का कांस्टेंट पैरामीटर क्या है। इनपुट का कांस्टेंट पैरामीटर अगर एम्पलीट्यूड है तो एम्पलीट्यूड के अराउंड सेटल करा देंगे, एरिया है तो फिर हम तब तक ऑसिलेट कराते रहेंगे जब तक एरिया तक ना पहुंच पाए, रैंप है तो ये स्लोप है, इस स्लोप के अराउंड हम लोग इसको ऑसिलेट कराते रहेंगे। क्लियर है? आइए जरा देखिए, जीटा इक्वल टू जीरो पे सिस्टम का नाम क्या हो जाएगा? आप बोलोगे सर अनडैम्प सिस्टम इसको बोलेंगे। इस केस में अनडैम्प सिस्टम का मतलब क्या है, आउटपुट रिस्पॉन्स आपका अनडैम्प होना चाहिए। Oscillations in output response never achieve constant parameter in input. कभी भी ये कांस्टेंट पैरामीटर इन इनपुट को अचीव नहीं कर पाते हैं एट एनी पॉसिबल कॉस्ट, उसके अराउंड ऑसिलेट करते रहते हैं क्योंकि ऑसिलेशंस कभी डिके नहीं होते। फिर बोल रहा है output response nature, nature word पे यहाँ पे गौर करना, इस इंडिपेंडेंट ऑफ इनपुट। आप इंपल्स लगा दो, रैंप लगा दो, स्टेप लगा दो, कुछ भी लगा दो, आपका नेचर हमेशा अनडैम्प ही रहेगा। इस तरीके के सिस्टम का नाम रख दिया जाता है अनडैम्प सिस्टम। एक बार जल्दी से इसको यस नो यस नो में आंसर करो, इसका भी ग्राफ आप लोगों को दिखाता हूँ। ओके परफेक्ट, चलो इसमें बताओ क्या होगा। ये देखिए, इसमें अब मैं आपको इनपुट्स शो कर देता हूँ और बस उसी के अराउंड आप इसको ऑसिलेट करा दो, ठीक है। बस इसमें क्या है, ऑसिलेशंस डाई आउट नहीं होने चाहिए। ये देखिए ये, ठीक है, ये तो आपका इम्पल्स इनपुट और ये आपका रैंप इनपुट, ठीक है। मेरे ख्याल से बहुत आसान है इसके आउटपुट्स को जज कर पाना। देखिए यहाँ पे इस एक अराउंड ऑसिलेशन चलते रहेंगे, ठीक है, कभी डाई आउट नहीं होंगे। यहाँ पर भी ऑसिलेशन चलते रहेंगे, कभी डाई आउट नहीं होंगे। यहाँ पर भी ऑसिलेशंस चलते रहेंगे बट कभी डाई आउट नहीं होंगे। तो ये आपका चलता जाएगा। सेटलिंग टाइम्स आप बता सकते हो अनडैम्प सिस्टम्स के लिए क्या होता है? अनडैम्प सिस्टम्स का सेटलिंग टाइम क्या होता है? इनफाइनाइट, बिल्कुल, है ना, क्योंकि कभी सेटल ही नहीं हो पाएंगे ना, ये हमेशा ऑसिलेट ही करते रहते हैं। ओके, तो settling time of undamped systems are infinite, कभी सेटल नहीं हो सकता, कभी ये ए पे सेटल होगा ही नहीं, इसी के अराउंड ऑसिलेट करता रहेगा। सिमिलरली कभी इसका नेट एरिया ए आप ऑब्टेन नहीं कर पाएंगे, ये हमेशा ऑसिलेट करता रहेगा। कभी इसका आप नेट स्लोप ए ऑब्टेन नहीं कर पाएंगे, ये ऑसिलेट करता रहेगा इसके अराउंड। बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़े। Zeta equal to one, zeta equal to one को बोला जाता है critical damping system. Critical damping का मतलब क्या है? Output response does not oscillate. कभी कभी इसको ऐसे बोलते हैं, output response does not have any overshoot. Very very important point. And reaches to the constant parameter in input in shortest possible time. तो क्रिटिकल डैम्पिंग को आइडेंटिफाई करने के लिए एग्जामिनर आपको हमेशा दो कीवर्ड्स देने की कोशिश करता है। सबसे पहला कीवर्ड होता है कि आपके आउटपुट रिस्पॉन्स में किसी भी तरह का ओवरशूट या ऑसिलेशंस नहीं आने चाहिए और वो कांस्टेंट पैरामीटर ऑफ इनपुट तक शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम में पहुंचना चाहिए। आगे चल के जब आप पोल से रिलेट करोगे तो ये बताएगा कि जो क्रिटिकल डैम्प सिस्टम्स होते हैं उनके पोल नेगेटिव, रियल और इक्वल आते हैं। ठीक है, तो बेसिकली ये तीन आइडेंटिफाइंग पैरामीटर्स होते हैं क्रिटिकल डैम्पिंग के। एग्जामिनर स्टेटमेंट्स में यूज करेगा ये सारे वर्ड्स, बट वो जीटा की वैल्यू वन देगा नहीं, तो आपको ये देख के zeta equal to one choose करना रहेगा। ऐसे दे देगा कि output response does not have any overshoot and it settles in the shortest possible time, तो आपको समझ जाना चाहिए जीटा की वैल्यू वन की बात हो रही है। ओके परफेक्ट। फिर से वही आउटपुट रिस्पॉन्स नेचर, नेचर आपका ये इंडिपेंडेंट ऑफ इनपुट रहेगा, मतलब क्रिटिकली डैम्प ही रहेगा। ऐसे सिस्टम को हम लोग क्रिटिकल डैम्प सिस्टम बोल देंगे तो कोई बुराई नहीं है। फाइन, चलिए जरा देखें यहाँ पे हम इनपुट्स को एक बार वापस से आपके लिए विजिबल कर देते हैं। तो देखिए आपको इस बार आउटपुट्स कैसे देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो इनका बेसिक थोड़ा सा नेचर आप गो थ्रू कर लो, nothing else is needed in this case. ठीक है, ये देखिए, देखिए यहाँ पे क्या होगा, यहाँ से निकला, कोई ओवरशूट नहीं, कुछ नहीं, कांस्टेंट पैरामीटर यानी कि एम्पलीट्यूड तक पहुंचने की कोशिश की। यहाँ से ये उठा, कोई ऑसिलेशन नहीं, कोई ओवरशूट नहीं, और टीएस का मतलब पॉइंट नाइन एट एरिया तक पहुंचने की कोशिश की। यहाँ से आउटपुट, कोई ओवरशूट्स नहीं, ऐसे नहीं दिखेंगे आपको, ये नीचे से उठेगा और लगभग लगभग इसके स्लोप को अचीव करने की कोशिश करेगा। ठीक है, तो कोशिश करो कि रिस्पॉन्स का बेसिक नेचर याद रहे कि कैसे आप रिस्पॉन्स का बेसिक नेचर यहाँ पे, अ, देख पा रहे हो डिफरेंट डिफरेंट इनपुट्स के करस्पॉन्डिंग। फाइन, चलो अब लास्ट में आ जाते हैं ओवर डैम्प सिस्टम्स के केस में। ओवर डैम्प सिस्टम्स आपका क्रिटिकल डैम्प का ही एक्सटेंशन होता है। ये भी बोल रहा है कि भाई ये ऑसिलेट नहीं करेगा, does not oscillate and approaches the constant parameter of input but not in shortest possible time. ठीक है, बस यही छोटा सा फर्क है। यहाँ पे not word पे थोड़ा सा आपको गौर करना चाहिए, not in shortest possible time. ठीक है, ऐसे सिस्टम्स को आप बोलते हैं ओवर डैम्प सिस्टम। इसमें भी जो आउटपुट रिस्पॉन्स का नेचर आता है वो इंडिपेंडेंट ऑफ इनपुट होता है। नेचर की बात कर रहा है, आप इसमें रैंप लगाएं, आप इसमें स्टेप लगा दें, इंपल्स लगा दें, जो ने-, नेचर आएगा ना आउटपुट रिस्पॉन्स का वो हमेशा, अ, ओवर डैम्प ही रहेगा। ग्राफ देखिए फटाफट सभी लोग, चेक करिए ग्राफ को।
ठीक है, थोड़ा सा स्लगिश रिस्पॉन्स यहाँ पे देखने को मिलता है, स्लगिश रिस्पॉन्स यहाँ पे देखने को मिल जाता है। देखिए ये इनपुट्स को बस मैं हाईलाइट कर रहा हूँ कि हम कौन सा इनपुट यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। ओके, चेक करो, बिल्कुल क्रिटिकल जैसा ही होगा। देखो ना, ये देखो, ये यहाँ पे गया ऐसा, यहाँ पे, बट थोड़ा सा स्लो हो जाएगा, स्लगिश हो जाएगा। हाँ बिल्कुल पिछले वाले जैसे ही रहेगा, बस थोड़ा सा स्लो कर लेना, स्लगिश कर लेना। ओके, आगे बढ़े। चलिए अब ये सारे ग्राफ्स भी एक बार देख लो आप लोग, है ना। जीटा अगर देखो माइनस वन से जीरो के बीच में आता है, इसको बोला जाता है नेगेटिवली अंडर डैम्प। इसको क्या बोलते हो आप? नेगेटिवली अंडर डैम्प। इस केस में ऑसिलेशंस कम होने के बजाय ग्रो करने लगते हैं, तो जो भी कांस्टेंट पैरामीटर ऑफ इनपुट होता है उसके अराउंड ऑसिलेशंस ग्रो करते हैं। जीटा की वैल्यू अगर माइनस वन होती है, इसको बोला जाता है नेगेटिवली क्रिटिकली डैम्प। तो इसमें भी जो ऑसिलेशंस आते हैं आउटपुट में, मतलब जो आउटपुट रिस्पॉन्स आता है वो अनबाउंडेड आता है। देखो ना, यहाँ से जनरेट हुआ और आपका ये बढ़ता चला गया, unbounded. Similarly this is also unbounded, ठीक है। इसको बोलते हैं नेगेटिवली ओवर डैम्प। रेंज याद रखना, कई कई बार आपको सिस्टम दे देगा जिसका जीटा आ जाएगा माइनस जीरो पॉइंट फाइव, चार ऑप्शंस आपको दे देगा और बोलेगा कि कौन सा रिस्पॉन्स करेक्ट है। तो देख लेना जिसमें ऑसिलेशंस ग्रो हो रहे होंगे ना, वही वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। मान लो कभी zeta equal to minus one आ गया तो हमेशा देखना जो आपका आउटपुट रिस्पॉन्स आएगा वो अनस्टेबल होना चाहिए, है ना। ओके, चलो अब आते हैं सिस्टम्स के एनालिसिस करने। अभी तक देखो हमने क्या किया, सिस्टम को आइडेंटिफाई कर लिया था, सिस्टम को समझ लिया था कि ये सिस्टम अंडर डैम्प है तो कैसा बिहेव करेगा ये, अगर ये सिस्टम ओवर डैम्प है तो सर्टेन इनपुट के लिए कैसा बिहेवियर देगा, क्रिटिकल डैम्प है, अनडैम्प है, कैसा बिहेवियर देगा। अब स्पेसिफिकली सिस्टम के एनालिसिस करते हैं, ठीक है। अनडैम्प सिस्टम्स, अनडैम्प सिस्टम्स की अगर आप बात करोगे तो मुझे बता सकते हो अनडैम्प सिस्टम्स में दो ही चीज़ें मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ। सबसे पहला तो इसका पोल जीरो लोकेशन कैसा होता है, है ना, इसके पोल की क्या लोकेशन होती है, पोल की लोकेशन। तो आप बोलेंगे इसका जो पोल आता है it is minus zeta omega n plus minus j omega n under root one minus zeta square, ठीक है। So this is the pole location, this is the pole location. उसके बाद इसका पोल जीरो प्लॉट, अगर आप इसका पोल जीरो प्लॉट बनाते हैं तो पोल जीरो प्लॉट में मिल जाएगा सिग्मा जे ओमेगा, ठीक है। ये पोल, ये पोल ऐसे ही मिलेगा, परफेक्ट। ये वाली हाइट बताएंगे, ये हो जाएगा J omega D minus J omega D, this is minus zeta omega N, this is minus zeta omega N plus J omega D, this is minus zeta omega N plus J omega D. Time constant बताओ यहाँ से कितना मिल जाएगा आप लोगों को। Time constant is 1 by zeta omega N. What about settling time? Settling time is 4t for plus minus 2% error band and 3t for plus minus 5% error band. ठीक है, चेक कर लीजिए। हाँ, ये जीटा स्क्वायर कर लीजिए, करेक्ट। तो सेकेंड ऑर्डर अंडर डैम्प अगर कभी सिस्टम की मुझे एनालिसिस करनी है तो मैं सिस्टम के एनालिसिस करके इसके पोल्स बता सकता हूँ, पोल जीरो प्लॉट बना सकता हूँ। अगर पोल जीरो प्लॉट पता चल गया तो ऑब्वियसली मैं यहाँ से टाइम कांस्टेंट और सेटलिंग टाइम पे कमेंट कर सकता हूँ। ठीक है, जो आपके second order under damp systems होते हैं ना, second order under damp systems, उसमें आपकी एक ज्योमेट्री भी सेटिस्फाई होती है, अगर आप लोगों को याद हो तो। इसमें ना आपकी एक ज्योमेट्री भी सेटिस्फाई होती है। वो ज्योमेट्री का भी मैं आपको आइडिया देता हूँ कि वो ज्योमेट्री क्या होती थी। ये सिग्मा था, ये आपका था जे ओमेगा। ठीक है, एक पोल आपका यहाँ पर और एक पोल आपका यहाँ पर। ठीक है, अगर आप ओरिजिन से इसको कनेक्ट करें, ओरिजिन से इसको कनेक्ट करें तो आप मुझे बता सकते थे ये दूरी हमेशा कितनी देखने को मिलती है आपको, ओरिजिन से लेके यहाँ तक की दूरी, ये दूरी हमेशा ओमेगा एन के बराबर होती है। ठीक है, तो अंडर डैम्प सिस्टम के केस में कहीं पे भी पोल्स आपके पहुँच जाएँ, कहीं पे भी पोल्स आपके पहुँच जाएँ, आपका हमेशा डिस्टेंस ओमेगा एन होगा। एट द सेम टाइम अगर आप ये एंगल कैलकुलेट करते हैं तो ये एंगल आपको फाई मिलता है। What is the value of phi? इसको मैं कॉस फाई से लिंक कर देता हूँ। This value comes out to be cos phi equal to zeta. ठीक है, तो ये ज्योमेट्री भी आप सभी लोगों को अच्छे से पता होनी चाहिए। कभी अंडर डैम्प सिस्टम की बात करें तो ये ज्योमेट्री आपको रिलेट करना आना चाहिए। ओके, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, क्या अगर आप ऐसा बोल रहे हो कि जो पोल्स की लोकेशन है वो हमेशा ही, अ, सेंटर से ओमेगा एन, सॉरी ओरिजिन से ओमेगा एन के डिस्टेंस पे है, तो अगर सपोज मैं यहाँ पर एक ओमेगा एन रेडियस का सर्कल बना देता हूँ, सपोज अगर मैं यहाँ पर ओमेगा एन रेडियस का सर्कल बना देता हूँ, तो क्या सारे के सारे जो पोल्स आपको दिख रहे हैं वो यहीं पे रहेंगे, इसी सर्कल पे रहेंगे? चेक करिए, जैसे जैसे मैं जीटा चेंज करता जाऊँगा। ओके, तो सपोज जीटा इज changing between 0 to 1, तो maybe sometimes poles are there, maybe sometimes poles are there. ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं इतने कॉन्फिडेंटली? क्योंकि हमने एक चीज़ ज़रूर मेक श्योर करनी है कि भाई इसकी ओरिजिन से दूरी चेंज नहीं होनी चाहिए, ये दूरी हमेशा अनडैम्प नेचुरल फ्रीक्वेंसी यानी कि ओमेगा एन के बराबर आनी चाहिए। तो कभी-कभी ऐसा भी बोला जाता है जो अंडर डैम्प सिस्टम्स होते हैं, अंडर डैम्प सिस्टम्स के केस में अगर जीटा को आप 0 से 1 के बीच में वेरी कराते हैं तो जो पोल्स की लोकेशन होती है वो एक ओमेगा एन रेडियस के सेमी सर्कल पे वेरी करती है on the left half side of the semi circle. Okay, समझ आई बात सबको? ये अनडैम्प लिख दिया इसने, तो क्या करें इसका, अंडर कर लें इसको, अंडर कर लो भाई इसको, जीटा लिख देता हूं, उससे ज़्यादा क्लैरिटी रहे। चलो ठीक है, इतनी बातें याद हैं। जल्दी से एक बार समरी पढ़ लीजिए सभी लोग, फटाफट समरी पढ़िए। Poles of second order under damp system is, is, अरे कहाँ चले गए हम लोग? अच्छा ये अंडर डैम्प इसके पहले था, मगर हमने, हम आगे वाली स्लाइड पे चले गए। चलो कोई बात नहीं, आप एक बार ये पढ़ लो, इसकी समरी पढ़ो, वो मैं बाद में करेक्ट कर दूंगा जब मैं पीडीएफ शेयर करूंगा आपसे ना। चलिए चेक करिए। Poles of under damp system lies on LHP with negative real part, है ना, and poles are complex, complex in nature. ठीक है, under damp systems are always stable and zeta को 0 से 1 रखेंगे, poles moves on the semi circle of radius omega. तीनों समरी फटाफट कंफर्म करिए, चेक करो भाई साहब। स्लाइड स्वैप नहीं होती भाई इसमें, ये पीडीएफ है, ठीक है। ओके, क्लियर है बात ये सभी को? बढ़िया, शानदार। चलो तो हम लोगों ने अंडर डैम्प की बात कर ली थी।
कुछ हुआ क्या? बड़ी प्रॉब्लम है, रुक जाओ यार, अभी तो दो ही घंटे हुए ना। ये वाला जो सिस्टम है ना, ये डिजिटल बोर्ड, ये यार बिल्कुल ही मेरे काबू से बाहर हो चुका है। ठीक है, अपनी मर्जी का मालिक है ये। अंडर डैम्प, पहले नहीं बता सकते थे तुम लोग कि सर अनडैम्प लिखा हुआ है। ठीक है, चलो आगे बढ़े। इतना सारा मेहनत करवा दी यार आप लोगों ने। अनडैम्प, ठीक है, चलो इसके पोल्स की लोकेशन बताओ भाई साहब। अनडैम्प सिस्टम में जीटा क्या होगा और इसके पोल की लोकेशन। चलो कोई बात नहीं, मैराथन सेशंस में, बड़े-बड़े मैराथन सेशंस में ऐसी छोटी-मोटी बातें होती रहती हैं। ठीक है, चलो इसका पोल बताइए। अरे येलो शेड कर दो भाई, अनडैम्प बाद में कर दूंगा। ठीक है, इतना ही आता होता तो टेंथ में संस्कृत थोड़ी लेते यार, आर्ट नहीं ले लेते, संस्कृत में नंबर भी कम मिले थे, आर्ट ही तो नहीं आता। चलो अनडैम्प, परफेक्ट। चलो पोल्स की लोकेशन बताओ क्या हो जाएगा। S equal to plus minus J omega N. Pole zero diagram बनाइए, पोल जीरो डायग्राम। क्या इसके जो पोल्स की लोकेशन आएगी वो जे ओमेगा एक्सिस पे नॉन रिपीटेड पोल्स को रिप्रेजेंट कर रहा होगा?
बहुत ही बढ़िया, परफेक्ट। नॉन रिपीटेड, रिपीटेड नहीं, नॉन रिपीटेड। टाइम कांस्टेंट बताएंगे सभी लोग। टाइम कांस्टेंट, जो पोल्स है उसका रियल पार्ट जीरो है, सेटलिंग टाइम इनफाइनाइट, ठीक है। तो टाइम कांस्टेंट भी इनफाइनाइट, सेटलिंग टाइम भी इनफाइनाइट। अच्छा, एक छोटी सी चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, जरा ध्यान से मेरी बात को सुनिए। आप मुझे बताइए कि आप सिस्टम का नेचर एक तो जीटा से और पोल की लोकेशन से, दोनों से बता सकते हो? क्या आप जो सिस्टम का नेचर है वो जीटा से और पोल की लोकेशन दोनों से बता सकते हो? अगर जीटा जीरो से वन के बीच में है तो अंडर डैम्प, या अगर पोल्स कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लोकेशन पे है तो अंडर डैम्प, दोनों से बता सकते हैं। अगर जीटा जीरो है तो अनडैम्प, और अगर पोल्स जे ओमेगा एक्सिस पे लाई कर रहे हैं तो भी अनडैम्प, है ना। ये बात याद रखना, दोनों से जज करेंगे हम लोग, ठीक है, हो गया। बाकी देखो, क्या ये भी आपका ओमेगा एन के रेडियस पे लाई कर रहा होगा? बिल्कुल, अगर एक ओमेगा एन रेडियस का सर्कल इसके अराउंड बना दें हम लोग तो ये भी वहां पे लाई करेगा। समरी एक बार देखेंगे फटाफट सभी लोग और बताएंगे कि क्या ये समरी, समरी भी लेके आना पड़ेगा इसका, क्या हो गया इसमें? चलो इसकी समरी ही नहीं है, समरी मैं लिख देता हूँ, कुछ तो हो गया गड़बड़। चलो समरी में बस आप लोग मुझे बताइए, पोल की लोकेशन के बारे में बताना होता है, ठीक है, और स्टेबिलिटी के बारे में कमेंट करना होता है, ठीक है। देखिए जैसे सबसे पहला, पोल्स कहाँ पे लाई कर रहे हैं? ऑन जे ओमेगा एक्सिस। कैसे हैं ये पोल्स? नॉन रिपीटेड, है ना, नॉन रिपीटेड, ठीक है। एंड सेकेंड पॉइंट, सिस्टम कैसा है? अगर नॉन रिपीटेड जे ओमेगा पे है तो मार्जिनली स्टेबल। सिस्टम यहां से आपको कैसा मिल जाएगा? Marginal stable. ओके, थर्ड देखिए, तीसरा वाला, क्या यहां पे भी जो आपके पोल आएंगे will they lie on radius of pole on circle of radius equal to omega N, है ना। बस ये तीन बातें जनरली हमें समरी में लिखनी चाहिए थी। परफेक्ट। चलो अब बताओ, क्रिटिकल डैम्प पे आते हैं हम लोग। Critical damp system, critical damp system में पोल की लोकेशन बताएंगे फटाफट सभी लोग।
Critical damp system. Critical damp system में जीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमेशा? Exactly equal to one. Zeta की वैल्यू अगर एग्जैक्टली इक्वल टू वन आई तो यहाँ से भी जो आपका C S by R S होता है वो तो स्टैंडर्ड फॉर्मेट लिख ही सकते हो आप, divided by S square plus two zeta omega N S plus omega N square. ठीक है, पोल्स की लोकेशन यहाँ से आपको क्या मिलती है? पोल्स आपको मिल जाएँगे S equal to minus omega N minus omega N. Pole zero diagram और सेटलिंग टाइम दोनों चीज़ें बताएँगे। इस केस में सेटलिंग टाइम कितना आ जाता है? दो परसेंट एरर बैंड के लिए ही सेटलिंग टाइम आपको कितना मिल जाता है? ये हो गया सिग्मा और ये आपको मिल गया J omega, okay, minus omega N. Time constant तो आपको क्या मिलेगा? One by omega N, but settling time यहाँ पे आपको मिलता है sixty, which means six by omega N for two percent error band. याद है सभी को? जीटा तो वन ही हो जाता है, सिक्सटी, बहुत ही बढ़िया। तो क्रिटिकली डैम्प सिस्टम्स के केस में जो टाइम कांस्टेंट आता है वो हमेशा कैसा होता है आपका? हमेशा टाइम कांस्टेंट सिक्सटी होता है, सॉरी सेटलिंग टाइम सिक्सटी होता है for two percent error band. Okay, चलो एक बार इसकी समरी देखेंगे सभी लोग। समरी फटाफट देखिए और एडजस्ट करिए। Poles of second order critical damp systems are negative, real and repeated, very very important है ना। ये आपका एक पैरामीटर होता है, एक, एक एग्जामिनर आपको आइडेंटिफिकेशन के लिए देता है। जनरली एग्जामिनर जब भी क्रिटिकल डैम्प सिस्टम्स के क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है वो कभी भी आपसे क्रिटिकल डैम्प बोलता नहीं है कि भाई ये क्रिटिकल डैम्प ले लो, समझे मेरी बात को। Critical damp systems are always stable obviously and poles of the second order critical damp system lies on the radius of omega N, है ना। अगर आप एक सर्कल बनाते तो देखो ये माइनस ओमेगा एन से तो पास होके ही जाता ना, मतलब कि जो आपका अंडर डैम्प है, अनडैम्प और क्रिटिकल डैम्प है, इनके जो, अ, पोल्स आ रहे हैं वो ओमेगा एन रेडियस पे जरूर कहीं ना कहीं दिख जाएँगे आपको। परफेक्ट, बहुत ही बढ़िया। ओवर डैम्प सिस्टम्स के केस में बताइए पोल की कैलकुलेशन आप कैसे करोगे? तो आप बोलोगे सर ओवर डैम्प सिस्टम्स के केस में पोल्स की कैलकुलेशन हम कभी करते नहीं है, और अगर पोल्स निकालना भी होता है तो हमें पता ही होता है कि ये जो S square plus two zeta omega N S plus omega N square है, है ना, इसके हमेशा रियल ही रूट्स आ जाएँगे, S plus P one S plus P two, है ना। तो फिर उसी हिसाब से हम पोल जीरो की प्लॉटिंग कर लेंगे, डोमिनेंट पोल से हम लोग टाइम कांस्टेंट बता देंगे बस, और इसमें कोई दिक्कत वाली बात ऐसा सच है नहीं, ठीक है। सिग्मा जे ओमेगा, यहाँ से minus P one minus P two पे पोल्स के लोकेशन बता देंगे, बस काम खत्म। तो इसमें कुछ याद नहीं करते हम लोग, हमें पता होता है इस केस में जो रूट्स आएँगे they will be negative, real and distinct, अलग अलग आएँगे, negative, real and distinct will be the roots. Clear है भाई?
हाँ, ओमेगा एन के रेडियस के सर्कल पे लाई नहीं करते हैं, बिल्कुल सही बात है, बहुत ही सही बात है ये। Pole location of second order overdamped systems are real, negative and distinct. Poles location does not lie on the circle of radius omega n and second order overdamped systems are also always stable. तो सिर्फ, अ, अन-, अनडैम्प सिस्टम को छोड़ के बाकी सारे के सारे सिस्टम्स आपके, अ, बहुत अच्छे खासे स्टेबल हैं, मतलब सारे के सारे पोल स्ट्रिक्टली एलएचपी पे लाई कर रहे हैं। ओके, आई बात यहाँ तक समझ में? चलो ये डायग्राम देख लो, ये डायग्राम बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, तो मैं इसमें कुछ क्रिटिकल मार्कर्स आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखिए, जीटा जीरो, जीरो से वन के बीच में exactly one, greater than one, minus one से zero, exactly minus one, less than minus one, ठीक है। और जो जीटा की वैल्यूज़ है उसको भी मैं एक डब्बे में क्लोज कर देता हूँ, तो आपको थोड़ा सा डायग्राम और विजिबल दिखेगा। Zeta zero, zeta zero, zeta greater than one, zeta greater than one, this is at zeta equal to one. Zeta जो है exactly minus one, less than minus one, ठीक है, और ये है माइनस वन से जीरो। चेक कर लो, ऐसे ही होगा। देखो जीटा जीरो पे एक यहाँ एक यहाँ, जीरो से वन के बीच में, फिर ये दोनों पोल्स ऐसे मूव करेंगे, यहाँ पहुँचे जीरो से वन के बीच में, एग्जैक्टली वन पे यहाँ, ग्रेटर देन वन पे एक इधर निकल जाएगा, एक अंदर की तरफ चला जाएगा। माइनस वन से जीरो करोगे तो एग्जैक्टली अंडर डैम्प का नेगेटिव वाला काउंटर पार्ट, इसी के मिरर इमेजेस इधर आनी शुरू हो जाएँगे। तो माइनस वन से जीरो के बीच में ये दोनों राइट हाफ साइड में है, ये एग्जैक्टली माइनस वन पे क्लब करके माइनस वन से भी कम करोगे एक दूसरे से, अ, कोलाइड करके आगे पीछे निकल जाएँगे। ये डायग्राम याद होना चाहिए और मेरे ख्याल से सभी को याद होगा, बहुत बार आप लोगों ने प्रैक्टिस करी होगी। ये जो सर्कल बना हुआ है इसका रेडियस कितना है, omega n, omega n radius का सर्कल यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है, परफेक्ट। बाकी जीटा लेस देन जीरो के केसेस में आप लोग देख भी पा रहोगे, जीटा अगर नेगेटिव है तो आपके पोल्स राइट हाफ साइड में शिफ्ट कर जा रहे हैं, इस वजह से सिस्टम्स हमेशा अनस्टेबल होते हैं। सिस्टम्स अगर अनस्टेबल हैं इसका मतलब आपके आउटपुट्स अनबाउंडेड इन नेचर होने चाहिए थे, ठीक है, परफेक्ट। चलो आगे बढ़ते हैं, एक बार जल्दी से क्विकली टेबल देख लो, क्या हम लोगों ने यही सारी चीजें अभी तक डिस्कस करी। नेचर अगर अंडर डैम्प है, जीटा जीरो से वन के बीच में है, ठीक है, तो मैं हाईलाइट भी करता हुआ जाता हूँ, आप लोग एक बार जल्दी से क्विकली रिकॉल करते जाओ। सारे पॉइंट डिस्कस करने भाई। अंडर डैम्प जीरो से वन के बीच, ऑसिलेशंस होंगे damped oscillatory, time constant will be one upon zeta omega n, दो परसेंट के लिए settling time four tau and system remains stable. Check करो, डन है।
परफेक्ट। अनडैम्प सिस्टम्स के लिए जीटा की वैल्यू जीरो होनी चाहिए, ऑसिलेशंस अनडैम्प ऑसिलेटरी आएंगे, time constant will be infinity, दो परसेंट सेटलिंग टाइम के लिए इन्फिनिटी, और सिस्टम आपका मार्जिनल स्टेबल हो जाएगा। क्रिटिकली डैम्प सिस्टम के लिए जो आपका जीटा आएगा it will be equal to one, zeta की जो वैल्यू आएगी this will be equal to one. इस केस में जो आपके ऑसिलेशंस आएंगे they will not be oscillatory, है ना। पहली चीज़ तो वो ऑसिलेटरी होंगे नहीं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है कि यहाँ पर जो आपका सेटलिंग टाइम आना चाहिए वो सिक्स टाउ आना चाहिए। This is very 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 important, इस पे गलती मत करना। बाकी सिस्टम तो स्टेबल है, इसमें कोई दो राय नहीं। At the same time over damp systems के लिए जीटा की वैल्यू वन से ज़्यादा, कोई ऑसिलेशन नहीं होगा, स्लो यहाँ पे सेटलिंग आपकी होगी। बाकी टाइम कांस्टेंट के लिए डोमिनेंट पोल कंसेप्ट यूज करेंगे और सेटलिंग टाइम आपका फोर टाउ हो जाएगा। क्लियर है? फाइन। नहीं, पोल लोकेशन ओवर डैम्प का याद ही क्यों करोगे भाई, वो तो जब फैक्टर होके आपको खुद ही मिल जाएगा ना, तो उसको हम रटेंगे क्यों, फैक्टराइजेशन कर लेंगे। क्वाड्रेटिक तो हमें आता ही है सॉल्व करना। चलो अब इतने सारे डिस्कशन हम लोगों ने जैसे ही कंप्लीट कर लिए, अब हमें कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सेज की बात कर लेनी चाहिए। हम लोगों ने देखिए एक अंदाज़ा लगा लिया कि अगर सिस्टम अंडर डैम्प है, ओवर डैम्प है, क्रिटिकल डैम्प है या फिर अनडैम्प है, तो उस केसेस में किसी भी पर्टिकुलर इनपुट के लिए रिस्पॉन्स रफली कैसे दिखेंगे। फिर सिस्टम के एनालिसिस कर ली, अंडर डैम्प है तो वो, अ, कैसे उसके पोल्स की लोकेशन आएंगी, क्या उनके टाइम कॉन्स्टेंट्स होंगे, वो समझ गए। अब क्या करते हैं, स्पेसिफिकली सिर्फ और सिर्फ, अ, स्टेप रिस्पॉन्सेज की बात करते हैं, सिर्फ स्टेप रिस्पॉन्स की बात करेंगे। यानी कि अगर हमारे पास यहाँ पर एक सिस्टम दे रखा है और मैं आपसे पूछूं कि मैं इसका, अ, स्टेप रिस्पॉन्स कैलकुलेट करना चाहता हूं, तो बताइए आप मुझसे पहला क्वेश्चन क्या पूछोगे। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई ये एक अंडर डैम्प सिस्टम आपको दे रखा है जिसका जीटा जीरो से वन के बीच में है, ठीक है, ये दे रखा है आपको S into S plus two zeta omega N, ठीक है, इसका जीटा जीरो से, सॉरी ये दे रखा है, और मैं आपसे पूछूं स्टेप रिस्पॉन्स कैलकुलेट करो, तो आप यही तो पूछोगे कि सिस्टम का क्या नेचर है, है ना। स्टेप रिस्पॉन्स का मतलब इनपुट पे तो स्टेप लगा देंगे, जो रिस्पॉन्स आएगा वो भी कैलकुलेट कर लेंगे, बट इसका नेचर क्या है, तो इसका नेचर आपको मिलेगा जीरो से वन के बीच में। अगर मान लो यहाँ पे जीटा जीरो हो जाएगा तब भी स्टेप रिस्पॉन्स कैलकुलेट करना है, जीटा वन हो जाएगा तब भी स्टेप रिस्पॉन्स कैलकुलेट करना है, जीटा ग्रेटर देन वन होगा तब भी स्टेप रिस्पॉन्स कैलकुलेट, कैलकुलेट हमेशा स्टेप रिस्पॉन्स करना है, यानी इनपुट पे स्टेप लगा के बैठ गए हैं, आउटपुट पे कुछ उम्मीद रख रहे हैं, but at the same time हमको ये पता तो होना चाहिए सिस्टम कौन सा है, तभी तो हम कैलकुलेशन कर पाएंगे। तो उसी कड़ी में पहला डिस्कशन जो हम लोग करने जा रहे हैं वो ये है कि step response of under damp system का भाई कैलकुलेट करना चाहते हैं, अंडर डैम्प सिस्टम का, यानी जीटा जीरो से वन के बीच में। तो बताओ जब आप इसका स्टेप रिस्पॉन्स कैलकुलेट करते हो तो उसकी वैल्यू कितनी आ जाती है?
बताइए, ये तो सबको याद होना चाहिए। A one minus e to the power minus zeta omega n t under root one minus zeta square. याद रखना यहाँ पे साइन होता है omega d t plus phi and this will be u t. Omega d की वैल्यू बताएँगे कितनी हो जाती है। Omega d is omega n under root one minus zeta square. Phi कैसे कैलकुलेट करते हो? कॉस फाई बराबर जीटा। ओके परफेक्ट। इसकी स्टेडी स्टेट वैल्यू कितनी आ जाएगी? टी के जगह पे इनफाइनाइट पुट कर दो, ये मिल जाएगा आपको ए। ओके याद है सभी को? ये याद होना चाहिए भाई, ठीक है। ये एक्सप्रेशन बिल्कुल रटा होना चाहिए आप लोगों को, कभी भी अगर आपसे अंडर डैम्प सिस्टम का स्टेप रिस्पॉन्स पूछता है तो। क्लियर? ठीक है, चलिए अब हम क्या करना चाहते हैं एक्चुअली इसमें कुछ टाइम इंस्टेंसेस कैलकुलेट करना चाहते हैं। पहले तो इसका रिस्पॉन्स, जब भी आप इसका रिस्पॉन्स बनाओगे ना तो रिस्पॉन्स आपको ऐसा दिखेगा। देखिए ये सेटल हमेशा कहाँ पे होता है? हमेशा अपनी स्टेडी स्टेट पे सेटल होने की कोशिश करता है। तो ये वो लाइन होगी जहाँ पे ये सेटलमेंट होने, सेटलमेंट करने के बारे में सोच रहा होगा। So this is C T steady state equal to A, यहाँ पे सेटल होने का सोच रहा होगा, बट ये आपका एक्चुअल रिस्पॉन्स है। ये रिस्पॉन्स जो आप यहाँ से देख पा रहे हो ये आपको कुछ ऐसा दिख रहा होगा। ये देखिए यहाँ से गया, ठीक है, ओवरशूट लिया, अंडरशूट लिया, थोड़े ओवरशूट अंडरशूट्स कम होते रहे समय के साथ साथ, और धीरे धीरे ये सेटलमेंट की तरफ बढ़ता चला गया, ठीक है। तो ये मिल गया आपको ग्राफ। किसका ग्राफ? ये जो एक्सप्रेशन आपने लिखा हुआ था, ये जो एक्सप्रेशन आपने लिखा हुआ ना, इसी के आपने यहाँ पे प्लॉटिंग कर ली। अब इसमें दो तरीके के इंडिकेटर्स हमको याद होने चाहिए। पहले तरीके का इंडिकेटर हमको याद होना चाहिए ये टाइम एक्सिस से रिलेटेड। टाइम एक्सिस से रिलेटेड इंडिकेटर्स हमको याद होने चाहिए। टाइम एक्सिस पे दो तरीके के इंडिकेटर्स मैं आपको बताता हूँ। पहला इंडिकेटर है कि वो सारे के सारे टाइम इंस्टेंसेस जहां पे ये स्टेप रिस्पॉन्स अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू को बार बार कट कर रहा है। ये देखिए, ये है इसकी स्टेडी स्टेट वैल्यू। तो देखो ये जो रिस्पॉन्स है, क्या ये अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू को for the very first time यहाँ पे कट कर रहा है टी वन पे, उसके बाद टी टू पे कट कर रहा है, फिर टी थ्री पे कट कर रहा है, फिर टी फोर पे कट कर रहा है, फिर टी फाइव पे कट कर रहा है, एंड सो ऑन, है ना। तो पहला इंडिकेटर टाइम एक्सिस में हमको याद होना चाहिए वो सारे के सारे टाइम इंस्टेंसेस जहां पर आपका आउटपुट रिस्पॉन्स अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू को कट कर रहा है, टच कर रहा है, उसको छूते हुए जा रहा है। ओके, उसको हम लोग बोलते हैं time instance of C T steady state. A तो थोड़ा सा जनरलाइज टर्म नहीं हुआ, बट ए क्योंकि यहाँ पे सी टी स्टेडी स्टेट के बराबर है तो ऐसा लिख देते हैं। ये ए के भी हो सकता है, कुछ और भी हो सकता है। अल्टीमेटली हम वो टाइम इंस्टेंसेस जज करना चाहते हैं जहाँ पे सी टी स्टेडी स्टेट के बराबर आ जाए, ठीक है। तो उसका फॉर्मूला बहुत आसान है, उसका फॉर्मूला अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो उसका फॉर्मूला आपको मिल जाता है T K is equal to K pi minus phi upon omega D, ठीक है। ये फॉर्मूला भी मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग याद रखें, ठीक है। यानी कि अगर इस ग्राफ में हम लोग इसको ऑब्जर्व करते तो ये था हमारा T one, this was the T two, this was T three, this was T four. तो टी वन की वैल्यू कितनी आ जाती, इस वाले टाइम इंस्टेंट की वैल्यू अगर मैं कैलकुलेट करता pi minus phi upon omega D, इसकी कैलकुलेट करता two pi minus phi upon omega D, three pi minus phi upon omega D, four pi minus phi upon omega D. Interestingly अगर आप नोटिस करें तो यहाँ से यहाँ तक का तो गैप टी वन है, बट उसके बाद किन्हीं भी दो, किन्हीं भी दो ऐसे आउटपुट के बीच में जहाँ पे ये वापस से स्टेडी स्टेट वैल्यू को अचीव कर रहे हैं, वो वैल्यूज आपको क्या मिल रही है, same pi by omega D, pi by omega D, pi by omega D. तो वो सारे के सारे टाइम इंस्टेंसेस जहाँ पे आपका आउटपुट रिस्पॉन्स ए को अचीव कर रहा था, उनके सक्सेसिव सैंपल्स के बीच का जो गैप है वो पाई बाई ओमेगा डी के बराबर है। अगर आपसे कोई स्पेसिफिकली पूछे कि यहाँ से टी वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो देखिए क्या टी वन की वैल्यू हमने बिल्कुल ठीक लिखी हुई है यहाँ पे, चेक करिए, बिल्कुल टी वन की वैल्यू हमने लिख दी pi minus phi upon omega D. अब मैं आपको एक इंटरेस्टिंग डेफिनेशन बताता हूँ, इंटरेस्टिंग डेफिनेशन बताता हूँ। फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम के लिए राइज टाइम की डेफिनेशन क्या थी? आपने बोला था कि हमारा जो आउटपुट है वो अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू का 10% से 90% पहुँचने में जो समय लेता है वो राइज टाइम होता है। बट अंडर डैम्प के केस में आपका ये जो आउटपुट रिस्पॉन्स है ये अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू का, ये इसकी स्टेडी स्टेट वैल्यू है, ठीक है, अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू का 0% से 100% पहुँचने में जो वक्त लेता है वो राइज टाइम होता है। तो क्या देखो ये राइज टाइम का ही फॉर्मूला लिखा हुआ है, pi minus phi upon omega D, perfect. तो हम क्या याद करने की कोशिश कर रहे हैं, टाइम एक्सिस के इंडिकेटर्स। इनको मैं बोलता हूँ टाइम एक्सिस के इंडिकेटर्स। एक इंडिकेटर हमने वो देखा कि वो कौन-कौन से टाइम इंस्टेंसेस हैं जहां पे आपका आउटपुट रिस्पॉन्स अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू को बार-बार कट कर रहा है। वो ऑसिलेट तो स्टेडी स्टेट वैल्यू के अराउंड ही करेगा, है ना। परफेक्ट, हाँ, ये 2.2 आरसी होता था फर्स्ट ऑर्डर के केस में, और सेकंड ऑर्डर के, अ, सेकंड ऑर्डर अंडर डैम्प के केस में ये pi minus phi upon omega T हो जाएगा। देखिए क्या यही है राइज टाइम की डेफिनेशन, फटाफट चेक करिए। ये राइज टाइम का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे एक दो छोटी मोटी बातें, कभी भी फॉर्मूले में न्यूमेरिकल सॉल्व करें पाई को हमेशा लीजिए 3.14 और फाई को हमेशा रेडियन में लीजिए, डिग्री में मत ले लेना। ओके, चेक कर लो। It is a time taken by the output response of the second order under damped system to reach 0% to 100% of its final value or steady state value for the very first time. Very first time पे मैं वापस से अंडरलाइन करना चाहूंगा। चलो चेक करो।
ओके, बहुत ही शानदार। आइए अब बात करते हैं हम लोग पीक टाइम्स की। पीक टाइम्स क्या होते हैं? देखिए पीक टाइम्स आपके होते हैं, एक होता है peak overshoot time which is odd multiples of pi by omega T, और एक आपका होता है peak undershoot times which is even multiples of pi by omega T. Okay, clear everyone? ठीक है, ग्राफिकली आप इसको कैसे शो कर सकते थे, एक बार ग्राफिकली भी देख लो। ये था आपका सी टी, टाइम एक्सिस के इंडिकेटर्स हैं। ये था आपके सी टी का स्टेडी स्टेट वैल्यू जो कि ए था इस केस में, ये कुछ और भी हो सकता था डिपेंडिंग अपॉन द क्वेश्चन। ठीक है, ये है ओवरशूट टाइम्स, और अगर अंडरशूट टाइम्स कोई पूछेगा तो ये अंडरशूट टाइम्स है आपके। ठीक है, ये लीजिए, ये आपका, ये आपका first peak overshoot time T P O one, ये आपका सेकेंड पीक ओवरशूट टाइम, ये आपका थर्ड पीक ओवरशूट टाइम। ठीक है, what about this first peak undershoot time and so on, इसको आप लिख सकते थे second peak undershoot time and so on. मतलब दोनों जगह पे जो के की वैल्यूज स्टार्ट हो रही हैं वो आपके स्टार्ट हो रही हैं जीरो से, सॉरी वन से, वन टू थ्री, यहाँ पर भी के की वैल्यू वन टू थ्री। ठीक है, ये रिप्रेजेंट करता है केथ ऑर्डर पीक, ऑर्डर नहीं केथ लिख लो सीधा, केथ ओवरशूट ओवरशूट टाइम। ठीक है, और इसको बोलते हैं kth undershoot time. Okay, kth undershoot time आपका हो जाता है। मतलब अगर मैं के को वन रख दूं तो फर्स्ट अंडरशूट टाइम ये वाला, के को अगर मैं टू रख दूं तो second undershoot time, overshoot time, के को थ्री पुट कर दूं थर्ड ओवरशूट टाइम, इसमें के को वन पुट कर दूं फर्स्ट अंडरशूट टाइम, के को टू पुट कर दूं सेकंड अंडरशूट टाइम, के को थ्री पुट कर दूं थर्ड अंडरशूट टाइम। ठीक है, तो ये ग्राफ में भी आपको दिख रहा हूं। तो बताओ टाइम एक्सिस के सारे इंडिकेटर्स आपने सक्सेसफुली आइडेंटिफाई कर लिए। दो ही इंडिकेटर्स होते हैं, एक तो मैक्सिमम मिनिमम वाला है ना, पीक ओवरशूट पीक अंडरशूट वाले टाइम्स, एंड एक वो वाला टाइम, अ, जहाँ पे आपका वैल्यूज ए को बार बार अचीव कर रहा है, सी टी बार बार ए को अचीव कर रहा है या स्टेडी स्टेट वैल्यू को अचीव कर रहा है।
ठीक है, चलो ये पीक ओवरशूट टाइम से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हैं, इनको क्विकली एक बार गो थ्रू करते हैं। It occurs in each cycle, hence it is periodic and cyclic in nature. Absolutely, जितने भी आपकी पीक ओवरशूट टाइम्स होंगे वहां पे डिफरेंशिएशन जीरो होगा, क्योंकि आपको सभी को दिख ही रहा है कि वहां पे या तो मैक्सिमा बन रहा है या तो मिनिमा बन रहा है। बेसिकली वहां पे अगर आप टेंजेंट डालोगे तो टेंजेंट हॉरिजॉन्टल आएगी और उसका डिफरेंशिएशन आपको जीरो मिल जाएगा, है ना। परफेक्ट। यहाँ पे देखो at first peak overshoot time output is maximum. तो ये बोल रहा है कि अगर आप यहाँ पर वैल्यू कैलकुलेट करोगे आउटपुट की ना इस वाले टाइम इंस्टेंस पे, तो आउटपुट की मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू आप निकाल सकते थे अगर आप ये कैलकुलेट करते तो। ओके, तो आउटपुट की आप मैक्सिमम वैल्यू भी ऑब्टेन कर सकते थे। क्लियर बात? बहुत ही बढ़िया। अगला देखो, ये वही चीज़ को मैथमेटिकली लिख रहा है कि अगर आपने यहाँ पे ऐसा लिखा, ठीक है, टी की जगह पे टी पी ओ वन कर दिया तो ये सी टी मैक्स मिल जाएगा। साथ के साथ बोल रहा है सक्सेसिव ओवरशूट्स के बीच का जो गैप है it is two pi by omega D. Successive overshoots के बीच का gap is two pi by omega D. ठीक है, परफेक्ट। सिमिलर तरीके से पीक अंडरशूट टाइम की भी बात कर रहा है, ये बोल रहा है कि this occurs in each cycle, यहाँ पर भी डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा। First peak undershoot time represents the time period of damped oscillation. Very very important. 2 pi by omega d जो होता है ना, ये time period of damped oscillation को रिप्रेजेंट करता है। Luckily 2 pi by omega d आपका फर्स्ट पीक अंडरशूट टाइम से मैच कर रहा है। अगर आप फर्स्ट पीक अंडरशूट टाइम पे इसकी वैल्यू कैलकुलेट करोगे, यहाँ पर अगर आप इसकी वैल्यू कैलकुलेट करोगे इस वाले टाइम इंस्टेंस पे, देखिए यहाँ पर है ना, तो देखिए ये जो वैल्यू आप ऑब्टेन कर रहे हो ना, this is the minimum possible value after rise time. ये आपका राइज टाइम था, चेक करो, है ना। इसके बाद अगर मैं ग्राफ को ऑब्जर्व करता इसके बाद, तो मुझे इसकी जो मिनिमम पॉसिबल वैल्यू मिलती है यहाँ पे मिलती है, क्योंकि ये वैल्यू इससे ज़्यादा ही होती, ये भी इससे ज़्यादा होती। वैसे अगर सी टी की मिनिमम वैल्यू कोई पूछेगा तो वो तो जीरो हो जाएगी, क्योंकि जीरो से स्टार्ट हो रही है। बट कभी-कभी ऐसा भी बोला जाता है कि जो आपका सी टी है वो फर्स्ट पीक अंडरशूट टाइम पे मिनिमम पॉसिबल वैल्यू देती है, but after rise time, before rise time there may be lesser values also. Okay, तो देखो यही चीज़ यहाँ पे बोल रहा है, at first peak undershoot time output is minimum after rise time. Time gap between successive undershoot 2 pi by omega d हो जाएगा, इसमें तो कोई डिस्कशन की बात ही नहीं। बात समझ आ गई यहां तक सारी? तो आई थिंक टाइम एक्सिस के इंडिकेटर्स हमको बहुत अच्छी तरीके से याद हो गए, अच्छी तरीके से हम सभी लोगों ने उसको रिवाइज भी कर लिया। ओके, आइए चर्चा करते हैं हम लोग concepts of overshoot and undershoot amplitude, या कभी-कभी इसको हम लोग हाइट भी बोलते हैं। ठीक है, इस पूरे डिस्कशन को याद रखने के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक सिंगल ग्राफ याद रखें। ठीक है, उस सिंगल ग्राफ में आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा, सब कुछ उस सिंगल ग्राफ से याद रखिए, बाकी इसमें कुछ भी और याद रखने की ज़रूरत आपको ऐसा सच है नहीं। ठीक है, एक दो फॉर्मुलेज मैं बता देता हूँ बस, बट ये ग्राफ आप लोग याद रखिए, इसी ग्राफ में सब समझा देता हूँ मैं।
ठीक है, तो हम लोगों ने क्रैश कोर्स में भी इसको ग्राफ से ही रिलेट किया था, यहाँ पे भी ग्राफ से ही रिलेट करो। ठीक है, जो भी इसका स्टेडी स्टेट वैल्यू है वहाँ पे इसको सेटल होने के लिए मौका दे दो। मान लेते हैं इसका जो स्टेडी स्टेट वैल्यू था वो ए था, इसका जो रिस्पॉन्स आ रहा है वो रिस्पॉन्स हम लोग बनाते हैं। ठीक है, ओके, बस ये हाइट्स हम लोग याद करेंगे। ठीक है, यहीं से सब कुछ याद हो जाएगा। कोई बता सकता है इसकी हाइट कितनी होगी? सी टी स्टेडी स्टेट माना था आपने ए, तो ये वाली जो हाइट मिलेगी ना आपको, this will be A e to the power minus pi zeta under root one minus zeta square. इसमें सिली मिस्टेक आप लोग क्या करोगे, सिली मिस्टेक आप ये करते हो कि ए से मल्टीप्लाई नहीं करते हो। ए क्या है? स्टेडी स्टेट वैल्यू, तो ये स्टेडी स्टेट वैल्यू ए भी हो सकती, ए के भी हो सकती, कुछ भी हो सकती। आउटपुट के जो भी स्टेडी स्टेट वैल्यू है वो यहाँ पे मल्टीप्लाई करिए। ये हाइट बताइए कितनी होगी, A e to the power minus two pi zeta under root one minus zeta square. ये वाली height A e to the power minus three pi zeta under root one minus zeta square. ये A e to the power minus four pi zeta upon under root one minus zeta square. ये A e to the power minus five pi zeta under root one minus zeta square. ये A e to the power minus six pi zeta upon under root one minus zeta square. समझ आई बात? बस ये एक डायग्राम याद रखना है, इसी से ना सारी चीजें कैलकुलेट हो जाएँगी, सब कुछ आपको यहाँ से कैलकुलेट होता हुआ मिल जाएगा। ओके, तो एक बार पहले बताओ ये डायग्राम याद आया आप लोगों को, फिर मैं नॉमेनक्लेचर आपको याद दिलाता हूँ, फिर मैं आप लोगों को नॉमेनक्लेचर याद दिलाता हूँ यहाँ से। ठीक है, नॉमेनक्लेचर देखो कितना आसान है याद करना। अगर मुझसे कोई पूछता है what is first peak overshoot, अब ध्यान से सुनिएगा क्या बोल रहा है वो, फर्स्ट पीक ओवरशूट बोल रहा है। अगर वो बोलता फर्स्ट पीक ओवरशूट टाइम, तब तो आंसर हो जाता T P O one pi by omega D. But अगर वो बोल रहा है फर्स्ट पीक ओवरशूट, इसका मतलब वो फर्स्ट पीक ओवरशूट की हाइट जानना चाहता है, है ना। तो देखो फर्स्ट पीक ओवरशूट की हाइट कितनी, यही तो हाइट है, ये तो स्टेडी स्टेट वैल्यू, इसके ऊपर कितना ओवरशूट किया, इतना। तो this is the first peak overshoot, इतना बोलता है, इसका मतलब वो हाइट की बात कर रहा है, टाइम को अलग से लिखेगा। What is second peak overshoot, ये सेकंड पीक ओवरशूट है। What is third peak overshoot, this.
What is first peak undershoot height, ये है first peak undershoot height, second peak undershoot height, third peak undershoot height. ये बात क्लियर है सभी को? बोलिए। यस। मान लो अगर आपसे कोई पूछता है, ध्यान से सुनिएगा, मान लो आपसे कोई पूछता है what are the height of maximas या वैल्यू ऑफ मैक्सिमास, तो देखिए वैल्यू ऑफ मैक्सिमास और वैल्यू ऑफ मैक्सिमम दोनों में अंतर है, है ना, क्योंकि मैक्सिमा तो ये भी है, मैक्सिमा तो ये भी है, मैक्सिमा तो ये भी है, ये सारे के सारे मैक्सिमा ही तो है। तो अगर हमसे कोई पूछता है what is the value of maximas, तो अगर मुझे इसकी वैल्यू बतानी है तो बताओ ए में ये हाइट जोड़ देंगे ना, ए प्लस दिस, तो आपको मिल जाएगा सी टी मैक्स, करेक्ट। अगर कोई जानना चाहता है what is the value of this maxima, A plus this, तो आपको ये मिल जाएगा। What about this, A plus this, तो आप वैल्यू ऑफ मैक्सिमास भी निकाल सकते हो। कोई पूछता what is the value of maximum, maximum तो ये हो जाता फिर, ये देखो, है ना, ठीक है। मान लो अगर आपसे कोई पूछता what are the values of minimas, minima की वैल्यू पूछता है, यहाँ पे वैल्यू कितनी है, यहाँ पे वैल्यू कितनी है, यहाँ पे वैल्यू कितनी है, तो देखो यहाँ से यहाँ तक की दूरी ए, इसमें से ये घटा दो, इसका कोऑर्डिनेट निकल के आ जाएगा, आ जाएगा ना इसका कोऑर्डिनेट निकल के, ठीक है, कोऑर्डिनेट ही तो चाहिए आपको, ठीक है। मान लो कोई पूछता ये वाली मिनिमा की वैल्यू कितनी है, मतलब इसका कोऑर्डिनेट जानना चाहता है, तो आप क्या करोगे, ए में से इतनी हाइट घटा देते हैं, आपको इसकी वैल्यू मिल जाती है। तो एक सिंगल डायग्राम से ना आप सब कुछ कैलकुलेट कर सकते थे। मान लो आपसे कोई पूछता कि भाई ये बताओ, ये जो आपका ओवरशूट था ये अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू से कितना परसेंट ऊपर था, तो आप क्या करते हैं, ये height divided by A into hundred percent. मान लो कोई पूछता कि ये बताओ जो सेकेंड पीक ओवरशूट था वो अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू से कितना परसेंट ऊपर था, तो आप इसको ए से डिवाइड करके हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं। मान लीजिए कोई पूछता कि ये जो फर्स्ट पीक अंडरशूट था ये अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू से कितना नीचे था, तो ये हाइट निकाल के आप स्टेडी स्टेट से डिवाइड करके हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते, तो परसेंटेज भी आप कैलकुलेट कर सकते थे। ओके, बात समझ में आई? पहले तो बताओ, फिर मैं आपको कुछ फॉर्मूलेज दिखा देता हूँ, ठीक है, बट मुझे नहीं लगता कि ये फॉर्मूलेज याद करने की ज़रूरत है हमें।
ठीक है, चलो चेक करो ये चार फॉर्मूलेस क्या ये ठीक लिखे, और क्या ये आप वैसे भी लिख ही लेते हैं, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ सीटी, है ना। सीटी के मैक्सिमास कहाँ कहाँ पे अकर कर रहे होंगे, A plus A into E to the power minus two K minus one pi zeta under root one minus zeta square, है ना। And what are the heights of overshoots, तो ये हाइट्स ऑफ ओवरशूट्स भी आप निकाल सकते थे। ओके, मैं इसको ओवरशूट्स कर देता हूँ और इसको मैक्सिमम की जगह पे ना मैक्सिमास वर्ड यूज़ करता हूँ, इसको मैक्सिमास कर लो एंड इसको मिनिमास कर लो, मिनिमास, परफेक्ट, अब सही बन गया ना। And height of under shoots कर लेते हैं इसको, अंडर शूट्स, ठीक है। बट अगेन मैं यही बोलूँगा यार कि इन फॉर्मूलेज को एक बार पढ़ लो, बट अगर एग्जामिनर हमसे ऐसा कुछ पूछता है या कोई ग्राफिकल हमको सी टी वर्सेस टी का ग्राफ देता है तो हमें पूरा आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। हमको टाइम एक्सिस के इंडिकेटर्स भी बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, अ, वर्टिकल एक्सिस के इंडिकेटर्स भी बहुत अच्छे से पता होने चाहिए, है ना। तो maximas values of C T, minimas values of C T और हाइट ऑफ अंडरशूट, सारी चीज़ें आपको ग्राफ से कोरिलेट करनी आनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है ना, एक फॉर्मूला आपसे पूछा जाता है, अ, एक फॉर्मूला आपसे पूछा जाता है। अब मैं उसको लिखता हूँ, उसको देखिए क्या बोल रहा है, देखिए मैक्सिमम पीक ओवर शूट, एक तो है पीक ओवरशूट और दूसरा ये पूछ रहा है मैक्सिमम। तो क्या हम इसको ऐसा लिख सकते थे कि जो भी सीटी की मैक्सिमम वैल्यू है उसमें से सीटी की स्टेडी स्टेट वैल्यू घटा दीजिए, है ना। उसके बाद कभी-कभी पूछता है what is maximum peak percentage overshoot, ठीक है, मैक्सिमम पीक परसेंटेज ओवरशूट, ठीक है। तो अगर कभी भी एग्जामिनर ऐसा पूछता है तो आप फिर ये कर लीजिए, C T max minus C T steady state upon C T steady state into hundred percent, ठीक है। फॉर्मूला वाइज अगर आप देखें तो फॉर्मूला वाइज ये वैल्यू तो आपको याद ही है, A E to the power minus pi zeta upon under root one minus zeta square. This becomes E to the power minus pi zeta upon under root one minus zeta square into hundred percent, ठीक है। ए से डिवाइड करके हंड्रेड परसेंट आपको लिखना है, चेक कर लो। तो ये नाम भी याद रखना, नाम बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, maximum peak overshoot and maximum peak percentage overshoot, है ना। पीक ओवरशूट आपको पता है बहुत सारे होंगे पीक ओवरशूट, उसके मैक्सिमम कौन सा है, ये वाला, है ना। एंड परसेंटेज इसका निकालोगे तो स्टेडी स्टेट से कितना ऊपर वो ओवरशूट कर गया। डन है भाई साहब यहाँ तक। चलो एक छोटा सा पॉइंट आपको और याद दिला देता हूँ जो मैंने आप लोगों को बताया था। मान लो किसी क्वेश्चन में आपको परसेंटेज ओवरशूट दे रखा है, है ना। मान लो किसी क्वेश्चन में उसने आपको दे रखा है percentage overshoot is equal to आ, कुछ दिया हुआ है, मान लेते हैं कि एम परसेंट आपको दे रखा है, तो आप यहाँ से पी की कैलकुलेशन कैसे करते हो, एम बाई हंड्रेड, है ना। और डायरेक्ट यहाँ से जीटा आप कैलकुलेट कर लेते हो, ये मैंने आप लोगों को बताया था, एल एन पी का whole square divided by pi square plus L N P का होल स्क्वायर। तो यहाँ से डायरेक्ट हम लोग जीटा की कैलकुलेशन कर लेते हैं। एक चीज़ मैंने आपको और बताई थी जो डायरेक्ट याद रखनी चाहिए थी आपको, अभी भी परसेंटेज ओवरशूट सोलह परसेंट दिखता है तो जीटा को बेहिचक ज़ीरो पॉइंट फाइव डायरेक्टली पुट कर दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो जब भी आप अंडर डैम्प की बात करें तो सीटी का एक्सप्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, सीटी का ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, टाइम एक्सिस के इंडिकेटर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, वर्टिकल एक्सिस के इंडिकेटर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, और उनके अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि वो रिप्रेजेंट क्या कर रहे हैं। ओवरशूट का मतलब क्या होता है, मैक्सिमम ओवरशूट का मतलब क्या होता है, अंडरशूट का मतलब क्या होता है, मैक्सिमम अंडरशूट का मतलब क्या होता है, परसेंटेज कैसे कैलकुलेट करते हैं, इसका एक बहुत ही शानदार आइडिया आपको होना चाहिए था, ठीक है। चलो step response of critically damp system, यहाँ पे सबसे पहले आप सीटी की वैल्यू बताइए कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगा आपका ए, मान लो स्टेडी स्टेट वैल्यू ए मान लेते हैं, omega N T U T, यही होता है। ये एक्सप्रेशन याद होना चाहिए आप सभी लोगों को, ठीक है, परफेक्ट। इसका रिस्पॉन्स कैसा आता है, सी टी वर्सेस टी, ठीक है। इसकी स्टेडी स्टेट वैल्यू आइडेंटिफाई कर लो, और काफ़ी जल्दी सेटल करवा दो। सेटलिंग टाइम कितना मिल जाएगा आपको? सिक्स अपॉन ओमेगा, ठीक है। देखिए एग्जाम में कभी भी सेकंड ऑर्डर की बात होगी, एग्जाम में कभी भी सेकंड ऑर्डर सिस्टम के अगर क्वेश्चंस आते हैं तो 99% क्वेश्चन आपके अंडर डैम्प से आते हैं, 99% क्वेश्चन अंडर डैम्प से आते हैं, 1% क्वेश्चन जो बचता है वो क्रिटिकली डैम्प से आ जाता है। क्या पूछता है क्रिटिकली डैम्प से क्वेश्चन? क्रिटिकली डैम्प से आपको स्टेटमेंट देगा, कीवर्ड्स देगा। कौन कौन से कीवर्ड्स देगा? देखो ऐसा देगा, poles of close loop system are real, negative and equal. अगर एग्जामिनर ने ऐसा बोल दिया है तो फिर वो आपको ना तो क्वेश्चन में क्रिटिकल डैम्प वर्ड यूज करेगा, ना तो जीटा यूज करेगा। आपको यहाँ से पढ़ के समझना होगा, अच्छा ये क्रिटिकल डैम्प है, जीटा को मान लेना चाहिए। At the same time examiner कभी-कभी ऐसा बोलेगा output response reaches to the steady state without oscillation, या फिर कभी-कभी बोलेगा विदाउट ओवरशूट, ठीक है, विदाउट ओवरशूट और साथ के साथ इन शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम। तो, तो अगर, अगर मान लो एग्जामिनर ऐसे भी वर्ड्स यूज करता है ना, तो वो एग्जाम में क्रिटिकली डैम्प वर्ड यूज नहीं करेगा, क्रिटिकली डैम्प यूज नहीं करेगा, सिर्फ और सिर्फ हमेशा आपको क्या करेगा, हमेशा जीटा की वैल्यू 1 लेने के लिए इंकरेज करेगा by using these statements. Done है। चलो ओवर डैम्प सिस्टम की बात करते हैं। ओवर डैम्प सिस्टम में तो आपको पता ही है कि हम सी टी की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं। C S by R S जो भी हमारे पास एक्सप्रेशन होता है, इसको हम पार्शियली मतलब पहले फैक्टराइज कर लेते हैं, ठीक है, और CS की वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट करने के लिए omega N square upon S, अगर यूनिट स्टेप हम लोग ले रहे हैं तो एस प्लस पी वन और एस प्लस पी टू, है ना, ये वैल्यू मिल जाती A naught by S plus A one by S plus P one plus A two by S plus P two, और फिर यहाँ से आप क्या करते हो, इसका इन्वर्स कैलकुलेट कर लेते हो, ठीक है। तो ये मिल जाता है A naught plus A one E to the power minus P one T plus A two E to the power minus P two T, और जाहिर सी बात है बाहर यू टी आ जाएगा। तो इसका कोई एक्सप्रेशन हम याद नहीं रखते हैं, इसमें टोटली हम बेसिक्स ऑफ सिग्नल सिस्टम पे रिलाई करते हैं, है ना। बिल्कुल समझ आई बात सभी को? चेक कर लो। अनडैम्प वाला भी बता देता हूं मैं, क्लियर है ना, ठीक है। तो अनडैम्प अपना रह गया, step response of undamped system, step response of undamped system, ठीक है। तो इसका मैं एक सिंपल सा तरीका आप लोगों को बताता हूं। अनडैम्प सिस्टम, देखिए जैसे मान लो कोई अंडर डैम्प सिस्टम है, कोई भी अंडर डैम्प सिस्टम है आपके पास, ठीक है, ठीक है, अंडर डैम्प सिस्टम में अगर आप जीटा की जगह पे ज़ीरो पुट कर देंगे ना तो आपको अनडैम्प मिल जाएगा, तो आपको अनडैम्प सिस्टम मिलेगा। बट अगर आप इसमें, अगर आप इसमें जीटा की जगह वन या ग्रेटर देन वन पुट करते हो ना, तो फिर आपको क्रिटिकल डैम्प और ओवर डैम्प नहीं मिलेगा। कोई इसका रीज़न बता सकता है कि ऐसा क्यों नहीं होता, कि वो एक्सप्रेशन हम डायरेक्टली क्यों आइडेंटिफाई नहीं कर पाते? देखिए इसका रीज़न क्या होता है कि आपको एक ऑसिलेटरी सिस्टम, आपको एक ऑसिलेटरी सिस्टम से ना, ऑसिलेटरी सिस्टम को ही आप इक्वेट कर सकते हो। मैं समझाता हूँ इसका मतलब क्या है। ओके, ये कभी नहीं करना है, दिस इज ब्लंडर। हाँ ये कर सकते हो, क्योंकि होता क्या है, हाँ because of the oscillations, under damp systems आपके एक ऑसिलेटरी सिस्टम होता है, तो इसको आप एक दूसरे ऑसिलेटरी सिस्टम से रिलेट कर सकते हो, बट आप इसमें जीटा इक्वल टू वन नहीं पुट कर सकते। एक अंडर डैम्प सिस्टम को आप एक नॉन ऑसिलेटरी सिस्टम से इक्वेट नहीं कर सकते। तो कभी भी इसमें जीटा वन मत पुट करना, जीटा ग्रेटर देन वन पुट करना, but zeta equal to zero आप पुट कर सकते हो। आइए पुट करके देखते हैं जीटा इक्वल टू जीरो से हमें एक्सप्रेशन क्या मिल जाएगा। वैसे तो एक्सप्रेशन आपको डायरेक्टली याद होना चाहिए, बट मान लो अगर नहीं भी याद है डायरेक्टली, ठीक है, तो मैं आपको यहीं पे सिखा देता हूँ कि जीटा इक्वल टू ज़ीरो रखने से कैसे आपको ये एक्सप्रेशन मिल जाएगा। Sine omega d t plus phi, ठीक है, पुट कर दो इसमें जीटा की जगह पे ज़ीरो। जीटा की जगह अगर आप, अगर आप ज़ीरो पुट करोगे तो उसका इम्पैक्ट क्या क्या होगा। देखिए ओमेगा डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, omega n under root one minus zeta square, मतलब ओमेगा एन। कॉस फाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ज़ीरो, मतलब फाई आपको कितना मिल जाएगा, पाई बाई टू। सब कुछ उठा के यहाँ पे पुट कर दीजिए तो आप देखेंगे सी टी आपको मिल रहा होगा A into one minus cos omega n t. U T लिखने का मन है तो लिख लेना, चेक कर लो, है ना। तो इफ पॉसिबल डायरेक्टली याद कर लो, नहीं पॉसिबल है भाई तो ये ऊपर वाला रट, रटना तो पड़ता ही है, ये तो रटते ही हम लोग, है ना, तो इसको रट लेना, ठीक है। तो ये तो रटा ही हुआ, बस इसमें put zeta equal to zero put करोगे आपको अपने सी टी का एक्सप्रेशन मिल जाएगा। ओके, समझ आई बात सभी को यहाँ तक? बोलिए। बहुत ही बढ़िया यार, ठीक है। तो बस इसमें यही एक्सप्रेशन याद करना होता है और इसका जो रिस्पॉन्स बनता है वो तो आप बना ही सकते हो। One minus cos omega n t से जो रिस्पॉन्स बनता है, this is something which you can plot. बाकी इस वाले सिस्टम के लिए भी, बाकी इस वाले सिस्टम के लिए भी ना rise time, peak overshoot, percentage overshoot सब कुछ डिफाइंड होता है, तो उसके लिए कोई फार्मूला मत याद करिए। जो आपने अंडर डैम्प के लिए फॉर्मूलेज याद करे हुए ना, सिंपली उसी फॉर्मूलेज में zeta equal to zero put कर दीजिए। ऐसे ही पढ़ा हुआ हम लोगों ने, ठीक है, तो इसका जो रिस्पॉन्स आता है वो आपको ऐसा कुछ दिखेगा, अनडाइंग ऑसिलेशंस दिखेंगे ए के अराउंड, ये वैल्यू जीरो हो जाएगी, this will become two A, this becomes C T versus T. ठीक है, बाकी सारे फॉर्मूलेज में जीटा इक्वल टू जीरो डाल दीजिए। यहाँ पे भी राइज टाइम आपका होगा, जैसे जीरो से हंड्रेड परसेंट पहुँचने में ये राइज टाइम हो गया, ये आपका पीक ओवरशूट टाइम होगा, this will be peak undershoot time, again this is peak overshoot time, again this is peak undershoot time, है ना, ये आप कैलकुलेट कर सकते हो। यहाँ पे देखो इसकी हाइट, इसकी हाइट ये कैलकुलेट कर सकते हो आप, सब जगह पे हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट आ जाएगा, this height, this height, okay. तो सब कुछ एज इट इज ही रखना, सिंपली आप उसमें क्या कर देना, जीटा की जगह पे जीरो पुट कर देना in all the possible formulas. Done है। चलो अब समराइज कर लें सारी बातों को फटाफट, जल्दी देखो। यहाँ पे ये ग्राफ मैंने ठीक बनाया, चलो अग्री करो। अब कुछ टेबल्स, कुछ इंपॉर्टेंट बातों की चर्चा हम लोग करते हैं। देखिए जीटा जीरो से वन के बीच में oscillation, zeta equal to one no oscillation but fastest settling time, देखो कितनी जल्दी जाके सेटल हो गया। जीटा ग्रेटर देन वन थोड़ा सा स्लगिश रिस्पॉन्स, ओके ठीक है। आइए location of poles versus output को एक बार फटाफट रिलेट करते हैं। देखिए लोकेशन ऑफ पोल को देख के बताइए क्या ये सिस्टम अंडर डैम्प है? एब्सोल्युटली। तो क्या जो रिस्पॉन्स आना चाहिए था वो अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू के अराउंड ऑसिलेट करते रहना चाहिए, साथ के साथ उसका ऑसिलेशन घटना भी चाहिए? बहुत ही बढ़िया, शानदार। यहाँ पे देखिए जीटा जो आपका जे ओमेगा एक्सिस पे, यानी कि इस बार अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू के अराउंड आउटपुट ऑसिलेट करता रहेगा बट ऑसिलेशन उसके कम नहीं होंगे। इसका मतलब ये कहीं ना कहीं आपका एक अनडैम्प सिस्टम को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, बट हम डायरेक्टली पोल की लोकेशन से इसको कोरिलेट कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए दो पोल्स की लोकेशन आ रही है, दोनों नेगेटिव रियल और इक्वल हैं, तो इस केस में जो आउटपुट रिस्पॉन्स आ रहा होगा क्या वो अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू पे जाके डायरेक्टली सेटल हो रहा होगा in the least possible time? Yes, बिना ऑसिलेशन के, बिना किसी ओवरशूट के। चेक करिए, एब्सोल्युटली नेगेटिव रियल एक्सिस पे आपके पोल्स आ रहे हैं विच आर डिस्टिंक्ट, एंड इस केस में अगर आप आउटपुट रिस्पॉन्स की बात करोगे तो आउटपुट रिस्पॉन्स अभी भी कोई ओवरशूट शो नहीं करेगा, अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू तक पहुँचने की कोशिश करेगा but in a very sluggish way, धीरे धीरे जाएगा, आराम से जाएगा। ओके बढ़िया। चलो इसको देखो, क्या इसको आप नेगेटिवली अंडर डैम्प बोल सकते थे? यस। अगर ये नेगेटिवली अंडर डैम्प है तो इस केस में जो आउटपुट रिस्पॉन्स आएगा क्या वो अपनी स्टेडी स्टेट वैल्यू के अराउंड ग्रो करता रहेगा? ऑसिलेशंस ग्रो करेंगे, देखो डन है, परफेक्ट। इसमें देखिए क्या इसको आप नेगेटिवली क्रिटिकल डैम्प बोल सकते थे? बिल्कुल। नेगेटिवली क्रिटिकल डैम्प का मतलब क्या है कि आपका जो रिस्पॉन्स आएगा वो अनबाउंडेड आएगा और अनबाउंडेड आएगा और बहुत कम टाइम में, आप देख रहे हो ये एक एक को क्रॉस कर गया, काफी कम टाइम में एक एक को क्रॉस कर गया। यहाँ पे एक एक को क्रॉस करने में इसने थोड़ा सा टाइम लिया, बट अनबाउंडेड ये भी है ना, तो ये थोड़ा फास्ट क्रॉस कर गया, ये थोड़ा स्लगिश क्रॉस कर रहा है इसको। This is negatively over damp. कर लेंगे इसको।
परफेक्ट। चलो अब बताओ, लोकस की बात करते हैं। कांस्टेंट जीटा लोकस कैसे बनेगा, बताते जाओ चैट बॉक्स में सभी लोग, ये सब रटा होना चाहिए यार सबको। कांस्टेंट जीटा लोकस का मतलब हो गया zeta equal to cos phi. Phi आप नहीं बदल सकते हो, फाई नहीं बदलने का मतलब है कि नेगेटिव रियल एक्सिस से ये एंगल वी कैनॉट चेंज। अगर ये एंगल हम नहीं बदल सकते, इसका मतलब जो पोल्स की लोकेशन आएगी वो इसी एंगल के अराउंड ही रोटेट करनी चाहिए। तो ये, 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 ठीक है, ये हो गया constant zeta locus, constant zeta locus, constant zeta locus. कभी-कभी इसको कांस्टेंट फाई लोकस भी आप बोल सकते हो। ओके, ये फाई आपका, ये फाई, समझे भाई? अच्छा, ये सारे लोकसेस जो आप बना रहे हो ये अंडर डैम्प सिस्टम्स के लिए बना रहे हो ऑब्वियसली, है ना। तो अंडर डैम्प सिस्टम्स के लिए ये सारे लोकसेस आप लोग बनाना चाहते हैं, ठीक है। चलिए अब आते हैं कांस्टेंट ओमेगा डी लोकस। भाई साहब इसको बताइए कांस्टेंट ओमेगा डी लोकस कैसे बनेगा आपका। ये है सिग्मा, ये है आपका J omega. Omega D constant रहना चाहिए, मतलब भाई ये हाइट नहीं बदल सकते आप, है ना, ये पक्की बात हो गई। ये जे ओमेगा डी होता है, this is also J omega D. तो इस बार जो पोल्स की लोकेशन आएगी this has to be something like this, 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 ठीक है, पैरेलल टू सिग्मा एक्सिस। बहुत ही शानदार यार, परफेक्ट। ये पोल्स आपके इधर की तरफ भागते रहेंगे। क्लियर? ओमेगा डी नहीं बदल सकते हो आप ना, मतलब ये हाइट थोड़ी बदलेगी, तो यहीं पर रहेंगे। अगला बताओ, constant omega N locus. Constant omega N locus का मतलब क्या है, बोलिए। एक वृत्त, वृत्त का मतलब सर्कल। ओमेगा एन अगर आपने फिक्स कर दिया, इसका मतलब आपने इस सर्कल के रेडियस फिक्स कर दी, ये आपको मिल जाएगा ओमेगा एन, एक सर्कल आ जाएगा। डन। कांस्टेंट टाइम कांस्टेंट या सेटलिंग टाइम लोकस की बात कर रहा है भाई। सेटलिंग टाइम अगर कांस्टेंट है तो क्या कांस्टेंट होना चाहिए? तो आप बोलोगे सर अगर सेटलिंग टाइम या टाइम कांस्टेंट इसने फिक्स कर दिया तो इसका मतलब है आपका जो जीटा ओमेगा एन वाली लाइन है आप उसके इधर उधर नहीं जा सकते, है ना। अगर पोल्स यहाँ पे आ गए फिर जीटा ओमेगा एन चेंज हो गया ना, तो हमेशा इस केस में आपके जो पोल्स आएँगे वो इसी लाइन पे एग्जिस्ट करेंगे, and so on, parallel to J omega, but zeta omega N उसका कांस्टेंट रहेगा भाई, ये पक्की बात है। ओके, हाँ डैम्पिंग फैक्टर कांस्टेंट रहेगा, बहुत ही बढ़िया, शानदार। डैम्पिंग फैक्टर इस केस में आपका कांस्टेंट रहेगा, जीटा ओमेगा एन चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। यहाँ तक सारी बातें सबको क्लियर है, ठीक है। एक दो कंसेप्ट छोटे मोटे और बचे हैं टाइम रिस्पॉन्स में, उसको पढ़ लें, फिर एरर्स पे आते हैं। आ जाओ, देखो डोमिनेंट पोल कंसेप्ट क्या होता है। डोमिनेंट पोल कंसेप्ट का मतलब होता है कि आपको एक हायर ऑर्डर सिस्टम को अप्रोक्सीमेट करना होता है लोअर ऑर्डर सिस्टम से, ठीक है। हायर ऑर्डर सिस्टम को अप्रोक्सीमेट करना होता है लोअर ऑर्डर सिस्टम से। अब जैसे मान लो अगर हमें यहाँ पे एच एस दिख रहा है hundred upon S plus two S plus five, कोई हमसे बोल रहा है कि भाई इसको जरा अप्रोक्सीमेट करो लोअर ऑर्डर सिस्टम पे, आप कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। तो वैसे तो देखो आइडिया क्या होता है इसके पीछे कि आप इन दोनों पोल्स को प्लॉट करें, है ना। जैसे अगर इसका पोल जीरो डायग्राम मैं बनाता हूँ तो मुझे एक पोल दिख रहा है सिग्मा, एक पोल दिख रहा है जे ओमेगा, ये मुझे दिख रहा है माइनस दो और ये मुझे दिख रहा है माइनस पाँच, है ना। तो देखो पहला काम तो मैं जनरली क्या करने की कोशिश करता हूँ कि P two by P one, P one आपका होता है डोमिनेंट पोल, पी टू होते हैं अदर पोल्स, है ना। तो P two by P one अगर ग्रेटर देन और इक्वल टू फाइव होते हैं तभी हम डोमिनेंट पोल कंसेप्ट यूज करते हैं, समझे। डोमिनेंट पोल कंसेप्ट यूज करते हैं कब, जब P two by P one greater than और इक्वल टू फाइव होते हैं। वैसे ये होता है, बट मान लो अगर किसी क्वेश्चन में एग्जामिनर ही बोल दे रहा है कि भाई आप इसको अप्रोक्सीमेट करिए, इसका फर्स्ट ऑर्डर अप्रोक्सीमेशन क्या होगा, फिर हम ये चेक नहीं करते हैं, है ना, ये चेक नहीं करते। अगर कुछ नहीं बोला है किसी क्वेश्चन में, पूछ रहा है कि क्या डोमिनेंट पोल कंसेप्ट लगा सकते हो या नहीं लगा सकते हो, अगर ये पूछ रहा है कि लगा सकते हो या नहीं लगा सकते हो, तो जो आपका डोमिनेंट पोल है क्लोजर टू द ओरिजिन, ये आपका होता है डोमिनेंट पोल। जो पोल आपका क्लोजर टू द ओरिजिन होता है ना, जो पोल ये वाला, बाकी सारे पोल्स के मैग्नीट्यूड को इससे डिवाइड करिए। जैसे मान लो यहाँ पे अगर एक पोल और होता, दस पे होता, है ना, तो पाँच बटा दो करते, दस बटा दो करते, बारह बटा दो करते एंड सो ऑन, ठीक है, ऐसा करते हैं। बट यहाँ पे यही है, तो अगर मान लो इस क्वेश्चन में पूछता कि क्या डोमिनेंट पोल कंसेप्ट लगा सकते हैं, तो हम बोलते नहीं लगा सकते भाई। क्यों? क्योंकि पाँच बटा दो पाँच से ज़्यादा तो है ही नहीं। बट अगर वो ये बोलता कि यहाँ पे डोमिनेंट पोल कंसेप्ट लगा दो और इसका फर्स्ट ऑर्डर अप्रॉक्सीमेशन बताओ, तब हम बता देते। बताइए इन दोनों में डोमिनेंट पोल कौन सा है, बोलो। तो आप बोलोगे ये माइनस दो वाला डोमिनेंट है, यानी पाँच को इग्नोर करना है। पाँच को इग्नोर करने का मतलब क्या होता है, सिर्फ इसका जो ये कोएफिशिएंट दिख रहा है ना, इसको जीरो पुट कर दो, समझे। पूरा टर्म मत हटा दो, पूरा टर्म मत हटा देना कि एस प्लस फाइव ही हटा दिया, नो। डोमिनेंट पोल कंसेप्ट अगर आप लगा रहे हो तो जो एस वाला कोएफिशिएंट है बस उसको आप जीरो के बराबर पुट कर दीजिए, दैट्स इट। समझे मेरी बात को? तो अगर आप ऐसा करते हो तो जो इसका अप्रोक्सीमेटेड ट्रांसफर फंक्शन आएगा that will be twenty upon S plus two.
कॉम्प्लेक्स पोल में भी वही देख लो, कॉम्प्लेक्स पोल में भी कंपेयर कर लो। कॉम्प्लेक्स पोल में जो आप कंपैरिजन यहाँ से करोगे ना, वो रियल पार्ट का कंपैरिजन करना, दैट्स इट। जैसे मान लो एक पोल यहाँ पे होता है, एक यहाँ पे, तो उसके रियल पार्ट का यहाँ से कंपैरिजन कर लेते हैं, ठीक है। तो जो ये P2 और P1 रिप्रेजेंट करते हैं ना, ये एक्चुअली रिप्रेजेंट करते हैं magnitude of real part of non dominant pole, P1 होता है magnitude of real part of dominant pole. Okay, याद आ गई सबको ये बात? तो अगर पूछता कि डोमिनेंट पोल लगेगा कि नहीं, तो हम बोलते नहीं लगेगा, बट अगर बोलता कि नहीं भाई अप्रॉक्सीमेटेड फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम बताइए, फिर हम लगा देते, फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। और एस को ही जीरो करना, पूरा टर्म मत हटा देना, ठीक है। चलो, तो यहाँ तक हम लोगों ने काफ़ी अच्छे तरीके से टाइम रिस्पॉन्स के सारे के सारे, अ, पॉइंट डिस्कस कर लिए। एक एक छोटी छोटी बातें भी हमने डिस्कस की, फॉर्मूले पे भी डिस्कशन किया। अ, एरर से पहले एक छोटी सी चीज़ और बताना चाहूँगा आप लोगों को, ठीक है, और उसके बाद फिर एरर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो जल्दी से एक दो मिनट का आप लोग ब्रेक ले लो, पानी वानी पी लो, थोड़ा सा टहल के आ जाओ, ठीक है, ज़्यादा दूर मत निकल जाना। gate का एग्जाम भी है पाँच तारीख को, उससे पहले ही आपको लौट के आना है। डीप ब्रीथ कर लो, रिलैक्स हो जाओ, फिर अगले डिस्कशन पे चलते हैं। हाँ भाई, पूरा फिनिश करना है control system आज ही, ठीक है, आज ही पूरा control system फिनिश करना है। Perfect, ready everyone second half के लिए बोलो। चलो शुरू कर देते हैं अगला हाफ। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट नोट आप लोगों को जल्दी से रिकॉल करवा देता हूँ, सम वेरी इंपॉर्टेंट नोट्स, ठीक है। देखिए जैसे मान लो अगर हमारे पास ट्रांसफर फंक्शन प्रेजेंट है अपॉन एस स्क्वायर, ऐसा कोई ट्रांसफर फंक्शन सपोज हमारे पास प्रेजेंट है और ऐसा कोई ट्रांसफर फंक्शन प्रेजेंट है, ठीक है, तो बताओ यहाँ पर कंपेयर करके जीटा ओमेगा एन निकाल सकते हो, डिनोमिनेटर से कंपेयर करके जीटा ओमेगा एन निकाल सकते हैं, फॉर्मूला लगा सकते हो। यहाँ पे जीटा ओमेगा एन कंपेयर करके निकाल सकते हो, यस, फॉर्मूला नहीं लगा सकते, फॉर्मूला नहीं लगा पाओगे क्योंकि ये नॉन स्टैंडर्ड हो गया, है ना। ट्रांसफर फंक्शन चाहे स्टैंडर्ड हो चाहे नॉन स्टैंडर्ड हो, कंपैरिजन हमेशा कर सकते हो, हमेशा कंपैरिजन करके जीटा ओमेगा एन निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ भी निकाल सकते हो, बट यहाँ पे फॉर्मूला लग जाएगा, यहाँ कोई फॉर्मूला नहीं लगा पाओगे आप। Rise time, peak overshoot, percentage overshoot, जो भी फॉर्मूलेज आपने डेराइव किए, एक भी फॉर्मूला इस केस में लगेगा, तो यहाँ पे डेराइव करना पड़ेगा। आप लोगों को अगर याद हो तो क्लास में हमने एक नॉन स्टैंडर्ड का क्वेश्चन भी कर रखा है। ओके, ठीक है भाई साहब, आगे बढ़े। चलो एक दूसरा नोट देख लो, फिर एरर्स पे भी आते हैं। ठीक है, एक दूसरा नोट देख लो। नोट सेकेंड नोट है आपका ये वाला। मान लो कि अगर कोई ट्रांसफर फंक्शन आपको ना ऐसा दे रखा है, S cube plus alpha S square plus beta S plus gamma, कभी क्यूबिक का क्वेश्चन आ जाए तो हमेशा क्यूबिक के क्वेश्चंस को ना आप एक रियल और एक इस स्टैंडर्ड फॉर्म में ब्रेक कर लिया करो। ठीक है, ऐसा। जाहिर सी बात है यहाँ पे तो कोई फॉर्मूला वैसे भी नहीं लगेगा क्योंकि ये क्यूबिक हो गया, बट हाँ किसी भी क्यूबिक वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए इस तरीके से आप उसको ब्रेक कर सकते हो। ऐसे क्वेश्चंस में क्या होता है कि जनरली आपको एग्जामिनर सेकेंड ऑर्डर सिस्टम का डेटा दे के रखता है। वो बोलता है कि अगर ये सेकेंड ऑर्डर होता तो इसका जीटा इतना होता, इसका ओमेगा इतना होता, फला फला करके, तो यहाँ से फिर ये जनरली रिकवर हो जाता है और पी वगैरह की कैलकुलेशन कंपैरिजन से निकल आती है। ठीक है, ओके, तो बस ये दो छोटे मोटे नोट थे जो आप सभी लोगों के को मैंने एक बार रिकॉल करवा दिया। ठीक है, परफेक्ट। हाँ, फर्स्ट ऑर्डर सेकंड ऑर्डर में इसको ब्रेक कर सकते हैं। चलो अब आते हैं हम लोग एरर्स के ऊपर। ठीक है, बताइए एरर वाले क्वेश्चंस को करने के लिए क्या हमारे पास दो तरीके के क्वेश्चंस होते थे, यूनिटी फीडबैक और non unity feedback systems? Yes, एक एक करके डिस्कशन करते हैं। Unity feedback system, unity feedback system में इनपुट यहाँ पे आप लगाते हो, यहाँ पे जीएस है, यहाँ पे CS है, ये फीडबैक वापस से आया और जो भी समर के आउटपुट पे ये आपको डंडी दिख रही है, यहीं पे हम लोग एरर की कैलकुलेशन परफॉर्म करते हैं। यही एरर की कैलकुलेशन हमको करनी चाहिए। ये एरर की कैलकुलेशन कैसे करते हो आप? इसके लिए जनरली मैंने आपको बोला था कि भाई अगर gate का क्वेश्चन है तो सिंपली एक सिंपल सा रूल फॉलो कर लेना एरर कैलकुलेट करने के लिए, फाइनल वैल्यू थ्योरम लगा लेना, ठीक है। अगर आपसे स्टेडी स्टेट एरर पूछ रहा है, इसका मतलब limit T tending to infinity E T, और ये आपका हो जाता था limit S tending to zero S R S upon one plus G S, है ना। बस इसकी लिमिटेशन हमको फाइनल वैल्यू थ्योरम जैसी स्टैब्लिश कर लेनी चाहिए थी कि ये जो आपको एक्सप्रेशन दिख रहा है इसमें ये L H S R H S आप तभी लगा सकते थे जब all poles in L H P, ठीक है। बस तो मैंने बोला था gate का कभी भी क्वेश्चन आए तो limit T tending to infinity E T S tending to zero ये करना, देख लेना कि अगर इसके सारे के सारे पोल्स स्ट्रिक्टली एल एच पी में आ रहे हैं तभी ऐसा एक्सप्रेशन यूज करना, अगर एक भी पोल इसका आर एच पी में जा रहा होगा तो फिर उस केस में बोलोगे error is not defined in that case, है ना। सारे पोल्स इसके, ये जो आपको अंदर एक्सप्रेशन दिख रहा है ना, इसके सारे के सारे पोल्स स्ट्रिक्टली एल एच पी में होने चाहिए थे, ओके। कभी कभी इसी का एक ऑल्टरनेट फॉर्मूला हम लोग लिख देते थे, कई कई बार एग्जाम में हम लोगों को, कई कई बार एग्जाम में हम लोगों को सीधा क्लोज्ड लूप ट्रांसफर फंक्शन दिया होता था, तो ऐसे केसेस में हम इसको लिख देते थे S R S into one minus T S, ऐसा भी लिखते थे, ठीक है। तो दोनों फॉर्मूलेज मैंने आपको बोले थे, आप लोग याद रखेंगे। यहाँ पे भी ऑब्वियसली अल्टीमेटली बेसिक तो वही है ना कि लग फाइनल वैल्यू थ्योरम रही है, अगर फाइनल वैल्यू थ्योरम लग रही है तो यहाँ पे भी उम्मीद यही रखेंगे कि इसके सारे के सारे पोल्स कहाँ पे आ जाएं, स्ट्रिक्टली एल एच पी में, ठीक है, परफेक्ट, ठीक है। चलिए अब होता क्या, होता क्या था हमारे पास कि अगर हम मान लेते थे, ये स्टैब्लिश कर लेते थे कि S R S upon one plus G S के सारे के सारे पोल स्ट्रिक्टली एल एच पी में आ रहे हैं, तो फिर हम लोग कुछ इनपुट्स के बेसिस पे स्टैंडर्डाइज भी कर पाते थे। जैसे अगर हमारा इनपुट ए यू टी होता था तो उस केस में स्टेडी स्टेट एरर का फॉर्मूला हमारे पास क्या आ जाता था, स्टेडी स्टेट एरर का फॉर्मूला आता था अपने पास A upon one plus K P, और के पी की वैल्यू हो जाती थी limit S tending to zero G S, ठीक है, परफेक्ट, है ना। ये तभी लिखते थे जब ये मेक श्योर कर लेते थे कि S R S upon one plus G S के सारे के सारे पोल स्ट्रिक्टली एच पी पे लाई कर रहे हैं। सिमिलरली इसका देखिए ए टी यू टी का, इसका स्टेडी स्टेट एरर हम लोग कितना लिखते थे, ए अपॉन के वी, के वी आपको मिल जाता था limit S tending to zero S G S, ये लो, ये लीजिए, डन है, बहुत ही बढ़िया। पैराबोलिक के केस में क्या होता था? पैराबोलिक के केस में स्टेडी स्टेट एरर आपका होता था ए अपॉन के ए। के ए कैसे कैलकुलेट होता था? Limit S tending to zero S square G S, ये आपका के ए का कैलकुलेशन हो जाता था। याद है सारी बातें? चलो एक बार टेबल में देख के कंफर्म करो ये सारी बातें। ये टेबल भी मैंने आप लोगों के लिए बना रखी है, चेक करिए इस टेबल को। ठीक है, बीच में देखो उसने लिमिटेशन भी डाल रखी है। डन करिए, चैट बॉक्स में सभी लोग जल्दी से डन करो कि हाँ सर ये बात बिल्कुल याद आ गई, बिल्कुल याद आ गई। एस ई एस के सारे के सारे पोल स्ट्रिक्टली एल एच पी में होने चाहिए, तो फिर ए यू टी पे ये फॉर्मूला निकल के आता था, ए टी यू टी पे, A T square by two पे ही आता था। बाकी के पी के वी के तो हमें ऑलरेडी पता है। पक्का डन कर लें, परफेक्ट। देखिए मैंने आप लोगों को एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज बताई थी, जैसे जैसे सिस्टम का टाइप बढ़ता जाता है वैसे वैसे उसके अंदर ज्यादा इनपुट्स एक्सेप्ट करने की एबिलिटी बढ़ती जाती है विद फाइनाइट एरर। जैसे मान लो अगर सिस्टम का टाइप जीरो है, अगर सिस्टम का टाइप जीरो है तो वो सिर्फ स्टेप इनपुट ही एक्सेप्ट कर पाएगा विद फाइनाइट एरर, बाकी सब में एरर इनफाइनाइट दे देगा, क्योंकि टाइप जीरो है तो एक ही इनपुट एक्सेप्ट कर सकता है। मान लीजिए अगर सिस्टम का टाइप हो गया वन, तो इस केस में ये स्टेप को भी एक्सेप्ट कर लेगा, रैंप को भी कर लेगा। स्टेप के केस में आपको दे देगा जीरो, बट रैंप के केस में आपको दे देगा फाइनाइट एरर, और अभी भी पैराबोलिक में इनफाइनाइट देगा। अगर सिस्टम का टाइप टू कर दिया तो इसके अंदर और ज्यादा नंबर ऑफ इनपुट्स को एक्सेप्ट करने की एबिलिटी बढ़ जाएगी विद फाइनाइट एरर। तो इस केस में ये जो स्टेडी स्टेट एरर आएगा ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा और ये एरर फाइनाइट मिल जाएगी। तो ये टेबल रटने के बजाय मैंने आपको एक सिंपल सा स्टेटमेंट हमेशा एनालाइज करने को बोला था कि जैसे जैसे सिस्टम का टाइप बढ़ता जाएगा वैसे वैसे उसके अंदर ज्यादा नंबर ऑफ इनपुट्स को एक्सेप्ट करने की एबिलिटी बढ़ती चली जाएगी। ओके, बहुत ही शानदार। चलो ये क्वेश्चन आ गया, बताओ क्वेश्चन का आंसर बताओ क्या आना चाहिए। बीच बीच में क्वेश्चंस भी आ रहे हैं। Steady state error due to unit step input to a type two system is B option, है ना। सिस्टम का टाइप टू है तो यूनिट स्टेप को तो बड़ी आसानी से एक्सेप्ट कर लेगा, कि बोलेगा भाई आ जाओ कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं जीरो स्टेडी स्टेट एरर दे दूँगा। सिस्टम का टाइप अगर ज्यादा है it can always accept more number of inputs. Okay, चलो ये क्वेश्चन देखो, इसका आंसर बताओ। For a second order dynamic system if the damping ratio is one then the poles are. Answer D option, equal negative real. Zeta की वैल्यू वन है ना, क्रिटिकल डैम्पिंग की बात कर रही है। फाइन, चलो अब बात करते हैं error analysis of non unity feedback system. देखिए नॉन यूनिटी फीडबैक सिस्टम की जब भी हम बात करते हैं तो क्या यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि एरर एक्चुअली डिफाइन कैसा हो रहा है, है ना। जैसे मान लीजिए मैंने एक नॉन यूनिटी फीडबैक सिस्टम लिया, एग्जामिनर ने सपोज आपसे क्वेश्चन पूछा और उसने यहाँ पर ऐसे एक ये दिखा दिया, ये दिखा दिया, ठीक है, देखो, और पूछ रहा है कि भाई यहाँ पे एरर बताइए। अगर उसने यहाँ पे खुद ऐसा शो कर रखा है कि हमको ये वाला एरर जानना है, तो क्या एक्चुअली हम यहाँ पे एक्चुएटिंग एरर की बात करेंगे? और एक्चुएटिंग एरर के सारे के सारे जो फॉर्मूलेज होते थे वो एग्जैक्टली हमारे यूनिटी वाले से मैच कर देते थे, बस हम जीएस की जगह पे जीएसएचएस को रिप्लेस कर देते थे, अगर आपको याद हो तो, है ना, बोलिए। हाँ, तो अगर उसने ब्लॉक डायग्राम में रिप्रेजेंट कर दिया है कि भाई ये एरर कैलकुलेट करके देना है, फिर तो भाई कोई डिबेट ही नहीं है, है ना, फिर कोई डिबेट नहीं है। ये एक्चुएटिंग एरर आप आराम से कैलकुलेट करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पे, ठीक है। फॉर्मूला क्या हो जाएगा, देखो यही फॉर्मूला हो जाएगा, और आप बोल सकते थे कि ठीक है ये जो फॉर्मूला आ रहा है इसको अगर इसका ऑल्टरनेट वर्जन कोई पूछता तो हम ऐसा बोल देते S R S one minus T S, नहीं नहीं वन माइनस टी एस यहाँ पे नहीं आएगा शायद, जी एस अपॉन ये नहीं आएगा भाई, ठीक है, ये मत लिख देना यहाँ पे, बस यही आएगा जो यहाँ पे लिखा हो, बस जी एस को जी एस एच एस से रिप्लेस कर देना, that's it. And limitation all poles in L H P, strictly L H P में आने चाहिए, क्लियर, ठीक है। इसमें भी आप इसको मॉडिफाई कर सकते थे, अगर स्टेप इनपुट होता तो स्टेडी स्टेट एरर लिख देते A upon one plus K P. अभी के पी जो आपको दिखता ये limit S tending to zero, G S के साथ साथ एच एस भी दिखता। रैंप इनपुट के लिए के वी, के वी आपको दिखता limit S tending to zero, ठीक है, यहाँ पे स्टेडी स्टेट एरर आ जाता, बस जी एस की जगह पे जी एस एच एस लिख दो और कुछ भी नहीं करना है। Limit S tending to zero S square G S H S, ठीक है, बिल्कुल सेम तरीके से ही आपका बिहेवियर चलेगा, क्लियर।
बहुत ही बढ़िया, परफेक्ट। वो वाला कहाँ चला गया? ये तो ठीक है, वो वाला नहीं लिया, चलो मैं बता देता हूँ। जैसे मान लो, ठीक है, जैसे मान लो अगर किसी क्वेश्चन में वो ऐसा बोलता है, ठीक है, जैसे मान लो अगर वो किसी क्वेश्चन में बोलता है कि भाई जो एरर है उसको मैं डिफाइन कर रहा हूँ R T minus C T के तौर पे, ऐसा बोलता है, और इसकी स्टेडी स्टेट वैल्यू जानना चाहता है, तो क्या इसके हम लोगों ने क्लास में दो तरीके सीखे थे? बोलो। I think इसके हम लोगों ने क्लास में दो तरीके सीखे थे, है ना। एक तरीका तो हमने ये बोला था कि आप कुछ मत करो, सिंपल सा बस ये फॉर्मूला लगा दो, steady state error equal to limit S tending to zero S R S one minus T S. ये फॉर्मूला देखा था, ऑब्वियसली फाइनल वैल्यू थ्योरम है, तो इसके सारे के सारे पोल्स स्ट्रिक्टली एल एच पी पे होने चाहिए, all poles in L H P, है ना। क्योंकि देखिए इस एरर को ऑब्वियसली इस एरर को तो हम कहीं दिखा ही नहीं सकते R T minus C T को, यहाँ पे कहाँ दिखाओगे R T minus C T का, तो कहीं पे, अ, शो करने का प्रोसीजर यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, ओके। और दूसरी चीज़ मैंने बताई थी कि सेम एरर कैलकुलेट करने के लिए आप ये जो सिस्टम है ना इसको यूनिटी फीडबैक में कन्वर्ट कर देते हैं। इसको लिखते हैं equal to G S upon one plus G S is equal to ये जो भी यहाँ पे एक्सप्रेशन लिखा हुआ है। जो आप इसको यूनिटी फीडबैक में कन्वर्ट कर दोगे तो उस केस में एक ही एरर बचेगी, ये एक्चुएटिंग वाली, फिर आप एक्चुएटिंग एरर कैलकुलेट कर लो, तो दोनों मैच करेगी हमेशा। याद है? याद करो भाई, जल्दी याद करो।
ठीक है, और हम लोगों ने बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट भी सीखा था कि अगर कभी भी नॉन यूनिटी फीडबैक का स्टेडी स्टेट एरर पूछा जाता है तो हर बार यूनिटी को नॉन यूनिटी फीडबैक को यूनिटी में मत कन्वर्ट कर देना, देख लेना पूछा क्या गया है। अगर E T is equal to R T minus C T define करता है, फिर एक तो तरीका है कि आप नॉर्मल इसको कैलकुलेट कर लो, अदरवाइज दूसरा तरीका ये है कि आप इस नॉन यूनिटी को यूनिटी में कन्वर्ट करिए। जैसे आप इसको यूनिटी में कन्वर्ट करोगे फिर ये एक सिंपल सा एक्सप्रेशन बन जाएगा, limit S tending to zero S R S upon one plus G dash S, बस वो क्वेश्चन आपका बन जाएगा। ठीक है, चलो अब आ जाते हैं हम लोग कंसेप्ट ऑफ डिस्टर्बेंस और नॉइज सिग्नल, है ना। ये बड़ा फेवरेट है gate वालों का, मतलब फेवरेट पहले नहीं था, अभी दो तीन साल से बड़ा फेवरेट हो गया, इस पर पूछ ही रहा है क्वेश्चन बार बार। तो पहली चीज़ तो एग्जाम में जब भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है ना, तो ये सेटअप बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, ये सेटअप आपको याद होना चाहिए, सेटअप में कर क्या रहे हैं हम लोग। देखिए ज़रा, यहाँ पे एक इनपुट लगा, यहाँ पे आप देख रहे होंगे एक समर लगा हुआ है, इसके आगे एक जी वन एस का ब्लॉक, इसके आगे एक और समर इसने लगाया। अगर आप देख पा रहे हो तो इस समर में एक डिस्टर्बेंस सिग्नल ऐड कर रहा है, दिख रहा है आप लोगों को? यहाँ पे ना एक डिस्टर्बेंस सिग्नल एंटर हो रहा है। आगे गए जी टू एस, यहाँ पे CS फीडबैक में एच एस लगा रखा था, ये आया। ये हमारा वांटेड इनपुट था, ये ना वांटेड इनपुट था ये वाला, ठीक है। ये तो इनपुट कुछ ना कुछ तो चाहिए ना, तो ये एक्साइट कर रहा था सिस्टम को, ये वांटेड इनपुट था, और ये जो डिस्टर्बेंस था ये अनवांटेड इनपुट था। तो हम क्या करना चाह रहे हैं ध्यान से समझिए, यहाँ पे आपने लगाया आर एस, यहाँ पे एक डिस्टर्बेंस लगा है डी एस, इन दोनों की वजह से यहाँ पर कितना एरर आ रहा है, इस आर एस और डी एस का क्यूमुलेटिव इफेक्ट यहाँ पे हम लोग मेजर कर रहे हैं, कितना एरर आ रहा है उसकी स्टेडी स्टेट वैल्यू जानना चाहते हैं। समझ गए सभी लोग? तो भाई ये जो है ना, ये सेटअप इंपॉर्टेंट है। समर, एक ब्लॉक, एक फिर एक समर, उस समर में आपका गेन जो है वो आके ऐड हो रहा है, फिर उसके बाद एक जी टू एस, फीडबैक में एस टू एस, और वो फीडबैक आपको यहाँ पे आके हिट कर रहा है। एग्जाम में बना बनाया देगा ऐसे ही, है ना, बना बनाया देगा आपको एज इट इज ही जैसे ये बना हुआ है। तो इसका फॉर्मूला आपको डायरेक्टली याद होना चाहिए अगर आप ई एस का कैलकुलेशन करना चाहते हो या स्टेडी स्टेट एरर निकालना चाहते हो। ये देखिए, ये रहा फॉर्मूला। दो बातें इस फॉर्मूले में बड़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखने योग्य है। ये तो आपको ऐसे ही याद हो जाएगा, S R S upon one plus G one G two H, यहाँ पे भी इतना इतना सेम रहेगा, S D S upon one plus G one G two H, G two H extra आएगा और एक नेगेटिव का साइन आएगा। नेगेटिव का साइन यहाँ पे क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ पे आप इसको जोड़ रहे हो, अगर इसको घटा रहे होते ना तो यहाँ पे प्लस का साइन आ जाता। तो जब आपका जो नॉइज सिग्नल है या जो डिस्टर्बेंस है, जब वो जुड़ रहा है जाके ऐड हो रहा है, तो this will become S D S upon one plus G one G two, G two H आपका उधर आ जाएगा, बट माइनस का साइन यहाँ पे आएगा। फॉर्मूला याद होना चाहिए। मान लो अगर ये एरर यहाँ पे आके सब्ट्रैक्ट हो रहा होता, इसमें सब्ट्रैक्ट हो रहा होता, तो फिर यहाँ पे आप लिखते प्लस एस डी एस।
है ना। तो कोरिलेट करके थोड़ा याद कर लो। This steady state error is at the output of summer one, दोनों समर वन पे ही कैलकुलेट कर लो भाई, है ना। समर वन पे कैलकुलेट हो रहा है, ये भी समर वन पे कैलकुलेट हो रहा है, मगर ये किसकी वजह से हो रहा है, आरटी की वजह से। ये किसकी वजह से हो रहा है, डिस्टर्बेंस की वजह से। याद हो जाएगा ये फॉर्मूला, ऐसा मैं मान के चलूं, ठीक है। ये इस वजह से पैटर्न भी काफी सिमिलर मैंने रखा हुआ है। अच्छा, इस डी जी टू एच को मत भूल जाना भाई, ठीक है। ये टोटल है, अगर सिर्फ पूछता है डिस्टर्बेंस की वजह से एरर तो इतना बताना, सिर्फ इनपुट की वजह से पूछता है तो इतना बताना, टोटल पूछता है तो दोनों को जोड़ देना, ओके। चलिए अगला डिस्कशन है आपका सेंसिटिविटी ऑफ अ पैरामीटर, ठीक है। किसी भी पैरामीटर की अगर आप सेंसिटिविटी निकालना चाहते हो, जैसे मान लो एक पैरामीटर है ए और दूसरा पैरामीटर है बी, और मैं सेंसिटिविटी निकालना चाहता हूँ, तो इसको आप क्या बोलोगे, this is called as sensitivity of A with respect to B, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, बहुत आसान होता है, जो ऊपर लिखा हुआ है उसका डिफरेंशियल वर्जन डिवाइडेड बाय जो नीचे लिखा हुआ है इसका डिफरेंशियल वर्जन, ठीक है। तो ये आपको मिलेगा B by A del A by del B, ठीक है। ये होता है आपका सेंसिटिविटी ऑफ एनी पैरामीटर। कभी भी सेंसिटिविटी की आप बात करते हो ना, तो वो हमेशा किसी के रिस्पेक्ट में कैलकुलेट होती है। जैसे आप सेंसिटिविटी ए की निकालना चाहते हो बी के रिस्पेक्ट में, तो डेल ए बाई ए तो यहाँ पे आ गया, इसको डिवाइड कर लेना डेल बी बाई बी से, तो बी बाई ए ऊपर del A by del B, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चंस आते हैं, सिंपली डिफरेंशिएशन बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, पार्शियल डिफरेंशिएशन की नॉलेज आपको होनी चाहिए। इसी के साथ साथ आपका time response including error analysis complete हो गया है। अब हम लोगों को चलना चाहिए राउथ क्राइटेरिया की तरफ, ठीक है। तो इससे पहले अगेन छोटा सा हम लोग ब्रेक लेंगे, पानी वानी पियेंगे, ठीक है, थोड़ा बातचीत करेंगे और उसके बाद फिर राउथ क्राइटेरिया की तरफ बढ़ेंगे। इसके बाद वाले जो चैप्टर्स हैं कंपैरेटिवली ये आपके छोटे-छोटे चैप्टर्स हैं, क्योंकि, अ, रूट लोकस में आपको बहुत लिमिटेड चीज़ें देखनी है, राउथ में आप, अ, बोर्डे में आपको लिमिटेड चीज़ें देखनी है, नाइक्विस्ट में लिमिटेड, क्योंकि फिर इसके बाद प्लॉट्स स्टार्ट हो जाते हैं, है ना। तो प्लॉट्स का हमें सिर्फ कैरेक्टरिस्टिक देखना है, और अगर आप लोगों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाए होंगे तो आपने देखा होगा कि प्लॉट बेस्ड क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछे जाते हैं कि प्लॉट बनाने को बोल रहा है, हाँ बना बनाया जरूर हमसे वो एक्सपेक्ट करता है कि हम लोग उसको, अ, आइडेंटिफाई करें, ओके। चलो आगे सभी लोग वापस।
चलिए, Routh criteria of a polynomial, for a polynomial इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। जल्दी लिखो चैट बॉक्स में, रेडी, शुरू करते हैं भाई। यही भोजन है यार, ठीक है। कितना खाना खाओगे, खुद तो खाना होगा नहीं, बाबू आपका इंतजार कर रहा होगा कि भाई बाबू को भी खिला के आ जाते हैं खाना। कितना खाना खिलाओगे भाई बाबू को, मोटा हो जाएगा बाबू। ठीक, कितना खाना खाना है भाई, मत खाओ, एक दिन उपवास कर लो, क्या हो जाएगा उससे। खाना खाना खाना। सात बजे से जब से सेशन शुरू हुआ है, किसी फॉर्मूले का आंसर किसी ने, सात बजे से कुछ लोग ले सर खाना कब खाने, अरे भाई कितना खाना खाओगे यार, मत खाओ, एक दिन उपवास कर लो। बाबू को भी बोल दो उपवास करे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आगे का डिस्कशन, ठीक है। परफेक्ट, रेडी एवरीवन, रेडी। चलिए मैं आप ही लोगों से पूछता हूं, आप ही लोगों से पूछता हूं, Routh criteria for a polynomial का मतलब क्या होता है, क्या करता है राउथ क्राइटेरिया, कोई बताना चाहेगा क्या होता है राउथ क्राइटेरिया? तो कोई बोलता है राउथ की वजह से सिस्टम की स्टेबिलिटी निकालते हैं, क्लोज लूप सिस्टम की स्टेबिलिटी पे कमेंट करते हैं, फलाना ढिमकाना, यही सब आप लोग बताते हो, है ना। जबकि मैंने आपको बहुत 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 एक सिंपल सा डेफिनेशन बताया था कि राउथ क्राइटेरिया का मतलब होता है किसी भी पॉलिनोमियल के रूट की लोकेशन बताना। भाई एक पॉलिनोमियल आपको दे दिया एस में, पॉलिनोमियल इन एस, तो जैसे आपको पॉलिनोमियल इन एस पता चला, आप उसकी मदद से रूट्स का लोकेशन बता सकते हो कि रूट्स आपका लेफ्ट हाफ साइड में है, रूट्स आपका राइट हाफ साइड में है, रूट्स आपका जे ओमेगा एक्सिस पे। अब मान लो कल को वही पॉलिनोमियल किसी सिस्टम का डिनोमिनेटर पॉलिनोमियल हो गया, अब वो सिस्टम आपका क्लोज लूप सिस्टम है या ओपन लूप सिस्टम, इससे क्या ही फर्क पड़ता है, है ना। मान लो उसका डिनोमिनेटर पॉलिनोमियल हो गया, तो क्या वो सिस्टम की स्टेबिलिटी भी तो बता ही देगा, वो तो एक उसका अप्लाइड यूज है। राउथ का ये यूज थोड़ी कि वो सिस्टम की स्टेबिलिटी, कई लोग बोलते हैं सर सिर्फ क्लोज लूप सिस्टम की स्टेबिलिटी बताता है, भाई किसी की भी स्टेबिलिटी बता सकता है, उसका काम ही नहीं स्टेबिलिटी बताना, वो तो आप उसकी शक्तियों का गलत इस्तेमाल कर रहे हो। उसका काम क्या है, एक उसको पॉलिनोमियल दे दो चुपचाप, वो आपको एग्जैक्ट रूट्स तो नहीं बता पाएगा, कभी-कभी बता भी देगा, कभी-कभी नहीं बता पाएगा, बट वो लोकेशन जरूर बार-बार बता देगा कि भाई इस पॉलिनोमियल के रूट्स कितने एलएचपी में है, कितने आरएचपी में, कितने जे ओमेगा पे। अब मान लीजिए कल की, आ, कल, कल, कल हमें किसी पर्टिकुलर सिस्टम का डिनोमिनेटर पॉलिनोमियल मिला, अब वो सिस्टम ओपन लूप है क्लोज लूप है, उससे क्या फर्क पड़ता है, है ना। डिनोमिनेटर पॉलिनोमियल मिला, उसके रूट्स आप बताइए, जो भी डिनोमिनेटर पॉलिनोमियल के रूट्स होंगे वही सिस्टम के पोल्स हो जाएंगे। तो इवेंचुअली स्टेबिलिटी पे भी कमेंट हम लोग कर पाते हैं समहाउ। ओके, परफेक्ट। चलो तो अब आते हैं stability of an LTI system. बताइए, सिग्नल विग्नल आप सब लोग पढ़ ही चुके हो, बताइए स्टेबिलिटी का बेसिक क्राइटेरिया क्या होता है, कैसे कैलकुलेट किया जाता है स्टेबिलिटी? तो अगर किसी भी एलटीआई सिस्टम को स्टेबल होना है तो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि उस एलटीआई सिस्टम को हर एक बाउंडेड इनपुट के लिए बाउंडेड आउटपुट जनरेट करना पड़ेगा, दैट इज फॉर श्योर, है ना? परफेक्ट, बहुत ही बढ़िया। फिर इसी से, इसी से बात निकल के आती है कि इसका मतलब होता है कि किसी भी एलटीआई सिस्टम का अगर एच ऑफ टी पता हो तो H of T must be absolutely integrable. हाँ या ना में जवाब दीजिए, होना चाहिए ना, एब्सोल्युटली इंटीग्रेबल होना चाहिए आपका एच ऑफ टी। फिर यहीं से आपके लाप्लास ट्रांसफॉर्म का कंसेप्ट आता है। लाप्लास ट्रांसफॉर्म बोलता है कि अगर कोई भी सिस्टम, कोई भी LTI system bounded input bounded output stable होना चाहता है तो आप पहले एच ऑफ टी का लाप्लास ट्रांसफॉर्म कैलकुलेट करें बायलैटरल, उसका आरओसी निकालें और ये उम्मीद रखें कि उसका आरओसी जे ओमेगा एक्सिस को इंक्लूड कर लेगा। जाहिर सी बात है। तो ये तीन स्टेटमेंट्स तो हम लोगों को पता होते हैं, ठीक है। इसी में अगर एलटीआई सिस्टम में हम कॉजैलिटी ऐड कर दें, है ना, हम ऐसा बोलें कि हमारा एलटीआई सिस्टम अगर कॉजल है तो आप मुझे बताइए क्या उस केस में एलटीआई सिस्टम को स्टेबल होने के लिए उसके सारे के सारे पोल्स स्ट्रिक्टली एलएचपी पे होने चाहिए, और तो कोई दूसरा रास्ता ही नहीं बचा, बताइए, है ना। तो बेसिकली आप सभी लोगों को शायद पता होगा, मैंने बहुत बार बताया है, control system में हम सिर्फ कॉजल सिस्टम्स की बात करते हैं। अगर कोई भी कॉजल सिस्टम स्टेबल होना चाहता है तो फिर उसके सारे के सारे पोल्स स्ट्रिक्टली एलएचपी पे होने चाहिए, दैट इज फॉर श्योर। और इसने लिखा भी हुआ है, in control system we have to deal with causal and LTI systems. Causal और एलटीआई सिस्टम हम लोग control system में यूज करते हैं, ठीक है। तो control system में बेहिचक एक स्टेटमेंट हम लोग बार-बार दे सकते हैं कि अगर सिस्टम को स्टेबल होना है तो सारे के सारे पोल स्ट्रिक्टली एलएचपी में होने चाहिए, बट सिग्नल सिस्टम में ऐसा नहीं बोल सकते आप। सिग्नल सिस्टम में हो सकता है कि पोल्स आपका राइट हाफ साइड में आ रहा हो तब भी सिस्टम स्टेबल हो जाए, है ना। हो सकता है आपका जो सिस्टम है वो नॉन कॉजल या एंटी कॉजल टाइप का रहा हो, ओके। तो जो आप बोलते हो कि एक सिस्टम को स्टेबल होना है उसके लिए सारे के सारे पोल स्ट्रिक्टली एलएचपी पे चाहिए, इसका मतलब वो सिस्टम कॉजल होना तय है, उस सिस्टम को कॉजल होना पड़ेगा तभी आप ये स्टेटमेंट बोल सकते हो। क्लियर है बात? परफेक्ट। आइए एक टेबल हम लोग देखते हैं, location of poles versus stability of causal and LTI system. एक एक करके इसको ध्यान से दिमाग में बिठाइए, चेक करिए। रिपीटेड और non repeated poles in LHP, बताओ क्या आपका सिस्टम 100% स्टेबल होगा? बिल्कुल। Non repeated pole on J omega axis, क्या सिस्टम मार्जिनल स्टेबल होगा? नॉन रिपीटेड का मतलब क्या हो गया? नॉन रिपीटेड का मतलब जे ओमेगा पे जो पोल्स आ रहे हैं वो नॉन रिपीटेड है, है ना। तो मैं सेकंड वाले का आपको एग्जांपल भी देता हूँ, ठीक है। फर्स्ट वाले का तो क्या एग्जांपल देना है, सेकंड वाले का एग्जांपल दे देता हूँ। ऐसा, ये देखो, ये भी नॉन रिपीटेड है, ये भी नॉन रिपीटेड है, ठीक है। ये मल्टीपल है but they are non repeated. तो जे ओमेगा एक्सिस पे मल्टीपल हो और नॉन रिपीटेड हो चलेगा। तो अगर ऐसी पोल लोकेशन है किसकी, ट्रांसफर फंक्शन की, तो करस्पॉन्डिंग सिस्टम मार्जिनली स्टेबल होगा। समझे मेरी बात को? Repeated poles on J omega axis, system will become unstable. Repeated poles on J omega axis. इसका भी मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ, थर्ड का, थर्ड का एग्जांपल दे देता हूँ। देखो, सिग्मा जे ओमेगा, रिपीटेड का मतलब ऐसा, ठीक है, या फिर ऐसा भी, ठीक है, ऐसा। तो करस्पॉन्डिंग जो सिस्टम होगा वो अनस्टेबल हो जाएगा। परफेक्ट। चलो, तो ये हो गया आपका ये वाला point. I hope this is also very very clear to everyone. फिर देखो क्या बोल रहा है, repeated, sorry, single pole at origin. अगर ओरिजिन पे एक सिंगल पोल आता है तो वो सिस्टम मार्जिनली स्टेबल होगा, बट अगर आपका ओरिजिन पे रिपीटेड पोल आता है तो सिस्टम अनस्टेबल हो जाएगा। अगर आरएचपी पे एक भी पोल गया सिस्टम अनस्टेबल, अगर सिस्टम में पोल ही नहीं है तो सिस्टम स्टेबल। देख लो और इसको अपने दिमाग में बिठा लो, है ना। So this was location of poles in the transfer function versus stability of causal LTI system, है ना। Very very simple, very very simple. एक बार इसको सभी लोग डन करेंगे, जितने भी लोग देख रहे हैं ये, अ, वीडियो जल्दी से डन करो, फिर इसके आगे बढ़ते हैं, आगे का डिस्कशन कंटिन्यू करते हैं। ओके, बहुत ही बढ़िया, परफेक्ट। अब देखो दो टर्मिनोलॉजीज यूज होती हैं जो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होती हैं, बट हमें क्लियर होनी चाहिए। Poles on imaginary axis, poles on imaginary axis का मतलब क्या है? पोल्स ऑन इमेजिनरी एक्सिस का मतलब होता है ऐसे पोल्स की लोकेशन, ऐसा, ठीक है। इसमें रिपीटेड भी हो सकते थे, नॉन रिपीटेड भी हो सकते थे, मल्टीपल भी हो सकते थे, ठीक है। ये सारे के सारे जो लोकेशंस हैं they represent the non repeated pole on J omega axis. Repeated भी आप रिप्रेजेंट कर सकते थे, कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गए poles on imaginary axis, clear. इसी के साथ एक टर्म यूज होता है इमेज लोकेशन। इमेज लोकेशन का मतलब होता है पोल्स सिमेट्रिक विद ओरिजिन। जब भी हम बात करते हैं पोल्स सिमेट्रिक विद ओरिजिन का, तो उसमें कुछ बड़े इंपॉर्टेंट केसेस इंक्लूड होते हैं, ठीक है। पोल्स सिमेट्रिक विद ओरिजिन, तो इमेज लोकेशन वर्ड यूज मत करो, आप कंफ्यूज हो जाओगे। हमेशा यूज करेंगे poles symmetric with origin. Origin के सिमेट्रिक पोल्स की अगर आप बात करोगे तो देखो ये भी ओरिजिन के सिमेट्रिक है, सिग्मा जे ओमेगा। ऐसा भी हो सकता था ओरिजिन के सिमेट्रिक, सिग्मा जे ओमेगा। ऐसा भी हो सकता है ओरिजिन के symmetric, this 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 this, और ऐसा भी हो सकता था ओरिजिन के सिमेट्रिक, ठीक है। तो ये जनरली चार केसेस आपको देखने को मिलते हैं सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन वाले। ओके, पॉइंट समझ आया? ठीक है। तो एक होता है इमेजिनरी एक्सिस और एक होता है लोकेशन सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन। जरा मुझे खुद से सोच के बताइए, लोकेशन सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन में क्या इमेजिनरी एक्सिस खुद इंक्लूड हो गया? यानी कि ये बड़ा सैंपल स्पेस है, उसी का एक छोटा सा हिस्सा होता है इमेजिनरी एक्सिस। जब भी आप बोलते हो कि जो हमारे पोल्स की लोकेशन है या जिस भी चीज़ की लोकेशन की बात कर रहे हो आप, कि अगर हमारे पोल्स की लोकेशन सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन आ रही है, इसका मतलब वो जे ओमेगा एक्सिस तो ऑलरेडी उसमें इंक्लूड हो गया। यानी कि अगर मैं एक ऐसा स्टेटमेंट बोलूं कि इस, इस पर्टिकुलर सिस्टम के जो पोल्स हैं, इस पर्टिकुलर सिस्टम के जो पोल्स हैं वो ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिक नहीं है, तो क्या उसमें ये जे ओमेगा वाला भी केस बाय डिफॉल्ट रिमूव हो जाएगा? बोलिए। अगर मैं ऐसा बोल दूं कि भाई जो भी लोकेशन आ रही है रूट्स की या पोल्स की, जिस भी चीज़ की आप कैलकुलेट करना चाह रहे हो, वो सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन है ही नहीं, तो अगर वो सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन नहीं है तो क्या ऑटोमेटिकली उसमें से जे ओमेगा एक्सिस पे आने की पॉसिबिलिटी भी रिमूव हो जाएगी?
I hope yes, yes, ठीक है। चलो तो अभी इन सारी बातों को धीरे धीरे करके कंक्लूड करने की कोशिश करते हैं। चलिए परफेक्ट। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि हम एक किसी पॉलिनोमियल के रूट्स कैलकुलेट करना चाहते हैं, किसी पॉलिनोमियल के रूट्स कैलकुलेट करना चाहते हैं। उसका क्या तरीका है कैलकुलेशन का? अगर कोई फर्स्ट ऑर्डर पॉलिनोमियल है, अगर कोई फर्स्ट ऑर्डर पॉलिनोमियल है ए नॉट प्लस, या ऐसा लिख लो A naught S plus A one, A naught S plus A one, ठीक है। तो इसके पॉलिनोमियल कैलकुलेट करने के लिए क्या मैं एक स्टेटमेंट बोल सकता हूँ? अगर इसके सारे के सारे कोएफिशिएंट का साइन सेम है, ए नॉट ए वन दोनों पॉजिटिव या दोनों नेगेटिव, तो इसके सारे के सारे रूट्स एल एच पी में होंगे। याद करते जाओ सारी बातें, आप बोलोगे हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। सेकेंड ऑर्डर पॉलिनोमियल में देखिए, सेकेंड ऑर्डर पॉलिनोमियल की अगर मैं बात करूं, A naught S square A one S plus A two, इसमें अगर मैं बोल दूं अगर इसके सारे के सारे कोएफिशिएंट का साइन सेम है, A naught A one A two सारे positive, A naught A one A two सारे नेगेटिव, तो इसके सारे के सारे रूट्स स्ट्रिक्टली एल एच पी में लाई करेंगे। परफेक्ट है, है ना? यानी कि first order second order polynomials में ज्यादा कोई दिक्कत है नहीं। First order second order polynomial में सिर्फ कोएफिशिएंट देख के बता सकते हैं कि भाई इसके सारे के सारे रूट्स एलएचपी पे लाई कर रहे होंगे या नहीं कर रहे होंगे, और कैलकुलेट भी कर सकते हैं, है ना। सेकंड ऑर्डर तक तो कैलकुलेट ही हो जाता है, तो इसमें भी कोई ज्यादा प्रॉब्लम है नहीं। But third order onwards, third order, fourth order, fifth order में ये जो क्राइटेरिया होता है ये सफिशिएंट नहीं होता है। जैसे अगर मैं कोई क्यूबिक इक्वेशन लिख रहा हूँ, अगर उस क्यूबिक इक्वेशन के सारे के सारे कोएफिशिएंट पॉजिटिव हैं या सारे के सारे कोएफिशिएंट नेगेटिव हैं, तो इस बात की गारंटी नहीं ली जा सकती कि उसके सारे के सारे पोल्स स्ट्रिक्टली एलएचपी में होंगे, शायद आरएचपी में भी ना चले जाए, ठीक है। या कोई फोर्थ ऑर्डर आपके पास पॉलिनोमियल है, तो अगर उसके सारे के सारे कोएफिशिएंट्स स्ट्रिक्टली पॉजिटिव हैं तो जरूरी नहीं कि उसके सारे के सारे रूट्स स्ट्रिक्टली एलएचपी में आए, हो सकता है आरएचपी में चले जाए या जे ओमेगा पे चले जाए, वी आर नॉट श्योर। समझे मेरी बात को? ठीक है। तो what is the method of calculation of location of roots for higher order polynomial? क्या इसके लिए आप लोग राउथ टेबल बनाते हो, है ना? और अगर आप लोग थोड़ा गौर से देखो तो यहाँ पे वैल्यू की बात ही नहीं कर रहा, वो बोल रहा भाई मैं लोकेशन की बात करूंगा, वैल्यू कभी निकलेगी कभी नहीं निकलेगी, लोकेशन जरूर निकल जाएगी। जी हाँ, ठीक है। तो ये आपके सामने एक्सप्रेशन आ गया, A naught S power six, A one S power five, A two. यहाँ से राउथ टेबल आप सभी लोग बना सकते हो, बना लेंगे राउथ टेबल, ठीक है, ओके। कोई ऐसा है जिसको राउथ टेबल बनाना नहीं आता है? चलिए ठीक है, जिसको नहीं आता है, जैसे मान लो अगर मुझे इसके पोल्स की लोकेशन बनानी है तो हम लोग राउथ टेबल बनाएंगे। जिसको नहीं आता है उसको मैं एक आसान भाषा में समझा देता हूँ। ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन में मैं आप सभी लोगों के लिए राउथ टेबल बनाना सिखा देता हूँ। राउथ टेबल कैसे बनती है? ये है एस की पावर फोर और एस की पावर थ्री, जो भी हाईएस्ट पावर है उससे एक पावर कम करके नीचे लिख लो। एस की पावर फोर का कोएफिशिएंट थ्री, वन वन, एस क्यूब का कोएफिशिएंट वन, इसमें से दो घटाइए, ऑड पावर्स लिखना है, दो जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे एस स्क्वायर कैसे लिखोगे, one into one minus three into two, so this will become minus five. अगला coefficient one into one minus three into zero, this becomes one. What will be S to the power one? देखिए minus five into two minus ten minus one, this will become eleven by five, this will be zero zero and S to the power zero will become one. Check करिए, ऐसे करते हो आप राउथ टेबल, ठीक है। तो राउथ टेबल बनाना आता है, टेबल हम लोग बना लेंगे। जिसको नहीं आता है वो एक बार क्रैश कोर्स में जाइए, क्रैश कोर्स में मैंने बहुत डिटेल में बता रखा है कि टेबल वगैरह कैसे बनाई जाती है। ओके, ठीक है, तो राउथ टेबल हम लोग बना सकते हैं। क्लियर है बात सभी के लिए? ठीक है, अब आइए कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस लेते हैं ना। यहाँ पे मैं कुछ बातें आपको रिकॉल करवाना चाहूंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है राउथ से रिलेटेड, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए राउथ के केस में मुझे बताइए, क्या किसी भी रो को हम पॉजिटिव क्वांटिटी से मल्टीप्लाई या डिवाइड कर सकते हैं? हाँ या ना में बोलते जाएंगे सभी लोग। मान लो कोई रो बहुत कॉम्प्लिकेटेड दिख रही है बट उसमें कोई फैक्टर कॉमन है, मान लो पूरी रो 21 से डिवाइड हो रही है, तो डिवाइड कर देंगे 21 से, कर देंगे। बस जो डिवीजन वाला पैरामीटर वो पॉजिटिव होना चाहिए भाई, ठीक है। चलो अब मैं कुछ स्टेटमेंट्स बोलता हूँ ना जो थोड़े कंफ्यूजिंग होते हैं, जिसको कि मैंने बहुत क्लियरली आप लोगों को बताया था, तो मैं फिर से पूछता हूँ। जरा मुझे बताइए, अगर सपोज आपने कोई राउथ टेबल बनाई, उसमें पहला कॉलम आपने चेक करा, पहले कॉलम के अगर सारे के सारे कोएफिशिएंट आपको पॉजिटिव मिल गए तो आप स्टेटमेंट क्या दोगे, बताइए जरा सभी लोग। मान लो आपने राउथ टेबल बनाई, ठीक है, और उसमें पहले कॉलम के सारे के सारे कोएफिशिएंट पॉजिटिव मिल गए, तो आपका कमेंट क्या होना चाहिए? बहुत ही बहुत ही शानदार। अंजलि ने बोला सर इसका मतलब ये है कि एक भी पोल आरएचपी में नहीं जाएगा। इसका मतलब ये नहीं कि सारे के सारे पोल्स एलएचपी में होंगे, नहीं। अगर सारे के सारे कॉलम्स, फर्स्ट कॉलम के सारे के सारे एलिमेंट अगर पॉजिटिव हैं, इसका मतलब एक भी रूट आरएचपी में नहीं जाएगा। रूट बोलिए तो ज़्यादा सेंस बनाएगा, क्योंकि हम लोग तो पॉलिनोमियल के रूट्स कैलकुलेट करें ना, तो पोल मत बोलिए। कुछ लोगों ने स्टेबिलिटी वगैरह तक की जर्नी तय कर ली, अभी स्टेबिलिटी की बात नहीं कर रहे। हमारे पास एक पॉलिनोमियल है, उस पॉलिनोमियल का हमने राउथ टेबल बनाया, राउथ टेबल में हमने फर्स्ट कॉलम को ऑब्जर्व करा, तो हमने पाया कि भाई उसके सारे के सारे कोएफिशिएंट पॉजिटिव थे, तो हम बोलेंगे इस पॉलिनोमियल का एक भी रूट आरएचपी में नहीं जाएगा, ये पक्की बात है। तो अगर आरएचपी में नहीं जाएगा तो अभी भी जे ओमेगा की पॉसिबिलिटी पूरी खुली पड़ी है और साथ के साथ लेफ्ट हाफ की पॉसिबिलिटी भी ओपन है। डन है?
ओके एवरीवन, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। चलिए अब जरा देखिए, अब जरा देखिए, मान लीजिए आपने कोई राउथ टेबल बनाई है ना, उस राउथ टेबल में पहले कॉलम के सारे के सारे एलिमेंट आ गए पॉजिटिव, साथ के साथ आपने दोबारा उसको चेक किया और पाया कि उसमें कोई भी ऐसी ऑड रो नहीं थी जो कंप्लीटली जीरो थी। तो जब किसी राउथ टेबल में कोई भी ऑड रो कंप्लीटली जीरो नहीं होती है, इसका मतलब ये होता है कि उस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल का एक भी रूट सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन नहीं है। और अगर एक भी रूट सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन नहीं है तो बताओ क्या जे ओमेगा वाली पॉसिबिलिटी अपने आप रूल आउट हो गई? अगर किसी पॉलिनोमियल का आपने राउथ बनाया, राउथ बनाने के बाद आपने फर्स्ट कॉलम चेक किया, उसके सारे के सारे जो, अ, साइन थे वो पॉजिटिव थे, ठीक है। साथ के साथ आपने देखा कि भाई इसमें तो कोई भी ऐसी ऑड रो नहीं है जो कंप्लीटली जीरो है। अगर ऑड रो कंप्लीटली जीरो नहीं है, इसका मतलब जो भी आपके सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन के लोकेशन थी रूट्स की, वो रूल आउट हो गई, तो जे ओमेगा पे भी नहीं आएगा। अब बताओ क्या अब बोल सकते हो कि पक्की बात है कि हमारे रूट्स जो आएँगे वो एलएचपी पे आएँगे? यानी कि अगर रूट्स को एलएचपी पे बोलना है तो क्या हमें दो चीजें साइमल्टेनियसली चेकआउट करनी पड़ेगी? पहली चीज, फर्स्ट कॉलम के सारे के सारे कोएफिशिएंट पॉजिटिव हो, at the same time odd row एक भी बार जीरो ना होने पाए, कंप्लीटली जीरो नहीं होने पाए ऑड रो एक भी बार। अगर ये दो चीजें हम मिक्सअप कर पाते हैं फिर हम गारंटी ले लेंगे कि ठीक है भाई सारे के सारे रूट्स एलएचपी पे हैं, पक्की बात। कुछ समझ में आ रहा है? सारा डिस्कशन हो रखा है भाई ये सब, ठीक है, बहुत डिटेल में ये सब बताया है, तो रिकॉल करवाने पे याद आना चाहिए, भूल गए हो कोई बात नहीं, बट अभी जो याद दिला रहा हूँ तो यहाँ से याद आना चाहिए। चलो देखो क्या बोल रहा है, यही बोल रहा है, if all the coefficient of first column is having same sign and there is no ROZ, row of zeros, odd row zero, row of row corresponding to odd powers of S, एक ही चीज को चार पांच बार इसने लिख दिया, no ROZ, row of zeros, odd row of zeros, rows corresponding to odd powers of S, इसको आसान भाषा में हम लिखते हैं ऑड रो, ठीक है, आसान भाषा में इसको हम ऑड रो बोल देते हैं। Odd row is not completely zero even at a single point of time, ठीक है। तो बताओ क्या यहाँ से आपके सारे के सारे रूट्स अभी एलएचपी में आने स्टार्ट हो जाएँगे? एब्सोल्युटली, है ना। मेरे ख्याल से ऑड रो के बारे में सबको क्लैरिटी है। ऑड रो का मतलब होता है rows corresponding to odd powers of S, ठीक है। ओके, आगे बढ़े। देखिए अब इसके बाद क्या बोल रहे हैं, अगर आपने फर्स्ट कॉलम में चेक किया, number of sign changes in the first column indicates number of roots in RHP, is it fine? अगर आपने चेक किया, अगर आपने चेक किया नंबर ऑफ रूट्स अगर आप फाइंड आउट कर पा रहे हो ना फर्स्ट कॉलम में, अ, number of sign changes find out कर पा रहे हो, तो आपको पता चल जाएगा कितने नंबर ऑफ रूट्स आरएचपी पे। जितनी बार साइन चेंज होगा उतने रूट्स आपके आरएचपी में लाई करेंगे, ये भी पक्की बात है।
ठीक है, ओके। चलो कुछ की पॉइंट्स हैं, अगर आप इनको देखना चाहो तो देख लो, है ना। वैसे इनसे कुछ कंक्लूड नहीं करते हैं हम इन की पॉइंट से। बोल रहा है if any power of S is missing all a polynomial then following cases can exist. कौन कौन से केसेस में एग्जिस्ट करते हैं? अगर मान लीजिए, अ, एस की पावर, तो ये बोल रहा है एक या एक से ज़्यादा रूट्स आर एच पी में एग्जिस्ट कर सकते हैं। मे बोल रहा है, मे, है ना। तो मे का क्या मतलब होता है, हम कैसे बोलेंगे, श्योर तो है नहीं। तो इन स्टेटमेंट्स का कोई ज़्यादा मतलब नहीं। अगर एस की कोई भी पावर मिसिंग है तो उस केस में पॉलिनोमियल का एक रूट राइट हाफ साइड में एग्जिस्ट कर सकता है। जैसे मान लो ऐसा ही पॉलिनोमियल आ गया, अब बताओ एक रूट प्लस वन दूसरा माइनस वन, देखो एस की एक पावर मिसिंग है, और अगर ऐसा होता एस स्क्वायर प्लस वन तो राइट हाफ में नहीं भी आता, प्लस जे माइनस जे हो जाता। समझ रहे हो बात को? तो यहाँ पे मे वर्ड हम लोग यूज कर रहे हैं, ठीक। अगर कोई भी पावर ऑफ एस मिसिंग है तो एक या एक से ज्यादा रूट्स राइट हाफ साइड में आ सकते हैं, कोई श्योरिटी नहीं है कि आ जाएँगे, समझे, कोई श्योरिटी नहीं कि आ ही जाएँगे। इस वजह से मे वर्ड यहाँ पे यूज कर रहे हैं हम लोग। परफेक्ट। फिर आगे बोल रहा है नॉन रिपीटेड रूट्स पे एग्जिस्ट कर सकते हैं जे ओमेगा एक्सिस पे। हाँ सही बात है, नॉन रिपीटेड भी आप एग्जिस्ट करवा सकते हो। ये लो, ऐसे कर लो, S square plus one equal to zero, है ना। देखो power of S is missing and यहाँ से जो रूट्स आ रहे हैं वो जे ओमेगा एक्सिस पे नॉन रिपीटेड है। रिपीटेड रूट्स में ऑल्सो एग्जिस्ट, इसी का स्क्वायर कर लो, एस स्क्वायर प्लस वन का whole square equal to zero. इसमें भी पावर ऑफ एस मिसिंग होंगे बहुत सारे, S to the power four plus two S square plus one, समझे? ठीक है, मे में हर जगह पे यूज कर रहा है, मे एग्जिस्ट, मे एग्जिस्ट। तो there are so many examples जो आप यहाँ से रिलेट करवा सकते हो। इसके भी मैं एग्जाम्पल्स आपको दे ही देता हूँ। एस स्क्वायर माइनस वन ले लो या एस स्क्वायर प्लस वन ले लो। आगे बोल रहा है there may be complex roots on R H P, ये भी हो सकता है आर एच पी में आपके कॉम्प्लेक्स रूट्स आ जाएँ। जैसे मान लो अगर मैं ऐसी कोई इक्वेशन ले लूँ, एस स्क्वायर माइनस, ऐसा ले लो, S to the power four minus S square plus one equal to zero, तो आर एच पी में कॉम्प्लेक्स रूट्स आने स्टार्ट हो जाएँगे। ठीक है, तो ये चार पॉइंट में बोल रहा है कि अगर कोई भी पावर ऑफ एस मिसिंग है, कोई भी पावर ऑफ एस मिसिंग है तो आप गारंटी से ये नहीं बोल सकते कि आर एच पी में ही रूट चला जाएगा। समझ रहे हो आप, गारंटी से नहीं बोल सकते हो। आपको एक्चुअल में आर एच टेबल बनानी चाहिए, फिर वहाँ से कंक्लूड करना चाहिए, भले ही पावर ऑफ एस मिसिंग हो चाहे नहीं हो। तो पहले चार स्टेटमेंट का ये कंक्लूजन है। बहुत सारे लोग बोल देते हैं कि अगर कोई पावर ऑफ एस मिसिंग है तो पक्की बात है कि एक रूट आर एच पी पे आएगा। कहाँ पक्की बात है, एस स्क्वायर प्लस वन में मिसिंग है एक पावर, वो तो नहीं आ रहा राइट हाफ साइड में, जे ओमेगा पे आ रहा है।
ओके, तो इसी एक, इसी एक, इसी एक मिसकंसेप्शन को रूल आउट करने के लिए मैं स्टेटमेंट बार बार बोल रहा हूँ कि भाई अगर, अ, कोई भी पावर ऑफ एस मिसिंग है, रिस्क मत लो, राउट टेबल बना लो, जैसा वो बोले वैसा मान लो। ओके, चलो अब देखो इसमें क्या बोल रहा है। अगला पांचवा छठा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट, पांचवें बोल रहा है कि अगर किसी पॉलिनोमियल में सिर्फ even power of S present है तो इसका मतलब ये है कि उसके जो भी रूट्स होंगे they will be symmetric about origin. देखिए अगर पॉलिनोमियल में सारी की सारी इवन पावर्स हैं तो ये तो इवेंचुअली ऑक्सिलरी इक्वेशन की तरह ही ट्रीट हो जाएगा ना। किसी पॉलिनोमियल में अगर सारे के सारे साइंस, अ, आपके सॉरी सारे के सारे इवन पावर्स प्रेजेंट हैं, तो अगर सारे के सारे इवन पावर्स उसमें प्रेजेंट हैं तो ये तो बेसिकली ऑक्सिलरी इक्वेशन ही हुआ ना। और आप सभी को पता है कि भाई ऑक्सिलरी इक्वेशन जो होती है उसके रूट्स हमेशा सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन होते हैं, है ना। सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन में कोई सा भी केस बन सकता है, तो ऑक्सिलरी इक्वेशन हमेशा सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन अपने रूट्स देता है। सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन में कोई भी केस आ सकता है। सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन में जे ओमेगा भी आ सकता है, लेफ्ट राइट भी आ सकता है, वो चारों कोने पकड़ के आप ले सकते हो, जो चार केसेस मैंने बनाए, ठीक है। तो ऑक्सिलरी इक्वेशन के रूट्स हमेशा J omega axis, symmetric about origin होते हैं, ये पक्की बात है। चलो मान लो आपके पास कोई ऐसा पॉलिनोमियल आया जिसमें सारी पावर्स ऑड हैं, तब क्या करोगे? तो आप बोलोगे सर इसमें कोई दिक्कत है ही नहीं, सारी पावर्स अगर ऑड हैं तो एक एस कॉमन ले लेंगे तो अंदर सारी की सारी पावर्स क्या हो जाएगी, इवन। तो आप इसमें ये बोलोगे कि इस केस में ओरिजिन पे कुछ रूट्स आ जाएँगे, बाकी सारे रूट्स सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन होंगे। समझे? जैसे मान लो अगर सारी पावर्स आपकी ऑड है, सारी पावर्स ऑड है, तो आप उसमें से कॉमन ले लो कुछ ऐसा, जैसे मान लो S power five plus S cube plus S, ठीक है, इक्वल टू जीरो, तो मैं एस यहाँ से कॉमन ले लेता हूँ, ये बचा S to the power four plus S square plus one equal to zero. देखिए ये तो कहाँ पे चला जाएगा, ओरिजिन पे, बाकी इसमें सारी के सारी इवन पावर्स आपकी प्रेजेंट है, तो ये पक्की बात है इसके जो रूट्स आएँगे ना वो सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन होंगे, ये पक्की बात। अब कौन सा केस बनेगा ये हमें बना के देखना पड़ेगा, बट सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन होंगे इसके जो भी रूट्स आएँगे, ये पक्की बात है। समझे मेरी बात को? तो ये इवन पावर्स ऑफ एस थी ना, इस एस को हटा दो, एक लोकेशन पता चल गई, ये ऑक्सिलरी इक्वेशन हो गई, ठीक है, परफेक्ट। अब ये वाला स्टेटमेंट देखो, अभी सारे स्टेटमेंट्स आपको प्रोसेस करना आना चाहिए। If any odd row in R H table becomes zero और odd R O Z is found, तो आप क्या बोल सकते थे कि few roots of the polynomial will be symmetric about origin. क्या ये सही बात है? बोलो। अगर आपने कोई आर एच टेबल बनाई है, उस आर एच टेबल में अगर आपकी ऑड रो जीरो हो रही है, तो क्या ये पक्की बात है कि उसमें कुछ रूट्स तो ऐसे जरूर होंगे जो सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन होंगे? सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन सुनते ही आपके दिमाग में वो चारों केसेस आने चाहिए। बहुत सारे लोग इसको सीधा इमेजिनरी एक्सिस बोल देते हैं, ऐसा नहीं बोलना भाई, है ना। चारों केसेस आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करने होंगे।
ठीक है, चलो फिर उसके बाद क्या बोल रहा है, symmetric about origin becomes imaginary axis if all the elements in the first column is same. अब बताओ, अब जरा अगर आप नोटिस करने की कोशिश करें तो क्या ये यही तो बोल रहा है कि फर्स्ट कॉलम के सारे के सारे साइंस क्या हो गए, पॉजिटिव। इसका मतलब आर एच पी पे तो वो जाने नहीं देगा, और अगर आर एच पी पे जाने ही नहीं दे रहा है तो आप मुझे बताइए सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन में एक ही पॉसिबिलिटी तो बची कि वो जे ओमेगा पे रह जाए, क्योंकि बाकी सारी पॉसिबिलिटीज में आपको राइट हाफ साइड में जाना ही पड़ेगा, चाहे आप एक पोल इधर एक पोल इधर भी की पॉसिबिलिटी लें, चाहे आप चारों कोने पकड़ रहे हो। बहुत ही क्रूशियल ये रिजल्ट है आप लोगों के लिए। ओके, बहुत ही शानदार। चलो अब लास्ट वाला देखो, if no odd row is zero in R H table then no roots will be symmetric about origin, thereby no roots on imaginary axis. ठीक है, तो अब ये सारे पॉइंट्स आई थिंक हमने इंडिविजुअली तो पढ़ लिए, अब इसको मैं, मैं आपके दिमाग में कुछ स्टेप बाय स्टेप चीज़ें प्रोसेस करवाना चाहता हूँ। ओके, तो मैं आप लोगों से कुछ क्वेश्चंस पूछूँ, बताओगे मुझे साथ के साथ, या मैं आपको कुछ स्टेटमेंट्स बताऊँ, उन स्टेटमेंट्स को आप लोग प्रोसेस करोगे? क्योंकि अब राउथ में तो कुछ बचा नहीं, यही सारे पॉइंट्स थे, और फिर स्पेशल केसेस वगैरह तो आपको पता ही होता है कैसे सॉल्व करने होते हैं, बट ये स्टेटमेंट्स एक बार हम लोग प्रोसेस कर लेते हैं अच्छी तरीके से कि सीखा क्या हम लोगों ने अभी तक। अगर आप मुझसे पूछोगे कि इतने सारे स्टेटमेंट्स में से सर कौन से ऐसे स्टेटमेंट्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको हम लोग याद करने की कोशिश करें, तो देखिए मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ कौन-कौन से स्टेटमेंट्स आपको बहुत क्लियरली याद होने चाहिए। पहला स्टेटमेंट आपको बहुत क्लियरली याद होना चाहिए कि अगर फर्स्ट कॉलम में नंबर ऑफ साइन चेंजेस हम आइडेंटिफाई कर लें तो वो हमें 100% बताएगा कि कितने रूट्स उस पॉलिनोमियल के आरएचपी पे हैं। Statement number 1, very very important. Statement number 2, अगर हम कभी ये ऑब्जर्व कर पाते हैं कि हमारा जो फर्स्ट कॉलम है उसमें सारे के सारे साइन पॉजिटिव हैं, तो हम एक ही स्टेटमेंट देंगे कि आरएचपी पे कोई भी रूट प्रेजेंट नहीं है। अब ऑड रो को पिक्चर में लेके आते हैं, है ना, ऑड रो को पिक्चर में लेके आते हैं। अगर हमने आइडेंटिफाई किया कि फर्स्ट कॉलम के सारे के सारे एलिमेंट का साइन पॉजिटिव है और ऑड रो एक भी बार जीरो नहीं है, तो अब आप बोल सकते हो कि भाई सारे के सारे रूट स्ट्रिक्टली एलएचपी पे आ जाएँगे। क्यों स्ट्रिक्टली एलएचपी पे आ जाएँगे? क्योंकि हमारा ऑड रो अगर एक भी बार जीरो नहीं हुआ तो आपने वो सारी पॉसिबिलिटीज खारिज कर दी जो सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन होने वाली थी, विच मीन्स जे ओमेगा को भी आपने निपटा दिया साथ के साथ। डन है इतनी बात, परफेक्ट। उसके बाद मान लीजिए आप कोई राउथ टेबल बना रहे हो और उसमें ऑड रो आपकी जीरो हुई, जैसे ही ऑड रो आपकी जीरो होगी आप ये बोल सकते हो कि भाई कुछ रूट्स जरूर होंगे जो सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन आएँगे, कुछ जरूर ऐसे रूट्स होंगे जो सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन आएँगे।
उसके बाद अगर आपने फर्स्ट कॉलम चेक किया और पाया कि यार फर्स्ट कॉलम के तो सारे के सारे साइन ही पॉजिटिव थे, तो अगर फर्स्ट कॉलम के सारे के सारे साइन पॉजिटिव थे तो उसने राइट हाफ की पॉसिबिलिटी हटा दी। तो जो सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन था, क्या ये अब जे ओमेगा पे जाने के अलावा कहीं और नहीं जा सकता? यस। तो बस ये स्टेटमेंट्स अगर आपके दिमाग में अच्छी तरीके से बैठे हुए हैं तो मुझे लगता है कि ये सब कुछ आप प्रोसेस कर सकते हो। बाकी अगर कभी भी कोई भी पॉलिनोमियल में सिर्फ इवन पावर प्रेजेंट है तो वो एक ऑक्सिलरी इक्वेशन होती है और ऑक्सिलरी इक्वेशन के रूट्स हमेशा सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन होते हैं। अगर आ, किसी गिवन पॉलिनोमियल के जो पॉलिनोमियल है उसके सारे के सारे पावर्स ऑड हैं तो उसमें ओरिजिन पे कुछ पोल कुछ रूट्स आ जाएंगे, बाकी सारे रूट्स आपके सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन आएंगे क्योंकि फिर वो ऑक्सिलरी इक्वेशन को रिप्रेजेंट करेंगे। ओके, परफेक्ट, बहुत ही बढ़िया। चलो स्पेशल केसेस की आइए बात करते हैं। आप मुझे खुद बताइए इसको कैसे रिजॉल्व करोगे। मान लो आप कोई राउथ टेबल बना रहे हो, उस राउथ टेबल में फर्स्ट कॉलम का ही एक सिंगल एलिमेंट जीरो हो गया। Element of any row becomes zero while all the elements of that row are not zero. जैसे आप बना रहे हो तो आप किसी रो पे गए, उसमें जो सबसे पहला वाला एलिमेंट है वही जीरो हो गया, तो क्या करोगे? बहुत ही बढ़िया, आप उस उसको जीरो से या डी से रिप्लेस कर देते हो, है ना। आप उस जीरो को डी से रिप्लेस कर देते हो और आपको पता होता है कि ये डी एक्चुअली में थोड़ी सी एक पॉजिटिव क्वांटिटी होती है और अपनी टेबल को आप आगे कंटिन्यू कर लेते हो। Is it fine? हाँ, डी एफ साइलेंट कुछ भी उसको मान लेते हो और रो को फिर आगे प्रोसीड कर देते हो। डी को आप छोटी सी पॉजिटिव क्वांटिटी लेते हो और इस वजह से आपको वहां पे साइन चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। ओके परफेक्ट। केस टू पे आइए। मान लीजिए कि अगर आप कोई इक्वेशन, कोई ऑक्सिल, कोई राउट टेबल बना रहे हो और उसमें सारे के सारे ऑड रो के एलिमेंट जीरो हो जाते हैं, ठीक है, ये वही लिखा हुआ है, when all the elements of odd row become zero, row corresponding to odd powers of s becomes zero, है ना, या फिर ऑड रो बिकम्स जीरो। तो आप क्या करोगे बताना? तो आप मुझसे पूछोगे कि सर ये तो डिपेंड करता है ना कि वो ऑड रो कितनी बार जीरो हो रही है। मान लीजिए कि वो ऑड रो एक बार ही जीरो हो रही है। अगर ऑड रो सिर्फ और सिर्फ एक बार जीरो हो रही है तो आप क्या करते हो, उसके ऊपर वाले इवन वाली रो से एक ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाते हो, बनाते हो ना ऑक्सिलरी इक्वेशन? यस। तो अगर ऑड रो एक बार जीरो होती है, अगर ऑड रो आपकी ना एक बार जीरो होती है, so first of all you form the auxiliary equation from even row, even row just above the odd row, just above the odd row, ये ऑक्सिलरी इक्वेशन बन जाती है। मजे की बात ये होती है कि ये जो ऑक्सिलरी इक्वेशन होती है ये आपके पॉलिनोमियल को 100% डिवाइड करती है, है ना, इस पॉलिनोमियल को 100% आपकी डिवाइड कर देती है, ठीक है। Which means आप यहां से बोल सकते थे कि जो roots of ए एस है, they represents roots of D S symmetric about origin, है ना। तो बहुत सारे रूट्स तो यहीं से निकल जाते हैं। और जाहिर सी बात है कि अगर ये ऑक्सिलरी इक्वेशन है तो इसके सारे के सारे, अ, पावर्स इसमें इवन होंगे, तो ये डी एस के वो सारे रूट्स निकाल के दे देगा जो ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिक होंगे, है ना। ठीक है, तो ये उसके बाद आप क्या करते हैं, इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। देखिए बहुत सारे लोग ये गलतियां करते हैं, मैंने आपको समझाया भी था। जैसे मान लो ए एस आ गया minus eight S square plus two equal to zero, तो इस माइनस को आप राइट हाफ साइड में नहीं भेज सकते डिफ्रेंशिएट करने के दौरान। रूट्स कैलकुलेट करने के लिए आप भेज दो इसको राइट हाफ साइड में, बट ए एस आपको एग्जैक्टली वही चूज करना होता है जो यहाँ पे आया है। आप इसमें प्लस माइनस अपने हिसाब से चेंज नहीं कर सकते वाइल डिफ्रेंशिएटिंग, तो जो भी आया है वही आप यहाँ पे चूज करिए। समझे मेरी बात को? फिर आप इसको डिफ्रेंशिएट करते हो, ठीक है। डिफ्रेंशिएशन से आपको ऑड रो के कोएफिशिएंट्स मिल जाते हैं और आप अपनी टेबल को आगे प्रोसीड कर देते हो, ठीक है। टेबल फर्दर प्रोसीडेड, याद आया सबको? ऐसा ही करते थे हम लोग, ठीक है। फिर टेबल आप फर्दर प्रोसीड कर देते थे। तो अगर मान लीजिए किसी क्वेश्चन में ऑड रो जीरो हो जाती है, तो क्या उस केस में आप लोकेशन के साथ साथ रूट्स की एग्जैक्ट वैल्यू भी निकाल पाते थे? बोलिए। ठीक है, तो एक बार मैं आपको बताऊं आप कैसे सोचते थे ऐसे क्वेश्चंस में। आप सबसे पहले टेबल बनाते थे, जैसे ही ऑड रो जीरो होती थी आप एक स्टेटमेंट लिखते थे, एक स्टेटमेंट लिखते थे that few roots will be symmetric about origin. फिर उसके ऊपर क्या आप ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाते थे, ऑक्सिलरी इक्वेशन को आप सॉल्व कर लेते थे तो सारे के सारे सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन वाले रूट्स आपको मिल जाते थे, है ना। ठीक है, उसके बाद फिर टेबल आप आगे प्रोसीड करते थे। टेबल प्रोसीड करने के बाद फर्स्ट कॉलम का आप साइन चेक करते थे। फर्स्ट कॉलम का साइन अगर सारे पॉजिटिव मिल जाते थे तो आप रूल आउट कर देते थे कि भाई राइट हाफ साइड में कोई नहीं आएगा। अगर फर्स्ट कॉलम में कोई साइन चेंजेस होते थे तो आप बता देते थे कितने राइट हाफ साइड में आएंगे और बचे खुचे फिर आपके लेफ्ट हाफ साइड में आ जाते थे। साथ के साथ आप लोकेशन भी कैलकुलेट करके बता सकते थे, अ, कि पोल्स कहाँ पे या फिर रूट्स कहाँ पे लाई कर रहे हैं। ए एस को सॉल्व करके आपको सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन वाले मिल जाते और जब आप D S by A S को डिवाइड कर रहे होते तो यहाँ पे जो पॉलिनोमियल बच-, बचता ये जीरो नहीं आएगा, कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा। यहाँ पे जो आपको पॉलिनोमियल बचता D S by A S divide करके, वहाँ से रिमेनिंग रूट्स आपको मिल जाते हैं। ठीक है, यहाँ से रिमेनिंग रूट्स मिलते हैं।
ठीक है, ओके। तो अगर आप लोगों को याद हो तो ऐसे क्वेश्चंस को मैं दो हिस्सों में डिवाइड करवाता था। उन सारे क्वेश्चंस को जहाँ पर ऑड रो जीरो होती थी उनको हम दो हिस्सों में डिवाइड करते थे, एक हिस्से में एग्जैक्ट कैलकुलेशन और एक हिस्से में ओनली लोकेशन। याद आ रहा है? एग्जैक्ट कैलकुलेशन करना बहुत आसान होता था, आप इस ऑक्सिलरी इक्वेशन को सॉल्व कर लेते थे, यहाँ से रूट्स मिल जाते थे, डिवाइड करके बीएस के रूट्स कैलकुलेट कर लेते थे, रिमेनिंग मिल जाते थे। लोकेशन कैलकुलेट करने के लिए मैंने आप लोगों को एक फॉर्मूला बताया था। क्या फॉर्मूला मैंने बताया था आप लोगों को, आइए उस पर डिस्कशन करते हैं। बट उससे पहले एक बार इसको भी डिस्कस कर लेते हैं कि ऑड रो अगर एक से ज़्यादा बार जीरो हो जाए तो हमारी क्या पॉसिबिलिटी बनती थी। ठीक है, उसमें आप क्या करते थे, उसमें आप ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाते थे from the row just above highest order odd row, समझे, है ना। जैसे मान लो रो मल्टीपल टाइम्स अगर आपकी जीरो हो रही है तो आप क्या करते थे, जो सबसे पहली वाली जीरो रो होती थी हाईएस्ट ऑर्डर वाली, उसी को आप यहाँ पे कंसिडर करते थे। फिर यहाँ पे भी सेम चीज़ होता था, एग्जैक्टली सेम चीज़ यहाँ पे भी आपकी होती थी। हाँ, ए एस के जो रूट्स होते थे ये इसको कंप्लीटली डिवाइड कर देते थे, यहाँ से बी एस मिल जाता था। तो हम लोग बोलते थे roots of A S will be equal to roots of D S symmetric about origin, है ना। और यहाँ से रिमेनिंग रूट्स मिल जाते थे, रिमेनिंग रूट्स। ठीक है, बस। एंड आप इसको डिफ्रेंशिएट करके टेबल को फर्दर प्रोसीड कर देते थे, D A S by D S, यहाँ से कोएफिशिएंट्स मिल जाते थे, odd row and table further proceeded, table को आप फर्दर प्रोसीड कर देते थे। ठीक है, इसमें जो दोबारा आपकी रो जीरो होती थी, है ना, सेकेंड टाइम जो ऑड रो जीरो होती थी उसमें उससे जो इन्फॉर्मेशन मिलती थी क्या उसको हम परसीव करते थे या हम बोलते थे कि वो असल में वही इन्फॉर्मेशन रिपीट कर रहा है जो ये ए एस ऑलरेडी बता रहा है ऊपर। याद करिए जरा सभी लोग, जरा याद करके देखो, दोबारा जो आपकी ऑर्डर रो जीरो होती थी तो हम यही बोलते थे कि भाई वो किसी काम की नहीं है, फालतू की इन्फॉर्मेशन वो दे रहा है जो ए एस ऑलरेडी दे चुका है, है ना। तो वो ऑक्सिलरी इक्वेशन से अगर आप रूट्स कैलकुलेट करते हो या फिर उस ऑक्सिलरी इक्वेशन के आप रूट्स को समझना चाहते हो तो आप ये बोलते हो कि भाई उसको हम नहीं समझेंगे, उसको साइड कर देते हैं, क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन वो दे रहा है वो ऑलरेडी ये दे चुका है हाईएस्ट ऑर्डर वाला। ठीक है, याद आ गया सबको? एक बार जल्दी से बता दो यार कि हाँ सर सारी बातें सब कुछ याद आ गया, क्या क्या करना होता था। जैसे ही ऑर्डर जीरो होता था उसके सामने एक लाइन खींच के लिखते थे, few roots will be at, few roots will be symmetric about origin. फिर उसके बाद हम लोग दो हिस्सों में अपने क्वेश्चन को प्रोसेस करते थे। पहले लोकेशन की बात करते थे, उसके लिए एक फार्मूला हुआ करता था। फिर एग्जैक्ट वैल्यू की बात करते थे, उसमें ऑक्सिलरी क्वेश्चन को सॉल्व ही कर देते थे, वहाँ से सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन के सारे के सारे रूट्स मिल जाते थे। फिर ए एस से डिवाइड करके बाकी रूट्स कैलकुलेट कर लेते थे। तो फॉर्मूला क्या होता था, आइए जरा देखिए। देखिए क्या यही फॉर्मूला हम लोग यूज करते थे जब भी किसी भी, अ, राउथ टेबल में हमारा, जब भी किसी भी राउथ टेबल में हमारा ऑड रो जीरो हुआ करता था तो उसमें हम ऐसे ही बोलते थे number of roots of DS on imaginary axis. तो आप देखते थे what is the highest order auxiliary equation. हमेशा आप हाईएस्ट ऑर्डर ऑक्सिलरी इक्वेशन को देखते थे। हाईएस्ट ऑर्डर का मतलब हो सकता है कि आपका ऑर्डर दो तीन चार पांच बार जीरो हुआ हो, है ना। तो जो हाईएस्ट ऑर्डर ऑक्सिलरी इक्वेशन था इसमें से minus two times number of sign changes below highest order auxiliary equation. Very very important point. और याद रखिएगा ये इमीडिएटली आपको बता देता था कि इमेजिनरी एक्सिस पे कितने रूट्स लाई करेंगे। यहां से हम लोकेशन कैलकुलेट करते थे इस फॉर्मूले से, है ना, बिना एग्जैक्ट वैल्यू कैलकुलेट किए। सिमिलरली देखिए what will be number of roots of DS in RHP. ये तो खैर बताने की जरूरत ही नहीं है, आपको साइन चेंज से पता चल जाएगा। और एलएचपी के लिए आप क्या करते थे, जो भी ऑर्डर ऑफ डीएस होता था उसमें से इक्वेशन वन माइनस इक्वेशन टू की वैल्यूज सब्ट्रैक्ट कर देते थे, है ना। ठीक है, देखिए ऑड रो अगर दो बार जीरो होता है ना, जनरली उसमें क्या होता है कि जे ओमेगा एक्सिस पे आपको रिपीटेड रूट्स मिल जाते हैं, रिपीटेड रूट्स मिल जाते हैं। बट अगेन, अगेन, अ, आपको स्टेबिलिटी पे कमेंट हमेशा करना चाहिए लोकेशन कैलकुलेट करके, है ना। लोकेशन से आपको पता चल जाएगा कि आपको क्या आंसर देना है। हमने जो क्लास में क्वेश्चन किया था उसमें जे ओमेगा एक्सिस पे जो रूट्स थे वो रिपीट कर गए थे, है ना। तो अगर कल को वही वाला पॉलिनोमियल किसी सिस्टम का डिनोमिनेटर पॉलिनोमियल होता तो फिर आप उसकी स्टेबिलिटी पे कमेंट करने के दौरान बोलते कि ये सिस्टम अनस्टेबल है। समझे मेरी बात को? बट कई कई बार ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं जहां पे ऑड रो आपका मल्टीपल टाइम जीरो हो रहा हो, बट उसकी वजह से आपका जो करस्पॉन्डिंग जे ओमेगा एक्सिस पे जो रूट्स आ रहे हो ना, उन रूट्स की लोकेशन शायद नॉन रिपीटेड भी आ जाए। समझ रहे हो आप मेरी बात को? तो इस वजह से ऐसे क्वेश्चंस में आप जनरली कोशिश ये करें, क्योंकि अगर ऑड रो जीरो हुआ तो लोकेशन तो आप कैलकुलेट कर ही दोगे ना, तो निकाल लो, सॉल्व कर लो उसको। ऑक्सिलरी इक्वेशन से सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन मिल जाएगा, बाकी जगह से आपको डिवीजन करके बाकी मिल जाएंगे, तो आप बता सकते हो स्टेबल है अनस्टेबल है बेस्ड ऑन the pole की लोकेशन। ओके, ठीक है, ये पॉइंट सबको समझ में आ गया, परफेक्ट। चलो उसके बाद हम लोग देखते थे कि आपके राउथ में कितने प्रकार के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते थे। ठीक है, तो आइए जरा एक बार डिस्कस करते हैं। सबसे पहला आता था range of a certain parameter for system to be stable. तो इसका प्रोसीजर क्या होता था, कोई बताएगा? First column of Routh table should have same sign, should have same sign, समझे? फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट कॉलम को आप ऑब्जर्व करिए और उसके सारे के सारे एलिमेंट्स, है ना, साइन सेम होना चाहिए, greater than zero, greater than zero, greater than zero करके सबका इंटरसेक्शन ले लेना। ठीक है, हर एक वैल्यू का इंटरसेक्शन ले लेना। फर्स्ट कॉलम के फर्स्ट रो का element, second row, third row, fifth row, सबका ग्रेटर देन जीरो कर लेना और सबका इंटरसेक्शन ले लेना, तो आपको आंसर मिल जाएगा। पक्का? चलो बहुत ही बढ़िया। फिर उसके बाद कभी-कभी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि value of certain parameter such that system is marginally stable. भाई साहब सिस्टम इज मार्जिनली स्टेबल पूछ रहा है आप लोगों से, है ना। यानी कि सबसे पहली चीज आपको ये मेक श्योर करनी पड़ेगी यहाँ पे that sign of all elements, sign of all elements in first column should be positive, है या नहीं? शुड बी पॉजिटिव, या इसको सेकंड पोजीशन पे रखते हैं, odd row should be zero once, odd row एक बार जीरो होना चाहिए and At the same time this should also happen. बोलिए, ऐसे ही करेंगे आप, है ना? ऑड रो का जीरो होना क्या निर्धारित करेगा? ऑड रो जैसे ही जीरो हो जाएगा आपको मिल जाएँगे लोकेशन ऑफ पोल्स और maybe location of roots symmetric about origin. But आपको तो मार्जिनल स्टेबल चाहिए, तो मार्जिनल स्टेबल के लिए फिर आपको क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट कॉलम के सारे के सारे साइन क्या करने पड़ेंगे, सेम या मे बी पॉजिटिव। तो अगर फर्स्ट कॉलम के सारे के सारे एलिमेंट्स का आपने साइन सेम कर दिया तो सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन में सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी बचेगी, जे ओमेगा वाली, क्योंकि राइट हाफ वाली तो वाइप आउट हो गई पूरी की पूरी, है ना। इसको मैं सेम लिख देता हूँ टू बी मोर प्रिसाइज। वैसे पॉजिटिव ही देखते हैं हम लोग, बट अगेन आ रही बात समझ में? तो दोनों चीजें चेक करनी चाहिए भाई मार्जिनल स्टेबल के लिए। ऑड रो को तो जीरो करना ही करना है, उसमें तो कोई दो राय नहीं है, ये ऑड रो हमारा जीरो होना चाहिए, बट फर्स्ट कॉलम में जितने भी एलिमेंट्स हैं ना, सारे के सारे एलिमेंट का साइन भी पॉजिटिव करना पड़ेगा, क्योंकि ऑड रो का जीरो होना सिर्फ ये निर्धारित करता है कि आपके जो रूट्स हैं डीएस के, और अगर, अगर वही डीएस किसी सिस्टम का डिनोमिनेटर पॉलिनोमियल है तो उस सिस्टम के जो पोल्स हैं वो सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन है। सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन के चार पॉसिबिलिटी आती है। अब आपको मार्जिनल बनाना है तो उन चार में से आपको जे ओमेगा तक आना पड़ेगा, और उसका रास्ता तो फिर यही बताएगा ना कि sign of all the elements in the first column should be same. Perfect, ये सेकंड मॉडल का क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ठीक है। इसमें सिर्फ मार्जिनल स्टेबल की बात कर रहे हैं और कुछ नहीं बोल रहा है, समझे बात को, ठीक है। इसके बाद तीसरे टाइप का क्वेश्चन आता है। इसमें आपसे तीसरे टाइप के क्वेश्चन में आपसे बोलता है कि system is oscillating with constant frequency, system is oscillating with constant frequency, system is having sustained frequency of oscillation, system is having undamped natural frequency. जब भी ऐसे क्वेश्चंस आने लगे, undamped oscillations, sustained frequency, omega n, तो ऐसे केस में अब आपका जो ऑड रो जीरो होना चाहिए वो ऑड रो जीरो होना काफी, काफी नहीं है। ऑड रो जीरो होने के साथ साथ जो ऑक्सिलरी इक्वेशन बननी चाहिए वो strictly and strictly second order की बननी चाहिए। इसका मतलब जो आपका ऑड रो जीरो होगा इस बार वो शायद S to the power one के करस्पॉन्डिंग ही होना चाहिए, ठीक है। तो S to the power one के करस्पॉन्डिंग वाला ऑड रो जीरो होना चाहिए, उसके जस्ट अबव वाली इवन रो से आप ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाएँगे सेकेंड ऑर्डर का। एट द सेम टाइम उस ऑक्सिलरी इक्वेशन को जब आप सॉल्व करेंगे तो आपको मेक श्योर करना पड़ेगा कि जो उसके रूट्स आ रहे हैं वो जे ओमेगा एक्सिस पे लाई करें। समझे मेरी बात को? तो मार्जिनल स्टेबल और इसमें क्या फर्क है? मार्जिनल स्टेबिलिटी के केस में हो सकता है जो ऑक्सिलरी इक्वेशन बनती वो चार डिग्री की बनती, हो सकता है जो ऑक्सिलरी इक्वेशन बनती वो छह डिग्री की बनती। आप समझ रहे हैं? तो मार्जिनल स्टेबिलिटी में जे ओमेगा पे रिपीटेड पोल्स नहीं आने चाहिए बस। तो नॉन रिपीटेड तो बहुत सारे हो सकते हैं कि दो आए, तीन की पॉसिबिलिटी बन जाए, चार की बन जाए। तो जब भी क्वेश्चन में मार्जिनल स्टेबल पूछता है उस केस में आपको ऑड रो जीरो करना है और फर्स्ट कॉलम के सारे के सारे, अ, साइन को सेम कर देना है। Positive most of the cases में हम लोग करते हैं। बट अगर कभी आपसे पूछता है सस्टेन्ड फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन आप निकालिए, तो उस केस में आप हमेशा S to the power one के करस्पॉन्डिंग वाली रो को ही जीरो पा रहे होंगे।
या करना पड़ेगा आपको, और उसके जस्ट एबव वाली जो रो होगी वहाँ से ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाएँगे, वहाँ से आप जो रूट्स कैलकुलेट करेंगे वो जे ओमेगा पे नॉन रिपीटेड पोल्स आ जाएँगे और वही आपको फिर ओमेगा एन कंपेयर करके दे देंगे। तो देखिए क्या यहाँ पे ये ठीक लिखा हुआ है प्रोसेस इसका। Form an R H table from the denominator polynomial, make sure, make sure first column sign सबका सेम है and odd row is 0 ones and AS is having second order equation with roots on j omega axis. बोलिए। तो ये जो सेकेंड स्टेप है ना, ये थोड़ा सा अंडररेटेड स्टेप है, जनरली इस पर हम लोग ध्यान नहीं देते हैं, बट हमको हमेशा ध्यान देना चाहिए, है ना। कभी भी अगर हम जे ओमेगा पे रूट्स की पॉसिबिलिटी की बात कर रहे हैं, चाहे वो रिपीटेड हो चाहे नॉन रिपीटेड हो, तो 100% आपको फर्स्ट कॉलम के साइन सेम रखने ही पड़ेंगे, है ना। अदरवाइज आप फर्स्ट स्टेटमेंट से सिर्फ इतना ही कंक्लूड कर सकते हो ऑड रो जीरो होने से कि भाई roots will be symmetric about origin. अब अगर ओरिजिन की पॉसिबिलिटी, सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन की पॉसिबिलिटी आप जे ओमेगा पे लाना चाहते हो तो फर्स्ट कॉलम के साइन का साइन आपको सेम करना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं आपके पास। ओके एवरीवन, हाँ कभी कभी किसी किसी क्वेश्चन में मैक्सिमाइजेशन या मिनिमाइजेशन पूछेगा तो वो तो आप लोग एक्सपर्ट हुई, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव, ठीक है। जैसे राउथ टेबल आपसे बनवाएगा और आपसे पूछेगा कि भाई आ, कुछ पैरामीटर को मैं मैक्सिमाइज करना चाहता हूँ, तो मैक्सिमाइज करने के लिए आप क्या करोगे, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव यूज कर लेना, वहाँ पे मैक्सिमम मिनिमा कैलकुलेट कर लेना, ठीक है। बात समझ में आई? ठीक है। राउथ टेबल की लिमिटेशन क्या होती है कि जो आपका ये डीएस होना चाहिए ये पॉलिनोमियल होना चाहिए, ठीक है, ये पॉलिनोमियल होना चाहिए। अगर डीएस आपका साइनोसॉइडल है, ठीक है, एक्सपोनेंशियल है, साइनोसॉइडल है, एक्सपोनेंशियल है, या तो आपकी ये टेबल ना इनवैलिड हो जाती है। यहाँ पे तो वैलिड है, यहाँ पर ये इनवैलिड हो जाएगी। इसमें कुछ कुछ केसेस में आप काम बना सकते हो अपना, जैसे कि अगर एक्सपोनेंशियल आ जाता है तो आप उसको उसके फर्स्ट ऑर्डर अप्रॉक्सीमेशन से रिप्लेस करके पॉलिनोमियल में कन्वर्ट करके उसको वैलिड बना सकते हो, but not, not maybe in all the cases, है ना, not maybe in all the cases, सब में नहीं कर सकते। तो राउथ की लिमिटेशन ये है कि भाई ये मेथड आप तभी लगा सकते हो जब पॉलिनोमियल पे चर्चा हो रही है, पॉलिनोमियल पे चर्चा हो रही है, ठीक है। अगर पॉलिनोमियल पे चर्चा नहीं हो रही फिर आप नहीं लगा सकते हो। हाँ, जिसको आप पॉलिनोमियल में अप्रॉक्सीमेट कर सकते हो वहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है। जैसे आपको साइन का भी एक्सपेंशन याद होता है, मान लो कभी एग्जामिनर ने साइन दे ही दिया तो साइन का सबसे क्लोजेस्ट अप्रॉक्सीमेशन लेके उसको सॉल्व कर देना, है ना, उसका एक्सपेंशन कर देना। S minus S cube by factorial three होता है तो उसको रफली एस ले लेना आप लोग, समझे मेरी बात को। वैसे ऐसा क्वेश्चन देगा नहीं कभी भी एग्जामिनर। डन है, परफेक्ट। ट्रांसपोर्टेशन लैग सिस्टम्स मैंने अभी अभी आप लोगों को बताया कि ट्रांसपोर्टेशन लैग सिस्टम्स में कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना चाहिए। देखिए ट्रांसपोर्टेशन लैग में जनरली दो टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। अगर आपका DS contains only exponential terms, सिर्फ अगर एक्सपोनेंशियल टर्म आपका आ रहा है, उसके साथ कोई दूसरा टर्म ही नहीं है, जैसे मान लो ऐसा कोई टर्म आ गया e to the power minus s upon t, ठीक है, ऐसा कुछ आ गया, तो ऐसे केस में कभी भी ना अप्रॉक्सीमेशन यूज मत करिए, कभी अप्रॉक्सीमेशन यूज मत करिए, बल्कि ऐसे केसेस को सॉल्व करने के लिए आप डायरेक्टली यहाँ से रूट की लोकेशन कैलकुलेट कर लीजिए, ठीक है। इस, इसमें अगर आप रूट की लोकेशन कैलकुलेट करोगे तो आप एस की वैल्यू निकाल सकते हो यहाँ से, मैं आपको समझाता हूँ कैसे, ठीक है। और अगर मैं एक, एक आपको एग्जाम्पल देता हूँ, ये है, एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ, ठीक है। जैसे मान लो ये एक्चुअली जीएस लिखा होना चाहिए, ये इसने डीएस लिख दिया, this should be GS, ये आपका ना जीएस होना चाहिए। चलो तो देखो जैसे मान लो, जैसे मान लो ये जीएस है, ठीक है, जीएस उसने सिर्फ ऐसा दे दिया, तो आप मुझे बता सकते थे यहाँ से सी बाई आर कितना आ जाता, ये आ जाता e to the power minus s upon one plus e to the power minus s. अब इसको सॉल्व कर लो, one equal to minus e to the power minus s, e to the power minus s equal to minus one. यहाँ से अगर मैं इसको सॉल्व करता सपोज, तो ये मुझे मिल जाता minus s is equal to, इसको ना मैं कुछ बाई टी कर देता हूँ सो that थोड़ा सा मैथमेटिक्स अपनी सही हो जाए, ठीक है। हाँ, L N minus T, S की वैल्यू हो जाएगी minus L N minus T, है ना। अब टी के बेसिस पे आप अंदाज़ा लगा लो कि इसके रूट्स एल एच पी पे हैं, आर एच पी पे हैं, कहाँ पे, है ना। बट मान लो अगर कभी आपको कुछ ऐसा एक्सप्रेशन दे दे जहाँ पे इसके साथ कोई और भी एस का टर्म प्रेजेंट हो, जैसे नीचे भी एस का टर्म आ गया ऐसा टाइप, तो इस केस में फिर आपको अप्रॉक्सीमेशन यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे अगर आप सी बाई आर बनाओगे ना तो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा एक्सप्रेशन बनेगा, e to the power minus s upon e to the power minus s plus s t. अब यहाँ पे एक एक्सपोनेंशियल एक पॉलिनोमियल को सॉल्व करके रूट्स निकालना ना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाएगा। तो अगर कभी आपका ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन में e to the power minus s का अकेला टर्म प्रेजेंट है, इसके अलावा एस का कोई टर्म ही नहीं है, तो आप डायरेक्ट इसको, अ, बेसिक मेथड से सॉल्व करो, रूट कैलकुलेशन मेथड से। बट अगर एस का टर्म इसके साथ प्रेजेंट है ना, so in that case approximation use करने के अलावा भाई अपने पास कोई चारा नहीं बचेगा। समझे मेरी बात को, मैं क्या बताना चाह रहा था? ओके एवरीवन, ठीक है, I hope this is fine. Okay, चलो एक कंसेप्ट आपका और होता है शिफ्ट ऑफ ओरिजिन। ठीक है, जैसे मान लो हमारे पास कोई पॉलिनोमियल प्रेजेंट है, हमारे पास कोई पॉलिनोमियल प्रेजेंट है, कुछ भी मैं लिख देता हूँ, A naught S cube A one S square A two S plus A naught. इसमें जो भी पोल जीरो का बाइफर्केशन हो रहा है ना, पोल जीरो का, वो इसके करस्पॉन्डिंग हो रहा है, सिग्मा जे ओमेगा, और ये है आपका एस इक्वल टू जीरो, है ना। जैसे मान लो अगर मैं आपसे पूछूं कि इसके कितने रूट्स एल एच पी पे हैं, तो कितने रूट्स एल एच पी को तो ऐसे ही पूछा जा सकता था ना, कितने रूट्स ऐसे हैं जिनका रियल पार्ट जीरो से कम है, यस और नो? यस। मान लो अगर मैं पूछता कितने रूट्स आर एच पी में हैं, तो ये वही तो सवाल होता कि कितने रूट्स ऐसे हैं जिनका रियल पार्ट जीरो से ज़्यादा है, ऐसा करके हम लोग लिख सकते थे। बट मान लो अगर आपसे इसी में कोई पूछे, इसी क्वेश्चन में कि how many roots, roots have real part, have real part less than minus one, ऐसा पूछ रहे हैं। यानी कि आप मुझे बताइए क्या यहाँ पर जो माइनस वन वाली लाइन थी उसके लेफ्ट और राइट में हमको डिसीजन लेने के लिए बोल रहे हैं? यस। तो ऐसे केसेस में क्या किया जाता है, आपको अपनी ओरिजिन को शिफ्ट करना होता है। अब उसको मैं आसान भाषा में ऐसे समझा रहा हूँ, उसको ना मैं आसान भाषा में आपको ऐसे समझा रहा हूँ कि आपको यहाँ पे एस को रिप्लेस करना है। अब आपके दिमाग में यही डाउट आएगा कि हम एस को किससे रिप्लेस करें, तो मैं दोनों पॉसिबिलिटी बता देता हूँ। आप इसको z माइनस वन लिख लें, z प्लस वन लिख लें, यही तो होगा आपके दिमाग में। रिप्लेस एस को करना है तो एस को अगर आप रिप्लेस कर रहे हो तो या तो z माइनस वन से करोगे या तो z प्लस वन से करोगे। अब यहाँ पे एक सिंपल सी चीज़ बताइए, आपको करना क्या है, करना क्या है आप लोगों को, आपको हम्म, आपको क्या करना है, एस की जगह पे आपने z माइनस वन और z प्लस वन पुट कर दिया है ना। अब देखिए आप यही तो चाह रहे हो कि हमारा जो ओरिजिन है वो s इक्वल टू जीरो से शिफ्ट होके s इक्वल टू माइनस वन पे आ जाए, यही तो हम चाहते हैं। बताइए, बोलिए। ठीक है, तो एक बार यहाँ पे z को जीरो पुट करिए और एक बार यहाँ पे z को जीरो पुट करिए। देखिए कहाँ पे आपको s इक्वल टू माइनस वन मिल रहा है। ओरिजिन की तो आप बात कर रहे हो, आप बोल रहे हो कि मैं इसको z इक्वल टू जीरो बना दूंगा। पहले हमारा ओरिजिन था s इक्वल टू जीरो, अब मैं z इक्वल टू जीरो बनाना चाह रहा हूँ, तो इसमें कंफ्यूजन का सारा स्कोप ही खत्म कर दो, दोनों पॉसिबिलिटी लिख दो, s इक्वल टू z minus one, z plus one. Origin है z इक्वल टू जीरो, दोनों जगह पुट कर दो, यहाँ से मिल गया s इक्वल टू माइनस वन, यानी s की यहाँ पे रिप्लेसमेंट वैल्यू क्या हो जाएगी, z माइनस वन। आप इसी s को यहाँ पे रिप्लेस करिए और उसके बाद नॉर्मल राउथ की तरह सॉल्व कर दीजिए, है ना, नॉर्मल राउथ की तरह सॉल्व कर दो। इस बार अगर मान लीजिए आपके राउत के फर्स्ट कॉलम में दो साइन चेंजेस आते हैं तो वो बेसिकली आपको बताएगा कि दो रूट्स ऐसे हैं जो z equal to zero के लेफ्ट हाफ साइड में लाई कर रहे हैं। अगर z equal to zero के लेफ्ट हाफ साइड में लाई कर रहे हैं मतलब s equal to minus one के लेफ्ट हाफ साइड में लाई कर रहे हैं। समझ गए मेरी बात को? तो आप सारा का सारा जो कंक्लूजन आप दोगे ना वो z equal to zero के करस्पॉन्डिंग दोगे, और अगर z equal to zero के करस्पॉन्डिंग दे रहे हो तो ठीक है, z equal to zero का लेफ्ट मतलब माइनस वन से भी कम, z equal to zero का राइट मतलब माइनस वन से ज़्यादा। आई बात सबको समझ में? हाँ, नीचे वाला s equal to plus one हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करके हमेशा डिसाइड कर लिया करो, हमेशा डिसाइड कर लो। जैसे मान लो अगर इसने कभी बोला कि how many roots will have real part less than minus one या ग्रेटर देन माइनस वन या कुछ भी इसने बोला, तो आप s को z minus one z plus one दोनों लिख के रिप्लेस कर लो। Z की जगह जीरो पुट कर लो, s equal to minus one plus one ये आ गया, इसको सेलेक्ट कर लो, यानी s equal to z minus one replace कर दो। राउत बनाओ, सारा का सारा कंक्लूजन अब z equal to zero के लेफ्ट और राइट में आप दे दो आराम से, ठीक है। कोई डाउट इसमें किसी को? Any doubt anyone is having? पूरा रिवाइज हो गया अच्छे से राउत, सारे पॉइंट्स याद आ गए आप लोगों को? ठीक है, फिर से एक लास्ट पॉइंट यही मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कभी भी मार्जिनल स्टेबल का क्वेश्चन आए, कभी भी आपसे मार्जिनल स्टेबिलिटी पूछे, तो ऑड रो को जीरो करना एक सिंगल बार इंपॉर्टेंट तो है ही है, but at the same time आपको फर्स्ट कॉलम के सारे के सारे साइन भी सेम रखने होंगे। ऑड रो का जीरो होना सिर्फ ये निर्धारित कर सकता है कि roots are symmetric about origin. फिर उसके बाद आपको फर्स्ट कॉलम के सारे के सारे साइन भी पॉजिटिव करने होंगे, जिसकी वजह से वो, अ, सिमेट्रिक अबाउट ओरिजिन वाली लोकेशन आपकी जे ओमेगा एक्सिस में कन्वर्ट हो जाए। ऑड रो अगर आपकी एक सिंगल बार जीरो हो रही है तो hundred percent non repeated poles आपके एग्जिस्ट करेंगे। ठीक है, परफेक्ट। चलो इसका आंसर बताओ क्या हो जाएगा। Routh Hurwitz criteria is used to determine, क्या ऑप्शन सही होना चाहिए इसमें, बोलिए। तो इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा सी वाला ऑप्शन, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, absolute stability of the system. ठीक है, चलो अब अगला चैप्टर अपना स्टार्ट होता है Routh, uh, root locus technique for tracking closed loop poles. ठीक है, छोटा सा चैप्टर है ये, बहुत ही लिमिटेड चीज़ है इसमें हम लोगों को डिस्कस करनी है। तो एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, चार पाँच मिनट का ब्रेक ले लो, ठीक है, फिर वापस आते हैं, रूट लोकस स्टार्ट करते हैं। ठीक है, पाँच मिनट का ब्रेक ले लें, और ग्यारह पैंतालीस पे मिलते हैं।
चलो ग्यारह पैंतालीस पे मिलते हैं, पाँच मिनट का ब्रेक ले लो, थोड़ा सा रिवाइज कर लो, कोई डाउट आ रहा हो तो डाउट भी लिख लो। अ, क्लास के एंड में मैं आप लोगों के डाउट भी ले लूँगा, ठीक है। कुछ पी लो, पानी वानी पी लो, ठीक है, ठीक है। चलो पाँच मिनट का ब्रेक ले लो, पाँच मिनट में मिलते हैं, ओके।
सो वेलकम बैक, चलो शुरू करते हैं आगे का discussion. Ready everyone? Voice clear है सभी को? ऑडियो वीडियो एवरीथिंग? चलो आ जाओ जल्दी से फटाफट। इसके बाद वाले चैप्टर जो है ना वो छोटे-छोटे हैं। इसके बाद जैसे, अ, आपका ये रूट लोकस हो गया, या फिर बोर्ड हो गया, या फिर मान लीजिए नाइक्विस्ट हो गया, तो उसमें तो बस हमको बेसिक कंसेप्ट से डिस्कस करने हैं, उसमें ज़्यादा फॉर्मुलेज तो है नहीं डायरेक्टली। ओके, चलो मेरे ख्याल से सभी लोग आ गए। रेडी? एक बार लिख दो चैट बॉक्स में सभी लोग। शुरू कर देते हैं रूट लोकस का डिस्कशन। ठीक है, फटाफट बताइए जो रूट लोकस होता था उसमें कितने प्रकार के रूट लोकस हम लोग डिस्कस करते थे? तो अगर आपको याद हो तो हम लोग एक डायरेक्ट रूट लोकस की बात करते थे और एक कॉम्प्लीमेंट्री या फिर इनवर्स रूट लोकस की बात करते थे, है ना। तो किसी भी क्वेश्चन में सबसे पहला मुद्दा यही होता था कि हम ये कैसे पता करें कि, अ, डायरेक्ट रूट लोकस बनेगा या फिर कॉम्प्लीमेंट्री रूट लोकस बनेगा। तो इसके हमने कुछ मेथड्स कैलकुलेट किए थे। देखिए हम लोगों ने क्या मेथड्स कैलकुलेट किए थे। सबसे पहली चीज़ हम मेक श्योर करते थे कि हमारा सेटअप कैसा दे रखा है। सेटअप में हम देखते थे कि यहाँ पर एक फॉरवर्ड गेन के प्रेजेंट होता था। ये जो फॉरवर्ड गेन के होता था इसी के बेसिस पे हम अपनी सारी की सारी पॉसिबिलिटी टिका के रखते थे। साथ के साथ ये जो एफ एस होता था, ये जो आपका ओपन लूप सिस्टम यहाँ पे दिखता था, इसमें हम लोग ये मेक श्योर करते थे कि सारे के सारे जिस जो इसमें एस के कोएफिशिएंट है उसका साइन कैसा होना चाहिए, हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मान लो अगर एफ एस ऐसा मेंशन होता one minus S upon one plus S, तो पहले हम इसके कोएफिशिएंट को पॉजिटिव कर लेते, है ना। बहुत ही बढ़िया, शानदार। यानी कि सबसे पहले हम दो चीजें जरूर ऑब्जर्व करते थे कि हमारे एफ एस में सारे के सारे एस का कोएफिशिएंट पॉजिटिव होना चाहिए था और यहाँ पे के आपका फॉरवर्ड गेन में प्रेजेंट होना चाहिए था। तो हम लोगों ने कुछ पॉसिबिलिटीज यहाँ पे क्रिएट की थी, अगर आप लोगों को याद हो। आइए देखते हैं वो सारी की सारी पॉसिबिलिटीज। जैसे मान लो ये सेटअप हमको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। अब इस सेटअप में मुझे दिख रहा है कि भाई जो के है वो जीरो से इंफिनिटी के बीच में है, ये के की रेंज मैंने बताई, और फीडबैक नेगेटिव तो आप सभी लोगों को दिख रहा है कि यहाँ पे फीडबैक नेगेटिव हो जाएगा, है ना। तो कैसे पता करते थे कि आप यहाँ पे रूट लोकस बनेगा, मतलब डीआरएल बनेगा या सीआरएल बनेगा? तो हम लोग कैलकुलेट करते थे C S by R S. C S by R S हो जाता था K F S upon one plus K F S. उसके बाद हम इसका जो डिनोमिनेटर पॉलिनोमियल होता था उसको जीरो के बराबर पुट करते थे। जीरो के बराबर पुट करने के बाद हम ये बोलते थे कि ये जो के इंटू एफ एस है इसको एक तरफ रखते हैं, बाकी कांस्टेंट को उधर लेके जाते हैं। जब आपने के इंटू एफ एस को एक तरफ रखा, कांस्टेंट को उधर लेके गए, तो सबसे पहली चीज़ आप ये चेक करते थे कि ये के है क्या। ये जो के है अगर ये पॉजिटिव होता है तो K into F S equal to minus one है, it will result in a direct root locus. बात समझ आई सबको?
तो इतना आसान नहीं है जितना आसान हम लोगों को लगता है, इतना आसान नहीं है। आपको प्रॉपर यहाँ पे कैलकुलेशन करनी पड़ती है सी बाई आर की। सी बाई आर आप कैलकुलेट करोगे, फिर आपको डिनोमिनेटर पॉलिनोमियल मिलेगा, उसको आप इक्वल टू क्या करोगे, जीरो पुट करोगे। उसके बाद दो चीज़ें चेक करनी होती हैं, एक तो इस एफ एस में सारे एस का कोएफिशिएंट पॉजिटिव हो जो पहले बोल दिया, और ये के पॉजिटिव होना चाहिए। समझे मेरी बात को? तब कहीं जाके आप बोल पाते थे कि हाँ भाई हमारा डीआरएल बनेगा। मैग्नीट्यूड एंगल कंडीशन वगैरह कहाँ लगाओगे कहाँ नहीं लगाओगे, उससे बहुत क्लैरिटी नहीं मिलती, उसमें बहुत सिली मिस्टेक्स होती है, है ना। हाँ मैं मानता हूँ magnitude angle, but magnitude angle criteria कभी जीएसएचएस में नहीं आता, मैग्नीट्यूड एंगल क्राइटेरिया इसमें आएगा। यहाँ पहुंच गए, अब तो दिख ही रहा मैग्नीट्यूड वन और angle multiple of two n plus one pi, ठीक है। चलो अब ये वाला केस देखो, जैसे इस केस में अगर हम लोग ऑब्जर्व करें तो देखना ये क्या बोल रहा है, अभी भी जो के है वो जीरो से इन्फिनिटी वेरी कर रहा है, फीडबैक को हमने पॉजिटिव कर दिया, इस फीडबैक को पॉजिटिव कर दिया, तो सी बाई आर क्या होगा, G S H S upon one minus G S H S, K F S upon one minus K F S, है ना। वन माइनस के एफ एस को आप जीरो पुट करोगे तो के एफ एस मिलेगा वन के बराबर, ये के था पॉजिटिव, इधर था वन, तो क्या बन जाएगा I R L या फिर सी आर एल, ठीक है, डन है ये बात, परफेक्ट। चलो इस केस में बताओ क्या बनना चाहिए। देखिए के हमने लिया है माइनस इनफाइनाइट से जीरो और नेगेटिव फीडबैक। तो देखो जब भी के की रेंज माइनस इनफाइनाइट से जीरो हुआ करे ना, सबसे पहला आप काम क्या किया करो, एक नया पैरामीटर बिल्डअप कर लिया करो जो जीरो से इन्फिनिटी हो। तो हमने देखो तुरंत के को एक माइनस के वन से रिप्लेस किया और ये के वन आपका जीरो से इन्फिनिटी चला गया, ठीक है। किसी भी क्वेश्चन में अगर के की रेंज माइनस इन्फिनिटी से जीरो आपको दे रखी हो तो इमीडिएटली एक नया पैरामीटर बिल्डअप बिल्डअप करिए which is के वन, जिसकी रेंज जीरो से इन्फिनिटी हो। फिर से आपने वही किया, नेगेटिव फीडबैक था, K F S upon one plus K F S, one plus K F S में के एफ एस आपको मिल गया माइनस वन के बराबर, बट के तो आपका था माइनस इन्फिनिटी से जीरो, आपने के को रिप्लेस कर दिया माइनस के वन से, माइनस के वन दोनों साइड मिलके इसने क्या कर दिया वन। तो यहाँ पे देखिए जो भी कॉन्स्टेंट पैरामीटर वो positive, F S equal to one, this will result in the C R L, है ना। एक नंबर का क्वेश्चन तो यही है कि आर एल बनेगा सी आर एल बनेगा, समझे। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि नेगेटिव फीडबैक हो तो डायरेक्ट रूट लोकस बना दो, पॉजिटिव फीडबैक हो तो कॉम्प्लीमेंट्री रूट लोकस बना दो, ऐसा कुछ नहीं होता भाई, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। चलो ये वाला केस देख के बताओ इसमें क्या बनेगा। के की रेंज है माइनस इनफाइनाइट से जीरो, ठीक है, फीडबैक दे रखा हमने पॉजिटिव, तो सबसे पहले तो आप यहीं पे घबरा गए होगे कि माइनस इनफाइनाइट से जीरो, तो आपने बोला कि सर एक काम करते हैं, इसको माइनस के वन से रिप्लेस कर देते हैं, के वन को जीरो से इन्फिनिटी वेरी करा देते हैं। चलिए ठीक है, आपने C S by R S लिखा, फीडबैक पॉजिटिव था, one minus K F S, K F S की वैल्यू वन, तो यहाँ से आपको के एफ एस मिल जाएगा माइनस वन, और देखिए यहाँ से बना आपका डायरेक्ट रूट लोकस।
भले ही फीडबैक पॉजिटिव है तब भी डायरेक्ट रूट लोकस बन रहा है। तो फीडबैक अकेला रोल प्ले नहीं करता आपके डायरेक्ट रूट लोकस या कॉम्प्लीमेंट्री रूट लोकस की प्लॉटिंग में। साथ के साथ आपका ये जो के है ना, इसकी रेंज बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ओके, दोनों मिल के डिसाइड करते हैं क्या बनेगा। ठीक है, इस केस में बताओ क्या बनेगा। इस केस में इसने यहाँ पे माइनस के कर दिया, के जीरो से इन्फिनिटी है, फीडबैक भी नेगेटिव दे रहा है, यहाँ पे के की जगह उसने माइनस के रिप्लेस कर दिया, तो C S by R S minus K upon one minus K F S, one minus K F S equal to zero, K F S equal to one, बन गया सी आर एल। बताओ कितने लोग हैं अब ऐसे जो R L direct root locus और कॉम्प्लीमेंट्री रूट लोकस में अंदाजा लगा पाएँगे कि क्या बनेगा, लगा पाएँगे? ठीक है, तो मैंने आपको एक अच्छा खासा तरीका बता दिया, मेरे ख्याल से इससे हमें क्लियर होना चाहिए क्या बनेगा। ओके, चलो रूट लोकस प्लॉट क्या होता है प्लॉट, ठीक है, एक बार मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। रूट लोकस प्लॉट असल में होता क्या है, गिवन क्या होता है आपको, गिवन आपको होता है O L T F of closed loop system. एक क्लोज्ड लूप सिस्टम का आपको जनरली ओ एल टी एफ दिया होता है, ऐसा कुछ के एफ एस टाइप का, है ना। साथ के साथ आपको के की रेंज मेंशन करी होती है, generally zero to infinity, and obviously feedback mentioned होता है, ठीक है, फीडबैक मेंशन्ड होता है, ठीक है, ये मेंशन्ड होता है। अब रूट लोकस क्या करता है जरा देखिए, हमारे पास क्लोज लूप सिस्टम की इंफॉर्मेशन नहीं है, हमारे पास एक क्लोज लूप सिस्टम है, ये पता है कि उसका फीडबैक क्या है, उसमें के कैसे वेरी कर रहा है और उसका ओ एल टी एफ क्या दे रखा है। इसी ओ एल टी एफ को कुछ रूल्स की मदद से हम लोग प्लॉट करने की कोशिश करते हैं। ये ओ एल टी एफ का एक्सप्रेशन दिया होता है, इसी ओ एल टी एफ के एक्सप्रेशन को रेफरेंस लेते हैं, कुछ रूल्स फॉलो करते हैं और एक प्लॉट बनाते हैं। जो वो प्लॉट बन के आता है ना, वो इसके करस्पॉन्डिंग क्लोज्ड लूप सिस्टम के पोल्स का लोकस देता है। बताइए कितनी अमेजिंग बात है कि भाई जी एस एच एस की जानकारी है, है सिस्टम क्लोज लूप, इसके जी एस एच एस की जानकारी है, कुछ रूल्स हैं हमारे पास, अगर वो रूल्स उठा के हम इस जी एस एच एस पे अप्लाई कर दें तो एक प्लॉट बन के आ जाता है। जो प्लॉट बन के आता है वो असल में इसके करस्पॉन्डिंग क्लोज लूप सिस्टम के पोल्स का लोकस आता है। समझे? मतलब आप सिर्फ इसी जी एस एच एस के ऊपर उन सारे रूल्स को अप्लाई करके ये बता सकते हो कि जो आपका करस्पॉन्डिंग क्लोज लूप सिस्टम बना होता है उसके पोल्स किस तरीके से वेरी कर रहे होते हैं।
जब भी आप लोग रूट लोकस की प्लॉटिंग करते हो तो रूट लोकस की प्लॉटिंग में हमेशा जो वेरिएबल पैरामीटर होता है वो के होता है, है ना। तो बेसिकली जब रूट लोकस का प्लॉट बनता है तो वो आपको हर पॉसिबल वैल्यू ऑफ के के लिए ये बता देता है कि इसके करस्पॉन्डिंग क्लोज लूप सिस्टम के पोल्स कहाँ पे लाई कर रहे होंगे या फिर one plus G S H S के रूट्स का पूरा का पूरा लोकस कैसा बन रहा होगा। ये होता है इसके पीछे का लॉजिक, ठीक है। तो आप ऐसे कुछ लोग ऐसे ही बोल सकते थे कि सर क्लोज लूप सिस्टम के पोल्स का लोकस दे रहा है, मतलब one plus G S H S के रूट्स का लोकस दे रहा है, सेम ही बात। ओके, बहुत ही बढ़िया। चलो अब देखिए, ये हम लोग अग्री कर चुके हैं कि या तो डायरेक्ट रूट लोकस बनेगा या तो कॉम्प्लीमेंट्री रूट लोकस बनेगा। तो आइए इनकी प्लॉटिंग टेक्निक सीख लेते हैं क्या होता है डायरेक्ट रूट लोकस, ठीक है। Direct root locus plotting technique. Direct root locus में आपको दिया क्या होगा, देखिए ऐसा एक एक्सप्रेशन दे रखा होगा और आपको पता ही चल चुका है डायरेक्ट रूट लोकस की क्या-क्या पॉसिबिलिटी है। शायद इस केस में भी और इस केस में भी आपका डायरेक्ट रूट लोकस बन जाएगा, है ना। अगर मान लो मैं अपना एक्सप्रेशन ऐसा कर दूं G S H S equal to K F S, K को कर दूं जीरो से इन्फिनिटी, फीडबैक नेगेटिव दे दूं तो भी डायरेक्ट रूट लोकस बनेगा, और जी एस एच एस को माइनस के एफ एस कर दूं, अभी भी इसको जीरो से इन्फिनिटी रखूं, पॉजिटिव फीडबैक दे दूं तो भी मेरा डी आर एल बनेगा, है ना। बताइए, परफेक्ट, ठीक है। आइए इनके रूल्स देखने की कोशिश करते हैं, क्या-क्या रूल्स होते हैं। आप लोग बताते जाओ साथ के साथ। मुझे बताइए, क्या डीआरएल बनाना हो चाहे सीआरएल बनाना हो, क्या कोएफिशिएंट ऑफ एस पॉजिटिव होने चाहिए या नहीं होने चाहिए? हाँ या ना में जल्दी जल्दी आंसर करते जाओ सभी लोग, है ना। बड़ी छोटी सी चीज़ है बट बहुत इग्नोर्ड होती है। जब भी हमारे पास कोई भी जीएसएचएस का एक्सप्रेशन दिया होता है, सबसे पहला काम आपको करना चाहिए भाई, एस के सारे के सारे कोएफिशिएंट को पॉजिटिव बना लो, इमीडिएटली पॉजिटिव बना लो। नेगेटिव है तो पहले उसको पॉजिटिव बना लो, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं डीआरएल के बारे में स्पेसिफिकली बात करते हैं। मुझे बताइए डायरेक्ट रूट लोकस आपका कहाँ से ओरिजिनेट होता है? बोलो, डायरेक्ट रूट लोकस जो आपका होता है वो कहाँ से ओरिजिनेट होता है? ओपन लूप पोल्स से या फिर ओपन लूप जीरो से? तो आप बोलोगे डायरेक्ट रूट लोकस हमेशा ओरिजिनेट होता है ओपन लूप पोल्स से। ओपन लूप पोल से जब वो ओरिजिनेट होता है आपका, तो आप मुझे बताइए, सिंपल सी चीज बताइए कि वहां पर के की वैल्यू कितनी अज्यूम करनी चाहिए। अगर आपका जो डायरेक्ट रूट लोकस है वो k इक्वल टू जीरो से, सॉरी एस पोल से ओरिजिनेट हो रहा है, तो k की वैल्यू वहां पे कितनी अज्यूम करनी चाहिए? हमेशा जीरो अज्यूम करनी चाहिए, ठीक है, परफेक्ट। जैसे मान लो इस केस में देखो, यहां पर ओपन लूप पोल क्या है, माइनस वन, तो आप क्या लिखोगे, Direct root locus originates from s equal to minus one and move in the direction of direct root locus. क्योंकि ये पोल रियल थे, है ना। जब भी रियल आपका कोई भी पोल होता है या रियल एक्सिस पे होता है तो जो रूट लोकस ओरिजिनेट होता है ना, वो रियल एक्सिस पे ही ओरिजिनेट होता है। और जब रियल एक्सिस पे वो ओरिजिनेट होगा तो उसको कैसे पता चलेगा कि रियल एक्सिस पे किधर जाना है, राइट जाना है कि लेफ्ट जाना है, तो वो हमेशा उसी डायरेक्शन में जाने की कोशिश करेगा जिस डायरेक्शन में डीआरएल एग्जिस्ट करता है। डीआरएल कहाँ पे एग्जिस्ट करता है? डीआरएल उन सारे रीजन्स में एग्जिस्ट करेगा जिसके राइट हाफ साइड में number of poles and zeros हमेशा ऑड होते हैं। ठीक है, यह भी देखते हैं हम लोग। चलो ठीक है, इसमें बताना, इसमें बताओ आपके जो पोल्स हैं वो क्या हैं? पोल आ रहा minus one by two plus minus J root three by two. तो बताना क्या पोल्स आपके कॉम्प्लेक्स लोकेशन पे है, यानी रूट लोकस ओरिजिनेट तो इसी पॉइंट से होगा, मगर ओरिजिनेशन के लिए उसको रास्ता कौन दिखाएगा, अपने आप तो ओरिजिनेट नहीं हो जाएगा। तो जब भी आपके पोल्स कॉम्प्लेक्स लोकेशन पे होते हैं ना, तो हमेशा जो रूट लोकस की ब्रांच ओरिजिनेट होती है वो एंगल ऑफ डिपार्चर को फॉलो करते हुए ओरिजिनेट होती है। समझे मेरी बात को? ठीक है, अब जैसे इस केस में देखो, यहाँ पे बताइए क्या इस सिस्टम में कोई पोल्स हैं? तो आप बोलोगे सर फाइनाइट तो नहीं है, इनफाइनाइट पोल जरूर इसमें प्रेजेंट है, इन्फिनिटी पे दो पोल्स इसके प्रेजेंट है, फाइनाइट कोई पोल इसमें प्रेजेंट नहीं है। ठीक, I agree. तो अगर इसके इन्फिनिटी पे पोल्स प्रेजेंट है तो क्या आप ऐसा बोल सकते थे कि यहाँ पे दो ब्रांचेस इन्फिनिटी से आएंगे? अब इन्फिनिटी वाले को कौन रास्ता दिखाता है? वो रास्ता दिखाता है आपका एंगल ऑफ असिम्प्टोट। तो ये तीनों बातें बहुत क्लैरिटी से अपने दिमाग में रखिए कि अगर आपके पोल की वैल्यू रियल है तो जो ब्रांच ओरिजिनेट होगी ना वो रियल एक्सिस पे ही ओरिजिनेट होगी भाई, समझे? अब रियल एक्सिस में वो किधर जाने का ट्राई करेगी, जिस डायरेक्शन में डीआरएल एग्जिस्ट करेगा, इस रीजन में आपका डीआरएल एग्जिस्ट करेगा। बाय the way poles अगर कॉम्प्लेक्स लोकेशंस पे आ जाते हैं तो भी आपकी ब्रांच ओरिजिनेट कॉम्प्लेक्स लोकेशन से ही होगी, but at the same time आप सभी लोगों को ये पता होना चाहिए कि उस दौरान एंगल ऑफ डिपार्चर उसकी मदद करेगा, उसको बताएगा भाई इस दिशा में आप निकलो। और कभी कभार सिस्टम में कोई फाइनाइट पोल्स होते नहीं है, पोल्स इन्फिनिटी पे प्रेजेंट होते हैं। किसी भी सिस्टम में जितने नंबर ऑफ पोल्स होते हैं उतने ही नंबर ऑफ जीरोस होते हैं, है ना, हमेशा बराबर होते हैं दोनों। अगर कहीं डिसबैलेंस हो रहा है तो समझ जाना पोल या जीरो इन्फिनिटी पे प्रेजेंट होंगे, समझे? अगर मान लो डिसबैलेंस हो रहा है ना तो समझ जाना पोल या जीरो इन्फिनिटी पे प्रेजेंट होंगे, समझे मेरी बात को? यस। तो अगर कभी पोल इन्फिनिटी पे प्रेजेंट है तो वहां से ब्रांचेस जनरेट होंगे, तो इन्फिनिटी वाले को रास्ता कौन दिखाता है? आपका एंगल ऑफ असिम्प्टोट। समझे मेरी बात को? चलो अब बताओ, जो आपका डायरेक्ट रूट लोकस होता है भाई साहब वो टर्मिनेट कहां पे होता है, बताइए सभी लोग। तो आप बोलोगे सर डायरेक्ट रूट लोकस जो होता है ना वो टर्मिनेट होता है ओपन लूप जीरो पर। कहां पर टर्मिनेट होता है? ओपन लूप जीरो पर। वहां पर के की वैल्यू कितनी हो जाती है? अनंत, इनफाइनाइट।
इनफाइनाइट हो जाती है। ठीक है, तो चलो आओ देखते हैं यहाँ पे। ये देखो G S H S equal to K into S plus two, ये आपको एक्सप्रेशन यहाँ पे मेंशन किया है, ये आपको एक्सप्रेशन मेंशन कर रखा है ये वाला। तो बताना यहाँ पे ओपन लूप जीरो क्या है, S equal to minus two. अगर ओपन लूप आपका S equal to minus two पे है तो जो ब्रांच इस पे जा रही होगी हिट करने, वो तो आपका रियल एक्सिस पे ही रहेगी ना, और अगर रियल एक्सिस पे ही है तो ये उसी रीजन में से तो जाएगी जिस रीजन में डायरेक्ट रूट लोकस रखना अलाउड होगा। यस, अब इसमें बताना, ये देखो इसमें <clears throat> कौन कौन से जीरो आ रहे हैं, कॉम्प्लेक्स लोकेशन पे दिख रहा है आपको जीरो, कॉम्प्लेक्स लोकेशन पे दिख रहा है। तो आप मुझे बताइए जब ब्रांच यहाँ टर्मिनेट होने जा रही होगी तो कौन रास्ता बताएगा इसको? ये तो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स लोकेशन में पड़ा हुआ है, तो कहीं से भी आ सकता है यहाँ पे टर्मिनेट होने। तो इस दौरान एक एंगल होता है जिसको आप बोलते हो angle of arrival. Angle of arrival इसको ऑलरेडी इसके लिए पूरा का पूरा रनवे बना के रखेगा, ठीक है, रनवे बना होगा, बस इसको जाके उस रनवे के तहत आपके जीरो को टर्मिनेट करवा देना होगा, पूरा प्लेटफॉर्म बना के रखेगा वो एंगल ऑफ अराइवल। बहुत ही शानदार। इस केस में जरा बताएँगे कोई जीरो है क्या इसमें? देखो इसमें कोई जीरो है? आप बोलोगे सर कोई फाइनाइट तो नहीं है, बट इनफाइनाइट पे दो जीरोस प्रेजेंट है। तो जब इनफाइनाइट पे ब्रांच जा रही होगी टर्मिनेट होने, तो उस दौरान उनको रास्ता कौन दिखाएगा? एंगल ऑफ असिम्प्टोट। ठीक है, तो इसी के साथ साथ अपनी फिलॉसफी भी बनती जा रही है। हम सिर्फ ये नहीं बोल रहे हैं कि रूट लोकस की या डायरेक्ट रूट लोकस की ब्रांच ओपन लूप पोल से ओरिजिनेट होती है या ओपन लूप जीरो पे टर्मिनेट होती है। हम साथ के साथ ये भी डिस्कशन कर रहे हैं कि अगर वो ओरिजिनेशन या टर्मिनेशन हो रहा है तो किन पॉसिबल केसेस में क्या कॉमेंट करेंगे। तो अगर एक कॉमन चीज़ हम लोग देखें तो पोल या जीरो अगर आपका इन्फिनिटी पे प्रेजेंट है तो एंगल ऑफ असिम्प्टोट वहाँ पे रनवे का काम कर रहा है। अगर आपके पोल जीरो कॉम्प्लेक्स आ रहे हैं तो एंगल ऑफ अराइवल या एंगल ऑफ डिपार्चर की वहाँ पे चर्चा हो रही है। बाकी अगर रियल एक्सिस पे है तो आप बार बार बोल रहे हो कि उसी सेक्शन में रहना चाहिए जिस सेक्शन में रूट लोकस एग्जिस्ट कर रहा हो, डायरेक्ट रूट लोकस एग्जिस्ट कर रहा हो, है ना। Rule number three, existence of root locus on real axis. Real axis पे रूट लोकस कहाँ पे एग्जिस्ट करता है? तो आप बोलोगे रियल एक्सिस पे रूट लोकस एग्जिस्ट करता है सिर्फ और सिर्फ उसी रीजन में जिसके राइट हाफ साइड में number of poles and zeros हमेशा ऑड होने चाहिए। Very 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 important point, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा। ये जो चर्चा हो रही है ये सिर्फ रियल एक्सिस के लिए हो रही है, ठीक है। अगर कोई पोल, सॉरी, अगर हम कॉम्प्लेक्स लोकेशन की बात करते हैं, है ना, तो ये कॉम्प्लेक्स लोकेशन का नहीं बता रहा है, ये बोल रहा है रियल एक्सिस का कितना हिस्सा रूट लोकस का पार्ट होगा, कितना हिस्सा रियल एक्सिस, कॉम्प्लेक्स की कोई बात ही नहीं कर रहा है। ओके, चलो परफेक्ट, आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद रूल नंबर फोर पे आते हैं। रूल नंबर फोर में बोल रहा है कि सपोज मैं आपको एक पॉइंट दे दूं, आप मुझे सोच के बताइएगा, सपोज मैं आपको एक point S equal to S naught दे दूं और पूछूं कि क्या ये रूट लोकस का पार्ट हो सकता है कि नहीं, तो आप क्या पूछोगे मुझसे? आप पूछोगे कि सर अगर ये S equal to S naught कोई रियल पॉइंट है तब तो हम देख के बता देंगे कि ये हमारे रूट लोकस का पार्ट है या नहीं, है ना, तब तो देख के बता देंगे क्योंकि हमें पता ही है कि हमारे रियल एक्सिस का कितना हिस्सा रूट लोकस का पार्ट है या नहीं। बट अगर मान लो कि ये S equal to S naught complex हो जाए, फिर आप कैसे बताओगे, है ना। तो कभी-कभी पूछा जाता है कि identification of a point that S equal to S naught is part of root locus. Part of root locus का मतलब क्या S equal to S naught closed loop system का पोल है कि नहीं है, या कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन का रूट है कि नहीं है, या कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन का जीरो है कि नहीं है। जरा देखिए फटाफट और बताइए क्या चारों बातें बिल्कुल सिमिलर हैं। Identification of a point S equal to S naught is part of root locus, और S equal to S naught is poles of closed loop system, और roots of characteristic equation, और S equal to S naught is zeros of characteristic equation, है ना। तो सारी बातें घुमा फिरा के सेम ही कही जा रही हैं, सेम ही बात को घुमा फिरा के बार बार कहा जा रहा है, ठीक है, परफेक्ट। आगे बढ़े, देखिए जैसे मान लीजिए अगर मैं आपसे पूछता कि यह हमारे पास एक एक्सप्रेशन दे रखा है, ठीक है, ये तो अगर आप इसकी प्लॉटिंग करते तो देखिए क्या यहाँ पे आप लोगों को ये दिख रहा है S equal to minus S equal to zero और S equal to minus one, check करो S equal to zero, S equal to minus two, तो कितना हिस्सा रूट लोकस का पार्ट होगा? आप यहाँ पे खड़े होके देखो, राइट हाफ साइड में दोनों पोल्स कैसे हैं, दोनों को जोड़ोगे तो इवन हो जाएंगे, फिर आप इसके बीच में खड़े रहोगे, राइट हाफ साइड में देखोगे तो एक ही पोल आपका यहाँ पे आ रहा है, इसका मतलब इसके बीच का जो ये पूरा का पूरा रीजन है ये रूट लोकस का पार्ट होगा। तो अगर मुझसे कोई पूछता कि S equal to minus one is pole of close loop system और नॉट, तो हम बता देते हैं हाँ हो जाएगा, क्योंकि ये एक तो वैल्यू रियल है, ऊपर से रूट लोकस का पार्ट है। बताइए, है ना भाई, इसने ये दे दिया तो हमने इसकी पोल जीरो प्लॉटिंग कर ली, पोल जीरो प्लॉटिंग करके रियल एक्सिस पे हमने बता दिया। अच्छा बताओ क्या ये वाला पॉइंट रूट लोकस का पार्ट होगा, ये पॉइंट? तो आप बोलोगे सर नहीं बता सकते क्योंकि ये पॉइंट तो आपका कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स के बारे में हम कमेंट नहीं कर सकते, रियल एक्सिस पे जरूर बता सकते हैं कितने हिस्से पे रूट लोकस हंड्रेड परसेंट एग्जिस्ट करेगा। कॉम्प्लेक्स में यहाँ पे करेगा कि नहीं करेगा कोई गारंटी नहीं। डन है, परफेक्ट। चलो अब मान लो अगर कोई हमसे पूछता है कि S equal to S naught कोई कॉम्प्लेक्स पॉइंट है, है ना, कॉम्प्लेक्स पॉइंट है, तो क्या ये हमारा रूट लोकस पे एग्जिस्ट करेगा, क्या ये क्लोज लूप सिस्टम का पोल होगा, क्या ये कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन का रूट होगा? अगर ऐसा कोई पूछता है तो आप क्या कर सकते हो, आप सबसे पहली चीज तो यही डिसाइड करिए कि डीआरएल बनेगा या सीआरएल बनेगा। ये तो डिसाइड करना ही पड़ेगा कि भाई डीआरएल बनेगा या सीआरएल बनेगा। मैं कहता हूं हम डिसाइड कर लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे क्या करते हैं, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाते हैं, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाते हैं और कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन में एस नॉट की वैल्यू पुट कर देते हैं।
जैसे आप कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बना के एस नॉट की वैल्यू पुट कर दोगे, आप मुझे बताओ क्या आपको कहीं ना कहीं ये जो कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन है इसके थ्रू पता चल जाएगा कि एंगल कंडीशन क्या आने वाली है। जैसे मान लो हमने यहाँ पे बनाया कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बन गया one plus G S H S equal to zero, है ना, जो कि बन गया one plus K F S equal to zero, और यहाँ से मिल गया K F S equal to minus one, है ना। तो ये तो हमें पता ही चल गया कि अगर मैं इसमें एस नॉट डालूंगा तो मुझे angle two N plus one pi मिलना चाहिए। देख लो जैसे ही मैंने इसमें एस नॉट डाला angle two n plus one pi मिल गया। इसका मैग्नीट्यूड कितना मिलना चाहिए, अगर मैग्नीट्यूड देखें तो इसी एस नॉट पे मैग्नीट्यूड वन मिल जाना चाहिए था, तो हम यहाँ से के की वैल्यू भी कैलकुलेट कर सकते थे। तो दो चीज़ों की कैलकुलेशन करना आना चाहिए। अगर मान लो कभी आपसे पूछता है कि S equal to S naught root locus का पार्ट है कि नहीं है, तो आप बता सकते हो। अगर वो रियल है तो आप बता दोगे डायरेक्टली, और उस S equal to S naught पे आपसे के की वैल्यू भी पूछ सकता है। और कभी-कभी S equal to S naught आपका कॉम्प्लेक्स हो जाता है, एग्जामिनर पूछेगा कि भाई बताइए ये रूट लोकस का पार्ट है कि नहीं है, तो आप सिंपली कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बना लो, C S by R S लिख के डिनोमिनेटर पॉलिनोमियल उठा लो, उसमें एस नॉट डाल दो, तो आपको पता चल जाएगा आपको क्या एंगल कंडीशन मिल रही है। वो एंगल कंडीशन आप सेटिस्फाई करवा दीजिए, ठीक है। जैसे आप ये एंगल कंडीशन सेटिस्फाई करवाएंगे आपको ऑड मल्टीपल्स ऑफ पाई मिलना चाहिए और इसका मैग्नीट्यूड वन आना चाहिए। यहाँ से के भी आप कैलकुलेट कर सकते हो। हालांकि ये के कैलकुलेट करने का एक और आसान तरीका होता है, उस पर भी हम लोग डिस्कशन करना चाहते हैं। ये पॉइंट सबको क्लियर हो गया, ठीक है, याद आ गया होगा आप सभी लोगों को। के कैलकुलेट करने का एक आसान तरीका और होता है। जैसे मान लीजिए अगर आप ये मेक श्योर कर चुके हो, सबसे पहली चीज तो यही मेक श्योर करना है कि S equal to S naught root locus का पार्ट है कि नहीं है, तभी ये कैलकुलेशन आप कर सकते हो। अगर S equal to S naught root locus का पार्ट है, सपोज ये वाला पॉइंट था S equal to S naught और ये रूट लोकस का पार्ट था, ठीक है, और आप जानना चाहते हो कि यहाँ पे के की वैल्यू कितनी है, तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। जितने पोल्स आपको दिख रहे हैं, दिख रहे हैं आपको सारे के सारे पोल्स, ये देखिए एक पोल यहाँ पर है, एक पोल यहाँ पर है, एक पोल यहाँ पे। पोल से इसकी लेंथ कैलकुलेट कर लो और जीरो से इसकी लेंथ कैलकुलेट कर लो और इनको डिवाइड कर लो, ठीक है। तो पोल की लेंथ हमेशा ऊपर, जीरो की लेंथ हमेशा नीचे। इसमें एक छोटा सा कैच होता है, उस पर हम लोग एक डिस्कशन करते हैं। पहले तो ये देखिए, ये पॉइंट सबको समझ में आया? छोटा सा इसमें कैच होता है, वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। ओके, देखिए इसमें छोटा सा कैच क्या होता है। जैसे मान लीजिए अगर आपको जी एस एच एस ऐसा दे रखा है किसी क्वेश्चन में, G S H S, S plus A, S plus B and two S plus C two S plus D. मान लो ऐसा कोई एक्सप्रेशन आपको दे रखा है, ओके फाइन परफेक्ट। तो अब देखो, अब देखो यहाँ पर प्रॉब्लम क्या होगी, मैं आपको समझाता हूँ। ये सिग्मा, ये जे ओमेगा, पोल्स को मान लेते हैं माइनस ए पर और माइनस बी पर, जीरो सॉरी जीरोस है माइनस ए पर और माइनस बी पर। पोल्स को मान लेते हैं minus C by two minus D by two. ध्यान से समझिएगा, माइनस ए माइनस बी, ठीक है, ऐसा कुछ था। और suppose S equal to S naught root locus का पार्ट था, ये हम मेक श्योर कर चुके हैं रूट लोकस का पार्ट है, इस पर के की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए बोल रहे हैं। तो अब यहाँ पर अगर आप ऐसा कंसेप्ट लगाओगे ना कि आपने यहाँ से यहाँ की लेंथ कैलकुलेट कर ली, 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 तो गड़बड़ हो जाएगी। क्या गड़बड़ हो जाएगी, जरा ध्यान से सुनिए। देखिए सबसे पहले आपको ये मेक श्योर करना चाहिए कि यहाँ पर क्या सारे के सारे एस के कोएफिशिएंट वन है, ऊपर तो ठीक था बट नीचे तो गड़बड़ हो गई, तो नीचे दो कॉमन ले लो, ये बचा S plus C by two, S plus D by two. तो सारे के सारे एस के कोएफिशिएंट पॉजिटिव होने चाहिए, बट उसके बाद भी ऊपर वाला तो के थोड़ी रहा, ये तो के बाई टू हो गया, ठीक है। तो अगर सारे के सारे एस के कोएफिशिएंट आपने वन कर दिए, ठीक है, और आप ऐसा बोल रहे हो कि मैं कैलकुलेशन करने के लिए length of pole, length of pole divided by length of zero into length of zero निकाल दूँगा, है ना, यहाँ से यहाँ तक, ये देखो आप इसको बोल रहे हो एल पी वन, सपोज इसको बोल दे रहे हो एल पी टू, ओके, इसको, इसको आप बोल रहे हो एल जेड वन, इसको बोल दे रहे हो एल जेड टू। तो ये जो वैल्यू आएगी ना, ये के के बराबर नहीं आएगी, ये के बाई टू के बराबर आएगी, समझे? तो बहुत आसानी से एग्जामिनर आपको फंसा सकता है ये छोटा सा चेंज करके। चेक करो, लॉजिक समझ आया ना सबको? तो अगर मान लो ये लेंथ वाला कंसेप्ट आपको आसान लगता है और आपको लगाने का मन करता है, तो दो चीज़ों का ध्यान रखिएगा हमेशा, एस का कोएफिशिएंट वन बना लेना और यहाँ पे ऊपर के दिखे, टू के दिखे, के बाई टू दिखे, उसी की ये वैल्यू आप कैलकुलेट कर रहे हो। लॉजिकली भी देखो ये बात बहुत आसान है, आप एक्चुअली यहाँ पे एस नॉट ही तो पुट कर रहे हो, S naught, S naught, S naught, S naught. आपको पता है एस नॉट प्लस ए का मतलब जैसे आप इसका मैग्नीट्यूड लोगे, एस नॉट से लेके ए की दूरी, एस नॉट से लेके बी की दूरी, एस नॉट से लेके सी की दूरी, एस नॉट से लेके डी बाई टू की दूरी, इसका मॉड होता है वन के बराबर। जो इसका मॉड आप वन के बराबर कर दोगे तो यहाँ से देखो के बाई टू तो यहीं रह जाएगा, S naught plus C by two इधर न्यूमरेटर में चला गया which is L P one, S naught plus D by two इधर न्यूमरेटर में चला गया which is L, L P, L P two, S naught plus A नीचे आ गया which is L Z one, S naught plus B नीचे आ गया which is L Z two. कुछ बात समझ में आई? ठीक है, तो इसको बेहिचक कहीं भी यूज नहीं कर सकते आप, आपको पहले प्रॉपर फॉर्मेट में लेके आना पड़ेगा तभी ये यूज होगा। ओके, आगे बढ़े, परफेक्ट, आगे बढ़ते हैं। चलो, calculation of angle of asymptotes. ठीक है, एंगल ऑफ असिम्प्टोट की कैलकुलेशन कैसे की जाती है, अभी तक देखो क्या क्या हमने सीख लिया, जल्दी से समराइज करता हूं। डायरेक्ट रूट लोकस के केस में रूट लोकस की ब्रांच ओरिजिनेट कहां से होती है, ओपन लूप पोल से। टर्मिनेट कहां पे होती है, ओपन लूप जीरो पे। रियल एक्सिस पे कितना सेगमेंट रूट लोकस का पार्ट होता है, उतना सेगमेंट जिसके राइट हाफ साइड में number of poles and zeros हमेशा क्या होने चाहिए, ऑड होने चाहिए। अगर कोई पॉइंट आपको दे रखा है और आपसे पूछ रहा है वो रूट लोकस का पार्ट है या नहीं है, तो अगर वो रियल है तो देख के पता चल जाएगा, कॉम्प्लेक्स है तो पहले कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बना लो, मतलब C S by R S का एक्सप्रेशन लिख लो properly. C S by R S का एक्सप्रेशन लिखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि मेरे पास जो के एफ एस वाला टर्म था उसमें क्या एंगल की कंडीशन आ रही है। जनरली अगर वो डायरेक्ट रूट लोकस होगा तो two N plus one pi की कंडीशन आपको वहां पे मिल जाएगी। आप बस वो वाला पॉइंट उसमें पुट करके S equal to S naught वाला ये देख लें कि आपका क्या angle two N plus pi का पार्ट हो रहा है कि नहीं। अगर हो रहा है तो वो रूट लोकस का पार्ट होगा। अगर वो रूट लोकस का पार्ट और वहां पे के की वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो आप चाहे तो मैग्नीट्यूड कंडीशन से कैलकुलेट कर लें, अदरवाइज जो लेंथ वाला मैंने फॉर्मूला बताया वहां से कैलकुलेट कर लीजिए। उसके बाद angle of asymptote, angle of asymptote की कैलकुलेशन ही तभी होती है जब ओपन लूप पोल्स और ओपन लूप जीरोस की वैल्यू बराबर नहीं होती। ऑब्वियसली ये फाइनाइट ओपन लूप पोल और फाइनाइट ओपन लूप जीरो की बात हो रही है। वैसे किसी भी सिस्टम में जितने पोल होते हैं उतने ही जीरोस होते हैं, अगर आप इन्फिनिटी वाले पोल जीरो को पिक्चर में लेके आ जाएं। बट जब भी हम पी की बात करते हैं तो पी रिप्रेजेंट करता है number of finite open loop poles, Z represent करता है number of finite open loop zeros. ठीक है, फॉर्मूला बड़ा आसान होता है। अगर पी की वैल्यू आप ग्रेटर देन जेड लेके चलते हो तो it is two K plus one pi upon P minus Z. K कहां से स्टार्ट होता है आपका? के स्टार्ट हो जाता है जीरो वन टू से लेकर P minus Z minus one तक। अगर जेड की वैल्यू पी से ज्यादा है तो ये फॉर्मूला हो जाता है two K plus one upon pi. हमेशा याद रखना है टू के प्लस वन होता है क्योंकि हम के को जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं। ओके, तो this is two K plus one into pi upon P minus Z, two K plus one upon pi upon Z minus P. ठीक, ये देखिए पी का यहां पे रिप्रेजेंट भी किया गया है। पी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? Finite open loop, finite open loop है ना, फाइनाइट वर्ड इज इंपॉर्टेंट।
ठीक, कुछ स्टैंडर्ड एंगल ऑफ असिम्प्टोट के फॉर्मुलेस हमको याद होने चाहिए ऑब्वियसली, जैसे कि ये वाले देखो, अगर पी माइनस जेड वन आता है तो ये हो जाता है 180 डिग्री, अगर 2 आता है तो 90 270, 3 आता है 60 180 300, 4 आता है 45 135 225 एंड 315 डिग्री। ठीक है, तो ये एंगल ऑफ असिम्प्टोट के फॉर्मुलेज आपको डायरेक्टली याद होने चाहिए। अगर आप ये बता चुके हो, ये मेक श्योर कर चुके हो, डीआरएल बनने वाला है, क्योंकि सारे के सारे conclusions with respect to DRL आप लोग पढ़ रहे हो। डायरेक्ट रूट लोकस बनेगा तो अगर आपको पी माइनस जेड वन मिलता है तो 180 डिग्री, 2 मिलता है तो 90 270, 3 मिलता है 60 180 300, 4 मिलता है तो 45 135 225 315। ठीक है, बहुत ही बढ़िया। सेंट्रॉइड, सेंट्रॉइड की जो कैलकुलेशन होती है this is performed only when angle of asymptote needs to be calculated, क्योंकि जो सेंट्रॉइड होता है ना, यहीं से आप एंगल ऑफ असिम्प्टोट्स प्लॉट करते हो। तो जब पी जेड के बराबर नहीं होता है तभी सेंट्रॉइड कैलकुलेट होता है। सेंट्रॉइड आपका होता है summation of P minus summation of Z divided by P minus Z. जैसे इसी क्वेश्चन में देख के बताओ कहां कहां पे सेंट्रॉइड की कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ेगी, कहां कहां पर। तो देखो इसमें जितने पोल उतने जीरोस नहीं करनी पड़ेगी, इसमें जितने पोल्स उतने जीरोस नहीं करनी पड़ेगी। जब भी पोल्स और जीरोस का इम्बैलेंस होता है ना, तभी सेंट्रॉइड और एंगल ऑफ असिम्प्टोट पिक्चर में आते हैं, अदरवाइज वो पिक्चर में नहीं आते। ओके, आ रही बात समझ में? ठीक है, सेंट्रॉइड से रिलेटेड कुछ बड़े इंपॉर्टेंट, अ, टर्म्स जो कि हम लोगों को याद होने चाहिए, जैसे कि सबसे पहली चीज जो आपका सेंट्रॉइड होता है, है ना, centroid is calculated when P is not equal to Z. Centroid calculation is needed when angle of asymptotes needs to be calculated. The angle of asymptotes are drawn from a point on the real axis known as centroid. ये सारे डेफिनेशंस याद कर लो, अम, सारे स्टेटमेंट्स एक बार सुन लो, क्योंकि एग्जाम में इस पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ऐसा पूछेगा कि एंगल ऑफ असिम्प्टोट का मीटिंग पॉइंट क्या होता है रियल एक्सिस पे, तो आप बोलोगे सेंट्रॉइड। इस पे देखिए, the origination point of asymptotes on the real axis is known as centroid. सही बात है, जहां से आपका एंगल ऑफ असिम्प्टोट ओरिजिनेट हो रहा है वही तो आपका सेंट्रॉइड है। बहुत ही बढ़िया। उसके बाद देखो, centroid is always present on the real axis. और सातवां पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट बोल रहा है, centroid may or may not be the part of real axis. Centroid real axis पे तो आएगा, ये पक्की बात है, बट जरूरी नहीं है कि वो आपका सेंट्रॉइड, अ, रूट लोकस का पार्ट हो। हो सकता है रूट लोकस का पार्ट हो, हो सकता है नहीं भी हो। ये सातों पॉइंट एक बार पढ़िए सभी लोग फटाफट, कंफर्म करेंगे कि हाँ सर डन है, फिर आगे बढ़ते हैं। 3 4 5 सेम ही चीजें बोल रहा है, बट एग्जामिनर पूछता है कि भाई 3 4 5 से रिलेटेड चीजें पूछता है, है ना। मान लो ये पॉइंट तो याद होने चाहिए और ऑप्शन में दिखेंगे तो हिट ही कर लेंगे यार हम लोग, है ना। इतना तो, इतनी तो हमको प्रैक्टिस हो चुकी है।
ठीक है, अब बात करते हैं ब्रेक पॉइंट के कैलकुलेशन की। ब्रेक पॉइंट क्या होता है, देखिए जैसे इस केस में देखिए दो ब्रांचेस इधर आई, रियल एक्सिस पे मिली, एक ब्रांच ऊपर निकल गई, एक ब्रांच नीचे निकल गई। तो ब्रांच जब रियल एक्सिस से कॉम्प्लेक्स लोकेशन में शिफ्ट करती है तो जो ये पॉइंट यहाँ पे बन के आता है इसको बोला जाता है ब्रेक अवे पॉइंट, है ना, बाप होता है ये बाप, ये देखो बी ए पी। यहां पर देखो एक पोल यहां, एक यहां, यहां से ब्रांच निकली, यहां से ब्रांच निकली, कॉम्प्लेक्स से जब रियल में आ रहे हो तो ये होता है आपका बिन। बिन का मतलब ब्रेक in पॉइंट। दोनों ब्रेक पॉइंट होते हैं, दोनों ब्रेक पॉइंट होते हैं, बट जब रियल से कॉम्प्लेक्स में जाए तो देखो रियल से अवे जा रहा है तो ब्रेक अवे, यहां पे रियल में एंटर कर रहा है इनसाइड तो ब्रेक in पॉइंट। ठीक है, डीआरएल का बाप ब्रेक अवे पॉइंट। ठीक है, चलो अब एक, एक पॉइंट यहाँ पे ये होता है, कई कई बार आप लोग रूट लोकस वगैरह बनाओगे ना तो जो रूट लोकस की ब्रांच होती है वो क्या होती है, ये देखो कॉम्प्लेक्स में आके मिली, कॉम्प्लेक्स में ही ब्रेक हो गई, दिख रहा है, ये दोनों कॉम्प्लेक्स में मिले, कॉम्प्लेक्स में ब्रेक हो गए। जब भी ऐसा पॉइंट आता है ना तो यहाँ पे ब्रेक अवे और ब्रेक in का जो कंसेप्ट होता है वो थोड़ा सा मिक्सअप होने लगता है। जाहिर सी बात है आप इसको ना तो ब्रेक अवे की संज्ञा दे सकते हो ना ब्रेक in की, क्योंकि रियल से कॉम्प्लेक्स में नहीं जा रहा है ना ही कॉम्प्लेक्स से रियल में आ रहा है। तो अगर इसका एक नाम देना भी होगा तो हम ब्रेक अवे पॉइंट दे देते हैं, ठीक है, इसको ब्रेक अवे पॉइंट बोल देते हैं, क्योंकि जो आपका, अ, कुओ वाली बुक है वो सबको ही ब्रेक अवे पॉइंट बोल देता है, तो इसको भी हम ब्रेक अवे पॉइंट ही बोल देंगे। वैसे तो जनरल ब्रेक पॉइंट बोलना चाहिए ऑब्वियसली, बट हम इसको अगर नाम देना होगा तो ब्रेक अवे पॉइंट का नाम दे देंगे। ठीक है, चलिए कैलकुलेशन कैसे करते हो आप लोग ब्रेक अवे पॉइंट का। सबसे पहले आप लोग कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन फॉर्म कर लेते हो, ठीक है, C S upon R S या फिर one plus G S H S one plus K F S जो भी बने। आप सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन फॉर्म करके उसके बाद के को as a function of S calculate कर लेते हो। फिर आप D K by D S को इक्वल टू जीरो करते हो। जब भी आप D K by D S को इक्वल टू जीरो करते हो तो जो वैल्यूज आती हैं वो ब्रेक पॉइंट नहीं होती हैं, they are possible break points. फिर आपको चेक करना होता है कि जितनी वैल्यूज आई, जैसे S one, S two, S three I, these are possible break points. आपको फिर चेक करना होता है कि भाई ये जो ब्रेक पॉइंट्स हमने कैलकुलेट किए, क्या ये जो ब्रेक पॉइंट्स हैं ये रूट लोकस पे एग्जिस्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। अगर ये रूट लोकस पे एग्जिस्ट करते हैं, रूट लोकस का पार्ट होते हैं, तभी आप इनको वैलिड ब्रेक पॉइंट बोलेंगे।
एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कोई ब्रेक पॉइंट आपका रियल आ गया, तो आप कैसे पता करोगे कि वो वैलिड ब्रेक पॉइंट है या नहीं? अगर ये वैल्यू रियल आ गई तब तो तुरंत पता चल जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि रियल एक्सिस का कौन सा हिस्सा रूट लोकस का पार्ट होगा, कौन सा हिस्सा नहीं होगा, तो वो तो इमीडिएटली पता चल जाएगा। बट मान लो अगर इसकी वैल्यू कॉम्प्लेक्स आ गई, फिर आप क्या करोगे? फिर आप कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाओगे, उसमें अपने पॉइंट को डालोगे और जो भी एंगल का क्राइटेरिया आ रहा होगा उसको सेटिस्फाई करवाने की कोशिश करोगे, फिर आप बता दोगे कि ये रूट लोकस का पार्ट है कि नहीं, है ना। हाँ, बहुत ही बढ़िया, शानदार, करेक्ट। चलो एक दो और इंटरेस्टिंग चीजें यहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं हम लोग। देखिए जैसे मान लो अगर हमने डी के बाई डी एस निकाला है ना, और डी के बाई डी एस ऐसा आ गया, एस प्लस ए इसकी पावर वन, एस प्लस बी इसकी पावर वन, एस प्लस सी इसकी पावर वन, तो ये तो पॉसिबल ब्रेक पॉइंट्स होंगे, S equal to minus one, S equal to minus B, S equal to minus C, यहाँ से तो पॉसिबल ब्रेक पॉइंट्स मिल जाएँगे। मान लेते हैं, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि S equal to minus one एक वैलिड ब्रेक पॉइंट है। ऐसा क्यों हमने माना? इसके लिए हमें डेटा चाहिए होगा एग्जैक्ट, बट सपोज हमने मान लिया कि ये हमारा एक वैलिड ब्रेक अवे पॉइंट है, है ना। S equal to minus B को मैंने माना कि ये इनवैलिड ब्रेक अवे पॉइंट है या इनवैलिड ब्रेक पॉइंट है। मैंने हो सकता है इनकी वैल्यूज रियल देखी हो और रूट लोकस पे प्लॉट करके देख लिया हो कि ये रूट लोकस का पार्ट था तो वैलिड हो गया, ये नहीं था तो इनवैलिड हो गया, और ये वाला जो पॉइंट था ये वैलिड हो गया। हमेशा याद रखिए अगर s प्लस ए की पावर वन आपको दिख रहा है और ये एक वैलिड ब्रेक अवे पॉइंट दे रहा है तो इसकी पावर वन है ना, इसका मतलब यहाँ पर रूट लोकस की दो ब्रांचेस कोइंसाइड करेंगे। अगर इसी की पावर टू होती ना तो आप बोल देते कि यहाँ पर तीन रूट लोकस की ब्रांचेस कोइंसाइड करेंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन। जब भी आप डी के बाई डी एस बनाते हो, डी के बाई डी एस का जब आप फैक्टराइजेशन कर देते हो तो उसके बाद इनके जो पावर्स होती है ना ये बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। एस इक्वल टू माइनस ए अगर वैलिड ब्रेक पॉइंट है और इसका पावर वन है तो यहाँ पे रूट लोकस की दो ब्रांचेज आके मिलेंगी। समझे मेरी बात को? इसकी तो खैर बात ही छोड़ दो, यहाँ पे S equal to minus C अगर आपका एक वैलिड ब्रेक पॉइंट है तो इसकी पावर भी वन थी तो आप बोल सकते थे, सॉरी एस प्लस सी की पावर भी वन थी तो आप बोल सकते थे कि यहाँ पर भी दो ब्रांचेज ऑफ रूट लोकस कोइंसाइड करेंगे। समझे बात को? ठीक है, अब एक छोटा सा पॉइंट और, ये कैसे पता चलेगा कि कौन सा ब्रेक अवे पॉइंट है और कौन सा ब्रेक इन पॉइंट है, ये कैसे पता करोगे? तो यहाँ पे मैक्सिमा मिनिमा वाला कंसेप्ट यूज कर लिया करो, यहाँ पे मैक्सिमा मिनिमा वाला कंसेप्ट यूज कर लिया करो। डी के बाई डी एस तो आप ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हो, एक बार उसको और डिफ्रेंशिएट कर दो। अगर D two K by D S square की वैल्यू नेगेटिव आती है, अगर D two K by D S square की वैल्यू नेगेटिव आ जाती है तो ब्रेक अवे पॉइंट बनेगा। तो आप बोलोगे इसका मतलब तो ये हुआ ना सर कि S equal to minus A वाला जो पॉइंट था ये पॉइंट ऑफ लोकल मैक्सिमा था, बिल्कुल सही बात है। S equal to minus C वाला point point of local minima था, बिल्कुल सही बात है।
तो देखिए अगर आप नोटिस कर रहे हो तो आप कर क्या रहे हो बेसिकली, आप क्या कर रहे हो, देखो के को as a function of S ही तो निकाल रहे हो, this K is as a function of S, जैसे आप ऐसे लिखते हो F x equal to X square, यही तो लिखा हुआ है, K is equal to some S square, तो आप इसको ऐसे लिख सकते थे K as a function of S. जैसे आप यहाँ पे मैक्सिमम का कंसेप्ट यूज करते थे यहाँ पे कर लो। तो आपको ब्रेक पॉइंट कैलकुलेट करने के लिए ना कुछ करना नहीं होता है, के को as a function of S identify करना होता है। और के को as a function of S आप कैसे निकालोगे, जाहिर सी बात है उसके लिए आपको कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन चाहिए होगी, है ना। तो के को as a function of S निकालते हैं, D K by D S करके जो क्रिटिकल पॉइंट्स आते हैं, D K by D S equal to zero किया, क्रिटिकल पॉइंट्स मिल गए, these are the possible break points. उसके बाद फिर आप क्या कर सकते हो, आप ये आइडेंटिफाई कर सकते हो एटलीस्ट यहीं से कि कौन-कौन से वैलिड हैं, कौन-कौन से इनवैलिड हैं। जो वैलिड हैं उनको आप वापस से चेक कर सकते थे D two K by D S square से, अगर वो नेगेटिव आ जाता तो वो ब्रेक अवे पॉइंट होता है, यानी break away point always represents the point of local maxima and break in point always represents the point of local minima. बहुत सारे लोग इसको फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्ट से भी आ, कर सकते थे, मतलब कि वेवी कर्व से भी कर सकते थे। तो बिल्कुल वही सेम कंसेप्ट आपको यहाँ पे यूज करना है, समझे? ठीक है, चलो इसका बताना। जैसे मान लो अगर कभी हमारे पास एक्सप्रेशन ऐसा आ जाता है D K by D S, इसमें देखिए S plus A square, S plus B cube, S plus C की पावर फोर। सपोज मैंने इसको प्लॉट करके देखा या आइडेंटिफाई किया, S equal to minus A हमारा वैलिड ब्रेक पॉइंट था, ठीक है, ये वैलिड ब्रेक पॉइंट था, इनवैलिड को छोड़ देते हैं, ये भी वैलिड ब्रेक पॉइंट था। तो हमें कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे कितनी ब्रांचेस मीट कर रही हैं? इसकी पावर थी दो, तो यहाँ पे three branches of root locus will coincide, three branches of root locus will coincide. S equal to minus C अगर एक वैलिड ब्रेक पॉइंट था, इसकी पावर थी चार, so five branches of root locus will coincide. समझ गए मेरी बात को? ठीक है, बाकी आपको ये कैसे पता चलेगा कि ये ब्रेक अवे है या ब्रेक in है, बताइए कैसे पता करोगे यहाँ पे कि ये ब्रेक अवे है या ब्रेक in है, बताइए। यहाँ पे डिफरेंशिएशन वाला कंसेप्ट यूज नहीं करते हैं, ठीक है, यहाँ पे फिर आपको वाया प्लॉटिंग ही जाना पड़ेगा, ठीक है। नहीं, वेवी कर्व से भी फिर यहाँ पे अंदाजा आप नहीं लगा पाओगे कि वो ब्रेक अवे होगा या ब्रेक in होगा, क्योंकि अब तीन ब्रांचेज आ रही है ना, जब तीन ब्रांचेज आ रही हैं तो तीनों ब्रांचेस कहीं से भी आ सकती हैं। हो सकता है दो रियल एक्सिस से आ रही हो और एक आपका कॉम्प्लेक्स वाली लोकेशन से आ रहा हो, तो बड़ा डाइसी सा सिचुएशन ऐसे केसेस में बनता है। तो ऐसे केसेस में जनरली हम क्या करते हैं, हम ये बोलते हैं कि प्लॉट करेंगे, प्लॉट करके देख लेंगे कि उसका नेचर कैसा है। वहां पे आप डबल डिफरेंशिएट करके नहीं बता सकते हो कि ये ब्रेक अवे है या ब्रेक in है। आई बात समझ में?
ठीक है, तो अगर इन सारी बातों को मैं कंक्लूड करूँ तो कुल मिला जुला के मैं ये बोलना चाहता हूँ कि जब भी हम ब्रेक पॉइंट की बात कर रहे हैं, ब्रेक पॉइंट की, तो हम के को as a function of S calculate करेंगे, जिसके लिए कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन पिक्चर में आ जाएगा। कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन आप निकाल सकते हो C S by R S से, ठीक है, उसका जो डिनोमिनेटर पॉलिनोमियल होगा। उसके बाद के को as a function of S निकालिए, उसको डिफ्रेंशिएट करिए। डिफ्रेंशिएट करने से आपको जो क्रिटिकल पॉइंट्स मिलेंगे इक्वल टू जीरो पुट करने से, वो बेसिकली आपके पॉसिबल ब्रेक पॉइंट्स हो जाएँगे। अब उस पॉसिबल में से वैलिड ब्रेक पॉइंट्स निकालना आपका काम है, क्योंकि आपको पता है कि कोई एक पर्टिकुलर पॉइंट रूट लोकस पे लाई करेगा, उसकी आ, कैसे कैलकुलेशन की जाती है। रियल है तो तुरंत पता चल जाएगा, कॉम्प्लेक्स है तो थोड़ा टाइम लगेगा। जैसे आपको पता चल गया कि वो आपके रूट लोकस का पार्ट है, फिर आपके दिमाग में सवाल आएगा कि भाई ये ब्रेक अवे था कि ब्रेक in था। अगर वो ब्रेक अवे होगा तो उस पर डबल डेरिवेटिव नेगेटिव आएगा, मतलब वो पॉइंट ऑफ लोकल मैक्स होगा। और अगर वो ब्रेक in होगा तो वहाँ पे डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव आएगा, मतलब वो पॉइंट ऑफ लोकल मिन होगा। बहुत से लोग इसको फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्ट से भी कर सकते हैं, बट ये सारा प्रोसीजर आप तभी करें जब D K by D S के सारे के सारे जो फैक्टर्स आप लोग आपको दिख रहे हैं उनकी पावर वन हो। अगर किसी फैक्टर की पावर टू या किसी फैक्टर की पावर थ्री आ जाती है, फिर उस केस में आप डबल डेरिवेटिव टेस्ट से कुछ भी कंक्लूसिव नहीं बता सकते, ना ही फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव टेस्ट या वेवी कर्व से कुछ भी कंक्लूसिव एविडेंस आप वहां पे दे सकते हैं। तो वहां पे कोई भी कंक्लूसिव एविडेंस आप नहीं दे पाएंगे, फिर आपको प्रॉपर प्लॉटिंग करके ही उनके नेचर के बारे में कॉमेंट करना पड़ेगा। आई बात समझ में? परफेक्ट। चलो, what is angle of departure? Angle of departure कब कैलकुलेट किया जाता है? तो आप बोलोगे sir angle of departure calculate किया जाता है तभी जब जब आपके open loop poles complex locations पे प्रेजेंट हो, ठीक है। कॉम्प्लेक्स ओपन लूप पोल्स जब प्रेजेंट होते हैं तभी एंगल ऑफ डिपार्चर कैलकुलेट किया जाता है। क्या फॉर्मूला होता है एंगल ऑफ डिपार्चर का? 180 degree minus phi P minus phi Z, 180 degree minus phi P minus phi Z. Phi P क्या होता है? जिस भी कॉम्प्लेक्स पोल पे आपको एंगल ऑफ डिपार्चर कैलकुलेट करना है उसको फिक्स कर लो। अब देखो कि बाकी सारे पोल्स उस पर कितना एंगल बना रहे हैं, वो टोटल एंगल फाइव पी हो जाएगा। सिस्टम में जितने जीरोस प्रेजेंट है एक बार चेक करिए, सारे के सारे जीरोस उस डिजायर्ड पोल पे कितना एंगल बना रहे हैं वो फाइव जेड हो जाएगा। Five P minus five Z निकालिए, 180 में से घटा दीजिए, ठीक है, चल जाएगा। बड़ा ही आसान सा कंसेप्ट, बहुत ही आसान सा कंसेप्ट, ठीक है। तो ये फॉर्मुलेस तो हमको याद ही होते हैं, इसमें कोई इशू है नहीं, ठीक है। Angle of arrival, angle of arrival किसके लिए कैलकुलेट करते हो? कॉम्प्लेक्स ओपन लूप जीरोस के लिए कैलकुलेट करते हो भाई साहब इसको आप, ठीक है। तो एंगल ऑफ अराइवल आपका क्या होता है? 180 डिग्री माइनस, देखिए एंगल ऑफ अराइवल में ये phi Z minus phi P हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जीरो डोमिनेट कर रहा है। तो जिस भी जिस भी पॉइंट पे आप एंगल ऑफ अराइवल कैलकुलेट करना चाहते हो उसको फिक्स कर लो। देखो बाकी जीरोस उस पर कितना एंगल सबटेंड कर रहे हैं उसको अलग से नोट डाउन कर लीजिए। फिर देखिए सिस्टम में जितने पोल्स प्रेजेंट थे वो अगेन उस कॉम्प्लेक्स ओपन लूप जीरो पे कितना एंगल सबटेंड कर रहे हैं उसको अलग कैलकुलेट कर लीजिए। फाइव जेड मिल जाएगा, फाइव पे मिल जाएगा, तो एंगल ऑफ अराइवल कैलकुलेट कर लीजिए, ठीक है।
ठीक, चलो अब एक इसमें लास्ट पॉइंट होता है intersection with J omega axis. Intersection with J omega axis कैसे कैलकुलेट होता है बताएंगे आप लोग? Intersection with J omega axis calculate करने के लिए सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाइए, और अगर मान लीजिए कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाने के बाद ऑर्डर रो जीरो नहीं हुई, या ऑड रो तो जीरो हुई मगर ऑड रो जैसे आपने जीरो किया के नेगेटिव आ गया, या अगर ऑड रो जीरो हुई के की वैल्यू भी पॉजिटिव आ गई मगर ऑक्सिलरी इक्वेशन के रूट्स जे ओमेगा एक्सिस पे नहीं आए। अगर ये तीन केसेस बनते हैं तो आप बोलते हो कि भाई जे ओमेगा एक्सिस से कोई इंटरसेक्शन नहीं हो रहा हमारे रूट लोकस का, है ना। तो जे ओमेगा एक्सिस से रूट लोकस का इंटरसेक्शन होगा कब? जब ऑड रो जीरो हो, वहां से के की वैल्यू पॉजिटिव आ जाए, साथ के साथ जो ऑक्सिलरी इक्वेशन है उसके रूट्स जे ओमेगा एक्सिस पे आ जाए। जब ये तीन चीजें साइमल्टेनियसली सेटिस्फाई होती हैं फिर आप बोलते हो कि हाँ मेरा जो रूट लोकस है वो जे ओमेगा एक्सिस को इंटरसेक्ट कर रहा है। चेक कर लीजिए, बात समझ में आई? परफेक्ट। चलो अब बात करते हैं, डीआरएल के रूल तो हो गए, अब देखते हैं सीआरएल में क्या चीजें डिफरेंट हो जाएंगी। ठीक है, सीआरएल में देखिए ओरिजिनेशन पॉइंट और termination point same as DRL, मतलब कॉम्प्लीमेंट्री रूट लोकस पहले आपको अंदाजा लगाना पड़ेगा, अंदाजा लगाना पड़ेगा कि कॉम्प्लीमेंट्री रूट लोकस होता क्या है, जो कि हमने स्टार्टिंग में डिस्कस कर लिया कि कॉम्प्लीमेंट्री रूट लोकस कब कब बनेगा। मान लो आपने अंदाजा लगा लिया बनेगा, तो वहां से भी कॉम्प्लीमेंट्री रूट लोकस ओरिजिनेट कहां से होगा? ओपन लूप पोल से। टर्मिनेट कहां पे होगा? ओपन लूप जीरोस पे। डन है ये बात? बोलो भाई हाँ या ना। क्या हुआ, थक गए इतनी जल्दी? चलो रूट लोकस के बाद आप लोगों को एक कहानी सुनाते हैं, पहले रूट लोकस कंप्लीट करते हैं, ठीक है? तो हमारे पास एक मोटिवेशन रहेगा आगे कंटिन्यू करने के लिए। चलो perfect. Existence of root locus on real axis, existence of root locus on real axis, बताओ रूट लोकस जो है वो रियल एक्सिस पे कहाँ एग्जिस्ट करेगा सीआरएल के केस में? तो आप बोलोगे सर देखिए सीआरएल के केस में हम जस्ट ऑपोजिट कर देंगे, हम बोलेंगे कि हमारा रियल एक्सिस का उतना हिस्सा सीआरएल का पार्ट होगा जिसके राइट हाफ साइड में number of poles and zeros even होंगे। यानी आप ऐसा बोल सकते हो कि पूरी रियल एक्सिस हमेशा दो हिस्सों में बटी रहेगी, कुछ हिस्से सीआरएल का पार्ट होंगे और कुछ हिस्से डीआरएल का पार्ट होंगे, है या नहीं भाई? अगर number of poles and zeros right half side में ऑड हो गए तो वो सीआरएल का पार्ट हो गया, इवन हो गया तो डीआरएल का पार्ट हो गया। मतलब अगर मैं अपने दो पोल्स के लोकेशन को यहाँ पे फिक्स करता, देखो एक पोल ये एक पोल ये, तो क्या पूरे रियल एक्सिस का मैं सेगमेंटेशन कर सकता था? यहाँ पे मैंने देखा इसके राइट हाफ साइड में number of poles and zeros even थे, तो मैंने बोला भाई ये सीआरएल का पार्ट होगा। इसके आगे देखा बीच में खड़े होके तो नंबर ऑफ पोल्स ऑड थे, तो डीआरएल सीआरएल।
तो आगे से आप पूरी रियल एक्सिस का सेगमेंटेशन कर सकते हो। ओके, समझे मेरी बात को? बहुत ही बढ़िया। Identification whether a point is part of root locus. अगर मान लीजिए किसी रियल पॉइंट को चेक करना है तो ये तो बड़ा आसान सा काम है। आप देख लो कि भाई वो रियल लाइन पे सीआरएल का पार्ट है कि नहीं है, अगर है तो फिर उसको सेलेक्ट कर लेना। अदरवाइज अगर आपको ये चेक करना है कि S equal to S naught is complex और इमेजिनरी, तो इसको कैसे चेक करोगे? फिर से वही कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाना, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाने के बाद आप एंगल कंडीशन सेटिस्फाई कर लेना। अगर वो सीआरएल बन रहा होगा तो ये पक्की बात है कि एंगल की कंडीशन टू एन पाई आ रही होगी। समझे मेरी बात को? ये पक्की बात है कि एंगल की कंडीशन टू एन पाई आ रही होगी। बट जनरली इसमें तरीका यही होता है कि आप कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन के हिसाब से सॉल्व करिए। One plus G S H S लिख लो, one plus G S H S बनाने के बाद आपको वहां से one plus K F S type का कुछ मिल जाएगा। के एफ एस को एक साइड रखो, पॉजिटिव वाले कंपोनेंट्स को, और बाकी सारे कंपोनेंट्स को राइट हाफ साइड में भेज दो। तो यहाँ पे ये आपको इवन मल्टीपल्स ऑफ पाई मिल जाएगा। समझे मेरी बात को? चलो आगे बढ़ते हैं। Angle of asymptotes, angle of asymptotes का आप कैलकुलेट करते हो when P is not equal to Z. CRL के केस में जरा नोटिस करिए आप सभी लोग केयरफुली कि यहाँ पे टू के प्लस वन नहीं है, this is two K only. अगर P की वैल्यू Z से ज्यादा है तो it is two K pi, और अगर Z की वैल्यू P से ज्यादा है तो ये two K pi upon Z minus P। यहाँ पर भी K आपका जीरो वन टू से लेके P minus Z minus one तक है, एट द सेम टाइम यहाँ पर भी। ओके डन। इसके भी कुछ टेबल होते थे जो हम लोगों को याद होते थे। P minus Z या Z minus P one आएगा तो जीरो डिग्री, दो आएगा तो zero degree and one eighty degree, तीन आएगा तो zero one twenty two forty, four आएगा तो zero ninety one eighty two seventy. तो ये डायरेक्ट याद रखो यार, इसको डायरेक्ट याद रखने की कोशिश करो, सीआरएल वाला भी और डीआरएल वाला भी, दोनों। सीआरएल के केस में अगर आपका P माइनस जेड वन आ रहा है तो जीरो डिग्री, दो आ रहा है तो जीरो एक सौ अस्सी, तीन आ रहा है तो जीरो एक सौ बीस और आपका तीन सौ डिग्री एंड, सॉरी दो सौ चालीस डिग्री, एंड अगर चार आ रहा है तो जीरो नब्बे एक सौ अस्सी दो सौ सत्तर। ठीक, चलिए सेंट्रॉइड की calculation same as DRL, formula वही लगेगा और तभी कैलकुलेट करोगे जब P की वैल्यू Z के बराबर नहीं है। Sigma P minus sigma Z upon P minus Z, सारी प्रॉपर्टीज अभी भी वैसी रहेंगी। एंगल ऑफ असिम्प्टोट्स इसी पॉइंट से कैलकुलेट होगा आपका, ये रूट लोकस का पार्ट हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, वी आर नॉट श्योर। ठीक है, ब्रेक पॉइंट्स, ब्रेक पॉइंट्स की कैलकुलेशन तो बिल्कुल सेम रहेगी, बस आपके जो वैलिडिटी कंडीशन है वो चेंज हो जाएगी, है ना। वैलिडिटी कंडीशन ही तो चेंज होगी, calculation remains the same. D K by D S को अभी भी आपको जीरो ही पुट करना है, यहाँ से पॉसिबल ब्रेक पॉइंट्स मिलेंगे, पॉसिबल क्रिटिकल पॉइंट्स यहाँ से मिल जाएंगे, बट वैलिडिटी आपके अकॉर्डिंगली चेंज हो जाएगी, क्योंकि अगर वो सी आर एल का पार्ट है तो फिर आप रियल एक्सिस पे देखोगे कि कहाँ पे राइट हाफ साइड में number of poles and zeros even आ रहे हैं, तभी वो आपका, अ, वैलिड ब्रेक पॉइंट होगा। सिमिलरली मान लीजिए कोई वैल्यू यहाँ से कॉम्प्लेक्स आ जाती है, तो फिर आप कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बना के S equal to S naught put करके टू एन पाई वाली एंगल कंडीशन चेक करने की कोशिश करोगे, ठीक है। तो याद रखिएगा ब्रेक पॉइंट की कैलकुलेशन सेम रहती है, वैलिडिटी चेंज हो जाती है। ओके, चलिए एंगल ऑफ डिपार्चर में क्या होता है, 180 डिग्री जो एंगल आपका था डायरेक्ट रूट लोकस में, उसको 0 डिग्री से रिप्लेस कर दो और कुछ नहीं करना है, बाकी ये सेम है। Angle of departure complex pole के लिए कैलकुलेट होगा, जिस कॉम्प्लेक्स पोल को निकाल रहे हो उसको फिक्स कर लो, बाकी जितने पोल सिस्टम में बचे हैं उस पर एंगल कैलकुलेट कर लो, फाइव पी हो जाएगा, सारे जीरो से एंगल कैलकुलेट कर लो, five Z, zero degree, 180 degree should be replaced by 0 degree, that's it. Okay, वैसे यहाँ पे देखो angle of arrival five Z minus five P, ये जो 180 डिग्री था this will be replaced by 0 degree itself. Intersection with J omega axis exactly same with respect to DRL, जैसे डीआरएल में था एग्जैक्टली सेम कंडीशन यहाँ पे भी आपको यूज करनी पड़ेगी, ठीक है। एक नोट बोल रहा है कि जो आपके डीआरएल और सीआरएल होते हैं दोनों ही सिमेट्रिक अबाउट रियल एक्सिस होते हैं। रियल एक्सिस का मतलब हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट पूरा रूट लोकस आपको सिमेट्रिकल मिलेगा। आई बात समझ में? चलो इसमें बताइए, मान लीजिए, मान लीजिए कि हम इसका रूट लोकस बनाना चाहते हैं इसका, तो हमें क्या चेंज करना चाहिए? ठीक है, बताओ क्या चेंज करना चाहिए अगर हम इसका रूट लोकस बनाना चाहते हैं तो। फाइव जेड का क्या शॉर्टकट है यार, वो तो आपको निकालना ही पड़ेगा ना। तो आप बोलोगे सर एस का कोएफिशिएंट पॉजिटिव करना पड़ेगा, तो ये होगा minus S minus one upon S plus two, है ना। इसमें आपको अपने टी एस को कन्वर्ट करना पड़ेगा। ओके ठीक है, ये तो मैंने बता ही दिया स्टार्टिंग में आप लोगों को। All the rules of DRL CRL are valid only when coefficient of S, coefficient of S is positive and 1, positive and non-unity, ठीक है, पॉजिटिव होना इंपॉर्टेंट।
Clear everyone? चलो इसी के साथ एक पड़ाव हमने और पार कर लिया। रूट लोकस में कुछ चीज़ें मैं आपको रिकमेंड करूँगा, जैसे कि, अ, रूट लोकस की प्लॉटिंग आप लोग ज़रूर एक बार थोड़ा देख लीजिए, और रूट लोकस के क्वेश्चंस थोड़ा और अभी तक प्रैक्टिस कर लिए होंगे आपने, बट मैंने जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हो सकती थी सारी आप लोगों को यहाँ पे बता दी, ठीक है। अब अगला चैप्टर स्टार्ट करते हैं, अप्रॉक्सीमेट फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स, ठीक है। इसमें दो डिस्कशंस होते थे अपने, एक तो बोर्ड प्लॉट वाले और दूसरा एग्जैक्ट फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स वाला, ठीक है। चलो, सेंटर और रेडियस क्यों याद रखोगे? जितने भी सर्कल वाले क्वेश्चंस आते हैं ना उसमें ब्रेक पॉइंट कैलकुलेट कर लिया करो। ब्रेक पॉइंट को जोड़ के दो से डिवाइड कर दोगे तो तुमको रेडियस मिल जाएगी, और घटा के दो से डिवाइड कर दोगे तो सेंटर मिल जाएगा। सॉरी, जोड़ के दो से डिवाइड करोगे तो सेंटर मिल जाएगा, घटा के दो से डिवाइड करोगे तो रेडियस मिल जाएगा, ठीक है। जितने भी सर्कल वाले क्वेश्चंस होते हैं ना उसमें आपको कुछ याद नहीं रखना है, आप उसका ब्रेक पॉइंट कैलकुलेशन पे ज़्यादा ध्यान दो। फाइन। चलो एक, एक कहानी आपको सुनाते हैं, उसके बाद इसके आगे का डिस्कशन कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। ठीक है, कहानी से पहले, कहानी से पहले मैं आपको एक वो बता देता हूँ कि कहानी का टाइमलाइन क्या है, तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है, ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। जैसे मान लो, अ, ESE 2014, ठीक है, इसका मैं आपको टाइमलाइन बता रहा हूँ। ESE 2014 का जो एग्ज़ाम हुआ था, एग्ज़ाम वो आपका हुआ था जून 2014, ठीक है। इंटरव्यू उसका हुआ था जैन 2015। रिजल्ट आया था, रिजल्ट आया था मार्च 2015। डिपार्टमेंट मिला था सितंबर 2015, ठीक है, रेलवेज। समझ आ गया टाइमलाइन आपको? और ज्वाइनिंग थी 21 दिसंबर, दिसंबर 2015।
ठीक है, चलो उसके साथ साथ ESE 2015 का जो एग्ज़ाम था वो था जून 2015। रिजल्ट कब आया ये देखो, इस टाइम रैंक थी 98। तो मैं आप लोगों से एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछूं, एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछूं आप लोगों से। देखिए, जैसे मान लीजिए मैंने जून 2014 को एग्ज़ाम दिया, जनवरी 2015 में इंटरव्यू हुआ, रिजल्ट आया, रिजल्ट में 98 रैंक मिली, डिपार्टमेंट मिल रहा है सितंबर 2025 को। तो आप मुझे बताइए, अगर आप मेरी जगह होते तो क्या आप ये 2015 वाला ESE देते या नहीं देते? बस इतना बता दो। भाई रिजल्ट आया मार्च में, रैंक आ गया अट्ठानवे, अब ये थोड़ी पता है कि रेलवेज मिलेगा कि क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। तो सेफर साइड रहने के लिए जाहिर सी बात है हम जून वाला एग्जाम दे देते ना, ये वाला, कि क्या पता 98 पे शायद कोई अच्छा डिपार्टमेंट नहीं मिले या पता लगे मिल भी जाए, क्या मिले कुछ नहीं पता हो सकता है ना। ये तो जो हम आपने जून में एग्ज़ाम दे दिया उसके बाद आपको ये डिपार्टमेंट एलोकेट होता ना, ठीक है। तो मैं आपको ये जो मेरे साथ 2015 का इंटरव्यू हुआ था ना 3 दिसंबर को, उसका मैं आपको स्टोरी बताता हूँ कि उसमें क्या घटनाएँ हुई थी, ठीक है। देखिए 3 दिसंबर को मेरा इंटरव्यू था, ठीक है, 3 दिसंबर को मेरा इंटरव्यू था। इंटरव्यू देने के लिए मैं गया, हमारे जो बोर्ड मेंबर थे, जो बोर्ड मेंबर थे उनका नाम था छतर सिंह, हरियाणा कैडर के रिटायर्ड आईपीएस ऑफिसर थे, बहुत खतरनाक, मतलब बहुत कम मार्क्स देते थे वो इंटरव्यू में हमेशा। तो जब मैं 3 दिसंबर को इंटरव्यू देने गया तो उससे पहले क्या होता है ना, इंजीनियरिंग सर्विसेज के इंटरव्यू से पहले आपको डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म भरना रहता है। तो डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म में आपको अपना सारा प्रीवियस डिटेल्ड भरना पड़ता है। सारा प्रीवियस डिटेल में ऑब्वियसली जब मैं 3 दिसंबर को देने जा रहा हूँ तो उसमें फिर ये पता ही चल गया कि हाँ मुझे रेलवेज मिल गया और मैं उसमें सेलेक्ट हो गया हूँ। तो पहला क्वेश्चन मुझसे यही पूछा गया था कि आपको जब रेलवे मिल गया है, आप जब ऑलरेडी सिलेक्ट हो चुके हो, तो आपने एग्ज़ाम दिया क्यों 2015 वाला, ठीक है। डांटते हुए उन्होंने पूछा कि भाई क्यों एक सीट ख़राब कर रहे हो तुम, ऑलरेडी तुम सेलेक्ट हो चुके हो, रेलवे मिल गया है, सबसे अच्छा डिपार्टमेंट होता है, दोबारा तुमने एग्ज़ाम क्यों दिया। तो जब उन्होंने मुझसे पूछा ना तो मेरे सामने एक वाइट शीट पड़ी हुई थी, वाइट शीट पे यही सारी चीज़ें लिख के मैंने उनको समझाई। मैंने देखा सर जून यहाँ पे एग्ज़ाम होता है, रैंक 98 आती है, पता नहीं था कौन सा डिपार्टमेंट मिलेगा, इस वजह से मैंने दोबारा एग्ज़ाम दे दिया। तो जब मैं, और उसके बाद मैंने उनसे पूछा भी, जब मैंने ये बताया, मैंने कहा सर अगर आप मेरी जगह पे होते तो आप दोबारा एग्ज़ाम देते कि नहीं देते। अब यार जाहिर सी बात है जो चेयरपर्सन बैठा है वो ना तो हाँ बोल सकता है ना तो ना बोल सकता है, क्योंकि इसकी ईगो तो बहुत हाई स्टेट पे होती है। तो उसने बगल वाले को ट्रांसफ़र कर दिया, उसने कहा अब तुम इसको संभालो।
2013 में भी मैंने एक बार इंटरव्यू दिया था, एक बार मैंने 2014 में भी इंटरव्यू दिया था। जाहिर सी बात है मैं भी आप लोगों की तरह इंजीनियर हूँ, मेरी भी वही हॉबी है playing cricket and watching movies. यही हॉबी सबकी होती है। किसी भी इंजीनियर को पकड़ लोगे, सुनो भाई क्या हॉबी है तुम्हारी, प्लेइंग क्रिकेट वॉचिंग मूवीज़। तो जब मैंने यहाँ पे भी वही लिखा था, यहाँ पे भी वही लिखा हुआ था, तो मेरा एक दोस्त मुझे मिल गया था 2015 वाले इंटरव्यू से पहले एक दोस्त मिल गया, कह रहा अबे यार तुम ये कैसी हॉबी लिख रहे हो, ये कोई हॉबी थोड़ी होती है प्लेइंग क्रिकेट वॉचिंग मूवीज़, थोड़ा फैंसी हॉबीज़ लिखो। तो क्या होता है एग्जामिनर तुम्हारी हॉबी पे ही तुमसे क्वेश्चंस पूछेगा। तो मैंने उससे पूछा अपने दोस्त से, मैंने कहा तुम्हारी क्या हॉबी भाई ये तो बता दो। तो उसने बताया कि मेरी हॉबी है कीरोमैंसी, कीरोमैंसी है मेरी हॉबी। मैंने कहा यार बहुत ही खतरनाक हॉबी है यार तुम्हारी, ये कैसी हॉबी होती कीरोमैंसी, मतलब क्या है इसका? तो उसने बताया कीरोमैंसी का मतलब होता है हाथ की रेखाएं पढ़ना। कीरोमैंसी एक जापानीज वर्ड है, कीरो जापानीज वर्ड है और शायद ये रिलेटेड होता है सुपरस्टिशन से, ठीक है। तो उसने कहा कि इसका मतलब होता है हाथ पढ़ना। तो मैंने कहा यार मैं भी यही हॉबी अपना लेता हूँ, थोड़ा बहुत गूगल सर्च कर लूँगा, देख लूँगा क्या होता है, कौन सी रेखा कहाँ पे जाती है। हॉबी है, कोई इसके एक्सपर्ट थोड़ी है, कोई प्रोफेशनल थोड़ी है। तो एक हॉबी मैंने लिख दी ये उसको देख के, जो मेरा दोस्त था। दूसरी हॉबी मैंने लिख दी राइटिंग पोइट्री, ठीक है। दूसरी हॉबी मैंने लिख दी राइटिंग पोइट्री, ठीक है। एक कविता रट के गया था, सोचा था कि अगर पूछेगा तो वही कविता सुना दूंगा कि यही है मेरा पोइट्री। तो जो दूसरा वाला पैनल में बैठा हुआ था इंसान ना, उसने जब देखा मेरा, देखा तो उसने सबसे पहले उसने मुझसे पूछा राइटिंग पोइट्री। उसने पूछा कि have you written any poem on radars and satellite. तो मैं एक बार उसका मुंह देख रहा था और एक बार मेरे सामने जो वाइट प्लेन शीट थी उसको देख रहा था। मैंने कहा भाई पोइट्री तो उसको देख के लिखी जाती है ना जिसको देख के कुछ फीलिंग आए। रडार और सैटेलाइट देख के कोई फीलिंग थोड़ी आएगी, किसी को रडार और सैटेलाइट से थोड़ी प्यार होता है, है ना। जिसको होता होगा भाई वो लिखेगा, मुझे तो नहीं है एटलीस्ट। बोलता है ऑप्टिकल फाइबर, मैंने कहा नहीं नहीं वो भी नहीं। फिर पूछता है रैंडम वेरिएबल पे कोई पोयम, मैंने कहा भाई पागल हो गया क्या पूरी तरीके से। मैंने कहा सर नहीं लिखी पोयम। मैं सोच रहा था कि वो मुझसे पूछे कि तुमने कौन सी पोयम लिखी है तो मैं उसको बताऊं, मगर उसने पूछा नहीं मुझसे। फिर अचानक से उसकी नज़र इस पर गई, कीरोमैंसी। बोला ये क्या होता है कीरोमैंसी? मैंने कहा सर कीरोमैंसी का मतलब होता है हाथ की रेखाएं पढ़ना। तो तुरंत उसने अपना हाथ ऐसे आगे कर दिया कि ये देखो पढ़ के बताओ। तो मैंने सबसे पहले उसकी उम्र देखी, उम्र उसकी थी करीबन मान के चलिए 75 प्लस शायद वो रहे होंगे, ठीक है। मैंने पूछा सर क्या बताना इसमें देख के? बोलता है कि ये बताओ मेरा भविष्य कैसा होगा। मैंने कहा कि भाई उम्र आपकी है 75, पूछ रहे हो भविष्य कैसा होगा, भविष्य है कहाँ पे? ये मैंने मन में बोला, ये मैंने मन में बोला। मैंने कहा हाँ सर लाइए देखता हूँ। देखा मैंने, मैंने बोला कि सर आपकी जो हार्ट की लाइन है वो बहुत अच्छी है, आप भविष्य में बहुत अच्छा करोगे, आपका बुद्ध उच्च है, आपका ये उच्च है, सब बता दिया। तो बड़ा खुश हो गया उसने कहा कि चलो चलो मेरा भविष्य सिक्योर है, बातें बहुत मीठी मीठी कर रही है। अगले वाले को ट्रांसफ़र करते हैं। अगले वाले को जब ट्रांसफ़र किया गया ना, तो वो एक मैम थी, अगली अगली एक मैम थी, उन्होंने मुझसे पूछा कि ये बताओ तुमको रेलवेज़ तो मिल ही चुका है, रेलवेज़ में ऑलरेडी तुमको अलॉटमेंट हो चुका है, तो अगर कोई काम तुमको करना हो जिसमें करप्शन करके दो महीने में कंप्लीट हो जाएगा और बिना करप्शन किए वो दो साल तक चलेगा, तो कौन सा रास्ता अपनाओगे? तो मैंने बोला कि मैम जाहिर सी बात है बिना करप्शन वाला रास्ता अपनाऊंगा, ठीक है। और मेरी हंसी देख के वो समझ गई कि गलत झूठ बोल रही है। फिर उन्होंने बोला पक्का बताओ कौन सा? मैंने कहा मैम ऑब्वियसली बिना करप्शन वाला रास्ता, दो साल लगे तो लगे, करप्शन नहीं करेंगे। तो इंटरव्यू में क्या होता है ना, कभी भी करप्शन रिलेटेड क्वेश्चन आए तो आपको बोलना होता है कि भाई नहीं करूंगा, कुछ भी हो जाए, इसमें पाँच सौ साल लग जाए, नहीं हो ये काम, मगर नहीं करूंगा। ये जो मैम थी ये नॉर्थ ईस्ट की मैम थी, ठीक है, इनका नाम मुझे भी याद है, किलिम सुंगला मैम थी नॉर्थ ईस्ट की। तो उनको भी मैंने बता दिया, वो करप्शन करप्शन पड़ी रही, मैंने कहा नहीं करूँगा, नहीं करूँगा, नहीं करूँगा। फिर लास्ट में एक टीचर और थे, एक एक इंटरव्यूअर और थे, उन्होंने पूछा कि आपका फेवरेट क्रिकेटर कौन है? मैंने बोला मेरा favourite cricketer M S Dhoni. तो बोलते हैं कि एम एस धोनी की एक बड़ी अच्छी कैरेक्टरिस्टिक है कि जब भी इंडियन टीम मैच जीतती है तब भी वो कुछ नहीं करते, हारती है तब भी कुछ नहीं, मतलब कोई रिएक्शन नहीं देते। वर्ल्ड कप जीती सब लोग आंसू बहा रहे हैं, वो चुपचाप अपना साइड में जा रहा है। इस सिचुएशन का महाभारत में क्या नाम होता है? मैंने कहा पहली चीज़ तो ये सिचुएशन के बारे में मुझे कुछ पता नहीं, और ऊपर से महाभारत में इसके बारे में क्या लिखा गया ये भाई मुझे कैसे पता हो सकता है। मगर फिर अगेन ये सारी बातें मैंने अपने मन में कही, मैंने कहा सर ये तो नहीं पता। तो उन्होंने बोला आपका फेवरेट क्रिकेटर आपको ये नहीं पता कि इस सिचुएशन को क्या बहुत फेमस सिचुएशन ये होती है, आप तो हॉबी भी आपकी है राइटिंग पोएट्रीज, राइटिंग पोएट्रीज है इसका मतलब आप लिटरेचर वगैरह पढ़ते होगे, और महाभारत जैसा लिटरेचर तो हर किसी को पढ़ना चाहिए। मैंने कहा भाई राइटिंग पोएट्री को कहाँ से ले जाके लिटरेचर से रिलेट कर रहा है? मैंने कहा सर नहीं आता। उसके बाद मैं इंटरव्यू देख के हो गया interview, thank you so much, जाइए। बाहर गए तो मेरा एक दोस्त मिल गया, लकीली दोस्त नहीं था मेरा इंटरव्यूअर, मेरे इंटरव्यू से जस्ट पहले उसका इंटरव्यू हुआ था तो वो रुका हुआ था। तो उसने मुझसे पूछा कि क्या क्या पूछा गया, मैंने उसको बताया कि ये ये फला फला चीज़ पूछी गई। लकीली वो जो था बंदा वो कुरुक्षेत्र का था, तो उसने मुझे बताया कि एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन उससे ही पूछा गया था और उसको इस सिचुएशन का नाम पता था। इस सिचुएशन को बोला जाता है स्थित प्रज्ञा, है ना, मतलब कि एक ऐसी सिचुएशन जिसमें आप इमोशंस नहीं आने देते हो, बहुत खुश हो तब भी वैसे ही हो, बहुत निराश हो तब भी वैसे ही हो। Basically you do not allow situations to overpower you. जैसी सिचुएशन है ठीक है चलने दो साइड में, अपना आराम से काम करते हैं, ठीक है, ये था। अब बताओ आप अंदाजन कि मुझे इसमें कितना नंबर मिला होगा इस इंटरव्यू में। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि एक बार मुझे चौहत्तर नंबर मिला था, इस वाले में भी ऐसे ही चौहत्तर पिछहत्तर नंबर मिला था, दो सौ में, दो सौ में से भाई, ठीक है। अब बताओ इस इंटरव्यू में आपको क्या लगता है कितने नंबर मिले होंगे?
ये मेरे आज तक के ना हाईएस्ट नंबर मिले थे भाई 120 नंबर, समझे? मेरे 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 हाईएस्ट नंबर थे यूपीएससी के इंटरव्यू में, और रैंक थी उस साल की 25, 25वीं रैंक थी 2015 में। और मुझे लगता है ना सारा का सारा ये जो कीरोमैंसी वाला था, ये 75 साल वाला, इसने सबको पुश किया होगा कि भाई इसको अच्छे नंबर दो, है ना। इन लोगों ने बोला होगा कि झूठ बोल के गया है, करप्शन करेगा ही करेगा, और ये इसको, इसको ये भी नहीं पता इसका फेवरेट प्लेयर कौन है। इनको तो मैंने चुप ही करा दिया था चेयरमैन को, मैंने कहा आप मेरी जगह होते तो क्या करते। अब वो ना हाँ बोल पाया ना ना बोल पाया, उसको तो मैंने वहीं पे अटका दिया था। ये जो था ना कीरोमैंसी वाला, इसने मुझे नंबर दिए। बोलता है कि मेरा भविष्य बताइए देख के। मैंने कहा भविष्य बच्चा कितना है भाई तुम्हारा, मैं क्या बताऊँ इसमें, तब भी मैंने बता दिया उसको, ठीक है। तो मतलब देखो मैंने ऐसा ऐसा हॉबी लिखने का रिस्क इसलिए लिया क्योंकि मेरी रैंक आ चुकी थी, मुझे पता था ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, नहीं होगा सिलेक्शन, रेलवे मिला पड़ा है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा। तो मैंने थोड़ा, मैंने सोचा रिस्क लेके लिखता हूँ, हॉबी देखता हूँ होता क्या है वहाँ पे। तो आप लोग ऐसी हॉबी मत लिखना जिसमें आपको कमांड नहीं हो, ठीक है। ये मुझे आता थोड़ी है यार, ये तो मैंने ऐसे लिख दिया था कि थोड़ा फैंसी वर्ड देख के पूछेगा दो चार क्वेश्चन, ठीक है। चलो अब आ जाएं असलियत पे। ये तो था मेरी ज़िंदगी से रिलेटेड, अब कुछ ऐसी चीज़ें पढ़ते हैं जिससे आप भी भविष्य में इंटरव्यू दे पाएँ। ओके परफेक्ट, चलो आइए शुरुआत करते हैं हम लोग फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स पे। फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स के आइए चर्चा करना स्टार्ट करते हैं। करें, रेडी हैं सभी लोग, एवरीवन? चलिए शुरू करते हैं। देखिए फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स में क्या होता है, क्या क्या चीज़ें कैलकुलेट करनी होती है। सबसे पहली चीज़ तो आपको ये कैलकुलेट करना होता है कि एक सिस्टम का साइनोसॉइडल इनपुट के लिए जो रिस्पॉन्स आएगा वो आप कैसे कैलकुलेट करोगे, स्ट्रिक्टली साइनोसॉइडल इनपुट के लिए। तो मैंने क्या किया, ये जो मेरा सिस्टम था, अब मैंने इसका लाप्लास ना निकाल के इसका फूरियर ट्रांसफॉर्म निकाल दिया। इसका लाप्लास ना निकाल के इसका फूरियर ट्रांसफॉर्म एच ओमेगा मैंने कैलकुलेट कर दिया। एच ओमेगा मुझे यहाँ पता चल गया। अगर मुझे A sine omega naught T plus phi के करस्पॉन्डिंग आउटपुट लिखना है तो मैं क्या करूँगा, ये जो सिस्टम है ना एच ओमेगा है ना, इसका मैग्नीट्यूड और इसका फेज अलग अलग कैलकुलेट करके रख लूंगा। कहाँ पर? इस फ्रीक्वेंसी पर। ये जो फ्रीक्वेंसी यहाँ पे आपको दिख रही है ना ओमेगा नॉट वाली, इस फ्रीक्वेंसी पे इसका मैग्नीट्यूड फेज अलग अलग कैलकुलेट करके रख लूंगा। जब मुझे आउटपुट लिखना होगा तो इस ए को मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा मॉड एच ओमेगा नॉट से, और अंदर जो फेज होगा वहां पे रख दूंगा angle H omega naught. Very very important, हर साल इस पे क्वेश्चन पूछ लेता है यार एक नंबर का, समझे। ये जो आउटपुट आता है इसको बोला जाता है steady state value of the output, है ना, इसको बोलते हैं steady state value of the output. समझ आई बात सभी को?
ठीक है, परफेक्ट। चलो अब बताओ, सिमिलर तरीके से अगर यहाँ पे मैं अप्लाई कर देता A cos omega naught T plus phi, ये हमारा सिस्टम एच ओमेगा। सबसे पहले मैं यहाँ से ओमेगा नॉट की फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट कर लेता, यहाँ से mod H omega naught angle H omega naught निकालता, सिमिलर पैटर्न में मॉड को बाहर मल्टीप्लाई कर देता, एंगल को मैं बाहर अंदर एडजस्ट कर देता, मॉड बाहर एंगल अंदर। डन है, परफेक्ट। चलो कई के बार एग्जामिनर क्या करता है, सिस्टम का जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होता है या सिस्टम का जो फूरियर ट्रांसफॉर्म होता है उसको एफ में मेंशन कर देता है, एच एफ में। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो साइन ओमेगा नॉट टी होता है ना, वहाँ से एफ नॉट बाहर निकालते हैं। क्या बाहर निकालते हो? एफ नॉट. फिर अगेन इसी सिस्टम का एच एफ नॉट मतलब इसका मैग्नीट्यूड और उसका फेज आप कैलकुलेट करते हो और फिर से वही मैग्नीट्यूड बाहर मल्टीप्लाई कर देते हो और फेज को अंदर एडजस्ट कर देते हो। चेक करिए फटाफट, is it fine? I think yes, very very simple. Similar तरीके से केस फोर भी एक बार डिस्कस कर लो। यहाँ पर A cos two pi F naught T था, इसमें आप एफ नॉट डालोगे, ये हो जाएगा एच एफ नॉट, इसका मैग्नीट्यूड अलग कैलकुलेट कर लेना, इसका फेज अलग कैलकुलेट कर लेना, मैग्नीट्यूड को बाहर रहने देना और फेज को अंदर एडजस्ट कर लेना। ठीक है, क्लियर, बहुत ही सिंपल है। आई थिंक ये कंसेप्ट हमारा बहुत अच्छे से क्लियर है। ठीक है, आइए अब एनालिसिस करते हैं सेकेंड ऑर्डर सिस्टम के एग्जैक्ट एनालिसिस, फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स की उसके एनालिसिस करते हैं। बेसिकली इसमें हम क्या करना चाह रहे हैं जरा देखिए। जैसे मान लीजिए ये सिस्टम आपको दिख रहा है R S K omega N square upon S into S plus two zeta omega N, और यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा ये सिस्टम दिखा, यस। यहाँ से क्या इसका transfer function C S by R S हम लिख सकते थे, K omega N square upon S square plus two zeta omega N S plus omega N square लिख सकते हैं, सही बात है। अब अगर कोई मुझसे पूछता है कि ये जो सिस्टम आपको दिख रहा है इसकी फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स एनालिसिस करिए या फ्रीक्वेंसी डोमेन एनालिसिस करिए व्हाटएवर, तो हम क्या करेंगे, इसका लाप्लास निकला पड़ा है, यहाँ पर एस की जगह जे ओमेगा डाल देंगे। जैसे ही मैं यहाँ पर एस की जगह पे जे ओमेगा डालता हूँ, देखिए क्या मुझे एक्सप्रेशन ऐसा कुछ दिख रहा है, K omega N square upon minus omega square plus two zeta omega N S plus omega N square. कर सकते हैं ऐसा? कर लेते हैं, कर दिया हमने। ठीक है, चलिए जरा देखिए, ऐसा करने से क्या अगेन यहां पर हमें एक ऐसा एक्सप्रेशन मिलेगा जिसका मैग्नीट्यूड और फेज हम अलग-अलग <coughs> बता सकते थे। देखो ना, इसका k upon one minus omega N square को मैंने डिवाइड कर दिया ऊपर नीचे, one minus omega square upon omega N square plus J two zeta omega upon omega N. इसका अगर मैं मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करता तो आपको पता है कैसे कैलकुलेट करना है, ये ए है और ये जे बी, तो ये under root A square plus B square, और इसका फेज भी आप कैलकुलेट कर सकते थे। नहीं, रैशनलाइज नहीं करना है, ओमेगा स्क्वायर से डिवाइड कर देना, कुछ नहीं करना है। ये देखो ना, आपने एस की जगह पे जे ओमेगा पुट किया, अब इसी ओमेगा एन स्क्वायर से डिवाइड कर दो नीचे बस, तो ये आपका वन हो जाएगा, ये omega square upon omega N square हो जाएगा, और ये two zeta omega upon omega N हो जाएगा। ओके, आई बात समझ में? ठीक है। अब आपको बस ये बताना है कि अगर आप इसकी प्लॉटिंग करते, ये इसकी प्लॉटिंग करते तो ये प्लॉट कैसे दिखता, बस ये चीज हमको मेक श्योर करनी है, है ना। बस ये देखना है कि इसका प्लॉट अगर आप करते तो कैसा दिखता। तो जाहिर सी बात आपको प्लॉट करना नहीं है, डायरेक्ट याद होना चाहिए इसका प्लॉट कैसा दिखता है, ठीक है। देखिए जरा मैं आपको दिखाता हूँ इसके कुछ सर्टेन केसेस कि इसका प्लॉट कैसे दिखेगा। जैसे मान लो ये एक्सप्रेशन है T S K omega N square upon this, तो अगर मैं इसमें S equal to zero put करता हूँ तो क्या मुझे वैल्यू के मिल जाएगी? आप चाहते हो तो इसको डीसी गेन भी बोल सकते थे के इक्वल टू जीरो को। तो यहाँ पे जो आपका प्लॉट स्टार्ट होगा ना वो कुछ ऐसा दिखेगा। देखिए यहाँ से आपका प्लॉट स्टार्ट होगा के से, एक पीक यहाँ पे अचीव करेगा और उसके बाद ये डाई डाउन कर जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि एक सर्टेन फ्रीक्वेंसी पे ये एक मैक्सिमम वैल्यू को अचीव कर रहा है, जिसको कि हम लोग बोलते हैं एम आर। ये ओमेगा आर को बोला जाता है रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी और इसको बोलते हैं रेजोनेंट पीक, ठीक है। ये देखिए इनिशियल वैल्यू या ओमेगा इक्वल टू जीरो पे वैल्यू के थी और यहाँ पे फ्रीक्वेंसी थी जीरो। अगर मैं ये एक्सपेक्ट करूँ कि इसका मैग्नीट्यूड के से के बाई रूट टू पे आ जाए तो मुझे फ्रीक्वेंसी एक्सिस पे जीरो से लेके ओमेगा सी तक की दूरी तय करनी पड़ेगी, यहाँ से यहाँ तक की। तो इसका जो मैग्नीट्यूड है के, वो घट के के बाई रूट टू हुआ। इस दौरान इसने ये पूरी की पूरी रेंज कवर कर ली। इस पूरी रेंज को बोला जाता है थ्री डीबी बैंडविड्थ। तो ओमेगा सी यहाँ से आपको मिल गया three dB bandwidth of a second order system. समझे बात को? तो कितने पैरामीटर्स यहाँ पे आपको दिख रहे हैं जो कैलकुलेट करने हैं? एक तो एम आर निकालना है आपको, एक तो ओमेगा आर निकालना है, एक तो ओमेगा सी निकालना है। मजे की बात यह है कि ये जो रिस्पॉन्स आप प्लॉट कर रहे हो ना, ये रिस्पॉन्स आपको तभी मिल सकता है जब आपका जीटा जीरो से वन बाई रूट टू के बीच में हो। अगर जीटा वन बाई रूट टू के बराबर हो गया या इससे ज्यादा हो गया, फिर रिस्पॉन्स आपका चेंज हो जाता है। ओके, चलो थैंक यू सो मच यार, thank you so much everyone. ठीक है, वन बाई रूट टू के बीच में हो। इसी का एक दूसरा डायग्राम बनता है जिसमें इस वाली एक्सिस को हम लोग डीबी में कन्वर्ट कर लेते हैं। ये है mod of T of J omega. इसी को अगर मैं डीबी में कन्वर्ट कर लूं तो ये बताओ क्या हो जाएगा, 20 log to the base 10 M R, M R, ये हो जाएगा 20 log to the base 10 K। और ये बता सकते हो वन बाई रूट टू को अगर आप 20 log to the base 10 करोगे तो क्या वो माइनस थ्री डीबी हो जाएगा? चेक करके देखिए। तो ये हो गया 20 log to the base 10 M R, ये हो गया 20 log to the base 10 K, और ये हो गया 20 log to the base 10 K minus three dB. यानी कि जो हम नाम दे रहे थे ना थ्री डीबी बैंडविड्थ, वो काफी हद तक जस्टिफाइड भी है, क्योंकि यहाँ पर जो मैग्नीट्यूड था अगर इसको मैं थ्री डीबी घटाता तो फ्रीक्वेंसी एक्सिस पे इसको इतनी दूरी तय करनी पड़ रही है। तो जाहिर सी बात है ये जो बैंडविड्थ है इसको हम थ्री डीबी बैंडविड्थ बोल सकते हैं। क्लियर है इतनी बात सभी को?
ये जो भी आप बना रहे हो डायग्राम, ये तभी तक बनता है जब जीटा की वैल्यू जीरो से वन बाई रूट टू के बीच में, ठीक है। आइए इसके कुछ फॉर्मुलेज वगैरह हम लोग डिराइव कर लेते हैं। अच्छा, केस थ्री केस फोर भी देख लो। जैसे मान लो अगर हम अपने ट्रांसफर फंक्शन को ऐसा लेते हैं, के मैंने हटा दिया यहाँ से, तो बताओ एस इक्वल टू जीरो पे क्या मिला आपको, वन। तो ये ग्राफ आपका कहाँ से स्टार्ट होगा, वन से स्टार्ट होगा, ठीक है। जो भी एस इक्वल टू जीरो पे वैल्यू होती है ना, ग्राफ आपका वहीं से स्टार्ट होता है। बाकी तो सारा अंडरस्टूड। अगर ये वन था तो वन बाई रूट टू हो जाएगा। अगर आप इसको डीबी में कन्वर्ट करोगे तो ये ट्वेंटी लॉग एम आर होगा, ये ट्वेंटी लॉग वन जीरो हो जाएगा और ये माइनस थ्री डीबी। तो अगर आप इसको डीबी में कन्वर्ट करोगे ना तो ये पॉइंट यहाँ जीरो को एग्जैक्टली टच करने लगेगा। चाहो तो आप देख लो, ये देखो ये पॉइंट एग्जैक्टली जीरो को टच कर रहा है। अगर आपने इसको twenty log to the base ten ले लिया, ये पिकअप किया, यहाँ पे एक इसने पीक बनाया, वापस से नीचे निकल गया, है ना, और ये जो पॉइंट था वो माइनस थ्री डीबी नीचे आ जाएगा। तो बेसिकली जब भी आपको प्लॉटिंग करनी हो तो आपने ट्रांसफर फंक्शन का डीसी वैल्यू जरूर कैलकुलेट कर लें। एस इक्वल टू जीरो जो भी आप कैलकुलेट करोगे वहीं से आपका ग्राफ स्टार्ट होगा। बाकी डीबी में कन्वर्ट करना तो आप सभी लोगों को आता ही है, है ना। आइए कुछ फॉर्मूलेज वगैरह देखते हैं यहाँ पे क्या क्या फॉर्मूलेज हम लोग यहाँ पे डिराइव कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ तो <clears throat> क्या क्या फॉर्मूलेज आपको यहाँ पे निकालने हैं। देखिए ये आपका transfer function K omega N square upon this, S की जगह पे आपने जीरो पुट किया, वैल्यू मिल गई के, यानी स्टार्ट ये आपका हमेशा कहाँ से होगा, के से स्टार्ट होगा और ये चलता चला जाएगा। इसमें ये आपका ओमेगा आर है, ये आपका ओमेगा सी है। सबसे पहला फॉर्मूला रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का ओमेगा आर, ओमेगा आर की वैल्यू हमेशा ओमेगा एन के बराबर होती है। कब? अगर आप जीटा को जीरो पुट कर दें, जो कि आपको दिख भी रहा होगा। जैसे आप यहाँ पे जीटा को जीरो पुट करोगे ओमेगा एन मिल जाएगा। जीटा अगर जीरो से वन बाई रूट टू के बीच में है तो ये होगा omega N under root one minus two zeta square. Zeta square नहीं है, this is not omega D, ये है omega N under root one minus two zeta square. और अगर मैं जीटा की वैल्यू वन बाई रूट टू या उससे ज़्यादा ले लूं तो ये वैल्यू जीरो हो जाती है। कभी-कभी बोला जाता है कि for zeta greater than one by root two there is no concept of, there is no concept of resonant peak. अगर जीटा की वैल्यू आप वन बाई रूट टू से ज़्यादा ले लोगे ना तो जो प्लॉट बनेगा उसमें पीक आएगा ही नहीं, समझे, वो आपका ऐसे ही चला जाएगा। तो बोला जाता है ऐसे केस में जब रेजोनेंट पीक ही नहीं आ रहा है तो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का कंसेप्ट एग्जिस्ट नहीं कर सकता, और जो मैक्सिमम वैल्यू मिल भी रही है वो जीरो पे ही मिल रही है इस केस में। देखो ना यहाँ से नीचे ही चला गया, तो इस वजह से बोला जाता है कि इस केस में ओमेगा आर की वैल्यू आप जीरो कंसिडर कर लो। कभी भी अगर आप ये फॉर्मूला याद करें तो ये तीनों इकट्ठा याद करने की कोशिश करें, ठीक है, तीनों इकट्ठा याद करिए, परफेक्ट। वैसे यहाँ पे देखो जो आपका एम आर का फॉर्मूला होता है ये क्या होता है, जीरो से वन बाई रूट टू के बीच में K upon two zeta under root one minus zeta square. Very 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 important. Generally books वगैरह में अगर आप देखोगे तो वहां पे लिखा होता है one upon two zeta under root one minus zeta square. This is not one upon two zeta under root one minus zeta square, this is K upon two two zeta under root one minus zeta square. K की वैल्यू हमेशा कहाँ से आप कैलकुलेट करते हैं, हमेशा कैलकुलेट करते हैं ट्रांसफर फंक्शन में S equal to zero put करके, समझ गए ना। तो वही आपका के का वैल्यू होता है, परफेक्ट। अगर जीटा की वैल्यू मैं ग्रेटर देन और equal to one by root two ले लूँ तो इसकी वैल्यू के हो जाती है, और जीटा इक्वल टू जीरो पे तो यहीं से दिख रहा है ये वैल्यू इनफाइनाइट हो जाएगी। तो ये पूरी रेंज आप लोगों को अच्छे से याद होनी चाहिए, समझे मेरी बात को। जैसे जीटा की वैल्यू अगर मैं greater than one by root two लूंगा तो देखो पीक आएगा ही नहीं, और जो पीक रेजोनेंट पीक वैल्यू आएगी भी वो के के ही बराबर हो जाएगी, फिर इसके ऊपर जा ही नहीं पाएगी। तो greater than one by root two पे तो क्लैरिटी है कि जैसे ही मैं value greater than one by root two लूंगा ये रेजोनेंट पीक खत्म हो जाएगा और ये वैल्यू मुझे मिलेगी। बट अगर जीरो से वन बाई रूट टू के बीच में तो फिर ये पीक बनाता हुआ यहाँ से निकलेगा। अच्छा मुझे बता सकते हो क्या जीटा इक्वल टू जीरो का मतलब क्या है, ये कौन से सिस्टम को रिप्रेजेंट कर रहा होगा? क्या जीटा इक्वल टू जीरो एक अनडैम्प सिस्टम को रिप्रेजेंट कर रहा होगा? तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि एक अनडैम्प सिस्टम के केस में रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पर जो पीक आएगा उसकी वैल्यू इनफाइनाइट हो जाएगी? बोलो। तो देखो ये ग्राफ आपका बनता है, जो आपको यहाँ पे ग्राफ दिख रहा है ना, जीरो से लेके जीरो से लेके वन बाई रूट टू के बीच में ये प्रॉपर, जिसमें पीक वगैरह सब कुछ अकर करता है, जीरो से one by root two, one by root two से ज़्यादा ले लोगे तो ये ग्राफ आपका नीचे निकल जाएगा, ऐसा कुछ है ना। और कहीं अगर आपने जीटा को एग्जैक्टली जीरो ले लिया तो भाई वो फिर इन्फिनिटी को अकर करेगा। तो कभी-कभी बोला जाता है for undamped system the frequency response breaks into two parts, क्योंकि इन्फिनिटी तक तो आप कभी पहुंच नहीं पाओगे, तो ऐसा बोला जाता है कि ये दो हिस्सों में टूट जाता है। ठीक है, कहानी सुन के सो गए क्या बाकी लोग? इसलिए कहानी की जरूरत थी, मुझे लगा तुम लोग बड़े हो गए हो। चलो आगे बढ़ा जाए। तो बस यही फॉर्मूलेस थे। एक बार मैं आपके लिए फॉर्मूलेस यहाँ पे भी लिख देता हूँ। देखिए रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का formula omega n for zeta equal to zero, zero से वन बाई रूट टू के बीच में ओमेगा एन। मैंने बोला था ना कॉपी लेके बैठना, रनिंग नोट्स लेते रहना है। For zeta greater than और equal to one by root two. What will be M R? M R will be infinity k upon two zeta under root one minus zeta square, zero से one by root two and obviously k for zeta greater than one by root two. Check करो, ठीक है। तो अब जैसे ये फॉर्मूलेज आपको लिख के प्रैक्टिस कर लेने चाहिए थे जब तक मैं समझा रहा था, क्योंकि पढ़ तो चुके हो वो सारी चीज़ें। ओके, परफेक्ट परफेक्ट। चलो अब आ जाते हैं बोर्ड प्लॉट पे। मुझे लगता है सबसे आसान चैप्टर जो है हमारे लिए वो बोर्ड प्लॉट है, क्योंकि उसमें कुछ पढ़ने की जरूरत ही नहीं है ना। बोर्ड प्लॉट में क्या पढ़ोगे भाई? बोर्ड प्लॉट में आपको एक ट्रांसफर फंक्शन दिया होगा और वहां से आपको प्लॉट बनाना है। और ये एक ऐसी चीज़ है जो मुझे लगता है कि अब तक सबको आनी चाहिए, सबको आनी चाहिए। हाँ, ओमेगा सी का फॉर्मूला मैंने नहीं बताया, ओमेगा सी भी आप यहाँ से देख लो क्या होता है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपके लिए। Omega C, omega N under root, ये आपका थ्री डी बी बैंडविड्थ होता है, okay, plus under root one minus two zeta whole square plus, ठीक है, ये आपका ओमेगा सी का फॉर्मूला होता है। ये थ्री डी बी बैंडविड्थ, ठीक है, थ्री डी बी बैंडविड्थ कभी पूछा जाए तो ये फॉर्मूला आप लिख के प्रैक्टिस कर लो, याद होना चाहिए, ठीक है, याद कर लो भाई, कुछ कर नहीं सकते इसमें। बहुत ही बढ़िया यार, आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो मैं बता रहा था कि बोर्ड प्लॉट में आ, मुझे लगता है कि हमारे लिए सबसे आसान चैप्टर है भाई। एक बना बनाया प्लॉट आ गया और वहां से हमको क्या करना है, ट्रांसफर फंक्शन लिखना है। उसके कुछ स्टैंडर्ड तरीके होते हैं, आइए फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली चीज़, मान लीजिए बोर्ड प्लॉट की बात होती है तो बोर्ड प्लॉट में आपको जो प्लॉट दिया रहता है या जो बनाना होता है वो यहाँ पे आपकी डीबी वाली एक्सिस होती है और यहाँ पे लॉग ओमेगा होता है। सही बात है ना? This is the dB axis, this is the log omega. Suppose अगर मैं किसी पॉइंट के कोऑर्डिनेट लिखना चाहता हूँ, ये पॉइंट है, ठीक है, इसके कोऑर्डिनेट लिखना चाहता हूँ, ये वैल्यू है m1, ये वैल्यू है ओमेगा वन, ये वैल्यू है m2, ये वैल्यू ओमेगा टू। याद रखिए यहाँ पर जो वैल्यूज मेंशन होती है वो ओमेगा वन ओमेगा टू की होती है, बट जो आप इनको कोऑर्डिनेट में लिखते हैं तो आपके लिए लॉग लेना बड़ा कंपलसरी होता है। तो बताइए ए वाला जो पॉइंट है, आ, क्या ओमेगा सी ओमेगा एन, हाँ ओमेगा सी इधर होगा ना, ये लो omega C is equal to omega N, ठीक है, परफेक्ट। चलिए देखिए यहाँ पे तो ए वाले पॉइंट का कोऑर्डिनेट तो बताओ यार क्या हो जाएगा इसका कोऑर्डिनेट ए वाले पॉइंट का। तो आप बोलोगे X axis log base ten omega one, Y axis M one D B, ऐसे ही आपको लिखना होता है। यहाँ पर देखिए इसका कोऑर्डिनेट बताइए, X axis log omega two, Y axis M two D B, ये देखिए है ना। और अगर यहाँ से मुझे स्लोप कैलकुलेट करना हो, ये स्लोप तो कैसे कैलकुलेट करोगे, y two minus y one upon x two minus x one, m two minus m one log base ten omega two minus log base ten omega one.
आई बात समझ में? एक छोटा सा पॉइंट जो आप नोट कर लो, 20 dB per decade is equal to 6 dB per octave, इसी रेशियो में बढ़ा सकते हो। 40 dB per decade equal to 12 dB per octave and so on. ठीक है, तो ये बेसिक चीज आई थिंक हम सभी लोगों को क्लियर है, ये बेसिक हमें अच्छी तरीके से क्लियर है। ठीक है, अब क्या करना होता है, न्यूमेरिकल्स में क्या पूछा जाता है आपसे, एक बोर्ड प्लॉट बना बनाया दे देगा, आपसे पूछेगा G S H S calculate करके बताइए। सबसे पहला स्टेप क्या होता है, सबसे पहला स्टेप होता है इनिशियल स्लोप को आइडेंटिफाई करना। भाई साहब सबसे पहले आपको इनिशियल स्लोप को आइडेंटिफाई करना होता है, नहीं तो सारी चीज़ें गड़बड़ हो जाएंगी। इनिशियल स्लोप मान लीजिए जीरो डीबी पर डिकेड का आता है, तो ये ट्रांसफर फंक्शन में क्या कंट्रीब्यूट करता है, के। मान लीजिए initial slope minus twenty dB per decade का आता है, तो ये ट्रांसफर फंक्शन में क्या कंट्रीब्यूट करता है, के बाई एस। मान लीजिए initial slope minus forty dB per decade आता है, तो ये ट्रांसफर फंक्शन में क्या कंट्रीब्यूट करता है यार, ये कंट्रीब्यूट करता है K by S square and so on. अब ऐसा भी हो सकता था कि इनिशियल स्लोप आपका plus twenty dB per decade आए, अगर initial slope plus twenty dB per decade आ रहा है तो ट्रांसफर फंक्शन में क्या कंट्रीब्यूट करेगा, के इंटू एस। अगर मान लीजिए plus forty dB per decade आ रहा है तो ट्रांसफर फंक्शन में क्या कंट्रीब्यूट करेगा, के इंटू एस स्क्वायर। तो सबसे, सबसे पहला सजेशन जो आप लोगों के लिए है कि बोर्ड प्लॉट के क्वेश्चंस को सॉल्व करते टाइम पे इनिशियल स्लोप को भाई साहब बहुत ध्यान से देखिए, समझे। अगर आपने इनिशियल स्लोप को ध्यान से नहीं देखा तो गड़बड़ हो जाएगी, करेक्ट। चलो एक बार इनिशियल स्लोप पता चल गया, फिर उसको देखिए जो आपका ग्राफ जा रहा है वो कहाँ कहाँ पे अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है, कहाँ कहाँ पे अपने स्लोप्स को चेंज कर रहा है। तो आपको बेसिकली कॉर्नर पॉइंट्स ढूंढने हैं। जब भी आपका बोर्ड प्लॉट का ग्राफ दिया होता है उसमें बहुत सारे कॉर्नर पॉइंट्स एग्जिस्ट करते हैं, तो आपको कॉर्नर फ्रीक्वेंसीज फाइंड आउट करनी होती है। आफ्टर दिस आपको हमेशा फाइंड आउट करना होता है कॉर्नर फ्रीक्वेंसी पे। सपोज हर कॉर्नर फ्रीक्वेंसी पे अगर आपने स्लोप चेंज आइडेंटिफाई किया, what is slope change, final slope minus initial slope. Final slope minus initial slope का मतलब जिस पॉइंट पे स्लोप चेंज हो रहा है उसके जस्ट बाद और जस्ट पहले स्लोप में क्या चेंज हुए। जैसे मान लीजिए अगर हम ऐसा मान के चलते हैं कि हमारा डेल्टा एस किसी कॉर्नर फ्रीक्वेंसी पे आया है minus twenty dB per decade, corner frequency मैं लिख देता हूं यहाँ पे omega equal to omega one पे, ठीक है। अगर यहाँ पे आपका स्लोप चेंज आया है minus twenty dB per decade, तो ये किसमें कंट्रीब्यूट करेगा, one upon S upon omega one plus one इसकी पावर वन। मान लीजिए किसी पर्टिकुलर कॉर्नर फ्रीक्वेंसी पे स्लोप चेंज आपका आया है minus forty dB per decade, तो ये किसमें कंट्रीब्यूट करेगा, one upon S by omega two plus one का होल स्क्वायर। ये वन अपॉन लिखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत सारे लोग वन अपॉन लिखना भूल जाते हैं। डेल्टा एस माइनस ट्वेंटी होता है तो भी ऊपर लिख देते हैं, प्लस ट्वेंटी होता है तो भी नहीं। माइनस ट्वेंटी का मतलब this corner frequency is corresponding to a pole, okay. Minus forty dB का मतलब this corner frequency is corresponding to the pole. Perfect. अब जरा यहाँ पे देखिए, जैसे मान लीजिए हो सकता है कि कोई कॉर्नर फ्रीक्वेंसी हो omega equal to omega three, वहाँ पर जो आपका चेंज इन स्लोप आया, final slope minus initial slope, वो प्लस ट्वेंटी डीबी पर डिकेड आ गया। तो ऐसे केस में क्या आपका जो टर्म आएगा, it will be S upon omega three plus one, जाहिर सी बात है। मान लीजिए आपके पास कोई कॉर्नर फ्रीक्वेंसी है omega equal to omega four, यहाँ पर जो स्लोप चेंज आएगा क्या उसके करस्पॉन्डिंग जो टर्म आएगा it will be S upon omega four plus one का होल स्क्वायर। अगर ये प्लस सिक्सटी होता तो S upon omega five plus one का whole cube. So I hope ये सारे टर्मिनोलॉजीज क्लियर है। सबको उठा के एक साथ आप क्लब कर दीजिए। जब आप क्लब करेंगे तो आपके पास सिर्फ के की कैलकुलेशन करनी रह जाएगी। क्या के की कैलकुलेशन के लिए मैंने आप लोगों को एक अप्रॉक्सीमेट एनालिसिस सिखाई थी, याद करिए, ठीक है, याद है सबको अप्रॉक्सीमेट एनालिसिस? जिस भी वैल्यू ऑफ ओमेगा पे आपको मैग्नीट्यूड नोन होता था उसी ओमेगा पे आप ट्रांसफर फंक्शन को पहले अप्रॉक्सीमेट कर देते थे। अप्रॉक्सीमेशन का मतलब होता था कि ये जो दोनों टर्म्स दिख रहे हैं <clears throat> या तो वन सर्वाइव करता था या तो S by omega one survive करता था, दोनों में से कोई एक टर्म सर्वाइव करते थे। तो हम फिर वहाँ से एक टी एस का एक्सप्रेशन बना लेते थे, फिर एस की जगह जे ओमेगा पुट करते थे, उसका मॉड लेते थे, ट्वेंटी लॉग करते थे, वहाँ से के कैलकुलेट हो जाता था। तो ये अप्रॉक्सीमेट एनालिसिस अगेन न्यूमेरिकल का पार्ट है, तो I think अगर किसी को नहीं आता ये कैलकुलेट करना तो आपको एक बार क्रैश कोर्स में जाके अप्रॉक्सीमेट एनालिसिस सीख लेनी चाहिए, क्योंकि इसके लिए फिर क्वेश्चन ही करने पड़ेंगे। मेरे ख्याल से हमने more than thirty question crash course में किए थे, जहां पे हमने ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन में के की वैल्यू कैलकुलेट की थी। ओके, हो जाएगा ये, एक बार जल्दी से कंफर्म करो अप्रॉक्सीमेट एनालिसिस कैसे की जाती है, है ना। तो के की कैलकुलेशन जनरली दो हिस्सों में की जाती है। के की कैलकुलेशन जनरली दो हिस्सों में की जाती है। पहले हिस्से में जहाँ पर अप्रॉक्सीमेट एनालिसिस लगा के आप के की वैल्यू कैलकुलेट करते हो, बट कभी-कभी कुछ ऐसे बोड प्लॉट्स दिए होते हैं ना जहाँ पे बोड प्लॉट्स के अंदर ही के की वैल्यू छुपी होती है, समझे? के की वैल्यू बोड प्लॉट के अंदर ही छुपी होती है। कैसे उसके अंदर छुपी होती है आइए मैं आपको समझाता हूँ। जिसको नहीं आता है वो क्रैश कोर्स में बोड प्लॉट में जाइए और वहां पे कैलकुलेशन पूरा का पूरा देखिए, ठीक है। <clears throat> वो अच्छा खासा डिस्कशन है, तो आपको वहां से जाके सीखना चाहिए। ओके, वो न्यूमेरिकल का पार्ट है, वो कोई थ्योरी का पार्ट नहीं है या हमारे रिवीजन का हिस्सा नहीं है, वो तो जस्ट मैं आपको याद दिला रहा हूँ कि हाँ ये, ये चीज़ें हम लोगों ने वहाँ पे पढ़ी थी। जिसको नहीं आता वो एक बार जाके देख लो, मैंने ही पढ़ाया हुआ वहाँ पे, ठीक है। ओके, क्योंकि इस सेशन का मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों को ऑब्जेक्टिव बताया ना कि जो लोग control system पढ़ चुके हैं अच्छी तरीके से उनको सारी चीज़ें रिकॉल करवानी है, ठीक है, परफेक्ट। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जहां पे बोर्ड प्लॉट के अंदर ही आपका के का वैल्यू छुपा होता है। जैसे मान लीजिए <clears throat> आपने चेक किया कि इस ग्राफ का जो इनिशियल स्लोप था वो था minus twenty dB per decade. अगर मैं minus twenty dB per decade को आगे जाने के लिए अलाउ कर देता तो देखो ये लाइन आगे जाते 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 क्या आठ पे जाके हिट कर रही है, चेक करिए, तो जो ये आठ है ना, ये दो चीज़ें रिप्रेजेंट करता है। एक तो ये आठ आपका रिप्रेजेंट करता है वेलोसिटी एरर कोएफिशिएंट और यही आपका के हो जाता है। मान लीजिए इस क्वेश्चन में अगर मुझसे स्टेडी स्टेट एरर पूछा जाता तो स्टेडी स्टेट एरर मेरा हो जाता A by K V for ramp input R T is equal to A T U T ठीक है? तो जब भी इनिशियल लाइन का slope minus twenty dB per decade होता है और अगर मैं उसको आगे बढ़ने की अनुमति दे दूँ तो फिर वो ओमेगा वाली एक्सिस को कौन से वाले पॉइंट पे जाके हिट करता है? के के पे या फिर यही आपका के वी भी हो जाता है। याद है ये बात सभी को? बहुत ही शानदार। चलो ये देखो, यहाँ पर देखो क्या इनिशियल लाइन का जो स्लोप है वो minus forty dB per decade है? यस। अगर इस लाइन को मैं आगे बढ़ने देता बढ़ने देता बढ़ने देता तो ये कट कर रहा है किसी छः पे। ये जो सिक्स रिप्रेजेंट कर रहा है ये आपका रिप्रेजेंट करता है अंडर रूट के या फिर under root K A. Acceleration error coefficient होता है, यानी यहाँ से के की वैल्यू या फिर के ए की वैल्यू आ जाती छत्तीस। अगर मुझसे कोई पूछता कि स्टेडी स्टेट एरर क्या होगी तो मैं बताता A by K A for R T is equal to A T square by two U T, ठीक है, A T square by two U T. ये आपका मिल जाता क्या? ये आपका मिल जाता स्टेडी स्टेट एरर। समझे भाई? परफेक्ट। आगे बढ़े। चलिए मान लीजिए आपके पास कोई ऐसा बोट प्लॉट है जिसका इनिशियल स्लोप उसने मेंशन कर रखा था minus sixty dB per decade. अगर आप इसको आगे बढ़ने के लिए अलाउ कर देते तो ये आपका जाके कट करता K to the power one by three पे। इसका कोई जनरल नोटेशन नहीं है तो आप लिख सकते थे K to the power one by three is equal to nine या फिर के आपको मिल जाता सात सौ इक्यासी, सात सौ उनतीस, ठीक है, ओके। बाकी ट्रांसफर फंक्शन तो आप निकाल लेंगे, नहीं एक्सेलरेशन एरर नहीं है भाई, ये के की पावर वन बाई थ्री हो गया ना, so this is not acceleration error, ये कोई जनरल के है ना। ट्रांसफर फंक्शन तो आप निकाल लोगे, ठीक है। जिनको ट्रांसफर फंक्शन में प्रॉब्लम है उनको क्रैश कोर्स में जाके बोट प्लॉट का एक ही लेक्चर हुआ था, मतलब दो लेक्चर हुए थे, एक लेक्चर के लास्ट में हुआ था, लगभग तीन साढ़े तीन घंटे का लेक्चर, उसको गो थ्रू कर लो, ट्रांसफर फंक्शन कैसे कैलकुलेट करते हैं, ओके ठीक है। और एक कंसेप्ट इसमें और है, जैसे मान लो अगर आपको कोई बोट प्लॉट दे रखा है, ठीक है, कोई बोट प्लॉट आपको दे रखा है जिसका initial slope zero dB per decade है, ऐसा टाइप का कुछ आ रहा है, ठीक है, ये मान लेते हैं ये बीस दे रखा है, तो इस केस में जो ये ट्वेंटी होता है ना, अगर इनिशियल लाइन का स्लोप कैसा है, ज़ीरो डीबी पर डिकेड, ठीक है। तो ये जो होता है ना, ये हाइट, ये आपका ट्वेंटी लॉग केपी के बराबर होता है हमेशा, ट्वेंटी लॉग केपी। तो केपी की वैल्यू बताओ यहाँ से कितनी मिल जाएगी, दस, यही आपका के भी होता है, ठीक है। अगर हमसे कोई पूछता कि स्टेडी स्टेट एरर क्या हो जाएगा, हम बता देते A upon one plus K P for R T is equal to A U T. याद आ गई सारी बातें इससे रिलेटेड? तो बोड प्लॉट यार ज़रूर पढ़ के जाइए, फ्री के मार्क्स होते हैं एग्जाम में, बस आपको ट्रांसफ़र फंक्शन से वापस से अपने, सॉरी बोड प्लॉट से वापस से ट्रांसफ़र फंक्शन को रिकवर करना आना चाहिए भाई, और कुछ भी इसमें एक्सपेक्टेड नहीं होता, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा टॉपिक होता है, फ्री के नंबर इसमें आप लोगों को मिलते हैं। परफेक्ट, चलो इसका आंसर बताओ। Which of the following method is strongest tool to determine the stability and the transient response of the system? बताइए स्ट्रॉन्गेस्ट मेथड कौन सा है stability as well as transient response बताने के लिए? बोलो। बी, डी। देखो उसने ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स की बात कर ली ना, मतलब ये टाइम डोमेन पैरामीटर की बात कर रहा है। कौन से डोमेन की? टाइम डोमेन। ठीक है, आपको तो पता होता है नाइक्विस्ट हो गया और बोड हो गया, ये तो फ्रीक्वेंसी डोमेन एनालिसिस के लिए यूज होते हैं। राउथ और रूट लोकस की अगर आप बात करोगे तो राउथ और जो रूट लोकस होते हैं ना, दोनों ही स्टेबिलिटी के बारे में बता पाते हैं, दोनों ही टाइम डोमेन पैरामीटर्स होते हैं। राउथ भी टाइम डोमेन पैरामीटर है और रूट लोकस भी आपका टाइम डोमेन पैरामीटर है।
राउथ और रूट लोकस एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट हमेशा करते हैं। बेसिकली अगर आपने कभी रूट लोकस का चैप्टर पढ़ा होगा तो रूट लोकस बनाने की शुरुआत ही राउथ से होती है। कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाते हो, के की अलग अलग वैल्यूज पुट करते हो, फिर जाके आप रूट लोकस की प्लॉटिंग करते हो, है ना। तो बेसिकली आपका जो रूट लोकस की प्लॉटिंग होती है वो भी आती तो राउथ से ही है ना, समझे मेरी बात को? तो टाइम डोमेन एनालिसिस या स्टेबिलिटी के लिए जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टूल होता है ना, वो राउथ होता है आपका। राउथ सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टूल होता है। तो बेसिकली आपसे जानना चाहता था कि टाइम डोमेन एनालिसिस में अगर आप स्टेबिलिटी बताना चाहते हो टाइम डोमेन में, तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टूल कौन सा है, तो वो है आपका राउथ क्राइटेरिया। ठीक है, चलो अगला चैप्टर स्टार्ट किया जाए। मैंने बोला था ना रूट लोकस हो गया, बोर्ड हो गया, इसमें ज़्यादा टर्म्स नहीं है, टर्म्स बहुत कम है इसमें। दस रूल इधर, दस रूल इधर, इधर सारी बातें हमको रिवाइज हो गई। एट द सेम टाइम अगर आप बोर्ड के बारे में देखें तो बोर्ड तो सारा का सारा क्वेश्चन बेस्ड ही है, प्रॉब्लम बेस्ड है। प्रॉब्लम अगर करना आता है बोर्ड के क्वेश्चन आप कर ही लोगे, है ना। जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो मैंने आप लोगों को समझा दी। बहुत ही शानदार। आइए जरा देखें नाइक्विस्ट की बात हम लोग करते हैं। नाइक्विस्ट में देखो आपको क्या करना है। नाइक्विस्ट से अगर आप पिछले 25 साल का पेपर उठा के देखोगे, पिछले 25 साल के पेपर में तो दो ही टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं। एक आपका गेन मार्जिन, फेज मार्जिन, वो तो खैर एक जनरल टॉपिक है, उसको नाइक्विस्ट से रिलेट नहीं कर सकते, बट नाइक्विस्ट के बाद ही उसको पढ़ते हैं। सेकंड हमारा जो टॉपिक होता है वो होता है नाइक्विस्ट स्टेबिलिटी क्राइटेरिया, है ना, जो कि हम लोगों ने बहुत आसानी से पढ़ा। मेरे ख्याल से हम सभी को बहुत क्लैरिटी भी होनी चाहिए, बट आइए एक बार सारी चीज़ें क्विकली रिवाइज कर लेते हैं, सारी चीज़ें क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। ठीक है, देखिए सबसे पहली चीज़ मैं आपसे पूछता जाता हूँ, आप बस मेरे साथ हाँ में हाँ मिलाते जाइए। ये है, हम रूल्स ऑफ मैपिंग डेवलप करना चाहते हैं, what are the rules of mapping. ठीक है, ये है एक एस प्लेन और इस एस प्लेन में कॉन्टूर मैंने बना दिया और ये कॉन्टूर सपोज आपका एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, एस प्लेन में कॉन्टूर मैंने बना दिया एक एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। मैं चाहता हूं कि इस एस प्लेन का एक एक पॉइंट, एक एक पॉइंट, एक एक पॉइंट, एक एक पॉइंट उठाकर इस क्यूएस प्लेन में मैप कर दूं। तो क्यूएस प्लेन में मैप करने का मतलब है क्यूएस का एक्सप्रेशन तो होना चाहिए, तभी तो आप इस पॉइंट को क्यूएस में डालोगे, कोई वैल्यू मिलेगी और उठा के यहाँ बार बार प्लॉट करोगे आप लोग। ऐसा हम करना चाहते हैं। हमने पाया कि ये जो क्यूएस वाला फंक्शन यहाँ पे दे रखा था, इसका एक पोल इधर ट्रैप हो रहा है। मतलब अगर आप एक एस प्लेन को एक क्यूएस प्लेन में मैप करना चाहते हो और आपको ये पता चल रहा है कि भाई ये तो एस प्लेन जो है ना, ये एस क्यूएस का एक पोल अपने अंदर ट्रैप कर रहा है, तो क्या ये पक्की बात हो जाएगी कि जो करस्पॉन्डिंग क्यूएस प्लॉट होगा वो अपनी ओरिजिन को इंसर्कल करेगा और वो भी एक बार करेगा और वो भी आपका क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करेगा। बोलो, यानी कि अगर हमारे एस प्लेन में क्यूएस का एक पोल ट्रैप हो रहा है तो उसी एस प्लेन की अगर हम क्यूएस प्लेन पे मैपिंग करेंगे तो वो अपने ओरिजिन को एनसर्कल करेगा एक बार in the opposite direction. Clear? Perfect. अगला देखो सेकंड वाला सिनेरियो, ये देखिए, ये है हमारा एस प्लेन। एस प्लेन की जो हमने डायरेक्शन मान रखी है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन हमने मान रखी है। हमने पाया कि हम इस एस प्लेन को क्यू एस प्लेन में मैप करना चाहते हैं। हमने देखा ये जो क्यू एस प्लेन था इसके दो पोल्स इसके अंदर ट्रैप हो रहे थे, तो एस प्लेन का एक कॉन्टूर इस क्यू एस प्लेन के दो पोल्स को ट्रैप कर रहा था, तो क्या करस्पॉन्डिंग क्यू एस प्लेन अपने ओरिजिन का दो बार क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एनसर्कल करेगा या नहीं करेगा? मतलब क्या हो गया? मतलब ये हो गया कि अगर एस प्लेन कॉन्टूर में किसी क्यू एस ट्रांसफर फंक्शन के पी पोल्स ट्रैप हो रहे हैं तो करस्पॉन्डिंग क्यू एस प्लेन में आपको पी बार ओरिजिन का एनसर्कलमेंट दिखेगा ऑपोजिट डायरेक्शन में, है ना। ये बेसिक है, रूल्स ऑफ मैपिंग है, basic rules of mapping. Okay, हाँ, दो बार क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। इसमें देखिए क्या हो रहा है, ये एक एस प्लेन कॉन्टूर है, ये एस प्लेन कॉन्टूर इस क्यू एस के एक जीरो को ट्रैप कर रहा है। तो अगर मैं इस एस प्लेन को क्यू एस प्लेन में मैप करना चाहूँ तो क्या ये अपने ओरिजिन को एनसर्कल करेगा इन द सेम डायरेक्शन? अगर ये आपका एंटी क्लॉकवाइज है तो जो आपका क्यू एस प्लॉट आएगा इन क्यू एस प्लेन वो भी अपने ओरिजिन को एनसर्कल करेगा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एक बार, सेम डायरेक्शन में करेगा। ठीक है, चलो ये वाला देख के बताओ इसमें क्या होगा। ये आपका एस प्लेन कॉन्टूर है, इस एस प्लेन कॉन्टूर में ये जो क्यू एस था इसका दो पोल और एक जीरो इसके अंदर ट्रैप हो रहा है, तो जो करस्पॉन्डिंग क्यू एस प्लॉट आ रहा है बताओ क्या वो इफेक्टिवली एक पोल जैसा बिहेवियर शो करेगा? मतलब ये अपनी ओरिजिन को एनसर्कल तो करेगा मगर कौन सी डायरेक्शन में? ऑपोजिट डायरेक्शन में, है ना। इफेक्टिवली एक पोल का इंपैक्ट दे रहा है, ये जीरो ये पोल अपने बिहेवियर को क्या कर रहे हैं, कैंसिल आउट कर दे रहे हैं, इंपैक्ट एक पोल का जा रहा है। अगर एक पोल का इंपैक्ट ट्रांसफर हो रहा है तो फिर ये अपने ओरिजिन को इंसर्कल करेगा एक बार, कौन से डायरेक्शन में? ऑपोजिट डायरेक्शन में। भाई अगर ये एंटी क्लॉकवाइज था तो ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसको इंसर्कल कर रहे होंगे, है ना। बोलो भाई साहब। ठीक है, चलो ये वाला बताओ। हाँ ये वाला बताइए, ये है आपका एक जीरो दो जीरो तीन जीरो, ये एस प्लेन कॉन्टूर में इसी क्यू एस के तीन जीरो और एक पोल ट्रैप हो रहे हैं, तो बताओ करस्पॉन्डिंग क्यू एस प्लॉट क्या अपने ओरिजिन को एनसर्कल करेगा, कितनी डायरेक्शन में? दो बार करेगा इन द सेम डायरेक्शन, क्योंकि इंपैक्ट हमेशा दो जीरो के बराबर आ जाएगा, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में दो बार करेगा। ओके, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस ले लें। ठीक है, तो ये कंसेप्ट तो अपना क्लियर है, ये कंसेप्ट अपना क्लियर है कि अगर हमारे पास एस प्लेन में कोई कॉन्टूर प्रेजेंट है और उस एस प्लेन की हम किसी क्यू एस प्लेन पे मैपिंग करना चाहते हैं, हाँ क्यू एस प्लेन में मैपिंग करना चाहते हैं, तो एक सिंपल सी चीज़ बस हमको ये देखनी पड़ेगी कि भाई जो क्यू एस वाला ट्रांसफर फंक्शन है जिसके थ्रू आप मैपिंग कर रहे हो उसके कितने पोल्स और जीरोस आपके एस प्लेन कॉन्टूर में ट्रैप हो जा रहे हैं। बस इतनी सी आपको ऑब्जर्वेशन लेनी। चलिए एक सिंपल सी ऑब्जर्वेशन हम लोग लेते हैं, अ, जो कि आप मुझे खुद ही बताइए। जैसे मान लीजिए अगर मैं ऐसा बोलता हूँ कि one plus Q S plot in one plus Q S plane encircle zero comma zero, तो is it as good as कि जो आपका क्यू एस प्लेन है, जो आपका क्यू एस प्लेन है वो माइनस वन कॉमा जीरो को एनसर्कल करेगा। इसका मैंने एक सिंपल सा आपको तरीका बताया था। अगर ऐसा आप बोल रहे हो when one plus Q S plot in one plus Q S plane encircles zero comma zero, तो वन प्लस क्यू एस को जीरो के बराबर पुट कर दो, क्यू एस आ गया माइनस वन। तो अगर one plus Q S zero comma zero को एनसर्कल कर रहा है तो क्यू एस अपने प्लेन में माइनस वन कॉमा जीरो को एनसर्कल करेगा। ठीक है, सही है। कौन सा वाला डायरेक्शन? ये डायरेक्शन, ये एंटी क्लॉकवाइज है क्या? इसको क्लॉकवाइज कर लो, इसको क्लॉकवाइज कर लो। अब ठीक है, परफेक्ट, बहुत ही बढ़िया। चलो तो हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशंस ले रहे थे। हाँ, अब बताइए, जैसे ये देख के आप मुझे बताइए कि यहाँ पे हमें क्या कंक्लूजन देना चाहिए। If two plus Q S plot in two plus Q S plane encircles its origin, तो क्या ये पक्की बात है कि जो क्यू एस प्लॉट होगा वो क्यू एस प्लेन में माइनस टू कॉमा जीरो को एनसर्कल कर रहा होगा? बड़ा आसान सा लॉजिक मैंने बताया। टू प्लस क्यू एस बराबर जीरो, क्यू एस बराबर आपको दिख गया माइनस टू, है ना?
तो ये अपने प्लॉट को जब बना रहा होगा तो अपने प्लेन में ही तो बनाएगा, तो वो माइनस टू कॉमा जीरो को एनसर्कल कर लेगा। इसको देख के बताइए जो मैंने जनरलाइज किया, is it fine for everyone? बोलो। If A plus B QS plot in A plus B QS plane encircles its origin, then QS plot in QS plane encircles minus A by B comma 0 by the same logic. By the same logic QS की वैल्यू यहाँ से माइनस ए बाई बी हमको दिख रही है, है ना? ठीक है, चलो ये वाला बताओ, इसका देख के बताइए कि अगर आपका one plus Q S plot in one plus Q S plane encircles its origin, तो माइनस क्यू एस पे हम लोग क्या कमेंट कर सकते हैं? माइनस क्यू एस प्लॉट की बात कर रहा है तो ठीक है, माइनस क्यू एस की बात कर रहा है, one plus Q S equal to zero, Q S equal to minus one, तो जो माइनस क्यू एस होगा उसकी वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी? वन। तो आप ऐसा बोल सकते थे कि जो माइनस क्यू एस वाला प्लॉट होगा वो माइनस क्यू एस के प्लेन में वन कॉमा जीरो को एनसर्कल करेगा। बड़ा ही बेसिक सा और फंडामेंटल ऑब्जर्वेशन है जो कि हम सबको लेना आना चाहिए। क्लियर है? चलो इसका बताना ज़रा, ये तो मतलब एक्सट्रीम ही केस हो गया, बट अगेन अगर आपका बेसिक क्लियर है तो आप इसको भी कर लोगे। ये बोल रहा है four plus two Q S plot in four plus two Q S plane encircles its origin, तो आपने four plus two Q S को जीरो पुट कर लिया, तो ये थ्री प्लस क्यू एस के बारे में पूछ रहा है, क्यू एस की वैल्यू आपने निकाला, थ्री प्लस कर दिया, तो three plus Q S one comma zero को एनसर्कल कर रहा हो, है ना? चेक कर लो, कोई आपत्ति है इसमें तो बताओ। क्लियर? आइए मैपिंग के कंक्लूजन्स फटाफट देख लेते हैं, जो कि हम ऑलरेडी कर ही चुके हैं, बस एक दो चीज़ें इसमें ऐड ऑन कर लेते हैं, ठीक है। देखिए मैपिंग के क्या-क्या प्रिंसिपल्स हम लोग फॉलो कर रहे हैं, याद दिलाता हूं आपको। देखिए जैसे मान लीजिए ये आपको एस प्लेन दिख रहा होगा, दिख रहा है एस प्लेन? हमने इस एस प्लेन की क्यू एस प्लेन में मैपिंग की। आप देख रहे होगे ना मैंने इसकी कोई डायरेक्शन रखी है ना मैंने इसकी कोई डायरेक्शन रखी है, दोनों में से किसी के भी कोई डायरेक्शन नहीं रखी है। मैं ऐसा बोल रहा हूं कि मैपिंग के अनुसार एक प्रिंसिपल हम लोग डेवलप कर पा रहे हैं। मैपिंग बोल रहा है n is equal to P C minus Z C, इसको बोला जाता है मैपिंग प्रिंसिपल या मैपिंग रूल। सबसे पहली चीज जो ये मैपिंग रूल या मैपिंग प्रिंसिपल लिखा हुआ है, ये यूज किसके लिए होता है? ये हमेशा ट्रांसफर फंक्शन के लिए यूज होता है। किसी भी ट्रांसफर फंक्शन के लिए ये मैपिंग रूल आप यूज कर सकते हो।
अब सवाल ये पैदा होता है कि यहाँ पे ये N P C Z C है क्या? तो मैं ये बोलता हूँ कि ये जो एन आप देख रहे हो, पी सी देख रहे हो, जेड सी देख रहे हो ना, ये डिपेंड करता है कि आप ये किस ट्रांसफर फंक्शन में अप्लाई कर रहे हो। जिस ट्रांसफर फंक्शन में अप्लाई करोगे उसी के हिसाब से एन, पी सी और जेड सी बार बार मॉडिफाई होते रहेंगे। अब इसी को बस ध्यान से सुन लेना, है ना, इसी को बस आप लोग ध्यान से सुन लेना कि ये स्टेटमेंट कैसे आप लोग मॉडिफाई करते हो। बस यहीं पे सारा का सारा ज्ञान छुपा हुआ है। देखिए, जैसे मान लीजिए अगर मैं n is equal to P C minus Z C Q S में अप्लाई करना चाहता हूँ, क्यू एस में, है ना, तो यहाँ पे पी सी क्या रिप्रेजेंट करेगा? पी सी रिप्रेजेंट करेगा number of poles of Q S lying inside C. जैसे कि इस केस में सी मैंने ये बना दिया था, है ना, देखो ये सी था आपका, दिस कॉन्टूर वाज सी। इसकी डायरेक्शन हमने डिसाइड नहीं की थी, क्या डायरेक्शन है क्या नहीं है वो बाद में देखते हैं। और ये आपका क्यू एस का ट्रांसफर फंक्शन यहाँ पे दिया है। तो अगर हम आप ये मैपिंग रूल क्यू एस में लगाते हो ना, तो पी सी रिप्रेजेंट करता है कि क्यू एस के कितने पोल्स सी के अंदर है। बताना जेड सी क्या रिप्रेजेंट करता है? जेड सी रिप्रेजेंट करता है क्यू एस के ही इसके कितने जीरोस सी के अंदर है, जो आपने कॉन्टूर बना रखा था एस प्लेन में। और एन क्या रिप्रेजेंट करता है? एन रिप्रेजेंट करता है कि क्यू एस प्लॉट अपने प्लेन में जीरो कॉमा जीरो को कितनी बार एनसर्कल कर रहा है। तो देखो क्या दोनों प्लेन्स आपस में लिंक्ड हो गए, एस प्लेन और क्यू एस प्लेन। एस प्लेन कहीं ना कहीं आपको पीसी और जेड सी की जानकारी निकाल के दे रहा है। आप एस प्लेन में ही तो देख के बताओगे ना कि इसके कितने पोल्स सी के अंदर हैं, कितने पोल्स जेड के अंदर हैं, कितने जीरो सी के अंदर है। और एन आप कहाँ से देख के बता रहे हो? इस वाले प्लॉट से देख के बता रहे हो। तो एक बार मुझे देख के बताना क्या दोनों चीजें लिंक्ड अप हुई यहाँ से, है ना। पीसी जेड सी के लिए आपको इधर आना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि इसके अंदर है या इसके बाहर है। और एन के लिए आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा कि जीरो कॉमा जीरो का एनसर्कलमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ठीक है, तो आई थिंक अब ये रूल धीरे धीरे हमको समझ में आ रहा है। देखिए मान लीजिए, मान लीजिए ये रूल मैं इसमें लगाता, n is equal to P C minus Z C अगर मैं अप्लाई करता in one plus Q S, तो यहाँ पे क्या रूल होता? पी सी क्या रिप्रेजेंट करता? नंबर ऑफ पोल्स ऑफ जो ट्रांसफर फंक्शन है वन प्लस क्यू एस, इसके कितने पोल्स सी के अंदर है। जेड सी क्या रिप्रेजेंट करता? इसी वन प्लस क्यू एस के कितने जीरोस सी के अंदर है। और एन क्या रिप्रेजेंट करता? ये जो one plus Q S plot है, ये one plus Q S plane में अपनी ओरिजिन को कितनी बार एनसर्कल कर रहा है। ठीक है, तो by one plus Q S plot in one plus Q S plane. Check करो, हाँ या ना में जवाब दो। ओके, ठीक है भाई साहब, जरा देखिए, जरा देखिए, एक सिंपल सा ऑब्जर्वेशन लीजिए। अगर क्यू एस की वैल्यू है N S by D S, तो जो A plus B Q S है उसको आप लिख सकते थे A plus B N S by D S या A D S plus B N S upon D S. तो आप मुझे बताइए जो क्यू एस के पोल्स की लोकेशन होगी वही पोल्स की लोकेशन तो A plus B Q S की भी होगी ना। Poles of Q S is equal to poles of A plus B Q S. जो पोल्स की लोकेशन क्यू एस की होगी वही वन प्लस क्यू एस की होगी, वही two plus three Q S की होगी, वही two minus three Q S की होगी। पोल की लोकेशन तो सेम ही रहेगी क्योंकि डिनोमिनेटर पॉलिनोमियल तो बदलने वाला नहीं है, है ना। परफेक्ट, बहुत ही बढ़िया। ठीक है, अब क्या करते हैं, अब क्या करते हैं, जो हमने अभी अभी ऑब्जर्वेशंस लिए, अभी तक हमारे ऑब्जर्वेशंस बहुत जनरल थे, हाँ जीरोस चेंज हो जाएँगे, पोल सेम रहेंगे। अभी तक हमारे ऑब्जर्वेशंस बहुत जनरल थे। एस प्लेन में हम लोग कोई भी कॉन्टूर कंसिडर कर ले रहे थे और करस्पॉन्डिंग क्यू एस प्लेन में उसकी मैपिंग करा दे रहे थे। ऐसा कराने की वजह से हमारे पास एक मैपिंग रूल निकल के आया, n equal to P C minus Z C. ये रूल हमारे सामने निकल के आया, आया ना हमारे सामने निकल के। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इसी रूल की मदद से आइए हम, आ, कुछ और कंक्लूजन्स ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे जो आपको कॉन्टूर दिख रहा होगा एस प्लेन का, देखिए क्या मैंने इस बार एंटायर आर एच पी लेने की कोशिश की है, देखिए चेक करो। ठीक है, मैंने इसको एंटायर आर एच पी ले लिया, दिख रहा आपको? ठीक है, जो हमारा क्यू एस हुआ करता था ना, ये क्यू एस, इसको मैंने जी एस एच एस ले लिया, जी एस एच एस ले लिया मैंने। अभी मैं n is equal to P C minus Z C G S H S में लगाना चाहता हूं। जरा मुझे बताइए पी सी क्या होगा? Number of poles of G S H S inside C which is R H P, yes और नो? भाई पूरा आपने आर एच पी ले लिया कॉन्टूर की, मैं पूरा आर एच पी लूंगा, परफेक्ट। जेड सी क्या रिप्रेजेंट करेगा? नंबर ऑफ जीरोस ऑफ किसके? G S H S inside C, मतलब आर एच पी। और एन क्या रिप्रेजेंट करेगा? Number of encirclement of zero comma zero by G S H S plot in G S H S plane. ये लो मिल गया। आप मुझे बताइए क्या अगर मैं एस प्लेन के कॉन्टूर को एंटायर आर एच पी ले लूं तो मैं स्टेबिलिटी पे भी कमेंट कर सकता था? For stability of G S H S which is O L T F, P C should be equal to zero. सोच के बताना लॉजिकली, बोलो।
भाई अगर यही मैपिंग रूल मैं जीएसएचएस में लगा दूँ, शर्त बस मैं ये रख रहा हूँ कि जो एस प्लेन का कॉन्टूर था वो एंटायर आरएचपी आप ले लेना, है ना। शर्त बस इतनी सी रख दी कि एस प्लेन कॉन्टूर आप एंटायर आरएचपी ले लो, जो आप क्यूएस क्यूएस उधर कर रहे थे मैंने कहा जीएसएचएस इधर कर दो, तो लॉजिक तो अभी भी है, मैपिंग रूल तो अभी भी अप्लाई हो रहा है। वहाँ इनसाइड सी होता था, यहाँ पे वही इनसाइड सी आरएचपी हो गया। तो अगर बाय द वे ये पीसी आपका जीरो आता है, देखिए अगर बाय द वे ये पीसी आपका जीरो आ जाता है तो आप मुझे बताओ क्या इस जीएसएचएस के पोल्स सी में नहीं है, मतलब आरएचपी में नहीं, मतलब सिस्टम स्टेबल हो गया ना? बिल्कुल आई बात समझ में, परफेक्ट। जो मार्जिनली स्टेबल वाले सिस्टम्स होते हैं ना, उनका नाइक्विस्ट प्लॉट बनाना इतना आसान होता नहीं है, है ना, इस वजह से उसके नाइक्विस्ट प्लॉट दिए नहीं होते हैं। इस वजह से नाइक्विस्ट स्टेबिलिटी क्राइटेरिया या मैपिंग रूल जब भी आप अप्लाई करते हो तो यहाँ से आप एब्सोल्यूट स्टेबिलिटी पे कमेंट दे सकते हो, ठीक है, दे सकते हो। जाहिर सी बात है कि वो हंड्रेड परसेंट श्योर तो नहीं है कि हाँ स्टेबल ही हो जाएगा, बट आप कमेंट कर सकते हो, ओके। चलो अब इस पे देखना, अब देखो मैं क्या कर रहा हूँ। पहले तो बताओ ये जो मैपिंग रूल है ये अप्लाई किसके लिए होता है? ये जो मैपिंग रूल यहाँ पे लिखा हुआ है ये अप्लाई किसके लिए होता है? तो आप बोलोगे ट्रांसफर फंक्शन के लिए अप्लाई होता है। मान लो मैं एक ट्रांसफर फंक्शन लेके आता हूँ one plus G S H S, अगर जी एस एच एस एक ट्रांसफर फंक्शन है तो one plus G S H S भी तो ट्रांसफर फंक्शन होगा, ठीक है। अब एक एक चीज यहाँ पे डिकोड करते जाइए। पीसी क्या होगा? तो मैं बोलूंगा पीसी होगा poles of one plus G S H S lying inside C which means R H P. अभी अभी आपने बोला जो one plus G S H S के पोल्स होंगे वही जी एस एच एस के पोल्स हो जाएंगे, तो देखिए ये ठीक लिखा है, number of poles of one plus G S H S inside C और, और number of poles of G S H S inside C. बोलते जाइए, बहुत ही बढ़िया, शानदार। अब बताना जेड सी क्या होगा, पहले इसी से लिंक करो डायरेक्टली। जेड सी होगा number of zeros of one plus G S H S lying inside C और number of zeros of one plus sorry number of zeros of G S one plus G S H S lying inside C और number of zeros of one plus G S H S lying in R H P. जो one plus G S H S के जीरोस होंगे वही तो करस्पॉन्डिंग सिस्टम के पोल्स होंगे। जीरोस का मतलब इसके रूट्स, तो देखिए वही लिखा हुआ है, number of zeros of one plus G S H S lying inside C, है ना, and which means this repre-, this is representing the number of poles of a system like GS upon 1 plus GSHS. Check करिए, आसान है, करेक्ट है।
परफेक्ट, परफेक्ट। अब ये देखो यहाँ पे एन, एन क्या रिप्रेजेंट करेगा, ये one plus G S H S अपने प्लेन में अपने प्लॉट को, ओरिजिन को कितनी बार इंसर्कल कर रहा होगा, है ना। बट अगर आप यहाँ पे देखें तो आप ऐसा भी तो बोल सकते थे कि जो जी एस एच एस का प्लॉट है वो माइनस वन कॉमा जीरो को कितनी बार इंसर्कल कर रहा होगा। यानी कि आप मुझे बताइए ये n equal to P C minus Z C बनाने के लिए या इसको वेरीफाई करने के लिए हमको one plus G S H S का प्लॉट फर्स्ट ऑफ ऑल चाहिए कि नहीं चाहिए? तो आप बोलोगे नहीं चाहिए one plus G S H S का प्लॉट, जरूरत ही नहीं है हमें। जो भी इसके पोल्स हैं पी सी, वो तो हमें जी एस एच एस से ही मिल जा रहा है, क्योंकि आप इसके पोल निकालो या जी एस एच एस के निकालो सेम है। Capital N G S H S से ही मिल जा रहा है minus one comma zero, Z C तो निकालना है। आप मुझे बता सकते हो अगर हम चाहते हैं कि for closed loop system to be stable, अगर हम चाहते हैं कि हमारा क्लोज्ड लूप सिस्टम स्टेबल हो तो क्या जेड सी को हमें जीरो पुट कर देना चाहिए था, या मतलब जेड सी को जीरो आना चाहिए था, पुट क्या कर देना चाहिए था, बताओ। क्लियर? ओके, आई बात समझ में? पीसी कैसे जीरो हो जाएगा यार सिस्टम को स्टेबल होने के लिए? क्लोज लूप सिस्टम की बात हो रही है। क्लोज लूप सिस्टम को अगर आपको स्टेबल करना है तो क्लोज लूप के पोल्स राइट हाफ साइड में नहीं जाने चाहिए ना। तो क्लोज लूप के पोल्स क्या होंगे? जो one plus G S H S के जीरोस होंगे, है ना। ठीक है, चलो एक बार इसमें लगा के देखो, इस वाले में लगा के देखो, n equal to P C minus Z C in one minus G S H S. P C बताओ सबसे पहले क्या हो जाएगा? सबसे पहले आप लोग पी सी वेरीफाई करके मुझे बताइए ये पी सी क्या होना चाहिए। देखो पी सी हो जाएगा, जो भी ये ट्रांसफर फंक्शन है इसके कितने पोल्स इनसाइड सी है, इनसाइड सी का मतलब R H P. One minus G S H S के जो पोल्स होंगे वही जी एस एच एस के पोल्स हो जाएंगे, अभी अभी आपने पढ़ा। तो number of poles of G S H S inside C check करो। पहले ना बेसिक पे ही लगानी है ये मैपिंग रूल, एक बार बेसिक पे मैपिंग रूल लग गया ना उसके बाद आप सोचिए। जेड सी बताओ क्या होगा? जेड सी होगा ये one minus G S H S के कितने जीरोस इनसाइड सी हैं या आर एच पी में, या फिर आप बोल सकते थे कि ऐसे सारे सिस्टम्स जहां पे ये one minus G S H S नीचे आ रहा होगा, ये रिप्रेजेंट करेगा number of poles of systems like G S upon one minus G S inside C which is R H P. बोलो इज इट करेक्ट और नॉट?
अब लास्ट में बताओ कैपिटल एन क्या रिप्रेजेंट करेगा? कैपिटल एन रिप्रेजेंट करेगा number of encirclement of zero comma zero by one minus G S H S plot, या फिर number of encirclement of one comma zero by G S H S plot. बात खत्म। यही तो है जो है, करेक्ट, परफेक्ट। चलो अब मान लो किसी जनरल में आप लगाना चाहते हो, जनरल में भी एक बार लगा के देखो, इसमें लगा के देखिए, पढ़ लो फटाफट, वेरीफाई करो सारी बातें, क्लियर है। अगर आप n equal to P C minus Z C A plus B G S H S में लगाना चाहते हो तो पी सी क्या हो जाएगा, A plus B G S H S के कितने पोल्स इनसाइड सी हैं, which is R H P in this case, which means G S H S के कितने पोल्स इनसाइड सी हैं, which is R H P in this case. चलो ये तो हो गया। जेड सी क्या रिप्रेजेंट करेगा, इसी A plus B G S H S के कितने zeros inside C, which means R H P हैं। इसका मतलब ऐसे सारे के सारे systems which is having the format of G S upon A plus B G S H S, उनके कितने पोल्स आर एच पी में। एन क्या रिप्रेजेंट करेगा, ये A plus B G S H S अपने ओरिजिन को कितनी बार इंसर्कल कर रहा होगा, या फिर G S H S minus A by B को कितनी बार इंसर्कल कर रहा होगा, है ना। तो मेरे ख्याल से ये केस फोर तक आते आते इसमें आपको कंफर्ट लेवल मिल जाना चाहिए। I hope so कि ये आप लोग अब कंफर्टेबल हो गए इन सारे टर्म्स को बार बार डिफाइन करने में, है ना। बेसिक से रिलेट करना, हर बार पहले ट्रांसफर फंक्शन से रिलेट कर दो, फिर ऑल्टरनेटिव देखो क्या हो जाएगा। जैसे PC A plus B G S H S का जी एस एच एस से लिंक हो जा रहा है, Z C A plus B G S H S का क्लोज लूप सिस्टम के पोल से लिंक हो जा रहा है, जो भी पोल्स आप बनाना चाहते हो। एन एक तो ये अपने ओरिजिन से लिंक कर रहा है, साथ के साथ जी एस एच एस को भी लिंक करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो ये लिंक्स आप लोगों को डेवलप करना आना चाहिए, समझे मेरी बात को। ये सारे के सारे लिंक्स को ना डेवलप करना आना चाहिए आप सभी लोगों को। चलो बहुत ही शानदार। अब देखो क्या होता है, अगर इसी राइट हाफ प्लेन को जिसकी आप बात कर रहे थे ना, इसी राइट हाफ प्लेन को अगर आप थोड़ा स्पेसिफिक तरीके से ले लो, जैसे मान लो राइट हाफ प्लेन में ये मैंने पूरा का पूरा जे ओमेगा एक्सिस ले लिया और ये पूरा राइट हाफ प्लेन ले लिया, ये रेडियस इनफाइनाइट लेके, तो ये जो कॉन्टूर बनता है ना इस प्लेन में, इसको बोलते हैं नाइक्विस्ट कॉन्टूर। इसके अगर आप एक एक पॉइंट की उठा के मैपिंग कर दो, हर एक पॉइंट की उठा के अगर आप मैपिंग कर दोगे ना G S H S plane में, तो बन जाता है आपका नाइक्विस्ट प्लॉट। तो ये जो प्लॉट बन के आता है इसी को नाइक्विस्ट प्लॉट बोल देते हैं। तो Nyquist plot is nothing but the mapping of a very specific contour covering the entire right half side of S plane into G S H S plane. ये देखो पूरा का पूरा राइट हाफ साइड आप प्लेन ले रहे हो, बट इसका शेप बड़ा स्पेसिफिक है। यहाँ से यहाँ तक आप गए, फिर आपने एक इन्फिनिटी रेडियस का सेमी सर्कल लिया, फिर यहाँ से यहाँ पहुंच गए, ये कॉन्टूर नाइक्विस्ट कॉन्टूर होता है। इसके करस्पॉन्डिंग जो भी प्लॉट बन के आता है उसको आप बोल देते हो नाइक्विस्ट प्लॉट। ठीक है, परफेक्ट। चलो बाकी आपका जो नाइक्विस्ट कॉन्टूर है ये क्लॉकवाइज भी हो सकता है, एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकता है। अब हमारे प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच क्या होती थी, मैंने आप लोगों को एक फ्लो चार्ट बताया था, बताया था आप लोगों को फ्लो चार्ट कैसे करते थे क्वेश्चन को सॉल्व। आप कोई भी नाइक्विस्ट स्टेबिलिटी क्राइटेरिया का क्वेश्चन आता था, सबसे पहली चीज में आप क्या आइडेंटिफाई करते थे, कॉन्टूर कैसा दे रखा है। कॉन्टूर इन एस प्लेन को सबसे पहले आइडेंटिफाई करते थे। मान लीजिए एग्जामिनर ने उसको क्लॉकवाइज दिया होता था, उसके बाद आप क्या करते थे, उसके बाद आप अपने नाइक्विस्ट प्लॉट की या फिर G S H S plot की एक डिफॉल्ट डायरेक्शन पुट करते थे। हमने मान लिया कि reference direction in G S H S plot is in anti clockwise direction. अगर रेफरेंस प्लॉट, रेफरेंस डायरेक्शन आपका G S H S plot में एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में था, तो ये क्लॉक, ये एंटी क्लॉक, तो पी माइनस जेड का फॉर्मेट लिखते थे यहाँ पे, है ना। सबसे पहले आपको क्या करना होता है, एस प्लेन कॉन्टूर की डायरेक्शन देखनी होता है। एस प्लेन कॉन्टूर अगर आपका क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, उसके बाद आप एक डिफॉल्ट पॉजिटिव डायरेक्शन खुद से तय करिए अगर क्वेश्चन में नहीं दे रखा है तो। तो आप मान के चलिए कि जो G S H S plot आपको दे रखा है उसमें एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन को, एंटी क्लॉकवाइज इंसर्कलमेंट्स को आप पॉजिटिव मान के चलेंगे। तो दो चीजें देखनी होती हैं, एस प्लेन में क्या मान रहे हो और G S H S plane या नाइक्विस्ट प्लॉट में आप अपने डिफरेंस डायरेक्शन को क्या अज्यूम करके चल रहे हो, मतलब एन की वैल्यू आप पॉजिटिव किसके लिए कंसिडर करोगे। अब दूसरा सिनेरियो क्या हो सकता था, दूसरा सिनेरियो होता है कि कॉन्टूर आपने इस प्लेन में देखा क्लॉकवाइज आ गया, बट आपने रेफरेंस डायरेक्शन जो G S H S plot में ली ना, वो आपने क्लॉकवाइज डायरेक्शन में पॉजिटिव ले ली। तो G S H S plot यानी कि नाइक्विस्ट कॉन्टूर में suppose minus one comma zero का अगर आप इंसर्कलमेंट देख रहे हो तो जो क्लॉकवाइज इंसर्कलमेंट है इस बार आप उसको पॉजिटिव लेके चलोगे। तो यहाँ पे ये क्लॉक, ये क्लॉक, ये हो जाता था Z C minus P C. समझे, बात समझ आई?
चलो अब दूसरा देखो, हो सकता है कि एग्जामिनर आपको एग्जाम में जो एस प्लेन का कॉन्टूर है ना वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में दे दे। अगर ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है तो आप देखिए reference direction in G S H S plot, अगर आपने अभी भी पॉजिटिव माना एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो देखो ये एंटी ये एंटी, जब दोनों सेम रहेंगे तो जेड माइनस पी हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे देखो पी माइनस जेड हो जाएगा। ये चार केसेस हमें हमेशा याद होने चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चार केसेस। इस पे बहुत सारे क्वेश्चन हम लोगों ने किए थे क्लास में। मान लो कोई ऐसा क्वेश्चन आता है जिसमें कुछ नहीं मेंशन्ड है, तो सबसे राइट वाला जो आपको डायरेक्शन दिख रहा है ना वो डिफॉल्ट ले लेना। S plane contour clockwise direction, और जो आपका नाइक्विस्ट प्लॉट बना के आया है या फिर G S H S plot बन के आया उसमें एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शंस को आप पॉजिटिव मान लीजिएगा, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज इंसर्कलमेंट्स को पॉजिटिव मान के चलेंगे अगर सपोज कुछ नहीं मेंशन्ड है तो। अदरवाइज क्वेश्चन को बहुत बारीकी से स्कैन करेंगे, उसके बाद ही कुछ कमेंट वगैरह करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। परफेक्ट, ठीक है। ये वही लिखा हुआ problem solving approach, direction of S plane contour, transfer function identification, okay, reference positive direction, हम्म, ठीक है, ठीक है। चलो एक दो बातें और देख लो। आ, जैसे मान लो हमारा क्वेश्चन लगाने का अप्रोच क्या होता था, सबसे पहले डायरेक्शन देख लेते थे एस प्लेन का, फिर देखते थे कि ट्रांसफर फंक्शन किस ट्रांसफर फंक्शन में लगाना है। अगर ओपन लूप सिस्टम की स्टेबिलिटी देखनी है तो जी एस एच एस में लगाते थे, अगर क्लोज लूप सिस्टम की स्टेबिलिटी देखनी है तो one plus G S H S में लगाते थे, है ना। उसके बाद फिर reference positive direction in G S H S plot, और उसके हिसाब से हम अपना एन चूज कर लेते थे, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चंस इस पे किए थे, I hope उन सारे क्वेश्चंस की आपने ठीक ठाक तरीके से प्रैक्टिस कर रखी होगी। चलो अब अगला डिस्कशन स्टार्ट करते हैं गेन मार्जिन और फेज मार्जिन का, ठीक है। समझ आ गया नाइक्विस्ट स्टेबिलिटी क्राइटेरिया से रिलेटेड सारे पॉइंट, ठीक है। आइए बात करते हैं गेन मार्जिन और फेज मार्जिन की। उससे पहले कुछ चीज़ें हम लोग समझ लेते हैं गेन मार्जिन फेज मार्जिन से रिलेटेड। जैसे कि कुछ प्रीरिक्विजिट्स अपने होते थे, जैसे मिनिमम फेज सिस्टम क्या होता है, है ना। तो मिनिमम फेज सिस्टम होता है जिसमें सारे के सारे poles and zeros strictly L H P पे हों, और जो पोल्स और जीरोस ओरिजिन या जे ओमेगा एक्सिस पे होते थे ना, उनसे कोई दिक्कत नहीं है, समझे। जैसे अगर मैं एक और एक पोल यहाँ पे ऐसा डाल देता एस, तो ये भी हमारा मिनिमम फेज सिस्टम होता। मिनिमम फेज सिस्टम का मतलब होता है सारे के सारे जो पोल्स एंड जीरोस होने चाहिए वो स्ट्रिक्टली आपके कहाँ पे होने चाहिए, एल एच पी पे होने चाहिए, है ना, ठीक है। बाकी अगर कोई ओरिजिन पे जे ओमेगा पे आता है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। परफेक्ट। उसके अलावा आपके नॉन मिनिमम फेज सिस्टम्स भी होते हैं। Non minimum phase systems generally दो टाइप के होते हैं। कौन से दो टाइप के होते हैं? एक ऐसा जिसमें सारे के सारे पोल्स आपके लेफ्ट हाफ साइड में हो, है ना, और एक जीरो आपका राइट हाफ साइड में आ जाए ऐसा, या फिर सारे के सारे जीरोस लेफ्ट हाफ साइड में हो और सर्टेन पोल्स आपके राइट हाफ साइड में आ रहे हो। समझे मेरी बात को?
ठीक है, तो अगर आपके सारे के सारे पोल्स एलएचपी में आ रहे हैं और एक जीरो राइट हाफ साइड में आ रहा है तो इसको मैं बोल देता हूँ minimum phase system of type A और इसको बोल देते हैं minimum phase system of type B. तो जो मिनिमम, सॉरी, जो नॉन मिनिमम हो रहा हो बिकॉज ऑफ द पोल उसको मैं बोल देता हूँ टाइप बी, और जो नॉन मिनिमम हो रहा है बिकॉज ऑफ जीरो उसको हम बोल देते हैं टाइप ए। ठीक है, परफेक्ट। गेन मार्जिन की जरा डेफिनेशन मुझे बताएँगे, गेन मार्जिन की डेफिनेशन क्या होती है, बोलो। तो आप बोलोगे बड़ा आसान होता है गेन मार्जिन की डेफिनेशन। गेन मार्जिन की डेफिनेशन बेसिकली वो फैक्टर होती है जिससे हम इस ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन को मल्टीप्लाई कर दें so that complete close loop system marginal stable हो जाए, है ना। समझे मेरी बात को? तो गेन मार्जिन क्या होता है, एक फैक्टर होता है which is used to determine the stability of closed loop system. हमेशा क्लोज्ड लूप सिस्टम की स्टेबिलिटी डिफाइन करने के लिए गेन मार्जिन यूज किया जाता है। गेन मार्जिन वो फैक्टर होता है जिससे कि जब आप जीएसएचएस को मल्टीप्लाई करते हो तो corresponding closed loop system marginal stable बन जाता है। जैसे कि जरा इस स्टेटमेंट को पढ़िए, देखिए क्या ये इसी स्टेटमेंट का verification, it is the amount of gain that is needed to multiplied in OLTF GSHS such that corresponding closed loop system becomes marginally stable और the roots of 1 plus GSHS signifies marginal stability, है ना, बिल्कुल सही बात है। थर्ड वाला देखिए, अगर आप गेन के को मल्टीप्लाई कर रहे हो तो फिर आपको डीबी में ऐड करना पड़ेगा। तो कभी-कभी बोला जाता है कि हम कितना गेन, कितना गेन डीबी में जीएसएचएस में ऐड कर दें so that corresponding close loop system आपका क्या हो जाए, मार्जिनल स्टेबल हो जाए। समझे मेरी बात को? तो बस ये बेसिक आइडिया आप लोग क्लियर रखिए, बेसिक आइडिया क्लियर रखिए। मल्टीप्लाई इसमें करना है बट आइडिया ये है कि corresponding close loop system stable होना चाहिए। ओके, बहुत ही बढ़िया, शानदार। चलो फेज मार्जिन बताओ, सिमिलर तरीके से फेज मार्जिन की डेफिनेशन आप बता सकते हो। Phase margin, it is the factor used to determine the stability of close loop system. It is the amount of phase angle that is needed to be added in GSHS. GSHS में कितना फेज ऐड कर दें such that corresponding closed loop system becomes marginally stable. तो फेज में तो कोई डीबी भी होता नहीं, फेज में तो आपको ऐड ही करना है। जीएसएचएस में कितना फेज ऐड कर दें ताकि corresponding closed loop system marginal stable बन जाए। बात समझ आई सभी को? ओके, चलो अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज आप लोगों को मैं बताता हूं। ये देखिए, जैसे मान लो हमने अगर अपना ओपन लूप सिस्टम देखा, अपना ओपन लूप सिस्टम देखा सपोज हमने, और हमने पाया कि भाई ये जो ओपन लूप सिस्टम था ना, ये मिनिमम फेज सिस्टम था या मिनिमम फेज सिस्टम था या नॉन मिनिमम फेज सिस्टम था टाइप ए। टाइप ए का मतलब आप लोग समझ गए कि पोल राइट हाफ साइड में नहीं है, सारे के सारे जीरोस हैं जो लेफ्ट हाफ साइड में है, और सॉरी सारे के सारे पोल्स लेफ्ट हाफ साइड में, शायद एक आधा जीरो राइट हाफ साइड में निकल गया होगा। तो ये बोल रहा है अगर ये मिनिमम फेज सिस्टम है या फिर ये आपका नॉन मिनिमम फेज सिस्टम है, तो ऐसे केस में अगर गेन मार्जिन पॉजिटिव आता है, फेज मार्जिन पॉजिटिव आता है, तो corresponding close loop system stable होगा। यानी अगर मैं इसको लैंग्वेज में बोलने की कोशिश करूं तो ऐसा है कि for, for a minimum phase और non minimum phase type A open loop system, gain margin and phase margin has to be positive for corresponding close loop system to be stable, है ना। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि अगर गेन मार्जिन और फेज मार्जिन नेगेटिव आ रहा है तब सिस्टम को स्टेबल होने के लिए इसका नॉन मिनिमम होना जरूरी है। नहीं, समझे? नॉन मिनिमम की दो कैटेगरीज मैंने आपको बताई, कैटेगरीज पे ध्यान देने की कोशिश करिए कि अगर आपका open loop transfer function minimum phase है या नॉन मिनिमम टाइप ए है, मतलब उसका पोल राइट हाफ साइड में नहीं जा रहा है, तो करस्पॉन्डिंग क्लोज लूप सिस्टम को स्टेबल होने के लिए गेन मार्जिन और फेज मार्जिन दोनों को पॉजिटिव होना पड़ेगा। मजे की बात यह है कि गेन मार्जिन और फेज मार्जिन का साइन हमेशा सेम होता है। अगर गेन मार्जिन पॉजिटिव आया है, फेज मार्जिन भी पॉजिटिव ही आएगा। गेन मार्जिन नेगेटिव आया है तो फेज मार्जिन भी नेगेटिव आएगा। जो आप ये पॉजिटिव और नेगेटिव की बात कर रहे हो, ये डीबी में हमेशा बात की जाती है, ठीक है। जैसे आप बोल रहे हो ना पॉजिटिव आना चाहिए तो डीबी में, रेशियो में ग्रेटर देन वन की हमेशा बात होती है, बाकी ये डिग्री की हमेशा बात होती है क्योंकि फेज मार्जिन तो हमेशा डिग्री में ही कैलकुलेट होगा। ओके, चलो अगला केस देखो, नेक्स्ट केस। इसमें देखो क्या बोल रहा है, जीएसएचएस आपका क्या है, मिनिमम फेज या नॉन मिनिमम टाइप है, तो इनका बिहेवियर सेम होता है, मिनिमम फेज का या non minimum phase type A का बिहेवियर सेम होता है। ऐसे केस में अगर आपने गेन मार्जिन और फेज मार्जिन निकाला, बाय the way दोनों नेगेटिव आ गए, तो आप बोल सकते हो corresponding close loop system unstable हो जाएगा। तो इसको आप ऐसा कभी-कभी बोलते हो कि अगर हमारा open loop system non minimum phase system type A है या मिनिमम फेज सिस्टम है और corresponding close loop system unstable आ रहा है, तो गेन मार्जिन और फेज मार्जिन नेगेटिव ही होगा। ओके, चलो सिमिलर तरीके से ये वाला सिनेरियो देखिए, जीएसएचएस यहाँ पर जो लिखा हुआ है ना, दिस जीएसएचएस, अगर ये नॉन मिनिमम फेज सिस्टम है टाइप बी, मतलब एक पोल राइट हाफ साइड में चला गया, समझे, then for corresponding close loop system to be stable gain margin and phase margin both has to be negative, है ना। अगर ये भी नेगेटिव होता, ये भी नेगेटिव होता, तो आपका क्लोज लूप सिस्टम स्टेबल होता। मान लो अगर ये पॉजिटिव ये पॉजिटिव है तो क्लोज लूप सिस्टम अनस्टेबल हो जाएगा। समझ आई बात?
छोटा सा पॉइंट है बट बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। वैसे इसका देख लो, जी एस एच एस आपको दे रखा है non minimum phase system type B, है ना, मतलब एक पोल इसका राइट हाफ साइड में। तो अगर गेन मार्जिन नेगेटिव आ रहा है और फेज मार्जिन नेगेटिव आ रहा है ना, सपोज अगर ये दोनों आपके नेगेटिव आ रहे हैं, this and this, so in that case your corresponding close loop system will be stable. तो नॉन मिनिमम डायरेक्ट नहीं बोलना आपको, नॉन मिनिमम के टाइप के साथ आपको स्टेटमेंट्स बताने हैं। ओके, चलो बहुत ही बढ़िया। हाँ, और मार्जिनल स्टेबल वाला केस भी देख लो। अब जी एस एच एस कैसा भी हो, मिनिमम हो, नॉन मिनिमम हो, टाइप ए हो, टाइप बी हो, अगर गेन मार्जिन जीरो डीबी में आ रहा है, डीबी में रेशियो में वन, रेशियो में वन, ठीक है, और फेज मार्जिन जीरो डिग्री में आ रहा हो तो corresponding close loop system marginal stable हो जाएगा। ठीक है, तो कभी भी गेन मार्जिन फेज मार्जिन का आपको साइन दिखे कि गेन मार्जिन पॉजिटिव दिख रहा है, फेज मार्जिन पॉजिटिव दिख रहा है, तो करस्पॉन्डिंग क्लोज लूप सिस्टम की स्टेबिलिटी बताइए, तो आप जरूर एक बार ओपन लूप सिस्टम का नेचर जरूर चेक कर लें। अगर ओपन लूप सिस्टम का नेचर मिनिमम फेज है या नॉन मिनिमम टाइप ए है तो आप बोल देना कि हाँ भाई, अ, corresponding close loop system stable हो जाएगा। बट बाय द वे आपने गेन मार्जिन फेज मार्जिन निकाला, पॉजिटिव आ गया, तो आप जरूर एक बार open loop transfer function check करिए। सपोज वो आपका नॉन मिनिमम टाइप भी आ गया तो corresponding close loop system unstable हो जाएगा भाई। ठीक है, परफेक्ट। चलो ठीक है, तो गेन कैल-, गेन मार्जिन कैलकुलेट करने का मैंने आप लोगों को एक शॉर्टकट बताया था, याद है क्या आप लोगों को वो शॉर्टकट कैसे कैलकुलेट करते थे कैलकुलेशन वाइज? तो बड़ा आसान होता था। हमारे पास T S is equal to G S H S दिया होता था और बोलता था गेन मार्जिन निकालो, तो हम क्या करते थे, इसी जी एस एच एस में के वन मल्टीप्लाई कर देते थे, है ना, और के वन को जीरो से इन्फिनिटी की रेंज प्रोवाइड करा देते थे। फिर बोलते थे one plus K one G S का राउत बना दो। भाई अल्टीमेटली बात तो यही हुई कि हम ओपन लूप सिस्टम में कितना गेन मल्टीप्लाई कर रहे हैं ताकि corresponding close loop system marginal stable बने, तो हमने जी एस एच एस में के वन से मल्टीप्लाई करके one plus K one G S H S कर दिया था। अब जब ये one plus K one G S H S करते थे तो आई थिंक आपको याद होगा कि मार्जिनल स्टेबिलिटी की जिम्मेदारी हमेशा दो रोज लेते थे, दो रोज हमेशा मार्जिनल स्टेबिलिटी की जिम्मेदारी लेते थे, एक तो आपका ऑड रो और एक लास्ट रो। लास्ट रो जब भी आपका एग्जैक्टली जीरो हो जाता था तो बेसिकली वो ओरिजिन पे एक सिंगल पोल के कॉन्ट्रीब्यूशन में हेल्प करता था, है ना। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ऑड रो और लास्ट रो, अगर मान लीजिए ऑड रो से भी के की वैल्यू इनवैलिड आती है, लास्ट रो से भी के की वैल्यू इनवैलिड आती है, तो गेन मार्जिन आपका प्लस इनफाइनाइट डीबी या माइनस इनफाइनाइट डीबी हो जाता है।
है ना। ये कैसे पता चलता है प्लस इनफाइनाइट या माइनस इनफाइनाइट? सिस्टम की एब्सोल्यूट स्टेबिलिटी से। अगर आपका corresponding close loop system absolutely stable है और उसके करस्पॉन्डिंग ओपन लूप सिस्टम एक मिनिमम फेज या फिर नॉन मिनिमम टाइप ए है, तो इसका मतलब इसका gain margin plus infinite in dB हो जाएगा। समझे मेरी बात को? ठीक है। वैसे मान लीजिए अगर आपका ऑड रो इनवैलिड है और लास्ट रो वैलिड हो गया, यहाँ से के की वैल्यू इनवैलिड आई बट यहाँ से वैलिड आ गई, तो भी गेन मार्जिन फाइनाइट आ जाएगा। वही के वन की वैल्यू ही गेन मार्जिन हो जाएगी। यहाँ से भी इसकी वैल्यू वैलिड आ गई, ऑड रो से यहाँ से इनवैलिड आ गई, तो भी गेन मार्जिन फाइनाइट आ जाएगा। बट अगर यहाँ से वैलिड और यहाँ से वैलिड आ गया तो ये तो एब्सर्ड केस बना, है ना। बोलो, अगर यहाँ से भी के नहीं आया, यहाँ से भी नहीं आया, इसका मतलब omega PC does not exist, तो आप गेन मार्जिन यहाँ से प्लस इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी बोल देना। अगर ये वैलिड है तो यही गेन मार्जिन हो जाएगा, ये वैलिड है तो यही गेन मार्जिन हो जाएगा, दोनों वैलिड हो ही नहीं सकते। ओके, कैसे कैलकुलेट करते थे, क्या प्रोसीजर होता था? Valid odd row, valid odd row के लिए क्या क्या चाहिए? ऑड रो जीरो हो, के पॉजिटिव आ जाए, और उसके बाद जो ऑक्सिलरी इक्वेशन के रूट्स आ रहे हैं वो जे ओमेगा एक्सिस पे नॉन रिपीटेड सिंगल रूट्स आए, समझे? तभी आप उसको मार्जिनल स्टेबल बोलोगे। नॉन रिपीटेड भी होनी चाहिए और सिंगल भी होने चाहिए, मतलब वो मल्टीपल वाले नहीं होने चाहिए। ऐसा ही केस बनना चाहिए, ऐसा ही केस आपका बनना चाहिए था। देखो ये वाला, बस ऐसा है ना। और यहाँ पे देखो जे ओमेगा एक्सिस पे जो रूट्स आएँगे, जैसे जब आप ऑक्सिलरी इक्वेशन को सॉल्व करोगे ना, वही आपका फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी भी यहीं से मिल जाता था। तो के वन मिलता था gain margin in ratio 20 log K one से डीबी में मिल जाता था, है ना। आई बात समझ में? तो basically open loop transfer function में के वन से मल्टीप्लाई करिए, ठीक है, one plus K one G S H S हो जाएगा वहां से। हाँ ब्रेक लेते हैं एक बार, इसको कंप्लीट कर ले, गेन मार्जिन फेज मार्जिन को स्टेट स्पेस से पहले ब्रेक लेते हैं, ठीक है। चाय बनाओगे इतनी रात में? एमबीए चाय वाला, बीटेक चाय वाला, एमबीए चाय वाला की चाय पिया आप लोगों में से किसी ने? नहीं पिए? चाय ही पी लोगे ना, मोटिवेशन आ जाएगा, और तो कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं। अगर कभी मोटिवेशन ना आ रहा हो, जाके चाय पी लो उसकी, दो चार दस दिन के लिए तो मोटिवेट हो ही जाओगे।
चलो ठीक है, वैलिड लास्ट रो क्या होता है, लास्ट रो को जीरो के बराबर पुट कर दो, अगर ये पॉजिटिव आ गया तो ठीक है, यही गेन मार्जिन हो जाएगा और फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी जीरो हो जाती है। तो एक बार मैं इसको अपनी भाषा में समराइज कर देता हूँ आप सभी लोगों के लिए, ठीक है, अपनी भाषा में समराइज कर देता हूँ क्या क्या हमने सीखा। अगर गेन मार्जिन कैलकुलेट करना है आप लोगों को, तो गेन मार्जिन कैलकुलेट करने के लिए जीएसएचएस में के वन मल्टीप्लाई कर दें आप, और one plus K one G S H S का राउत बना दें और ऑड रो ऑब्जर्व करें। वैलिड ऑड रो कब होगा, जब आपका ऑड रो जीरो हो रहा हो, के पॉजिटिव आ जाए और corresponding, uh, auxiliary equation second order की बने और जे ओमेगा एक्सिस पे आपको नॉन रिपीटेड रूट्स देते वो, वहीं से ओमेगा पीसी निकल जाएगा। सिमिलरली <clears throat> कभी कभी लास्ट रो को भी चेक करना चाहिए। लास्ट रो अगर जीरो हो गया, के की वैल्यू पॉजिटिव आ गई जीरो से इन्फिनिटी के बीच में, वही गेन मार्जिन हो जाएगा इन रेशियो और उस केस में ओमेगा पीसी जीरो हो जाएगा। ठीक है, परफेक्ट। बाकी एक तरीका हम लोगों ने और सीखा था, इसके अलावा जो जनरल प्रोसेस होता था, गेन मार्जिन कौन सी फ्रीक्वेंसी पे कैलकुलेट होता है, फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी पे। फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी कैसे कैलकुलेट करते हो, एंगल को माइनस एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर पुट कर दो। तो आपको क्या करना होता है, एस की जगह पे जे ओमेगा डालिए, एंगल आप माइनस एक सौ अस्सी के बराबर पुट करेंगे तो यहाँ से जो आपका ओमेगा का वैल्यू आता है ना, ये नेसेसरी नहीं है कि ये आपको ओमेगा पीसी दे ही दे, it may be possible omega PC. तो जनरली हम क्या करते हैं, यहाँ से जो ओमेगा पीसी आता भी है उसको उठा के यहाँ पे रख के देखते हैं कि भाई ये माइनस एक सौ अस्सी आ रहा है कि नहीं। समझे मेरी बात को? कई कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि आप इसको पुट करोगे माइनस एक सौ अस्सी के बराबर और यहाँ से जो ओमेगा पीसी आएगा जब वापस पुट करोगे तो माइनस एक सौ अस्सी नहीं आएगा। ऐसे होते हैं क्वेश्चन, हमने क्लास में किए भी हैं, ठीक है। तो बेसिकली इस वजह से मैं इसको ओमेगा पीसी ना बोल के पॉसिबल ओमेगा पीसी बोल रहा हूँ, ठीक है। चलिए, तो कैसे पता चलेगा कि ओमेगा पीसी वैलिड है कि नहीं? देखिए ये बोल रहा है पहले तो ओमेगा पीसी आपका रियल और पॉजिटिव आना चाहिए और इसी ओमेगा पीसी पे एंगल वापस से माइनस एक सौ अस्सी आना चाहिए। तो वापस से क्रॉस चेक जरूर करिए आप लोग, एक बार क्रॉस चेक जरूर करिए कि माइनस एक सौ अस्सी आ रहा है कि नहीं आ रहा है। उसके बाद आप इस फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी पे इसका मैग्नीट्यूड कैलकुलेट कर लो, ठीक है। मैग्नीट्यूड का आप इनवर्स ले लो तो गेन मार्जिन इन रेशियो मिल जाएगा, 20 लॉग लगा लो तो आपको गेन मार्जिन मिल जाएगा। मुझे लगता है ये प्रोसेस सबको बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए। विदाउट शॉर्टकट भी अगर कभी कैलकुलेट करना हो तो कैलकुलेट कर सकते हैं यहाँ से विदाउट शॉर्टकट। हाँ बिल्कुल डीएनए टेस्ट टाइप का ही आप मान सकते हो, ठीक है, डीएनए टेस्ट टाइप का मान सकते हो, बट ज़्यादातर केसेस में हो जाता है भाई, ठीक है, ज़्यादातर केसेस में हो जाता है, बट फिर भी ये एक आदत डालते हैं। डन है। फेज मार्जिन डेफिनेशन तो आप लोग पढ़ ही चुके हो फेज मार्जिन की। फेज मार्जिन बताइए कहाँ कैलकुलेट होता है, गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी पे। कैसे निकालते हो गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी? उसके लिए आप सबसे पहले इसमें एस की जगह पे जे ओमेगा पुट कर देते हो, इसका मैग्नीट्यूड वन के बराबर पुट करते हो, इसको भी हम लोग बोलते हैं पॉसिबल ओमेगा जीसी, ठीक है। इसको डायरेक्टली ओमेगा जीसी नहीं बोलने की आदत डालते हैं हम लोग, पॉसिबल ओमेगा जीसी बोलते हैं। कब ये ओमेगा जीसी आपका पॉसिबल होता है या फिर कब इसको हम सेलेक्ट करते हैं, जब आपका ये omega GC real and positive हो। यहाँ पे omega GC equal to zero भी इंक्लूड हो जाता है, ठीक है, रियल एंड पॉजिटिव और ओमेगा जीसी जीरो भी इंक्लूड हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं।
वहाँ पे हम जो भी आ रहा है, हमारा जीरो आ रहा है, कुछ भी आ रहा है, उसको जरूर एक बार डाल के चेक करेंगे कि भाई माइनस एक सौ अस्सी के बराबर आ रहा है कि नहीं, ठीक है। फिर आप क्या करोगे, इसी ओमेगा जीसी पे इसका एंगल कैलकुलेट करके 180 जोड़ देना है इसमें। बहुत सारे लोग फेज मार्जिन में घटा देते हैं, मैंने देखा है फेज मार्जिन में गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी पे एंगल निकाल के 180 जोड़ना रहता है भाई, ठीक है, आपको इसमें ऐड करना है। ओके ठीक है, मेरे ख्याल से ये प्रोसेस अपने मैकेनिकल वाले बहुत सेट है, इसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं, ये पूरा सेट है। चलो अब कभी-कभी क्या होता है कि गेन मार्जिन और फेज मार्जिन आपका जो एग्जामिनर होता है ना, वो कभी-कभार नाइक्विस्ट प्लॉट से, बोर्ड प्लॉट से भी आपसे पूछता है गेन मार्जिन फेज मार्जिन कैसे कैलकुलेट होगा नाइक्विस्ट प्लॉट से। तो बड़ा आसान सा तरीका होता है, गेन मार्जिन फेज मार्जिन अगर आप कैलकुलेट करना चाहते हो तो लॉजिकली क्या कर रहे हो आप, आप अपने एंगल को माइनस एक सौ अस्सी के बराबर पुट कर रहे हो। माइनस एक सौ अस्सी के बराबर पुट करने का मतलब क्या हुआ, माइनस एक सौ अस्सी के बराबर पुट करने का मतलब हुआ कि आप ये देख लो कि आपका नाइक्विस्ट प्लॉट जो है वो नेगेटिव रियल एक्सिस को कहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है। भाई नाइक्विस्ट प्लॉट में जो नेगेटिव रियल एक्सिस होती है वो माइनस एक सौ अस्सी डिग्री को रिप्रेजेंट करता है। नाइक्विस्ट प्लॉट आपका एक मैग्नीट्यूड और फेज प्लॉट होता है, तो जो भी नेगेटिव रियल एक्सिस होती है माइनस एक सौ अस्सी डिग्री पे, अगर आप देख लें कि नाइक्विस्ट प्लॉट वहां पे कितनी दूरी बना रहा है, तो आपको ये पता चल जाएगा कि 180 डिग्री वाले एंगल पे आपके ट्रांसफर फंक्शन का मैग्नीट्यूड कितना है। क्योंकि जब भी आप नाइक्विस्ट की प्लॉटिंग करते हो ना, तो नाइक्विस्ट प्लॉट अपने हर एक पॉइंट पे, हर एक जगह पे गेन और मैग्नीट्यूड की जानकारी देता है। गेन का मतलब उसकी ओरिजिन से दूरी कितनी है और और फेज का मतलब, अ, पॉजिटिव रियल एक्सिस से वो कितना एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल बना रहा है, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि अगर आपका Nyquist plot intersects negative real axis omega PC will 100% exist for sure. और गेन मार्जिन निकालने के लिए कुछ करना नहीं है, बस आप ये देख लो कि जो नेगेटिव रियल एक्सिस पे इंटरसेक्शन हो रहा है उसका इनवर्स लेके हम मॉड ले लें तो हमको गेन मार्जिन मिल जाएगा। ऐसे ही होता है फेज प्लॉट से, गेन मार, नाइक्विस्ट प्लॉट से। जैसे इस केस में देखो, इस केस में जरा ऑब्जर्व करने की कोशिश करो, अगर ये हमारा नाइक्विस्ट प्लॉट है और यहाँ पर जो इंटरसेक्शन हो रहा है, यहाँ पर जो इंटरसेक्शन हो रहा है, अगर मैं यहाँ से यहाँ तक की दूरी निकाल के ये दूरी निकाल लूँ, ठीक है, तो ये वन अपॉन गेन मार्जिन ही तो हो जाएगा, ये डिस्टेंस माइनस एक सौ अस्सी डिग्री पे आपको ये पता चल रहा है कि इसका मॉड कितना है, ये देखो इसका इन्वर्स कर दो गेन मार्जिन मिल जाएगा आपको, ये लीजिए, ठीक है। तो इसमें ओमेगा पीसी की नीड ही नहीं होती है, ओमेगा पीसी की नीड ही नहीं होती है जब आपको नाइक्विस्ट प्लॉट्स वगैरह जनरली मेंशन्ड होते हैं, ठीक है, परफेक्ट। चलो अब बताओ कि अगर मान लो आपको नाइक्विस्ट प्लॉट से फेज मार्जिन कैलकुलेट करना है तो कैसे कैलकुलेट करोगे। जरा देखिए, ये येलो वाला जो दिख रहा है आपको, येलो वाला, ये ये आपका क्या था, नाइक्विस्ट प्लॉट था, दिख रहा है आपको। आपने क्या किया, एक यूनिटी रेडियस का सर्कल इसके अराउंड बना दिया और उसने इसको यहां पे इंटरसेक्ट कर दिया। आप मुझे बताओ, अगर ये यूनिटी रेडियस का सर्कल आपने बनाया तो बेसिकली आप यही तो कहना चाह रहे हो कि ये नाइक्विस्ट प्लॉट का इस पॉइंट पे मैग्नीट्यूड यूनिटी है, इस पॉइंट पे।
अगर मैं एक नाइक्विस्ट प्लॉट बना दूं और इसको mod of T of J omega equal to one से इंटरसेक्ट कराऊं, तो आप यही तो बोल रहा हूँ यहाँ पे इसका मैग्नीट्यूड वन है। आप मुझे बताओ अगर इस पॉइंट पे इसका मैग्नीट्यूड वन है, इस पॉइंट पे अगर इसका मैग्नीट्यूड वन है, दिख रहा है ना, दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो इसको सॉल्व करने से मुझे ओमेगा जीसी मिल जाना चाहिए था। यानी कि यहाँ पर जो भी मैग्नीट्यूड मिल रहा है मुझे वो ओमेगा जीसी के करस्पॉन्डिंग मिल रहा है। तो अगर मैं ये कैलकुलेट करना चाहूँ कि ये ओमेगा जीसी पे फेज कितना है, तो मैं कैलकुलेट कर ही सकता हूँ। फेज कैसे कैलकुलेट होगा, यहाँ से देखिए मैंने एक एरो जनरेट किया, दिख रहा है आप लोगों को, देखो एक एरो मैंने जनरेट कर दिया है ना। ये ओमेगा जीसी वाली फ्रीक्वेंसी पे ही फेज मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ। फेज आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, ये देखिए इस वाली एक्सिस से मैंने फेज कैलकुलेट किया। जाहिर सी बात है ये जो क्लॉकवाइज डायरेक्शन आपको दिख रही है इसकी वजह से ये एंगल कुछ नेगेटिव आ जाएगा, जो भी आएगा। तो इस एंगल को मैंने बोल दिया माइनस थीटा। मैं इसमें जैसे ही 180 ऐड करूंगा, बताइए क्या मुझे फेज मार्जिन मिल जाएगा, है ना। तो फेज मार्जिन तो कैलकुलेट करना बहुत आसान है, बस आप ये देख लो कि आपके नाइक्विस्ट प्लॉट को यूनिटी सर्कल कट कहाँ पे कर रहा है। जहां पे भी यूनिटी सर्कल कट कर रहा होगा उसको ओरिजिन से एक वेक्टर से कनेक्ट कर दो और देख लो आपका हॉरिजॉन्टल एक्सिस से एंगल कितना बन रहा है। आई बात समझ में? जैसे मान लो अगर मैं आपसे पूछूं ठीक है, गेन मार्जिन और फेज मार्जिन इसमें कितना आ जाएगा, Gain margin and phase margin. सबसे पहले तो गेन मार्जिन बता दो फटाफट कितना आ जाएगा। नेगेटिव रियल एक्सिस को माइनस वन बाई फोर पे कट कर रहा है, चार डीबी में पूछा होता तो twenty log to the base ten, four dB. Phase margin बताओ क्या आ जाएगा, फेज मार्जिन ये देखिए ये यूनिटी रेडियस का सर्कल है, यूनिटी रेडियस, ठीक है। तो यूनिटी रेडियस यहाँ पे कट किया, ये एंगल बताओ कितना बन रहा है, माइनस एक सौ पचास, क्योंकि क्लॉकवाइज में मेजर कर रहे हो ना, तो माइनस एक सौ पचास में अगर आप तीस जोड़ देते, सॉरी एक सौ अस्सी जोड़ देते तो आपको आंसर मिल जाता तीस डिग्री। आई बात समझ में?
क्लियर है बात? परफेक्ट। चलो ये बताना, when the gain margin is positive and phase margin is negative then the system is, ये बताओ क्या है? गेन मार्जिन को पॉजिटिव बोल रहा है और फेज मार्जिन को नेगेटिव बोल रहा है, पूछ रहा है सिस्टम क्या हो जाएगा। है क्या होगा? चलो देखो, देखो जरा ध्यान से। आई अज्यूम कि ये डीबी की बात कर रहा है, phase margin negative in degree, ऐसी तो कोई पॉसिबिलिटी हो नहीं सकती, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि इन दोनों का साइन अलग-अलग आ जाए, not at all possible. But अगर ये ऐसा बोल रहा है ना, अगर ये डीबी में नहीं दिया है, तो अगर मैं गेन मार्जिन को वन से कम ले लूँ, अभी भी पॉजिटिव है ना, तो डीबी में नेगेटिव आ जाएगा, फेज मार्जिन भी आपका नेगेटिव है। चलो अगर मैं गेन मार्जिन को दो ले लूँ, अभी भी पॉजिटिव है, और फेज मार्जिन को नेगेटिव ले लूँ, तो ये गेन मार्जिन डीबी में पॉजिटिव आ जाएगा, तो ये भी आपका फॉल्स केस बन गया, दोनों का साइन अलग-अलग नहीं हो सकता। ठीक है, इस केस में बताओ क्लोज्ड लूप सिस्टम पे आप क्या कमेंट कर सकते हो? स्टेबल होगा, अनस्टेबल होगा? आप बोलोगे कुछ नहीं कर सकते जब तक ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन के बारे में नहीं पता होगा, है ना। अगर ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन आपका रहा होता मिनिमम फेस या नॉन मिनिमम फेस टाइप है, तो corresponding close loop system unstable हो जाता। बट अगर आपका ओपन लूप सिस्टम रहा होता नॉन मिनिमम टाइप भी, तो ये आपका स्टेबल हो जाता। समझे मेरी बात को? ठीक है, तो बड़ा डाइसी सा क्वेश्चन है ये, बट अगर आई अज्यूम कि इस क्वेश्चन में जब पॉजिटिव नेगेटिव बोल रहा है तो ऑब्वियसली वो पॉजिटिव इन डीबी और नेगेटिव इन डिग्री की बात कर रहा होगा, तो I will go with the D option. हाँ, ओमेगा जीसी ओमेगा पीसी अगर आपका इक्वल होता है तो मार्जिनल स्टेबल होता है, ओमेगा पीसी ओमेगा जीसी से बड़ा होता है तो स्टेबल होता है, और अगर ओमेगा पीसी ओमेगा जीसी से कम होता है तो अनस्टेबल होता है। ठीक है, ओके परफेक्ट।
हाँ ये देखो, ये आप पूछ रहे थे, ये आ भी गया, ठीक है। तो ये एक टेबल है, टेबल कहाँ चली गई? हाँ ये टेबल आप लोग याद कर लो, बड़ी इंपॉर्टेंट टेबल है, ठीक है, very very important table. Table से पहले मैं एक बार आपको ये दिखा देता हूँ यार, ये डायग्राम भी तो था, हाँ ये, ये रहा ना, ये देखो बोट प्लॉट में स्टेबिलिटी कैसे कैलकुलेट करते हैं या गेन मार्जिन फेज मार्जिन कैसे कैलकुलेट किया जाता है, जरा देखिए, बड़ा आसान है। सबसे पहले एक एक करके स्टैब्लिश करते हैं सारी चीज़ों को, ठीक है। सबसे पहले मैं के वन वाले गेन के करस्पॉन्डिंग जाना चाहता हूँ, के वन वाले गेन के करस्पॉन्डिंग, ठीक है। के वन वाले गेन के करस्पॉन्डिंग देखिए, ये लाइन जो है ये जीरो डीबी की लाइन है। तो जब ये आपकी ग्रीन वाली लाइन जीरो डीबी पे कट करेगी यहाँ पर इस पॉइंट पर, तो क्या ये ओमेगा जीसी होगा या नहीं, बस इतना बताइए। अरे चंदन सर भी आ गए। <laughs> चंदन सर का यार जोरदार स्वागत करिए आप लोग। 24 तारीख को सर भी आपके साथ जुड़ेंगे डिजिटल के साथ, ठीक है, ओके, बहुत ही शानदार। तो ज़रा एक बार ये तो बता दो कि ये जो ग्रीन वाली लाइन है, है ना, अगर ये जीरो डीबी वाली एक्सेस को कट करेगी तो ये तो गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी हुई ना। अब देखो इस गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी पे चेक करो, चेक करो, चेक करो, फेज कितना दिख रहा है आपको, माइनस एक सौ अस्सी से नीचे, मान लेते हैं माइनस दो सौ दस, इसमें एक सौ अस्सी जोड़ोगे तो क्या फेज मार्जिन आपको माइनस तीस डिग्री दिख जाएगा? यस, है ना। अब आप अगर नोटिस कर पा रहे हो, अगर आप नोटिस यहाँ पे कर पा रहे हो, अगर मान लो मुझे फेज मार्जिन कैलकुलेट, सॉरी, अगर मुझे गेन मार्जिन कैलकुलेट करना होता तो गेन मार्जिन कैसे निकलता? गेन मार्जिन तो फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी पे निकलता। ये माइनस एक सौ अस्सी वाली लाइन है, देखो ये जो आपको पूरा का पूरा फेज दिख रहा है ना, ये पिंक से, देखो क्या ये माइनस एक सौ अस्सी डिग्री वाली लाइन को यहाँ पे कट कर रहा है ओमेगा पीसी पे, है ना। तो ये ओमेगा पीसी तो ये वाली लाइन हो गई। अब आप इसके ऊपर जाओगे, ऊपर जाओगे, ऊपर जाओगे, ऊपर जाओगे, ग्रीन वाली लाइन को चेक करो, यहाँ पे देखो इसका जो भी गेन आ रहा होगा, whatever may be the gain is, जाहिर सी बात है वो कुछ पॉजिटिव गेन ही आएगा। तो गेन मार्जिन क्या नेगेटिव हो जाएगा? अगर आप गेन मार्जिन ये बोल रहे हो कि कैलकुलेट करने के लिए मुझे गेन का वन अपॉन लेना होता है, तो गेन मार्जिन को डीबी में कैलकुलेट करने के लिए आपको गेन के साथ नेगेटिव साइन लगा देना चाहिए, है या नहीं?
बोलो भाई साहब, ठीक है, यस। और अगर आप रिलेशन देखने की कोशिश करो तो देखो ओमेगा जी यहाँ पे ओमेगा पी से ज़्यादा है, omega P C omega G C से कम है, तो ये कहीं ना कहीं एक अनस्टेबल सिस्टम को रिप्रेजेंट करवा रहा है। तो जब भी आप लोगों को, जब भी आप लोगों को गेन मार्जिन या फेज मार्जिन बोर्ड प्लॉट से कैलकुलेट करना हो ना, तो हमेशा दो ही चीज़ें देखा करो, हमेशा दो ही चीज़ें देखा करो कि जो आपका ये गेन वाला प्लॉट है ये जीरो डीबी पे कहाँ कट कर रहा है, ठीक है, जीरो डीबी पे जहां भी कट करेगा भाई वही आपका हो जाएगा ओमेगा जी। और इस ओमेगा जी पे जो आप फेज कैलकुलेट करोगे, ठीक है, वो फेज निकाल के उसमें 180 जोड़ देना, वो तुम्हारा फेज मार्जिन हो जाएगा। उसके बाद आप देखा करो कि जो फेज प्लॉट है वो माइनस एक सौ अस्सी को कहाँ पे कट कर रहा है, माइनस एक सौ अस्सी को, फिर वहां पे गेन कैलकुलेट किया, किया करो और इस पर माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया करो, तो वो गेन मार्जिन मिल जाएगा। आगे बात समझ में सबको? बोलो भाई, ये बात समझ आई सबको? ठीक है, परफेक्ट। तो हमेशा दो ही चीजें यार ऑब्जर्व किया करो, दो चीजें अगर आप ऑब्जर्व कर ले जाओगे ना काम बन जाएगा, ठीक है। Omega G C zero dB axis पे कट करेंगे एंड आप उसके नीचे आइए और आपको जो वहां पे फेस दिख रहा होगा उसी पे 180 जोड़ दो। कहाँ पे माइनस एक सौ अस्सी को कट कर रहा हूँ, ऊपर चले जाओ, माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, ओके, ठीक है। तो चंदन सर आप लोगों से मिलेंगे 24 तारीख को डिजिटल Electronics के साथ। चलो एक बार ये टेबल देख लो। OLTF आपको दे रखा है GSHS। ऑब्वियसली ये टेबल मिनिमम फेज सिस्टम के लिए बनी हुई है, ठीक है। ये जो टेबल बनी हुई है ना, ये मिनिमम फेज सिस्टम के लिए बनी हुई है भाई साहब, ठीक है, ओके। चलो देखो, अगर ओमेगा पीसी ओमेगा जीसी से ज़्यादा है तो गेन मार्जिन भी पॉजिटिव, फेज मार्जिन भी पॉजिटिव, सिस्टम स्टेबल। आप इसको ऐसे याद कर लिया करो, पीजी, पीजी में जब आप रहते हो तो ज़्यादा स्टेबल रहते हो ना। कैसे भाई, बना बनाया खाना मिल जाता है, एक रूम मिल जाता है और सब कुछ मिल जाता है पीजी में, और जब बाहर रहना पड़ता है सब कुछ खुद करना पड़ता है। तो ऐसे याद कर लिया करो, पीजी में ज़्यादा स्टेबिलिटी होती है, समझे? मुझे तो ऐसे याद है। तो ओमेगा पीसी अगर ओमेगा जीसी से ज़्यादा है for a non minimum phase system तो corresponding close loop system stable हो जाएगा। ओमेगा पीसी ओमेगा जीसी के बराबर है तो marginal stable, omega PC omega GC से कम है तो अनस्टेबल, ओके, ठीक है। चलो अब आ जाते हैं ट्रांसपोर्टेशन लैग सिस्टम्स के ऊपर। ये ट्रांसपोर्टेशन लैग सिस्टम्स क्या करते हैं, जरा आइए इस पे भी ध्यान देते हैं। इसका भी गेन मार्जिन फेज मार्जिन में क्या कंट्रीब्यूशन होता है, इसको भी आइए चेक करते हैं, ठीक है। हाँ, अब याद रहेगा आपको। जरा देखिए, ट्रांसपोर्टेशन लैग सिस्टम्स का मतलब होता है आपने यहाँ पे एक्स टी लगाया और आउटपुट पे आपको X of T minus T मिल गया, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन लैग का मतलब आपको X of T minus T output पे मिल गया। तो यहाँ से जो ट्रांसफर फंक्शन आ रहा है ये e to the power minus S T हो जाएगा, ठीक है। E to the power minus S T आप लोगों का ट्रांसफर फंक्शन मिल गया, ओके। अभी मैथ्स भी करवा दें तुरंत, इसको बंद कर दें जो चल रहा है। बात की बात कर रहे हो, बाद में बाद में ट्वेंटी नाइन्थ को करेंगे, ठीक है? ट्वेंटी नाइन्थ को मैथमेटिक्स करेंगे, ठीक। चलो देखो, तो ये ट्रांसपोर्टेशन लैग का सिंपल मतलब डिले करना, भाई एक्स टी आपने डाला, इसने इसको डिले कर दिया, तो ये मिला आपको e to the power minus S T, ठीक है। ओके, जिस दिन मैथ होगा उस दिन पूछो कंट्रोल कब हुआ था, भाई जो चल रहा है उसको उसको चला लो, जब जो मिलेगा तब ले लेंगे। मान लो बारह के बारह सब्जेक्ट हो जाएँगे तो फिर कोई नया सब्जेक्ट, सर इतिहास कब होगा, भूगोल कब होगा, अर्थशास्त्र कब करवाओगे सर, कुंवारा हूँ सर, शादी कब करवाओगे? तो भाई उसकी तो कोई लिमिट ही नहीं है ना, जो मिल रहा है उसको ले लो चुपचाप। चलो देखो क्या कर रहा हूँ, ट्रांसपोर्टेशन लैग हम लोग डाल रहे हैं फीडबैक सिस्टम में, ये जीएस ये तुम्हारा एचएस, ठीक है। सिस्टम वन का देखो ट्रांसफर फंक्शन क्या जीएस एचएस हो जाएगा, सिर्फ सिस्टम वन की बात कर रहा हूँ अभी यहाँ पे। गेन मार्जिन कैसे कैलकुलेट करोगे, गेन मार्जिन के लिए J omega H omega, angle को माइनस एक सौ अस्सी के बराबर पुट कर दोगे, गेन मार्जिन कैलकुलेट कर दोगे। सिस्टम वन में आई थिंक आपको क्लैरिटी है कि आपको कैसे अप्रोच करना है। चेक करो, is it clear to everyone? Check करो। दो घूंट लगा के बैठे हो सब लोग, चलो कोई बात नहीं। सक्सेस का ना सही बट किसी चीज़ का तो नशा होना चाहिए ना, सक्सेस का हो जाए तो ज़्यादा अच्छी बात है। चलिए देखिए ये क्या प्रोसेस सबको क्लियर है अच्छी तरीके से? शुक्र है कोई ये नहीं बोल रहा है कि thank you so much sir, mathematics अब अच्छी तरीके से तैयार हो जाएगा, बहुत अच्छा मैथमेटिक्स का आपने रिवीजन करवा दिया। आने ही वाले कुछ लोग अभी कि सर आज मैथ्स का जो आपने रिवीजन करवाया ना, सात बजे से जो क्लास हो रही थी, बहुत मज़ा आया सर मैथ्स में, अब बस कंट्रोल का और करवा दो तो सॉर्टेड है लाइफ। आने वाले होंगे अभी कुछ बिल्कुल ही ख़त्म लोग। चलो आ जाओ, इसको निपटाते हैं फटाफट, ठीक है। देखिए अब सिस्टम टू पे हम लोग चलना चाहते हैं भाई, ये देखो ये सिस्टम टू है, इसमें ना ट्रांसपोर्टेशन लैग डाल के बैठा हुआ है ये e to the power minus S T, transportation lag डाल के बैठा है। इसका ज़रा आप लोग नोटिस करिए, इसका जो ओ एल टी एफ आएगा वो ऐसा आ जाएगा जो यहाँ पे मेंशन किया है, इसका ओ एल टी एफ देखो आ जाएगा। अब देखिए जरा इसका जो फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी होगा, जरा गौर करिएगा, इसके फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी में एस की जगह पे जे ओमेगा डालोगे, e to the power minus j omega t, G of j omega, H of j omega. जब इसका एंगल आप कैलकुलेट करोगे, यहाँ से एंगल आपको मिलेगा माइनस का j omega, angle of G omega, H omega equal to minus one eighty degree मिल जाएगा, आई थिंक यस। तो बताओ पहली चीज तो ट्रांसपोर्टेशन लैग इंट्रोड्यूस करने से क्या फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी बदली या नहीं बदली? बताओ क्या ये इक्वेशन कंप्लीटली चेंज हो गई? भाई इसके पहले ये minus j omega minus omega t, इसके पहले ये थोड़ी आ रहा था, इसके पहले तो ये था ही नहीं, सिर्फ आप इसको माइनस एक सौ अस्सी के बराबर पुट कर रहे थे, तो ये तो हो गया माइनस ओमेगा टी, है ना, परफेक्ट। तो यहाँ से देखिए फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी चेंजेस, तो गेन मार्जिन भी बदल ही जाएगा जब फेज क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी चेंज हो रही है तो। तो पहला इंपैक्ट ट्रांसपोर्टेशन लैग का, transportation lag changes the phase crossover frequency as well as gain margin. Okay, phase margin पे आइए। फेज मार्जिन अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो ये देखो लिखा भी हुआ है, ये ना आपका क्या क्या चेंज करता है, omega PC and gain margin, दोनों चीजें बदल के रख देता है। डन है। चलिए अब एक बार फेज मार्जिन के तहत इसका डिस्कशन करते हैं। फेज मार्जिन के तहत बताइए क्या इसका गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी बदलेगा? बिल्कुल नहीं भाई, है ना। अगर आप इसका इसमें S equal to J omega put करके, अच्छा ये तो पहले सिस्टम वन की बात कर रहा है, सिस्टम वन में, सिस्टम वन में ओ एल टी एफ था ये, फेज मार्जिन के लिए आप इसका मॉड निकाल के वन के बराबर पुट करोगे और ये हो जाएगा आपका फेज मार्जिन। चेक कर लो, ये सिस्टम वन की बात कर रहा है, इसमें ट्रांसपोर्टेशन लैग नहीं प्रेजेंट है। ओके, तो अब बताओ with the introduction of transportation lag, आप मुझे खुद बताइए अगर यहाँ पे e to the power minus S T होता भी तो एस की जगह जे ओमेगा पुट करते, मॉड लेने से क्या ये निपट जाता पूरा का पूरा और इक्वल टू वन, यानी ट्रांसपोर्टेशन लैग के इंट्रोडक्शन से क्या आपका गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी कभी बदल सकता है या नहीं बदल सकता है? तो आप बोलोगे सर गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी तो नहीं बदलेगा। हाँ, अब गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी नहीं बदलेगा बट तुम्हारा जो ये गेन है ये जरूर बदल जाएगा, है ना। क्यों गेन बदलेगा? क्योंकि जब आप ये कैलकुलेशन कर रहे होगे सिस्टम टू के लिए तो ये माइनस ओमेगा टी भी यहाँ पे पिक्चर में आ जाएगा और ये आपका G of J omega G C H of J omega G C, ठीक है, प्लस 180 डिग्री आप यहाँ पे पुट करोगे। समझ गए? ट्रांसपोर्टेशन लैग इंट्रोड्यूस करने के बाद जैसे मान लीजिए ये सारा डिस्कशन तो सिस्टम वन के लिए हुआ था, मैं सिस्टम टू के लिए भी आपको करके दिखा देता हूँ सारा डिस्कशन, ठीक है। चलो सिस्टम वन सिस्टम टू पे आ जाइए। सिस्टम टू। सिस्टम टू में अगर हम नोटिस करें तो जो हमको टी एस मिल रहा है यहाँ से, ये बन चुका है अभी G S H S E to the power minus S T. S की जगह पे अगर मैं जे ओमेगा डाल दूं तो ये मिल जाएगा G of J omega H of J omega E to the power minus J omega T, ठीक है। इसका अगर मैं मॉड ले लूं, अगर इसका मॉड ले लूं वन रखने के लिए, तो देखिए ये e to the power minus J omega T का तो कोई रोल ही नहीं है ना, यहाँ पर क्या रोल है, कोई रोल नहीं है। तो यहाँ से आपको जो ओमेगा मिलेगा वो एग्जैक्टली वैसा ही मिल जाएगा जैसा विदाउट ट्रांसपोर्टेशन लैग मिलता। बट जब मैं इसका फेज मार्जिन निकालने की कोशिश करूँगा तो मुझे इसका एंगल लिखना पड़ेगा। तो इसके एंगल में एक तो G H J omega G C आ जाएगा, बट माइनस ओमेगा टी भी आ जाएगा। तो बताइए क्या ट्रांसपोर्टेशन लैग इंट्रोड्यूस करने से गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी बदली? नहीं बदली। बट क्या फेज मार्जिन बदला ही नहीं बल्कि कम भी हो गया, माइनस ओमेगा टी इसमें घट गया। और फेज मार्जिन अगर घटा है तो क्या सिस्टम की स्टेबिलिटी कम हुई है, कॉम्प्रोमाइज हुई है? एब्सोल्युटली। तो ज़रा पढ़िए, आपका omega G C remains the same, phase margin changes and phase margin decreases, so corresponding stability of close loop system also, uh, is being compromised, मतलब डिक्रीज हो जा रही है वो भी, ठीक है। हम्म, चलो इसका बताओ, क्वेश्चन आ गया बीच में, बीच बीच में आपकी नॉलेज टेस्ट कर रहा है। आंसर बताओ इसका क्या आना चाहिए। फिर बढ़ते हैं स्टेट स्पेस की तरफ। आंसर डी, डी ऑप्शन आ रहा है पक्का? क्या पूछा है? हाँ, जो आपका रूट लोकस होना चाहिए इट मस्ट लाई, मतलब break point must lie on the root locus, ठीक है, पक्का डी। चलो अब अगला चैप्टर स्टार्ट होता है आपका स्टेट स्पेस रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। छोटा सा चैप्टर है स्टेट स्पेस भी, ठीक है। स्टेट स्पेस, ठीक है, सबसे पहली चीज जरा देखिए एक एक करके models. State model representation of an electrical network. जैसे मुझे बताइए, आपका जो इंडक्टर होता है, इंडक्टर का करंट, इंडक्टर का जो करंट होता है वो स्टेट वेरिएबल होता है या फिर उसके अक्रॉस वोल्टेज? फटाफट बताएंगे सभी लोग। तो आप लिखते हैं V L T is equal to L D I L T by D T. तो जो आपका इंडक्टर होता है इसका जो करंट होता है ये होता है स्टेट स्पेस, स्टेट वेरिएबल। ठीक है, क्योंकि इंडक्टर जो है वो करंट के फॉर्म में मेमोरी स्टोर करता है, करंट के फॉर्म में मेमोरी स्टोर करता है। ओके, पहला परफेक्ट। चलो दूसरा बताओ, जो आपका कैपेसिटर होता है, कैपेसिटर, जो कैपेसिटर होता है भाई, ये किसके फॉर्म में मेमोरी स्टोर करता है या फिर इसमें स्टेट वेरिएबल क्या होता है? इसके अक्रॉस वोल्टेज वी सी टी, इसके थ्रू जो करंट जा रही है वो है आई सी टी। आप यहाँ से लिख सकते थे I C T is equal to C D V C T by D T, which means V C dot T बराबर one by C I C T. तो इस केस में जो कैपेसिटर का वोल्टेज होता है वो होता है एक स्टेट वेरिएबल। ओके, हाँ, तो इंडक्टर के केस में, इंडक्टर के केस में आपका जो इंडक्टर होता है, जो इंडक्टर के केस में जो उसके थ्रू करंट होती है वो होती है स्टेट वेरिएबल, और कैपेसिटर के केस में जो उसके क्रॉस वोल्टेज होता है वो होता है एक स्टेट वेरिएबल। अब बात करते हैं कि सपोज आपको अगर कोई डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखी है तो आप उसको स्टेट मॉडल में कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो। ठीक है, देखिए अगर आपको कोई भी डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखी है तो क्या उस डिफरेंशियल इक्वेशन की मदद से आप ट्रांसफर फंक्शन निकाल सकते हो? बताइए। जैसे मान लो आपको ये डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखी है, D two Y upon D T square plus D Y by D T plus Y T equal to three X T. हाँ निकाल सकते हैं। तो यहाँ से जो Y S by X S आपका आएगा, this will become three upon S square plus S plus S. ठीक है, तो कभी भी आपको कोई डिफरेंशियल इक्वेशन दिया रहे आप उसको किस में कन्वर्ट कर लें, एक ट्रांसफर फंक्शन में कन्वर्ट कर लें। जैसे ही आप उसको ट्रांसफर फंक्शन में कन्वर्ट करोगे आपके पास कुछ मॉडल्स होते हैं जिनके मदद से आप ट्रांसफर फंक्शन को डायरेक्टली स्टेट मॉडल में कन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं यहाँ पर देखूँ हमारे पास एक स्टैंडर्ड ट्रांसफर फंक्शन प्रेजेंट है। ठीक है, देखिए कुछ ज़्यादा ही बड़ा नहीं हो गया ये, दिख रहा है आप लोगों को?
ठीक, चलो देखो इसका फॉर्मेट जरा देखिए। ये एस टू दी पावर जो फोर है इसका कोएफिशिएंट कितना है, वन, ठीक है, इसका कोएफिशिएंट वन है। यहाँ पे आपको बी दिख रहा होगा, सपोज कॉमन लेने पे बाहर बी दिखा, इसकी हाईएस्ट पावर चार है, इसकी हाईएस्ट पावर तीन है। C three S cube, C two S square, C one S plus C naught. यहाँ पे दिख रहा होगा S to the power four, A three, A two, A one, A naught, ठीक है। तो अगर हम इसको एक स्टेट मॉडल में रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, जैसे मान लो ये दे रखा है, अब इसका स्टेट मॉडल रिप्रेजेंटेशन क्या होगा, ये x dot equal to A x plus B U और y is equal to C x plus D U. इस, इस मॉडल के फॉर्म में हम इसको रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। तो इसका मैं तरीका आपको बताता हूँ, ठीक है, मे बी शायद आप ज़्यादा आसानी से रिलेट कर पाएँ। सबसे पहले तो आप लोग ये देखिए, सबसे पहले तो ये देखिए कि यहाँ नीचे क्या लिखा हुआ है, दिख रहा है आप लोगों को नीचे क्या लिखा हुआ है? आप क्या किया करो ना, एक एरो ऐसा बना लिया करो और एक एरो ऐसा बना लिया करो। एक्स डॉट इक्वल टू जो आप यहाँ पे लिखते हो ना, तो आपको कैसे शुरुआत करनी चाहिए, पहला term zero one zero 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 one zero triple zero one. अगर आपने पहला टर्म जीरो लिख के वन जीरो जीरो कर लिया ना, आगे वाली चेन में सिर्फ और सिर्फ रिपल फैक्टर डालना है, दैट्स इट, है ना, रिपल फैक्टर डालना और कुछ करने की जरूरत नहीं है। <laughs> हाँ, सबरवाल सर का फॉन्ट साइज थोड़ा बड़ा रहता है, ठीक है। देखिए जीरो वन जीरो जीरो, ये हो गया zero zero one zero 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 one, तो इसी वन को रिपल करा दो बस, और कुछ नहीं। उसके बाद देखो आपने इधर एरो बना रखा था ना, पकड़ो इसको, A naught minus A naught, A one minus A one, A two minus A two and minus A three. समझे बात को? परफेक्ट। उसके बाद देखो यहाँ बाहर जो भी कॉमन आ रहा है, जैसे यहाँ पे बी आपको कॉमन दिख रहा है ना, तो इस बी को उठा के आप यहाँ पे डाल दो जीरो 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 बी। यहाँ पे आप क्या लिखोगे, इधर भी आपने ऊपर एरो बना रखा था, C naught C one C two C three. ऊपर वाले पे जो आप एरो लगाते हो ना, तो यहाँ पे अंदर लिख लिया करो पॉजिटिव, यहाँ पे आप एरो लगाते हो अंदर लिख लिया करो नेगेटिव। मतलब ये कोएफिशिएंट नेगेटिव के साथ लिखने, ये पॉजिटिव के साथ लिखने। ये आपका बन गया एक कंट्रोलेबल कैनोनिकल फॉर्म। ओके, नहीं कभी कभी क्या होता है कि कभी कभी क्या होता है कि ये जो टाइप करने वाला होता है ना, ये तो टाइप करने की जगह पूरा पेंट कर देता है वो। एक तो क्या होता है कि आप उसको टाइप करते हो और एक पेंट सॉफ्टवेयर भी होता है ना, तो कभी-कभी उसके अंदर का जो आर्टिस्ट होता है वो जाग जाता है, तो सोचता है अलावा पेंट ही कर देते, बैनर ही बना देते हैं पूरा।
मन है, जैसे जैसे आप ही अगर अपने आप को देखें, आप चाहे कभी नोटिस करना, आप आप जब कॉपी पेन लेके पढ़ते रहते हो ना, और किसी का फ़ोन आ जाएगा, किसी का फ़ोन आ जाएगा, तो आपकी जो कॉपी होती है ना, जो जो पन्ना खुला होता है, उस पर आप ऐसी महान चित्रकारी कर देते हो जो हो सकता है आज से सौ दो सौ साल बाद अगर खुदाई में निकले तो करोड़ों रुपए में बिके। ऐसा होता है ना, फ़ोन पे बात करो पता नहीं क्या ही बना डालते हो उस पर। कई लोग तो कई लोग तो बस ऐसे ऐसे किया करते हैं। क्या मतलब भाई इसका, इतने सारे हैशटैग बना दे रहे हो, पॉपुलर एक भी नहीं हो रहा है, रच देते हो उसको बिल्कुल। तो वही होगा उसके साथ भी, किसी का फ़ोन आ गया होगा, सोचा होगा चलो पेंट ही कर डालते हैं पूरा। चलिए खैर जो भी है सुंदर लग रहा है देखने में, इतना बड़ा फॉन्ट साइज होना चाहिए। चलो ठीक है, ये बात समझ आई, कंट्रोलेबल कैनोनिकल फॉर्म। तो एग्जाम में ऐसा लिख के देगा मेरे भाई, ऐसा लिख के देगा, ये पूरा बना बनाया देगा और बोलेगा इसका controllable canonical form state model representation इनमें से कौन सा है। तो बस प्रैक्टिस करने की बात है, प्रैक्टिस करने की बात है इसको, ठीक है, परफेक्ट, ठीक है। चलो इसको देखो, ऑब्जर्वेबल कैनोनिकल फॉर्म। देखिए अगर आपको कंट्रोलेबल कैनोनिकल फॉर्म लिखना आता है भाई, है ना, डी की वैल्यू जीरो हो जाएगी, डी आपका जीरो हो जाएगा यहाँ पे, ये देखो जीरो, डी जीरो होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, परफेक्ट। चलो ये देखो, जो ऑब्जर्वेबल कैनोनिकल फॉर्म है ना, उसमें कुछ करने की जरूरत नहीं, कुछ भी करने की जरूरत नहीं। आप पहले उसको कंट्रोलेबल कैनोनिकल में कन्वर्ट कर दो, उसके बाद जो कंट्रोलेबल कैनोनिकल का ए है ना, आप सिंपली यहाँ पे क्या यूज करो, ट्रांसपोज यूज करो भाई, ठीक है, ये ट्रांसपोज, ये ट्रांसपोज, इसका ए और इसका ए ट्रांसपोज से रिलेटेड होंगे, बी और सी को ट्रांसपोज से रिलेट कर देना, सी और बी को ट्रांसपोज से रिलीज कर देना। तो जब भी आप ऑब्जर्वेबल कैनोनिकल फॉर्म चाहिए आपको ना, तो ए वाले का ऑब्जर्वेबल कैनोनिकल फॉर्म जो आपका ये कंट्रोलेबल कैनोनिकल फॉर्म है, इसका ट्रांसपोज ले लेना, बी वाले का ऑब्जर्वेबल कैनोनिकल फॉर्म जो सी वाले का कंट्रोलेबल कैनोनिकल फॉर्म था, इसका ट्रांसपोज लेना, सी वाले का ऑब्जर्वेबल कैनोनिकल फॉर्म जो बी वाले का कंट्रोलेबल कैनोनिकल फॉर्म था, इसका ट्रांसपोज लेना, ठीक है, परफेक्ट, ठीक है। इसके बाद आपका एक आता है डायगोनल कैनोनिकल फॉर्म, जो कि बहुत आसान होता है। डायगोनल कैनोनिकल फॉर्म में आपका ये और ये, आप ये देखेंगे कि जो ये जो ये आपका पूरा का पूरा फंक्शन है ना, आप इसको सिंपली पार्शियल फ्रैक्शन कर लीजिए, ठीक है। पार्शियल फ्रैक्शन जो आप इसका करेंगे तो यहाँ पे आपको B one upon S plus P one, B two upon S plus P two, B three upon S plus P three और ये मिल जाएगा, ठीक है।
अब देखो बहुत सिंपल है, जब भी आपका डायगोनल कैनोनिकल फॉर्म आएगा ना, तो जो ए वाली मैट्रिक्स आएगी वो डायगोनल के फॉर्म में रहेगी। इसमें आप पोल्स डाल दो, minus P one, minus P two, minus P three. एक बात का ध्यान रखना कि जो माइनस पी वन आप डाल रहे हो ना, उसी के करस्पॉन्डिंग ये माइनस बी वन लेना, उसी के करस्पॉन्डिंग ये बी टू लेना, उसी के करस्पॉन्डिंग ये बी थ्री लेना, उसी के करस्पॉन्डिंग ये बी फोर लेना। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मान लो अगर मुझे बी लेना है तो देखो मैंने माइनस पी वन के सामने के वन लिखा हुआ और यहाँ पे एम वन लिखा हुआ, तो ऑल इन ऑल ये जो बी वन आपको दिख रहा होगा ना, ये इस के वन और एम वन के प्रोडक्ट के बराबर होगा। तो मैं कोई भी रैंडम वैल्यू डाल सकता हूँ इस बी में, K one, K two, K three, K four, M one, M two, M three, M four. M one और के वन का प्रोडक्ट बी वन के बराबर होगा। समझे बात को? बात समझ आई? ठीक है, याद आ रहा है ना सब कुछ? ये बताया भाई आप लोगों को क्रैश कोर्स में भी बना बना के दिखाया है, ठीक है। एग्जाम्पल्स हम लोगों ने किए, उस पर देखा हम लोगों ने कि भाई कन्वर्ट हुआ था कैनोनिकल में वो, अगर आप लोगों को याद हो तो। चलो अब मॉडल नंबर फोर पे आते हैं। तीन मॉडल हम लोगों ने कवर कर लिए। सबसे पहला इलेक्ट्रिकल नेटवर्क का कैसा रिप्रेजेंटेशन होता है, उसमें बस दो ही चीज़ों का ज्ञान चाहिए आपको कि, अ, इंडक्टर और कैपेसिटर में किस तरीके से आप स्टेट वेरिएबल चूज करते हो। डिफरेंशियल इक्वेशन को हमेशा कन्वर्ट कर लें आप, अ, ट्रांसफर फंक्शन में। ट्रांसफर फंक्शन में मैंने आपको तीन मॉडल समझाए। सबसे पहला मॉडल मैंने आपको समझाया controllable canonical form, observable canonical form, और तीसरा मैंने आप लोगों को समझाया था, अ, डायगोनल फॉर्म। एक हम लोगों ने जॉर्डन कैनोनिकल फॉर्म भी देखा था, वो मैं चाहूँगा कि आप क्रैश कोर्स वाले क्वेश्चन के थ्रू जाके उसको समझें, क्योंकि उसका कोई जनरल फॉर्मेट नहीं होता है, उसके लिए आपको पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ता है, डिराइव करना पड़ता है, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को एक जॉर्डन कैनोनिकल फॉर्म बताया था, चार पाँच मिनट का वो एक क्वेश्चन मैंने करवाया था, वो क्वेश्चन आप लोग जरूर उसको देख लें, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं स्टेट मॉडल रिप्रेजेंटेशन की। स्टेट मॉडल रिप्रेजेंटेशन यार हमको क्लियर ही होता है क्योंकि अभी अभी पढ़ के आ रहे हैं। समिंग नोड को कैसे आइडेंटिफाई आप करते हो? समिंग नोड को आइडेंटिफाई करना बड़ा आसान होता है, multi input and multi input होता है ये, और टेक ऑफ नोड आपका होता है सिंगल इनपुट, ठीक है। तो ये नोड्स पहचानना कोई बड़ी बात हमारे लिए नहीं है, ओके। चलो पहचान लिया हम लोगों ने इन, इन नोड्स को, summing node and take off node, पक्का। नोड्स का पोटेंशियल कैसे कैलकुलेट करते हैं ये सब हमको बहुत अच्छी तरीके से आता है। एन का पोटेंशियल कैसे कैलकुलेट करोगे, A one X one, A two X two, A three X three. Z का A four into N. Integrator block कैसे रिप्रेजेंट करते हो, इंटीग्रेटर ब्लॉक आपका होता है वन बाई एस। अगर इसके इनपुट में एक्स डॉट टी डालोगे आउटपुट पे मिल जाएगा एक्स टी। यहाँ से एक बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट हम लोग, अ, ऑब्जर्व करते हैं that output of an integrator is always a state variable. ये स्टेटमेंट हम लोगों ने रटा था, गोल्डन स्टेटमेंट मैंने इसको बोला था। इसी एक स्टेटमेंट के बेसिस पे सारे के सारे क्वेश्चंस जनरली हम लोग क्रैक करने की कोशिश करते थे।
Output of an integrator will always be a state variable, this is for sure. तो मैंने आपको क्वेश्चन सॉल्व करने की कुछ ट्रिक्स बताई थी कि जहां जहां पे भी आपको सिग्नल फ्लो ग्राफ में वन बाई एस दिखे तो <coughs> आप क्या करें, ये वन बाई एस को दो हिस्सों में तोड़ लिया करो। बीच में मैंने बोला था एक डमी नोड डाल दिया करो। जैसे ही बीच में आप एक डमी नोड डालते हो तो आपका ये हो जाता है वन बाई एस और ये आपको ये स्टेटमेंट तो याद ही है कि output of an integrator is a state variable, तो इसको आप कर देते हो एक्स वन और ये इनपुट वाली वैल्यू आपकी हो गई एक्स वन डॉट, है ना। और आउटपुट वाला जो आपको पोटेंशियल होता है उसको जेड से रिप्रेजेंट कर दिया करो। अब ये जेड एक्स वन के बराबर हो किसके बराबर हो हमें नहीं पता, ठीक है। हाँ, बीच में आपको एक डमी नोड डालना चाहिए, कहीं पे भी इंटीग्रेटर दिख रहा हो डमी नोड डाल दो, इधर वन बाई एस रखो इधर वन, और स्टेटमेंट यूज कर लो output of an integrator is a state variable. तो यहाँ पे एक्स वन मिल जाएगा, बाकी बचे हुए नोड की वैल्यू जनरली कुछ और मान लो, जेड मान लो, अपने आप उसकी वैल्यू कुछ ना कुछ निकल के आ जाएगी। ओके, तो हम लोगों ने एक स्टेटमेंट भी बोला था कि output of an integrator is a state variable and this state variable transfers to the next node only when next node is take off node. अगर अगला नोड टेक ऑफ नोड है तभी आप इस एक्स वन को डायरेक्टली ट्रांसफर करिएगा आगे, अदरवाइज मत करना, ठीक है। तो the output of an integrator is a state variable and it transfers to the next node only when the next node is take off node. बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट था, बहुत सारे क्वेश्चंस में हमारी हेल्प करता था, ठीक है। प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच हमारी क्या होती थी यहाँ पे, number of integrators is always equal to number of state variables. जितने इंटीग्रेटर्स होते थे आपके एसएफजी वाले ब्लॉक डायग्राम में उतने ही स्टेट वेरिएबल्स हम लोग यूज करते थे। At the same time concept of dummy variables are used to assign state variable. Dummy node variable नहीं, कंसेप्ट ऑफ डमी नोड, ये कंसेप्ट ऑफ डमी नोड जो अभी भी मैंने आपको समझाया, concept of dummy node to assign state variable. Perfect. अगला solution of state variable that needs to be calculated. कैसे कैलकुलेट करते थे आप सॉल्यूशन ऑफ स्टेट वेरिएबल को? X dot T, sorry X S is equal to S I minus A inverse, यहां पे आ जाता था आपका initial condition plus S I minus A inverse B U S. याद है फॉर्मूला ये? ठीक है, इसमें से बताना कौन सा जीरो स्टेट रिस्पॉन्स होता था, कौन सा जीरो इनपुट रिस्पॉन्स होता था, कौन सा जीरो स्टेट रिस्पॉन्स होता था, कौन सा जीरो इनपुट रिस्पॉन्स होता था। हम्म, बताओ।
बोलिए, कोई भी जीरो स्टेट जीरो इनपुट नहीं होता था, क्योंकि ये आउटपुट है ही नहीं, ये स्टेट वेरिएबल का आप लोग सॉल्यूशन कैलकुलेट कर रहे हो। So this is not zero state response, this is not zero, zero state response, zero input response, ठीक है, कोई भी नहीं है। वो जब आउटपुट वाला रिस्पॉन्स आप लिखोगे ना तब आपको पता चलेगा। ओके, एक दो चीज़ें इसमें छूट गई हैं, वो मैं आपको अलग से बता देता हूँ। हम्म, ठीक है, परफेक्ट, इसमें कुछ भी नहीं होता है। हाँ, इसके अलावा एक आपका आउटपुट रिस्पॉन्स का फॉर्मूला होता है, या मैं पहले इसी को बता देता हूँ यार। इसी में ना दो तरीके की स्टेट इक्वेशन होती है, एक होमोजीनियस एक नॉन होमोजीनियस, ठीक है। अगर ऐसा लिखा हुआ है, बी की वैल्यू नहीं प्रेजेंट है, ओके, तो ये आपकी होती है homogeneous state equation, homogeneous state equation, और ये आपकी होती है non homogeneous state equation, non homogeneous state equation, ठीक है। इसमें अंतर क्या होता है, इनके सॉल्यूशंस में अंतर आ जाता है। जैसे मान लो इस केस में जो आप सॉल्यूशन लिखोगे वो हो जाएगा S I minus A inverse, बस यही। यहाँ पे तो आपका कंप्लीट सॉल्यूशन आ जाएगा।
ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है ना, कई कई बार डायरेक्ट टाइम डोमेन में भी हम लोग इसको कन्वर्ट कर देते हैं इस केस में, ठीक है। कई कई बार ना यहाँ से डायरेक्ट टाइम डोमेन में कन्वर्ट करना बड़ा आसान हो जाता है, क्योंकि ये x of zero minus constant होता है, इसका टाइम डोमेन वर्जन, ये एक्स टी की मैट्रिक्स, वर्टिकल मैट्रिक्स, ये आपका फाई टी आ जाता है, स्टेट ट्रांजिशन मैट्रिक्स का इनवर्स, कभी कभी इसको e to the power A T बोलते हैं, और एक्स ऑफ जीरो माइनस, है ना। तो जो होमोजीनियस स्टेट इक्वेशंस होती है ना, वहाँ पे एस डोमेन और टाइम डोमेन में डायरेक्ट कन्वर्जन पॉसिबल होता है, ठीक है। इस केस में ऐसा नहीं हो पाएगा डायरेक्ट कन्वर्जन, ओके, समझे मेरी बात को। चलो लगे हाथ आपको मैं स्टेट ट्रांजिशन मैट्रिक्स भी बता देता हूँ। S T M, S T M के दो फॉर्मेट्स होते हैं, time domain, frequency domain. State transition matrix S domain में होती है, ये इनवर्स होती है, ठीक है। और जो आप इसका टाइम डोमेन वर्जन कैलकुलेट करते हो तो इसको e to the power A T या फाई टी से रिप्रेजेंट करा जाता है। इसकी बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये होता है S T M in S domain, S T M in time domain. सबसे पहली प्रॉपर्टी जो आप सभी लोगों को विजिबल हो रही होगी कि अगर आपने इसमें टी की जगह पे ज़ीरो पुट कर दिया, देखो तो देखो क्या ये आपको अंदर वन मिल जा रहा है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ठीक है, T equal to zero put करने पे। एंड अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट कर दूं और उसके बाद मैं t equal to zero put करूं तो क्या मुझे एक ही मैट्रिक्स वापस मिल जा रही है? ये ना आइडेंटिटी मैट्रिक्स होती है आपकी, ठीक। अगर आप इसको direct t equal to zero put कर देते हो ना तो आप एक्सपेक्ट करते हो कि यहाँ पे आपको आइडेंटिटी मैट्रिक्स मिल जाए। डिफ्रेंशिएट करके t equal to zero put करोगे, ये वैल्यू आपको ए मिल जाएगी, ओके, परफेक्ट। चलो तीसरा देखो, बाकी सारी प्रॉपर्टीज तो बहुत ऑब्वियस है। जैसे मान लो अगर कोई पूछता है phi of t minus T naught, तो क्या आप इसको ऐसे लिख सकते थे, phi t into phi of minus T naught. मान लो अगर कोई पूछता है आपसे what will be phi to the power k T, तो आप लिख सकते थे this will be phi k T. यहीं से आपको दिख रहा होगा, इसकी पावर के करो या टी की जगह के पुट कर दो, यहाँ पे टी माइनस टी नॉट करो या अलग अलग दोनों को लिख दो, है ना। तो ऐसे करके बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है जो हम लोग यहाँ पे लिंकअप कर सकते हैं, ओके। आगे बढ़ें, बहुत ही बढ़िया। चलो अब मैं लगे हाथ आपको एक बार आउटपुट वाला भी फॉर्मूला लिख के दिखा देता हूँ। आउटपुट मैट्रिक्स, जो आपका आउटपुट वेरिएबल की मैट्रिक्स आती है उसका क्या फॉर्मूला होता है? C into S I minus A inverse X of zero minus plus C into S I minus A inverse into B plus D U S, ठीक है, इनपुट। दो चीज़ें, अगर इनिशियल कंडीशन, अगर इनिशियल कंडीशंस ज़ीरो हैं और single input single output system है तो ठीक है, तो ये मैट्रिक्स आपका जो है ये एक सिंगल टर्म में कन्वर्ट हो जाएगा और आप ट्रांसफ़र फंक्शन का फॉर्मूला भी बिल्डअप कर सकते थे, C into S I minus A inverse into B plus D, ठीक है, चेक कर लो। तो ट्रांसफर फंक्शन निकालने के लिए बेसिकली इनिशियल कंडीशन भी जीरो होना चाहिए, विच मीन्स दिस, और ये सिंगल इनपुट सिंगल आउटपुट होना चाहिए ताकि ये और ये आपका एक सिंगल सिंगल टर्म में कन्वर्ट हो जाए, तभी तो रेशियो कैलकुलेट कर पाओगे, मैट्रिक्स का रेशियो थोड़ी निकालोगे। चलो ये बात भी अपनी कंप्लीट हो गई। अब बात कर लेते हैं कंट्रोलेबिलिटी और ऑब्जर्वेबिलिटी की, ठीक है। कंट्रोलेबिलिटी और ऑब्जर्वेबिलिटी, अ, चेक करने का तरीका बहुत आसान होता है, ठीक है। आपको यहाँ पर x dot is equal to A x plus B U दिया है, y is equal to C x plus D U दिया है, ठीक है। मान लीजिए आपका जो ए वाला मैट्रिक्स है वो एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, ठीक है। पहले सिनेरियो में मान के चल रहे हैं ए वाला जो है वो एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, ठीक है। तो अगर ए वाला एक स्क्वायर मैट्रिक्स है तो आप कैसे पता करोगे कि ये आपका, अ, मैट्रिक्स, इसके लिए यूज करते हैं हम लोग कैलमन टेस्ट, ठीक है, सलमान के भाई कलमान, ठीक है। तो ये इन्होंने भी बहुत बड़े-बड़े काम किए। कंट्रोलेबिलिटी का इन्होंने टेस्ट बताया, उन्होंने बोला अगर आप कंट्रोलेबिलिटी टेस्ट करना चाहते हो तो कंट्रोलेबिलिटी चेक मैट्रिक्स बना लो। <clears throat> कंट्रोलेबिलिटी चेक मैट्रिक्स का फॉर्मेट इन्होंने कुछ ऐसा दिया, देखिए ऐसा बोल रहे हैं, दिख रहा है आपको कंट्रोलेबिलिटी चेक मैट्रिक्स? ठीक है, कंट्रोलेबिलिटी चेक मैट्रिक्स में B is to A B is to A square B is to A to the power N minus one B तक जाना है। ए मैट्रिक्स का ऑर्डर आपने चूज किया था ना, एन क्रॉस एन, कहाँ गया ये देखो ना, ए आपका स्क्वायर मैट्रिक्स है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल सकते हो, rank of this matrix A, determinant of A will not be zero, non singular matrix होता है ये। Rank of matrix A is always equal to N, ठीक है, एंड एन क्रॉस एन का मैट्रिक्स आपको यहाँ पे मेंशन किया गया, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर अगर आप नोटिस करें तो ये जो आपको दिख रहा है ना, ये आपका स्क्वायर हो सकता था, मतलब ये जो क्यूसी आप बना रहे हो ना, B to A B to A square B, ये स्क्वायर मैट्रिक्स हो सकता था, रेक्टेंगुलर हो सकता था। मान लो ये क्यूसी अगर आपका स्क्वायर हो गया तो सिंपली आप इसका डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करके देखिए, अगर डिटर्मिनेंट जीरो है तो ये अनकंट्रोलेबल है और डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है तो ये कंट्रोलेबल है। ओके, मान लो ये मैट्रिक्स आपका अगर रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स होता, रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स का क्वेश्चन शायद टेस्ट में भी मैंने दिया था जहां तक मुझे याद है, तो रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स अगर होता तो इस केस में फिर आपको रैंक से कंपेयर करना पड़ेगा भाई। रैंक ऑफ क्यूसी अगर आपका रैंक ऑफ ए के बराबर आ गया तो कंट्रोलेबल, और rank of QC rank of A से कम आ गया तो फिर ये अनकंट्रोलेबल हो जाएगा, ठीक है ना। ठीक है, सिमिलर तरीके से ऑब्जर्वेबिलिटी है। ऑब्जर्वेबिलिटी में आपको ऑब्जर्वेबिलिटी चेक मैट्रिक्स बनानी पड़ेगी। ऑब्जर्वेबिलिटी चेक मैट्रिक्स आपकी क्या हो जाती है, सी ट्रांसपोज ए हमेशा, देखिए जैसे इस केस में अगर आप नोटिस करें ना, देखिए तो ए हमेशा पहले ही आ रहा था, B is to A B is to A square B, similar basis पे ए यहाँ पे पहले ही आएगा, C transpose A transpose C transpose A transpose का square C transpose up to A transpose की पावर एन माइनस वन। अब ये भी स्क्वायर हो सकता है, रेक्टेंगुलर हो सकता है। अगर ये क्यू नॉट आपका स्क्वायर है, सीधे मॉड निकाल देना, मॉड का मतलब डिटर्मिनेंट, अगर डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो आ रही है तो ये नॉट ऑब्जर्वेबल, और नॉन जीरो आ गई तो ऑब्जर्वेबल। मान लो अगर ये क्यू नॉट आपका कल को रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स आता तो सीधे रैंक से कंपेयर कर देना। अगर रैंक ऑफ क्यू नॉट और रैंक ऑफ ए बराबर आ गया, मतलब एन के बराबर आ गया तो ऑब्जर्वेबल, और एन से कम आ गया तो नॉट ऑब्जर्वेबल। समझ गए बात को? ठीक है, चलो कुछ questions based on this answer बताइए। Which of the following statements is are correct? एक से ज्यादा ऑप्शंस भी करेक्ट हो सकते हैं। इसके बाद हम लोग चलेंगे control system के अपने आखिरी चैप्टर की तरफ, which is controller and compensator. ठीक है, which options are correct?
कौन कौन से? Which of the following statements is are correct? सबसे पहला, for a system to be controllable, भाई साहब पहला गलत, गलत है पहला। दूसरा ऑब्जर्वेबल, दूसरा भी गलत। सी और डी सही हो गए, ठीक। ये वाला देखो, इसका आंसर बताओ। State model representation of the linear system, the output equations are represented as, output equation की बात कर रहे हैं, बोलो। आउटपुट इक्वेशन सी कहां से हो जाएगा यार, डी होगा ना, ठीक है। चलो अगला चैप्टर स्टार्ट किया जाए, आखिरी चैप्टर कंपनसेटर एंड कंट्रोलर, ठीक है। थ्योरेटिकल चैप्टर है, थोड़े बहुत न्यूमेरिकल्स भी आते हैं, बट जनरली चैप्टर थोड़ा सा थ्योरेटिकल ही है ये, ठीक है। चलो पानी वानी पी लो, ठीक है, आधे घंटे की बात और है। चलो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग कंपनसेटर की, ठीक है। चार तरीके के कंपनसेटर्स आप लोगों को आने चाहिए। पहला lead compensator, lag compensator, lead lag compensator, lag lead compensator. Okay, चलो देखो, सबसे पहली चीज तो आइए यहाँ पे बात करते हैं कौन-कौन से टाइम डोमेन पैरामीटर्स होते हैं, कौन-कौन से फ्रीक्वेंसी डोमेन पैरामीटर्स होते हैं, ठीक है। जनरली क्या होता है, कंपनसेटर्स को हम लोग फ्रीक्वेंसी डोमेन पैरामीटर्स को कंट्रोल करने के लिए यूज करते हैं और जो कंट्रोलर्स होते हैं उनको टाइम डोमेन पैरामीटर्स को कंट्रोल करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर आप यहाँ पे, अगर आप यहाँ पे देखें तो टाइम डोमेन पैरामीटर्स में कुछ मेजर पैरामीटर्स मैं आपको यहाँ पे शो करता हूँ जो कि आप लोग देख भी पा रहे होगे। राइज टाइम हो गया, जीटा मतलब परसेंटेज ओवरशूट हो गया।
परसेंटेज ओवरशूट हो गया, स्टेडी स्टेट एरर हो गया, सेटलिंग टाइम हो गया। These are time domain parameters. Frequency domain parameters में gain crossover frequency, phase crossover frequency, gain margin, phase margin, bandwidth, resonant peak, resonant frequency and so on. तो ये फ्रीक्वेंसी डोमेन पैरामीटर्स हो गए। जनरली इनको कंट्रोल करने के लिए आप कंपनसेटर्स यूज करते हैं और इनको कंट्रोल करने के लिए कंट्रोलर्स यूज किए जाते हैं। ओके, चलो देखो, जैसे हमने क्या किया, अगर आप लोग नोटिस कर पा रहे हो तो ये हमारा सिस्टम था। अब इसी के फॉरवर्ड पाथ में हम लोगों ने देखो एक और गेन ब्लॉक लगा दिया, ये लगा दिया है ना। तो ये जो सिस्टम आ रहा है ना, इसको बोला जाता है कंपनसेटेड control system. अब यहाँ पे कंपनसेटर आपने इंट्रोड्यूस कर दिया। कंपनसेटर का क्या-क्या काम होता है आइए देखते हैं। चार तरीके के कंपनसेटर्स आपको पढ़ने होते हैं। एक होता है phase lead compensator, phase lag compensator, lead lag compensator, lag lead compensator. एक एक करके समझे इसको। सबसे पहले बात करते हैं फेज लीड कंपनसेटर की। जो आपके फेज लीड कंपनसेटर्स होते हैं ना, उसका स्टैंडर्ड डायग्राम आपको पता होना चाहिए। स्टैंडर्ड डायग्राम में R one C one parallel में है, यहाँ पे are to है, ठीक है। इसका जो टाइम कांस्टेंट हम अज्यूम करके चल रहे हैं ना, ये टाइम कांस्टेंट हम मतलब टी जहां जहां पे भी आपको दिखेगा, टी की जगह पे आर वन सी वन हम लोग रिप्लेस करने वाले हैं। ये ग्राफ आपका टाइम डोमेन में बना हुआ है, ठीक है। तो पहली चीज जो आपको याद होना चाहिए वो आपको ये ग्राफ याद होना चाहिए, ठीक है, मतलब ये डायग्राम याद होना चाहिए लीड कंपनसेटर का, R one C one R two. अगर मैं इसको एस डोमेन में कन्वर्ट कर देता तो ये हो जाता आर वन और ये हो जाता one upon S C one और are to. साथ के साथ इसको अगर मैं V naught by S V I by S calculate करता तो वो कैलकुलेट तो मैं कर ही लेता, बट अल्टीमेटली जो मुझे याद रखना होता वो मैं इस एक्सप्रेशन को याद रखता, ठीक है, इसको मैं हमेशा याद रखता। देखिए ये एडजस्टमेंट वगैरह आप आराम से कर लेना, मैंने यहाँ पे लिख दिया, किसी को देखना होगा तो देख लेना आप। बट आपको सिंपली क्या करना है, alpha into one plus S T upon one plus alpha S T, ये आप लोगों को याद करना है। साथ के साथ अल्फा की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए। अल्फा है होता है R two upon R one plus R two, जो कि आपको दिख भी रहा वन से कम है, ठीक है। और, और जहां जहां पे भी टी दिख रहा है, टी का मतलब होता है आर वन सी वन। आगे बात समझ में, परफेक्ट। जरा इसके पोल की लोकेशन बताइए। देखिए क्या ये पोल की लोकेशन ठीक लिखी गई है, pole is equal to minus one upon alpha T, minus one upon alpha T. Zero की लोकेशन बताइए, जीरो है आपका माइनस वन अपॉन टी, बिल्कुल। आप मुझे बता सकते हो इसमें पोल और जीरो में से कौन ओरिजिन के ज्यादा करीब है, बस ये मुझे बताइए, पोल और ओरिजिन में कौन उसके ज्यादा करीब है। अगर आप नोटिस करो अल्फा की वैल्यू अगर वन से कम है, ये याद, ये याद रखना भाई, ठीक है, इसको भी मैं बॉक्स में बंद कर देता हूँ, ये पता होना चाहिए, ये भी पता होना चाहिए। वैसे तो स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन पता होना चाहिए ये वाला, बट इसमें पता तो होना चाहिए अल्फा क्या है, टी क्या है। टी होता है R one C one, alpha आपका होता है R one, sorry R one upon R two upon R one plus R two, ये आपका अल्फा हो जाता है, ठीक है। पोल आपने कैलकुलेट किया, जीरो आपने कैलकुलेट किया, तो आपको दिख ही रहा होगा कि माइनस वन बाई टी की वैल्यू सपोज मैं माइनस चार मान लूँ तो वन बाई अल्फा तो वन से ज़्यादा हो जाएगा ना, यानी कि आपका जो फेज लीड कंपनसेटर होता है वो हमेशा जीरो डोमिनेंट होता है। फेज लीड कंपनसेटर हमेशा क्या होता है, it is always zero dominant, है ना। तो जब आप इसका पोल जीरो डायग्राम बनाओगे ना तो जीरो जो है ना वो हमेशा ओरिजिन के क्लोजर आएगा। ये बात आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से पता होनी चाहिए, ठीक है। तो पहला सवाल यही हो गया कि जो फेज लीड कंपनसेटर है it is zero dominant compensator. Phase lead compensator is a zero dominant compensator. चलो बहुत ही बढ़िया। तो पहली चीज सबको समझ में आ गई, क्या क्या करना आप लोगों को। देखिए फेज लीड कंपनसेटर में सबसे पहली चीज आपको ये डायग्राम याद होना चाहिए। डायग्राम याद होने के बाद इसका ट्रांसफर फंक्शन पता होना चाहिए। ट्रांसफर फंक्शन में अल्फा क्या है, टी क्या है, ये पता होना चाहिए। साथ के साथ इसका पोल जीरो डायग्राम आपको बनाना आना चाहिए, ठीक है। पोल जीरो डायग्राम के बाद आपको क्या करना होता है, इसका फेज कैलकुलेट करना आना चाहिए। फेज कैसे कैलकुलेट करते हो आप लोग? फेज कैलकुलेट करने के लिए एस की जगह पे जे ओमेगा डाल दो, तो ये दिखेगा one plus j omega T, one plus j omega alpha T. दिख रहा है आप लोगों को one plus j omega alpha T, ठीक है। तो ये दिख गया आपको one plus j omega alpha T. Phase यहां से क्या हो जाएगा, minus tan inverse omega T minus tan inverse alpha omega T. तो देखिए फेज आ गया ओमेगा का फंक्शन। अगर कोई पूछता है इसकी मैक्सिमम वैल्यू तो बता दो, तो अगेन आपका मैक्सिमम मिनिमम वाला कंसेप्ट स्ट्रांग है। आप इसको डिफरेंशिएट करके जीरो के बराबर पुट करते हैं और यहाँ से आपको जो ओमेगा मिलता वो मिलता one upon T root alpha. इसको याद करने का एक और आसान तरीका है, कैसे आप इसको याद कर सकते हो जरा मुझे बताइए। ये जो आपको पोल और जीरो दिख रहे थे, अगर मैं इसका ज्योमेट्रिक मीन कैलकुलेट करता तो बताना ज्योमेट्रिक मीन क्या आपको एग्जैक्टली वही मिलता? चाहो तो आप कैलकुलेट करके देखो इसका ज्योमेट्रिक मीन निकालो जरा, इसका ज्योमेट्रिक मीन कितना हो जाएगा। देखो ज्योमेट्रिक मीन का मतलब क्या होता है, आपका जो पोल था वो था माइनस वन बाई टी पे, जो जीरो था, ठीक है, ज्योमेट्रिक मीन क्या हो जाएगा, under root one by T into one by T alpha. देखो क्या आपको one by T under root alpha मिला, चेक कर लो, है ना। तो हमेशा इस बात को याद रखिएगा कि जब भी आप फेज लीड कंपनसेटर्स की बात करते हैं, स्टैंडर्ड की बात कर रहा हूँ, स्टैंडर्ड फेज लीड कंपनसेटर्स जिनका ट्रांसफर फंक्शन है alpha into one plus S T upon one plus alpha S T, तो इन सारे स्टैंडर्ड कंपनसेटर्स में अगर आपको फेज कैलकुलेट करना है आप आराम से करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर आपको मैक्सिमम फेज कैलकुलेट करना है तो जो फ्रीक्वेंसी आएगी it is always the geometric mean of pole and zero. समझे बात को?
ठीक है, देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है, ये ज्योमेट्रिक मीन निकाला ना इसने, चेक करो, सेम चीज़ लिखी हुई है यहाँ पे। ये आपके पोल का मैग्नीट्यूड हो गया, जीरो का मैग्नीट्यूड हो गया, और ये आपका हो गया ज्योमेट्रिक मीन। देख पा रहे हैं इसको? ठीक है, तो दो चीज़ें हम लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ गई, diagram, transfer function, pole zero diagram, zero dominant, और फिर वहाँ से S equal to J omega put करके हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया कि भाई यहाँ पर आपका ज्योमेट्रिक मीन कितना आ रहा है। जो ज्योमेट्रिक मीन आएगा इसी फ्रीक्वेंसी पे फेज मैक्सिमाइज होगा फॉर श्योर। ठीक है, परफेक्ट। तो जो फेज मैक्सिमाइज हो रहा है वो कैसे कैलकुलेट करोगे? बड़ा आसान है। मैक्सिमम फेज आपने निकाला और यहाँ पे ओमेगा की वैल्यू पुट कर दो, one upon T root alpha put कर दिया ना, तो tan inverse one by root alpha minus tan inverse under root alpha, इसको सॉल्व कर लेना। साइन के फॉर्म में याद रखना, इसको बहुत आसान है। तो अगर कोई आपसे मैक्सिमम फेज पूछता है so try to remember this formula, one minus alpha upon one plus alpha. Clear everyone? Perfect. आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब इसका अगर कोई हमसे बोर्ड प्लॉट पूछता है तो बोर्ड प्लॉट आप इसका कैसे बना सकते हो? बोर्ड प्लॉट कैलकुलेट करने के लिए आपको इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, alpha into one plus S T, one plus alpha S T. तो ये वन प्लस एस, इसको मैंने लिख दिया वन बाई टी, और इसको लिख लिया वन प्लस एस, और इसको लिख दिया वन अपॉन अल्फा टी। वैसे आसान तरीका ये होता है कि आपने जो ये जीरो डोमिनेंट पोल डोमिनेंट बना रखा था ना, जब आप इसका बोर्ड मैग्नीट्यूड प्लॉट बनाने जा रहे हो ना, तो आप इसी की मिरर इमेज ले लो, ये कॉर्नर फ्रीक्वेंसीज में कन्वर्ट हो जाएँगे। वैसे तो ये पोल जीरोज हैं, बट जैसी मिरर इमेज लोगे तो एक कॉर्नर फ्रीक्वेंसी दिख गई जीरो, एक कॉर्नर फ्रीक्वेंसी दिख गई पोल की, है ना। आप बताओ इसका बोर्ड प्लॉट बना लोगे? बताना इसमें इनिशियल लाइन का स्लोप कितना होगा। तो कोई, कोई भी इसमें ओरिजिन पे पोल या जीरो तो है नहीं, तो अगर ओरिजिन पे पोल या जीरो है नहीं तो इनिशियल लाइन आपकी फ्लैट स्टार्ट होगी, और फ्लैट मतलब ट्वेंटी लॉग अल्फा से स्टार्ट होगी, अल्फा की वैल्यू लेस देन वन है। तो देखो इसका बोर्ड प्लॉट आपको ऐसा दिखना चाहिए था, ट्वेंटी लॉग अल्फा, ये देखिए ऐसे गए यहाँ तक, नेगेटिव था ना क्योंकि अल्फा लेस देन वन था, तो यहाँ पे आपको पहला जीरो मिल गया, तो यहाँ से plus twenty dB per decade का चेंज मिलेगा, है ना। और फिर यहाँ पे एक पोल मिल गया आपको, ये पोल आपको अगेन जीरो डीबी पर डिकेड का चेंज दे देगा। तो एग्जाम में कभी कभार चार ऑप्शन बना के दे देता है, पूछता है इसमें से कौन सा, अ, फेज लीड कंपनसेटर का बोर्ड प्लॉट है, ये है। अगर मान लीजिए इसका आप बनाना चाहते फेज प्लॉट, तो फेज प्लॉट देखो कैसे बनता, ये देखो वन बाई टी से पहले पहले तो जीरो था, ठीक है, यहाँ पे फेज लीड है ना, तो लीड कर रहा है फेज, मैक्सिमम फेज आपको पता है ओमेगा पे आने वाला है, इन दोनों कॉर्नर, इन दोनों कॉर्नर फ्रीक्वेंसीज का ज्योमेट्रिक मीन ये यहाँ पे मैक्सिमम, और फिर इसके बाद आपका ये जीरो हो जाएगा, है ना। आपको पता है ये वैल्यू कैसे कैलकुलेट करनी यहाँ से, ठीक है, परफेक्ट। फिल्टर बिहेवियर क्या होता है? जो आपके फेज लीड कंपनसेटर्स होते हैं वो हमेशा कैसे बिहेव करते हैं? They always behave as a high pass filter. ठीक है, अगर आप इसका बिहेवियर बनाओगे ना तो जो फेज लीड कंपनसेटर्स होते हैं they behave as a high pass filter. Perfect. चलो अब प्रॉपर्टीज देख लो फेज लीड कंपनसेटर की जो मैंने अभी तक आपको बताई। It is a zero dominant compensator, analogous to high pass filter. It will give maximum phase at omega m this. What is the value of maximum phase? Sin phi m is equal to 1 minus alpha upon 1 plus alpha. It decreases gain of the system. पांचवें के बाद वाली जो प्रॉपर्टीज है ना, इसको आपको याद करना पड़ेगा। जो आपके फेज लीड कंपनसेटर्स तो गेन घटा देते हैं, अल्फा की वैल्यू लेस देन 1 होती है, जो आप उसमें इंसर्ट करोगे तो ये ओवरऑल गेन को हमेशा रिड्यूस करने का काम करते हैं। उसके अलावा ये हमेशा steady state error of the system को बढ़ा देते हैं। ठीक है, एरर कम नहीं करते, ये बढ़ा देते हैं। इसको, इसकी एनालॉजी आप थोड़ा बहुत, अ, आगे कंट्रोलर से भी ले पाओगे। It increases the steady state error. ठीक है, it increases gain crossover frequency, ये गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी को भी बढ़ाते हैं, ये फेज मार्जिन को भी बढ़ा देते हैं, जिसकी वजह से रिलेटिव स्टेबिलिटी आपकी इंप्रूव हो जाती है। ये हमेशा जो आपका जीटा होता है ना, जीटा, जीटा को भी ये हमेशा बढ़ाते हैं। जीटा अगर आपका बढ़ता है ना तो जो आपका एमपी होता है ये डिक्रीज करता है और एमआर भी डिक्रीज करता है। ठीक है, इंप्रूव से जीटा का मतलब होता है जीटा को बढ़ा देते हैं। जीटा को बढ़ाओगे परसेंटेज ओवरशूट भी घट जाएगा, एमआर भी आपका घट जाएगा। ठीक है, ओमेगा एन को ये बढ़ा देते हैं, अनडैम्प नेचुरल फ्रीक्वेंसी को ये बढ़ाते हैं। देखिए जीटा को भी बढ़ा रहे हैं, ओमेगा एन को भी बढ़ा रहे हैं, तो क्या सेटलिंग टाइम आपका कम हो जाएगा? एब्सोल्युटली। रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी पे हम कोई कमेंट नहीं कर पाते क्योंकि दोनों बढ़ रहे हैं, बट यहाँ पे दोनों का इंपैक्ट ऑपोजिट होता है, तो यहाँ पे डायरेक्टली कोई कमेंट नहीं करते हैं, है ना। ये आपका ट्रांजिएंट रीजन को इंप्रूव करता है। ट्रांजिएंट रीजन में जब इंप्रूव वर्ड यूज होता है मतलब ट्रांजिएंट रीजन को कम करता है। It increases the speed of the system, speed of the system ये इंक्रीज कर देता है, क्योंकि ट्रांजिएंट रीजन कम हो रहा है ना, ट्रांजिएंट रीजन कम हो रहा है तो जल्दी सेटल होगा, तो थोड़ा फास्ट स्पीड में काम करेगा ये। समझे बात को? तो एक बार सारी प्रॉपर्टीज फटाफट रिकॉल कर लेते हैं। जीरो डोमिनेंट कंपनसेटर होता है, analogous to high pass filter है, it will give maximum phase at one by T root alpha, ये तो निकल जाएगा ज्योमेट्रिक मीन से। Sine phi m one minus alpha होता है, गेन कम कर देगा अल्फा की वजह से, स्टडी स्टेट एरर को बढ़ा देता है by the same alpha, alpha नीचे आ जाता है आप लोगों का। उसके अलावा गेन क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी को बढ़ाता है, बैंडविड्थ को भी बढ़ाता है, फेज मार्जिन को बढ़ाता है, स्टेबिलिटी इंक्रीज कर देता है, जीटा को भी बढ़ा देता है ये। Apart from that omega N को बढ़ाता है, जीटा को भी बढ़ा देता है, जिसकी वजह से सेटलिंग टाइम डिक्रीज हो जाता है, है ना।
हाँ तो थोड़ा सा इसका ट्रांजिएंट रीजन कम होता है तो स्पीड ऑफ ऑपरेशन इसका थोड़ा फास्ट हो जाता है। देखो सेटलिंग टाइम भी कम ही हो रहा है, जल्दी सेटल हो रहा है जाके। ठीक है, अब आते हैं फेज लैग कंपनसेटर पे। फेज लैग कंपनसेटर में अगर आप नोटिस कर पा रहे हो तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पहले आर वन और सी वन लगे होते थे पैरेलल में, उस आर वन सी वन को सीरीज में उठा के इसने यहाँ पे जोड़ दिया, दिख रहा है आप लोगों को, और are to यहाँ पे रहने दिया। इसका दावा है कि ये जो सर्किट है ये आपके फेज में लैग लेके आएगा, है ना, तो इस वजह से इसको फेज लैग कंपनसेटर हम लोग बोलते हैं। परफेक्ट, आगे देखो, इसका भी अगर आप ट्रांसफर फंक्शन कैलकुलेट करोगे तो ट्रांसफर फंक्शन आपको मिलेगा कुछ ऐसा। पहले मिलता था alpha into one plus S T upon one plus beta S T, इसमें यहाँ पे अल्फा बीटा कुछ नहीं आएगा, one plus S T upon one plus beta S T. यहाँ से अगर कोई पोल की लोकेशन पूछेगा तो आप बता सकते हो पोल की लोकेशन है minus one upon B T और जीरो की लोकेशन है माइनस वन अपॉन टी। अच्छा, बीटा यहाँ पे क्या होता है? बीटा होता है R one plus R two upon R one which is greater than one. इसका जो बीटा होता है वो हमेशा वन से ज़्यादा होता है। टी की वैल्यू अभी भी आर वन सी वन हम लोग लेके चलते हैं, ठीक है। इस केस में अगर आप इसका पोल जीरो प्लॉट बनाओगे तो ये हमेशा पोल डोमिनेंट आएगा। फेज लैग कंपनसेटर्स जितने भी होते हैं they are pole dominant compensators. Pole हमेशा ओरिजिन के करीब देखने को मिल जाएगा आप लोगों को, पोल डोमिनेंट होता है हमेशा। इस केस में अगर आप इसका फेज कैलकुलेट करोगे तो भाई इसका भी जो फेज आएगा ना वो अगेन उसी फ्रीक्वेंसी पे मैक्सिमम आएगा जो आपके पोल और जीरो का ज्योमेट्रिक मीन होगा। यहाँ पे भी जो फॉर्मूला आएगा वो one minus beta upon one plus beta आएगा। अब ये अलग बात है, पिछले केस में जो अल्फा आ रहा था वो आपका वन से कम था, इस केस में जो बीटा आ रहा है वो वन से ज़्यादा है। Beta is R one plus R two upon R one R two, ये आपका बीटा है, R one plus R two divided by R one, ठीक है। फेज हो गया, मैक्सिमम फेज हो गया। ज्योमेट्रिक मीन वाला कंसेप्ट तो मैंने बता ही दिया, ये ओमेगा एम जो आपको दिख रहा है ये इसका और इसका ज्योमेट्रिक मीन हो जाएगा one by T root beta. Fine. Bode plot इसका आप प्लॉट करोगे बड़ा आसान है। देखिए पोल जीरो तो आपको यहाँ पे पता ही है, ये देखो ये पोल है, ये जीरो। कॉर्नर फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट करोगे तो ये पोल यहाँ आ जाएगा, ये जीरो यहाँ पे आ जाएगा। बाहर है वैल्यू वन, पोल और जीरो ओरिजिन पे है नहीं, तो इनिशियल लाइन आएगी twenty log to the base one. Twenty log to the base one का मतलब क्या हो गया, twenty log to the base one का मतलब हो गया लाइन स्टार्ट होगी यहाँ से। पहला पोल मिला minus twenty dB per decade, zero मिला जीरो डीबी पर डिकेड। तो बड़ा आसान है इसको जज कर पाना, ठीक है। एग्जाम में ये डायरेक्ट पूछे जाते हैं, pole zero diagram, okay, direct पूछे जाते हैं। रही बात इसकी, तो ये होता है phase lag. Maximum phase lag कहाँ पे मिलता है ये आपको पता है, ठीक है। यहाँ पे जो साइन फाई एम आ जाएगा, it is one minus beta upon one plus beta, ठीक है, ये इसका साइन फाई एम हो जाएगा।
परफेक्ट। चलो देखो, बताना आप मुझे कि जो आपका, जो आपका लैग कंपनसेटर होता है उसका बिहेवियर किसके एनालॉगस होता है, लो पास फिल्टर के। आइए इसकी कैरेक्टरिस्टिक भी फटाफट क्विकली हम लोग, अ, रिजॉल्व करते हैं। It is a pole dominant compensator, yes और no? Yes. Analogous to low pass filter, yes. Maximum phase इसका कौन सी फ्रीक्वेंसी पे अकर करता है? ये निपट गया है ये, आप बताइए। मैक्सिमम फेज जो इसका है वो कौन सी फ्रीक्वेंसी पे अकर कर जाता है? तो आप बोलेंगे ये अकर करता है omega M equal to one by T root beta, है ना। बहुत ही बढ़िया, शानदार। साइन फाई एम कितना हो जाएगा? One minus beta upon one plus beta, ठीक है। ये क्या करता है, ये गेन को घटाता बढ़ाता नहीं, कांस्टेंट ही रखता है, क्योंकि इसमें कोई अल्फा जैसा पैरामीटर बाहर आ नहीं रहा है, है ना। वहां पे देखो अल्फा जैसा पैरामीटर बाहर आ रहा था तो गेन को रिड्यूस कर दे रहा था, ये नहीं कर पा रहा है। Gains remains constant, proportional gain, perfect. इसमें बताना क्या होगा गेन के बारे में। तो अगर आप यहाँ पे नोटिस करो तो ये ऐसा बोल रहा है कि अगर बीटा की वैल्यू वन आप चूज कर रहे हो, है ना, इस बीटा की वैल्यू जो बाहर आपको दिख रहा है, इसकी वैल्यू अगर वन चूज कर रहे हो तो steady state error will remain same. Omega GC को, अब उसी का इंपैक्ट उल्टा कर देना, ओमेगा जीसी को घटा देता है, बैंडविड्थ को घटा देता है, फेज मार्जिन को घटा देता है, रिलेटिव स्टेबिलिटी को घटा देता है। इस केस में जीटा भी आपका कम हो जाएगा, तो जीटा जैसे ही कम हुआ आपका ये परसेंटेज ओवरशूट कम हो जाएगा और ये आपका एमआर आपका बढ़ जाएगा। जीटा भी कम, ओमेगा एन भी कम, सेटलिंग टाइम आपका ज़्यादा हो जाता है, इस पर कुछ कमेंट कर नहीं सकते। ट्रांजिएंट रीजन को बढ़ा देता है, स्पीड ऑफ ऑपरेशन को स्लो कर देता है। उसी के ऑपोजिट ऑपरेशंस आप यहाँ पे, अ, चेक कर लीजिए, ठीक है, ऑपोजिट ही है ना उसी का। एक चीज़ बस मैं देखना चाहता हूँ, यहाँ पे ना जीटा को कम कर रहा है ना, तो एमपी भी बढ़ना चाहिए और कहाँ गया, एमपी भी बढ़ना चाहिए और एमआर भी बढ़ना चाहिए, ठीक है, उल्टा होता है ना, ठीक है, फाइन। चलिए तो ये भी हो गया। अब बताओ लीड लैग कंपनसेटर में क्या करोगे? पहले लीड लिखा है, लीड लिख देना, बाद में लैग लिखा है, यहाँ पे लैग लगा देना, लीड लैग कंपनसेटर में सिर्फ बोड प्लॉट बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो मैं इसका बोर्ड प्लॉट आपको बना के दिखाता हूँ कैसा बनेगा। देखो लीड लैग कंपनसेटर की बात कर रहे हैं तो बड़ा आसान है। यहाँ पे देखो लीड मतलब जीरो डोमिनेंट, लैग मतलब पोल डोमिनेंट, है ना। लीड लैग कंपनसेटर की जब भी बात करता है ना तो देखो हो, होता क्या है असल में, ऐसा मत करना यहाँ लीड बना देना यहाँ लैग बना देना, नहीं। लीड लैग कंपनसेटर का मतलब होता है कि जो लीड वाला होना चाहिए ना, सबसे पहले तो वो आपका इसके करीब होना चाहिए, फिर लीड की प्रॉपर्टी आप रखिए। जैसे इसने लिखा हुआ है ना ये lead lag compensator, lead lag compensator का मतलब है लीड वाला ओरिजिन के करीब होना चाहिए। अब अलग बात है जीरो डोमिनेंट है। अब इसका आपको बोर्ड प्लॉट बनाना है तो इसी की मिरर इमेज उधर ले लो, तो देखो यहाँ पे क्या मिलेगा, ये देखो पोल जीरो जीरो पोल, है ना। अल्फा वगैरह अगर आप यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर रहे हो तो बहुत आसान है बनाना। ट्वेंटी लॉग अल्फा से आए plus twenty D B, minus twenty D B की वजह से zero, minus twenty D B, plus twenty D B, है ना। रही बात इसकी तो ये तो आपको पता ही है, यहाँ से जाओगे लीड था तो लीड करवा देना, लैग था तो लैग करवा देना, ये चार ऑप्शन दिए रहेंगे, है ना, कोई कंफ्यूजन नहीं। बताया ना मैंने लीड लैग आपको क्या करना है, जैसे मान लो नाम आपको बस ऑब्जर्व करना है, नाम ऑब्जर्व करिए, लीड लैग था तो लीड का मतलब ये हो गया कि यहाँ पर लीड आएगा ओरिजिन के पास और यहाँ पर लैग आएगा, ये लीड और लैग। फिर आपको पता ही है कौन सा पोल डोमिनेंट और कौन सा जीरो डोमिनेंट करना है, है ना, परफेक्ट। अब जैसे अगला वाला आप देखिए उसका खुद बताइए। अच्छा, इसका जो फिल्टर बिहेवियर होता है वो बैंड पास फिल्टर जैसा होता है, ठीक है। लीड लैग का जो फिल्टर बिहेवियर होता है वो एक बैंड पास फिल्टर जैसा बिहेवियर होता है। जरा इसको बताइए, लैग लीड इसमें कैसे करोगे आप? लैग पहले लिखा हुआ है, अगर लैग पहले लिखा हुआ है तो यहाँ पर कर देना आप लैग, है ना, और यहाँ पे कर देना लीड। ओरिजिन के पास हमेशा चेक किया करो, समझे बात को? देखो वही चीज़ नहीं किया, लैग है तो ये वाला हिस्सा पोल डोमिनेंट, ये वाला हिस्सा जीरो डोमिनेंट, इसी की मिरर इमेज ले लो तो आपको कॉर्नर फ्रीक्वेंसीज मिल जाएंगी कुछ ऐसी। इसमें देखो अल्फा आ रहा था पिक्चर में क्योंकि आपने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया था इस अल्फा की वजह से, तो ये भी माइनस ट्वेंटी लॉग डीबी से स्टार्ट होगा। देखो थोड़ा नीचे से ही स्टार्ट हुआ इसने, नीचे से ही पिकअप लिया, यहाँ से पोल दिखा माइनस ट्वेंटी डीबी पर डिकेड, फिर zero dB per decade, minus twenty dB per decade, zero dB per decade. Phase response बनाओगे तो ये देखो पहले ली, आ, पहले आपका लैग है फिर लीड। बस इसमें बोर्ड प्लॉट बेस्ड क्वेश्चन आता है और कुछ नहीं, नाम लिख देगा, चार ऑप्शन देगा, पूछेगा इसमें से कौन सा बोर्ड प्लॉट करेक्ट है, तो बस आपको पोल जीरो की प्लेसिंग करेक्टली पता होनी चाहिए, दैट्स इट। कुछ बात पल्ले पड़ी। इसका जो फिल्टर बिहेवियर होता है वो बैंड रिजेक्ट फिल्टर जैसा होता है, ठीक है, लीड लैग का, ठीक है। तो इसी के साथ आपका कंपनसेटर भी खत्म हो जाता है। आसान था कंपनसेटर, ठीक है। बस प्रॉपर्टीज थोड़ा याद कर लेना, कभी कभार प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चंस आ जाते हैं, अदरवाइज तो इसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं, ठीक है।
ओके, कंट्रोलर में मैं आपको एक कहानी सुना देता हूँ, बस उसी कहानी को अगर आप याद रखते हो तो कंट्रोलर से दो ही तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। थ्योरेटिकल, न्यूमेरिकल तो आप लगा ही लेते हो कंट्रोलर के, है ना, न्यूमेरिकल में तो कुछ करना नहीं होता, C S by R S निकालो, कंपेयर करो, आंसर कैलकुलेट कर लो, वो जैसे नॉर्मल क्वेश्चन आप टाइम रिस्पॉन्स के लगाते हो वैसे कंट्रोलर के भी लगा सकते हो। मैं इसमें आप सभी लोगों को कंट्रोलर की एक कहानी सुना देता हूँ, उसी हिसाब से आप याद रखिएगा चीज़ों को। <clears throat> देखिए कंट्रोलर में क्या होता है, सबसे पहली चीज़ आती है प्रोपोर्शनल कंट्रोलर। प्रोपोर्शनल कंट्रोलर का सिर्फ एक ही रोल होता है, वैसे तो बहुत सारे रोल होते हैं, बट जो मेजर रोल होता है प्रोपोर्शनल कंट्रोलर का वो होता है स्टेडी स्टेट एरर को रिड्यूस कर देना, है ना। स्टेडी स्टेट एरर को रिड्यूस कर देना होता है कंट्रोलर का काम। खैर प्रोपोर्शनल कंट्रोलर बहुत सारे पार्ट्स में अलग से भी कंट्रीब्यूट करता है, बट हम लोग अपना ऑब्जर्वेशन स्टार्ट करते हैं। अगला प्रोपोर्शनल कंट्रोलर के बाद आपका आता है इंटीग्रल कंट्रोलर। इंटीग्रल कंट्रोलर क्या करता है, वो हमेशा हमेशा जो सिस्टम होता है उसकी स्टेबिलिटी को कॉम्प्रोमाइज कराता है, बट वो आपके स्टेडी स्टेट एरर को रिड्यूस कर देता है। जैसे मान लो अगर पहले यूनिट स्टेप इनपुट लग रहा था और फाइनाइट एरर आ रहा था और सिस्टम स्टेबल था, तो हो सकता है इंटीग्रल कंट्रोलर क्या करे, आपके सिस्टम को मार्जिनल स्टेबल बना दे, but 100% unit step input के लिए स्टेडी स्टेट एरर जीरो कर देगा। यानी कि ऐसी सिचुएशंस जहां पे आपको लगता है कि भाई मैं थोड़ा बहुत स्टेबिलिटी में कॉम्प्रोमाइज़ कर लूंगा बट मुझे एरर किसी भी हालत में नहीं चाहिए, तो वहां पे आप इंटीग्रल कंट्रोलर पिक्चर में लेके आते हो। तो आप बोलोगे सर ऐसा भी तो हो सकता है बहुत सारी जगह पे कि जहां पे हम इसका उल्टा करना चाहें, है ना। तो इसके बाद आपका आता है एक proportional derivative controller, PD controller जिसको आप बोलते हो। जो प्रोपोर्शनल डेरिवेटिव कंट्रोलर होता है ना, वो सबसे पहली चीज़ तो क्या करता है, जो ट्रांजिएंट रीजन होता है ना उसको रिड्यूस कर देता है ड्रास्टिकली, सिस्टम की स्पीड ऑफ ऑपरेशन को बहुत फास्ट कर देता है, है ना। तो जो आपका, जो आपका पीडी कंट्रोलर होता है वो ट्रांजिएंट रीजन को रिड्यूस करता है, बट जो आपका पीडी कंट्रोलर होता है उसका इम्पैक्ट क्या आता है पीडी कंट्रोलर का, मतलब उसकी वजह से हानि क्या होती है, उसकी वजह से हानि ये होती है कि जो आपका स्टेडी स्टेट एरर होता है वो बढ़ जाता है, है ना। सेम इनपुट के लिए, जैसे आप यूनिट स्टेप के लिए suppose by the way finite error obtain कर रहे थे पहले, तो आप उसी सेम यूनिट स्टेप इनपुट के लिए हो सकता है कि और ज़्यादा एरर ऑब्टेन करने लगे, या आप सपोज रैंप इनपुट के लिए पहले जीरो एरर ऑब्टेन कर रहे थे, अभी आप रैंप इनपुट के लिए फाइनाइट एरर ऑब्टेन कर रहे हो। तो एग्जाम में दो ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं कंट्रोलर से रिलेटेड। सबसे पहला, इंटीग्रल कंट्रोलर क्या करता है? इंटीग्रल कंट्रोलर आपके सिस्टम की स्टेबिलिटी को कम करता है बट स्टेडी स्टेट एरर को जीरो करता है। और पीडी कंट्रोलर क्या करता है? ट्रांजिएंट रीजन को रिड्यूस करता है drastically but at the cost of steady state error, steady state error बढ़ा देता है। तो फिर क्या करें, फिर इन दोनों ही समस्याओं को दूर करने के लिए एक नया कंट्रोलर लेके आया गया, जिसको कि बोला गया, आ, जिसको कि बोला गया पीडी कंट्रोलर, इसके पहले जो मैंने आपको बताया वो डेरिवेटिव कंट्रोलर था, सिर्फ डेरिवेटिव था, ठीक है, पीडी नहीं था वो। इसके बाद लाया गया पीडी कंट्रोलर, उसमें प्रोपोर्शनैलिटी की भी प्रॉपर्टीज थी और डेरिवेटिव की भी प्रॉपर्टीज थी, है ना। पीडी कंट्रोलर लाया गया। पीडी कंट्रोलर ने ये दोनों ही चीज़ें बैलेंस आउट कर ली। ट्रांजिएंट रीजन को भी उसने ठीक ठाक बैलेंस किया, एट द सेम टाइम उसने, अ, स्टेडी स्टेट एरर को भी ठीक ठाक बैलेंस आउट कर लिया। तो आइए एक बार इसी कहानी के तहत पूरा डिस्कशन गो थ्रू कर लेते हैं, ठीक है। देखिए कौन कौन से हमें कंट्रोलर पढ़ने होते हैं। Proportional controller, integral controller, PI controller, derivative controller, PD controller, feedback controller and PID controller, ठीक है, ओके, ठीक है। इसका काम स्टेडी स्टेट एरर को घटा देना। इंटीग्रल कंट्रोलर का काम, जब इंटीग्रल कंट्रोलर स्पेसिफिकली आएगा ये आपके स्टेडी स्टेट एरर को जीरो कर देगा, बट सिस्टम को थोड़ा सा अनस्टेबल या फिर मार्जिनल स्टेबल करेगा। फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम को मार्जिनल स्टेबल करता है, सेकंड ऑर्डर को अनस्टेबल कर देता है। फिर पीआई लेके आए, पीआई आपके स्टेडी स्टेट एरर को कम करता है बट स्टेबिलिटी को थोड़ा सा कंट्रोल करता है। डेरिवेटिव कंट्रोलर हम लोग लेके आए, डेरिवेटिव कंट्रोलर ट्रांजिएंट रीजन को कम करता है मगर स्टेडी स्टेट एरर को बढ़ा देता है। पीडी लेके आए, पीडी आपका क्या करता है, ट्रांजिएंट रीजन को भी रिड्यूस करता है, स्टेडी स्टेट एरर को भी कंट्रोल करता है। फीडबैक डेरिवेटिव कंट्रोलर जो आपका होता है इसको टैकोमीटर भी बोलते हैं। इसका, इसका कोई ऐसा डायरेक्ट, डायरेक्ट कोई याद रखने वाली इसमें बात नहीं होती है, इसको कंपैरिजन करके ही आप देख सकते हो। लास्ट में आता है पीआईडी कंट्रोलर, जो इन सारे कंट्रोलर की पॉजिटिव प्रॉपर्टीज को इंक्लूड करता है। PID controller steady state error भी कम करता है, स्टेबिलिटी भी ठीक ठाक तरीके से दे देता है, उसके साथ साथ ट्रांजिएंट रीजन भी इंप्रूव कर देता है। समझ आई बात सभी को? ओके, चलो देखो इसमें कुछ मैं आपको चीज़ें दिखा देता हूँ उसमें, ठीक है। ये कहानी सुन समझ आ गई ना सबको, तो बस ये कहानी याद होनी चाहिए, है ना। कभी भी कैलकुलेट करके प्रॉपर्टीज हम लोग नहीं लिखते हैं। देखिए ये एक है second order system. Second order system में पैरामीटर्स देखिए मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे, अ, <clears throat> ए टी यू टी कर लो। स्टेडी स्टेट एरर निकाल सकते हो आप इस इनपुट के लिए, रैंप इनपुट के लिए स्टेडी स्टेट एरर निकल जाएगा। Rise time pi minus phi upon omega D, four upon zeta omega N, और ये परसेंटेज एम पी आपको मेंशन किया गया, ठीक है। This is percentage M P, E to the power minus pi zeta and it is percentage M P.
चलो देखो, जैसे मान लो अगर मैं ओमेगा एन को कांस्टेंट रखूँ और जीटा बढ़ा दूँ तो जो राइज टाइम है ना वो बढ़ जाएगा, परसेंटेज ओवरशूट कम हो जाएगा, सेटलिंग टाइम कम हो जाएगा, ओमेगा डी आपका कम हो जाएगा, ठीक है, और location of poles left shift कर जाएँगे। अगर जीटा और ओमेगा एन कांस्टेंट रखूँ तो इस पे कमेंट नहीं कर सकते, इस पे नहीं कर सकते, हाँ सेटलिंग टाइम सेम रहेगा, बाकियों पे कमेंट नहीं कर सकते, real part of poles fix हो जाएगा, दैट इज ऑल्सो करेक्ट। एक बार इस टेबल को चेक कर लो, समझे बात को? हाँ, यहाँ पे ओमेगा एन का स्क्वायर कर लो, ठीक है। तो ये इंपैक्ट बस आप लोग देख लीजिए। आइए जरा देखिए, देखिए जरा प्रोपोर्शनल कंट्रोलर। प्रोपोर्शनल कंट्रोलर का मतलब होता है कि आप इसके फॉरवर्ड पाथ में केपी डाल देंगे। जैसे केपी डालेंगे, आप मुझे बताइए इस केस में जो आपका C S by R S आएगा वो कुछ ऐसा आ जाएगा, K P omega N square S square two zeta omega N S plus K P omega N square. जरा यहाँ पे कंपैरिजन करिए तो आपको ओमेगा एन डैश मिलेगा omega N under root K P, zeta dash मिलेगा जीटा अंडर रूट के पी। अगर आप नोटिस कर पा रहे हो कि आपका जो ओमेगा एन डैश है वो बढ़ रहा है, जीटा डैश कम हो रहा है, ऑब्वियसली जब के पी को आप वन से ज़्यादा लेके चल रहे हो, बट अभी भी दोनों का प्रोडक्ट सेम है, जीटा ओमेगा एन के बराबर है ना। जरा यहाँ से चेक करके देखिए, अगर आप जी एस एच एस लिखते हैं ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन तो आपको ऐसा मिलता, यानी के वी की वैल्यू आपको मिल जाती के पी इंटू के वी की वैल्यू देखो आपको क्या मिल जाती है यहाँ से, K P into omega N upon two zeta, दिख रहा है आपको ये। तो जैसे आप स्टेडी स्टेट एरर कैलकुलेट करोगे, देखो क्या स्टेडी स्टेट एरर आपका रिड्यूस हुआ, देखिए स्टेडी स्टेट एरर आपने निकाला ए अपॉन के वी, के पी यहाँ पे नीचे आ गया, के पी की वैल्यू ग्रेटर देन वन आपने मान रखी थी, तो आपको ये वैल्यू रिड्यूस होती हुई दिख रही है। अगर आपको प्रोपोर्शनल कंट्रोलर के सारे इफेक्ट जानने हैं, सारे इफेक्ट यहाँ पे लिखे हुए हैं। रिड्यूसेस अगर के पी की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, प्रोपोर्शनल की वैल्यू ग्रेटर देन वन लेते हैं हम लोग। जीटा ओमेगा एन कांस्टेंट है तो सेटलिंग टाइम कांस्टेंट रहेगा, real part of pole fix रहेगा, स्टेबिलिटी सेम रहेगी। पोल आपके ऊपर नीचे जा सकते हैं, लेफ्ट में नहीं भागेगा पोल। जीटा घट रहा है तो परसेंटेज ओवरशूट बढ़ जाएगा, ओमेगा डी, ओमेगा डी बढ़ जाएगा, राइज टाइम, राइज टाइम आपका कम हो जाएगा। But these effects are not very important, only this effect is very very important कि जब आप प्रोपोर्शनल कंट्रोलर लगाते हो जिसमें केपी की वैल्यू वन से ज़्यादा हो जाए तो ऐसे केसेस में आपका जो स्टेडी स्टेट एरर होता है वो घट जाता है, रिड्यूस हो जाता है। समझे बात को? बाकी सारे इफेक्ट भी आप देख सकते हो, टेबल मैंने बनवाई दी, टेबल से कंपेयर करके देख लो इन सारे इंपैक्ट को।
आई बात समझ में? अब देखो इंटीग्रल कंट्रोलर के आने से क्या होता है, इंटीग्रल कंट्रोलर अगर अकेला आ रहा है तो ये के आई बाई एस कर रहा है। के आई बाई एस को अगर आप देखो तो ये क्या कर रहा है, पहले जी इंटू एच था वन बाई एस टी, अभी जी इंटू एच हो गया के आई बाई एस स्क्वायर टी। तो इसने सिस्टम का टाइप एक से बढ़ा दिया ना। पहले के वी आपका आ रहा था वन बाई टी, अभी के वी आ रहा है इनफाइनाइट। स्टेडी स्टेट एरर पहले फाइनाइट था, अभी जीरो हो गया। यही तो मैं भी बोल रहा था, समझे बात को? परफेक्ट। चलो इसको बताओ स्टेबिलिटी पे क्या फर्क पड़ेगा। पहले आपका क्लोज लूप ट्रांसफर फंक्शन ऐसा था one by T S plus one by T, absolutely stable. जब आपने, जब आपने रास्ते में one by S square introduce, K by S introduce कर दिया, अब सी बाई आर आप कैलकुलेट करोगे तो सी बाई आर की वैल्यू आपको कितनी दिख रही है, K I by T S square plus one by T. तो देखो अच्छा भला स्टेबल सिस्टम मार्जिनल स्टेबल बन गया इसकी वजह से। तो जो आपका इंटीग्रल कंट्रोलर होता है वो फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम को हमेशा मार्जिनल स्टेबल बनाता है और सेकेंड ऑर्डर सिस्टम को अनस्टेबल कर देता है भाई। ठीक है, सेकेंड ऑर्डर सिस्टम की भी कैलकुलेशन है, सेकेंड ऑर्डर सिस्टम में आप इसको अप्लाई करके देखोगे इसको अनस्टेबल कर देगा। पहले ऐसा था omega N square upon S square two zeta omega N dash omega N dash square, है ना, सॉरी ओमेगा एन डैश नहीं आएगा कहीं पे भी, ओमेगा एन स्क्वायर, तो ऐसा दिख रहा था। फिर अगर इसी के रास्ते में वन बाई एस डाल के आप क्लोज लूप निकालोगे, है ना, तो आपको ये कुछ ऐसा मिल जाएगा, क्यूब वाला टर्म आना चाहिए था, ठीक है, एटलीस्ट वन पोल आरएचपी में आपको यहाँ पे मिलेगा। राउत से इसको आपको चेक करना पड़ेगा, साइन चेंज आपको बीच में दिखेगा जिसकी वजह से प्लस का साइन आ जाएगा। बट ऑब्वियसली कैलकुलेशंस हमको नहीं करनी है, बस हमको नोट अच्छी तरीके से याद करना है। यही दोनों पॉइंट आपको याद रखने, इसी पे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। Integral controller increases the type of the system by A, so steady state error for same input becomes zero. It makes first order system marginally stable and second order close loop system unstable. समझे बात को? ठीक है, तो थोड़ा इसको इंप्रूव करने के लिए प्रोपोर्शनल इंटीग्रल कंट्रोलर लेके आते हैं, K P K I by S. ठीक है, प्रोपोर्शनल इंटीग्रल कंट्रोलर का इंपैक्ट क्या आ जाता है? प्रोपोर्शनल इंटीग्रल कंट्रोलर आपका ओवरऑल क्या करता है, देखिए ओवरऑल आपका ओवरऑल मैट लैब से कुछ कंक्लूजन्स देता है with the help of MATLAB. ठीक है, क्या क्या कंक्लूजन देता है इसमें?
सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको एक दो चीज़ें दिखा देता हूँ यहाँ पे। देखिए पीआई कंट्रोलर का इंपैक्ट हम लोग देखते हैं। देखो, ये देखो K P plus K I by S, ये तो आपका वही है omega N square S into S plus two zeta omega N, है ना, वाई एस बाई एक्स एस आपको दिख रहा है यहाँ से, ठीक है। देखिए पहले जी एस एच एस ऐसा होता है omega N square S into S plus two zeta omega N, अभी क्या होगा, अभी इसमें ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। अगर हम रैंप इनपुट की बात करें, पहले एरर फाइनाइट आ रहा था, अभी जीरो आ रहा था, यानी कि जो पीआई कंट्रोलर था वो अभी भी आपके लिए क्या कर रहा है, अभी भी एरर को तो जीरो ही कर रहा है PI controller, but error zero होना हमारा तो, अ, वो था ही नहीं, एरर तो हमारा इंटीग्रल कंट्रोलर भी जीरो कर रहा था। क्या ये स्टेबिलिटी को समहाउ बैलेंस आउट कर पा रहा है? बिल्कुल। अगर आप इसको बना के देखेंगे, है ना, ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन इसका राउथ बना के देखोगे तो जो पहले आपका 100% अनस्टेबल आ रहा था, अभी वो आपको एक कंडीशनल स्टेबल सिस्टम दे देगा। मतलब आपको एक कंडीशन दे देगा कि अगर आप के आई की value less than, uh, two zeta N लेके चलते हैं ना, तो उस केस में आपका सिस्टम स्टेबल रहेगा। ओके, यहाँ से देख लो, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, ये भी अगर आपको पॉजिटिव करना है तो two zeta omega N cube should be greater than K I omega N square, which means K I should have been less than two zeta omega N. अगर के आई की value two zeta omega N से कम है ना, तो सिस्टम आपका स्टेबल रहेगा, कंडीशनल बन गया। पहले तो आप आंख बंद करके बोल दे रहे थे ना कि भाई जो हमारा, अ, सिस्टम है वो सेकेंड ऑर्डर सिस्टम, वो तो अनस्टेबल ही हो जा रहा है, बट इस केस में आपका सिस्टम अनस्टेबल नहीं हो रहा है बल्कि कंडीशनल स्टेबल हो जा रहा है। तो अगर हम ये कंडीशन फुलफिल कर दें के आई पे तो स्टेबिलिटी को भी अचीव कर पा रहे हैं, है ना, ठीक है, ओके। अब इसके रिस्पॉन्स में भी कुछ खास बातें होती हैं जो कि जाहिर सी बात है हम बता नहीं सकते, हमें किसके पास जाना पड़ेगा, मैटलैब के पास। क्यों? क्योंकि जो ट्रांसफर फंक्शन आ रहा है वो नॉन स्टैंडर्ड आ रहा है। चेक करके देखो, ये देखो ना, ये देखिए नॉन स्टैंडर्ड ट्रांसफर फंक्शन यहाँ पे मिल रहा है। तो मैटलैब वगैरह में इसको प्लॉट करते हैं तो वहाँ से कुछ इंटरेस्टिंग कंक्लूजन्स मिलते हैं। वो ये कि फॉलोइंग कंक्लूजन्स, इसमें ये बोला जाता है कि नंबर ऑफ ऑसिलेशंस इसमें बढ़ चुके हैं काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, और रिस्पॉन्स ना बहुत स्लगिश हो गया है, ट्रांजिएंट रीजन बहुत बढ़ गया है, है ना। तो पीआई कंट्रोलर ने फ़ायदे तो हमको दे दिए, पीआई कंट्रोलर से हमें जो फ़ायदे डिजायर्ड थे वो फ़ायदे मिले, तो कौन-कौन से फ़ायदे मिले, स्टेडी स्टेट एरर भी कम हो गया और जो अनस्टेबल सिस्टम था वो कंडीशनली स्टेबल हो गया। बट नुकसान क्या मिला कि जो आप रिस्पॉन्स बना रहे हो ना वो आपका बहुत ज़्यादा ऑसिलेशंस उसमें प्रेजेंट है और नंबर ऑफ ऑसिलेशंस काफ़ी बढ़ जा रहे हैं क्योंकि सेटलिंग टाइम आपने आगे शिफ्ट करा दिया, साथ के साथ रिस्पॉन्स काफ़ी स्लगिश हो गया है, ट्रांजिएंट रीजन बहुत बढ़ गया है। तो ट्रांजिएंट रीजन अगर बढ़ गया तो उसको कम करने के लिए पिक्चर में आता है डेरिवेटिव कंट्रोलर, ठीक है। डेरिवेटिव कंट्रोलर का सिंपल सा काम क्या होता है, डेरिवेटिव कंट्रोलर का बहुत सिंपल सा काम होता है ट्रांजिएंट रीजन को रिड्यूस करना। अगर आप फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम की बात करें तो देखिए, पहले तो मैं आपको बता दूं एरर वाइज ये क्या करेगा, एरर वाइज फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम में देखिए ये था वन अपॉन एस टी, इसमें अगर आप रास्ते में ऐड कर दोगे क्या, रास्ते में अगर आपने के डी एस ऐड कर दिया तो one upon S T into K D S T ये कैंसिल हो गया। पहले जो सिस्टम का टाइप वन था अभी ज़ीरो हो गया। तो यानी कि आपके जो डेरिवेटिव कंट्रोलर्स होते हैं, जो डेरिवेटिव कंट्रोलर्स होते हैं वो सारे के सारे आपके सिस्टम के टाइप को एक से कम बढ़ा देते हैं। देख रहे हो, जैसे पहले सिस्टम का टाइप वन था, अभी उन्होंने ज़ीरो कर दिया, तो स्टेडी स्टेट एरर तो नॉन जीरो हो गया। बट इसका इंपैक्ट ट्रांजिएंट रीजन पे क्या गया, कंपैरिजन करके देखिए। पहले ये था one by T upon S plus one by T, है ना। तो अगर आप यहाँ से CS कैलकुलेट करोगे तो CS हो जाएगा दिस, और आपको ये वाला रिस्पॉन्स मिलता है। ये हम लोगों ने क्लास के स्टार्टिंग में आज बनाया भी था, बनाया था क्लास के स्टार्टिंग में, चेक करो। अगर मान लो, अगर मान लो हम C S by R S calculate करते after introduction of this, uh, derivative controller, तो देखो क्या आपको जो CS की वैल्यू मिल रही है वो K D upon K D plus T मिल रही, ये यहाँ पहुंच जाता A K D upon K D plus T, और आप देख रहे हो ट्रांजिएंट रीजन ऑलमोस्ट जीरो हो गया, ऑलमोस्ट जीरो। समझ पा रहे हैं आप सभी लोग? तो अगर मान लो जैसे अभी आप, आपने रास्ते में K I by S introduce किया था ना, वैसे ही अगर आप बीच में K D by S introduce कर दें, ये देखिए यहाँ पे आपने इंट्रोड्यूस भी कर रखा है के डी, ये देखिए यहाँ पर, ठीक है। तो डेरिवेटिव कंट्रोलर के देखिए खास बात क्या-क्या होती है। डेरिवेटिव कंट्रोलर सबसे पहली चीज तो reduces the type of system one, but at the same time ये लोग एरर को इंक्रीज कर देते हैं, और उसके बाद derivative controller reduces the transient region, अच्छा खासा ट्रांजिएंट रीजन रिड्यूस करता है, ठीक है, अच्छा खासा ट्रांजिएंट रीजन ये रिड्यूस कर देता है आपका जो डेरिवेटिव कंट्रोलर होता है, ठीक है। चलो फिर प्रोपोर्शनल डेरिवेटिव कंट्रोलर पिक्चर में आ जाता है। प्रोपोर्शनल डेरिवेटिव कंट्रोलर जो होता है वो आपका कुछ चीज़ें में हेल्प करता है। यहाँ से भी मैटलैब से हम लोग कंक्लूजन देते हैं। ये आपका percentage overshoot T S T R को रिड्यूस करता है एंड रिलेटिव स्टेबिलिटी को इंप्रूव करता है, और इसका तो काम ही है ट्रांजिएंट रीजन को रिड्यूस करना, ये उसको भी रिड्यूस करता है, ठीक है, ओके। अब देखिए एक, एक बात यहाँ पे ये होती है कि जब आप पीडी कंट्रोलर की बात करते हो ना, देखिए जैसे ये था ना आपका पीडी कंट्रोलर, ये तो पीडी कंट्रोलर का जब आप C S by R S calculate करते हो ना, तो इसका जो C S by R S आता है वो नॉन स्टैंडर्ड आ जाता है। जब ये नॉन स्टैंडर्ड आ जाएगा तो आपको फिर मैटलैब की मदद लेनी पड़ेगी इसके कंक्लूजन्स को देने के लिए।
तो इसी वजह से हम लोग एक, एक ऐसा डेरिवेटिव कंट्रोलर बनाते हैं जिसका C S by R S standard आ जाए, नॉन स्टैंडर्ड नहीं है। ये होता है फीडबैक डेरिवेटिव कंट्रोलर। इसका नाम याद रखने की जरूरत, मतलब डायग्राम याद रखने की जरूरत नहीं है, बना बना आएगा तो बता देना। इसको बोलते हैं फीडबैक डेरिवेटिव कंट्रोलर। यहाँ पे डेरिवेटिव फीडबैक में लगा हुआ है। अभी तक जितने भी कंट्रोलर थे वो सारे फॉरवर्ड गेन में लगे हुए थे। इसका जो आप C S by R S निकालते हो ना, तो ये देखो स्टैंडर्ड ट्रांसफर फंक्शन आ जाता है। स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड में जो आप कंपैरिजन करोगे तो ओमेगा एन सेम रहता है और जीटा डैश आपका बढ़ जाता है। सबसे स्टार्टिंग में हम लोगों ने टेबल बनाई थी, सबसे स्टार्टिंग में टेबल हमने बनाई थी और उस टेबल के अकॉर्डिंग आप इसके सारे कंक्लूजन्स लिख सकते हो। देखो ज़रा स्टार्टिंग में आपको टेबल भी दिखाता हूँ, हम लोगों ने बनाई थी, दिखाता हूँ आपको स्टार्टिंग में टेबल। तो फीडबैक डेरिवेटिव कंट्रोलर का आप जब भी कंक्लूजन देना है ना, जब भी फीडबैक डेरिवेटिव कंट्रोलर का कंक्लूजन देना हमेशा इसी टेबल से दे देना। ये देखो फीडबैक डेरिवेटिव कंट्रोलर में ये बढ़ रहा था, ओमेगा एन कांस्टेंट रह रहा था, चेक करो, ठीक है। तो एक बार सारे इफेक्ट आपको समराइज करवा दें इसके कंट्रोलर के। चलो सारे इफेक्ट एक बार समराइज कर लो, ये समरी अपनी भाषा में लिख लेना, बस इतनी बात याद रखना, कोई डेरिवेशन वगैरह इसका करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। देखिए सबसे पहले प्रोपोर्शनल कंट्रोलर का जो एक बात आपको याद रखनी कि वो स्टेडी स्टेट एरर को कम कर देता है। इंटीग्रल कंट्रोलर आता है, ये ओपन लूप मतलब जो आपका सिस्टम है उसका टाइप एक से बढ़ा देता है, जिसकी वजह से सिमिलर इनपुट के लिए स्टेडी स्टेट एरर को कम करता है बट स्टेबिलिटी कॉम्प्रोमाइज करवा देता है। फर्स्ट ऑर्डर सिस्टम की को मार्जिनल स्टेबल बना देता है, सेकंड ऑर्डर को एब्सोल्युटली अनस्टेबल बना देता है। तो इसको दूर करने के लिए पीआई के पास गए, पीआई ने बोला कि मैं स्टेडी स्टेट एरर को अभी भी जीरो रख रहा हूँ और जो आपका एब्सोल्युटली अनस्टेबल सिस्टम आ रहा था उसको कंडीशनली स्टेबल मैं कर सकता हूँ, तो ये कंडीशनली स्टेबल करके देता है। मगर जब मैटलैब में डाल के इसका आउटपुट प्लॉट किया गया तो पता चला भाई इसका जो ऑसिलेशंस था वो बहुत बढ़ गया है, सेटलिंग टाइम भी बढ़ गया और रिस्पॉन्स बहुत स्लगिश हो गया। फिर हम गए डेरिवेटिव कंट्रोलर के पास। डेरिवेटिव कंट्रोलर ने बोला कि भाई मैं स्टेडी स्टेट एरर को तो बढ़ा दूंगा क्योंकि मैं सिस्टम के टाइप को जनरली कम कर दे रहा हूँ, क्योंकि मैं टीडीएस का एक कंपोनेंट फॉरवर्ड गेन में इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ, तो मैं स्टेडी स्टेट एरर को तो बढ़ा दूंगा बट मैं ट्रांजिएंट रीजन को ऑलमोस्ट जीरो कर दूंगा, बहुत कम कर दूंगा, है ना। तो ट्रांजिएंट रीजन को हमने बहुत कम कर दिया। अब ट्रांजिएंट रीजन को जो हमने कम किया डेरिवेटिव कंट्रोलर के थ्रू, तो एरर तो अभी भी आ रही थी, एरर आ रही थी, तो हम गए पीडी कंट्रोलर के पास। पीडी कंट्रोलर में हमने ये पाया कि जो ट्रांसफर फंक्शन आ रहा था वो नॉन स्टैंडर्ड आ रहा था और एट द सेम टाइम हम लोगों ने आइडेंटिफाई किया कि इस केस में हम लगभग लगभग सारी चीज़ें अचीव कर पा रहे हैं। मतलब कि पीडी कंट्रोलर के केस में हमारा ट्रांजिएंट रीजन भी बहुत कम हो जा रहा है और स्टेडी स्टेट एरर को भी समहाउ हम लोग रिड्यूस करवा पा रहे हैं, है ना। फिर उसके बाद फीडबैक डेरिवेटिव कंट्रोलर पे गए, इसका जो ट्रांसफर फंक्शन आता था वो एक स्टैंडर्ड ट्रांसफर फंक्शन आता था जिसमें ओमेगा एन तो कांस्टेंट रहता था, जीटा बढ़ जाता था। अब इस पे कैसे, कैसे कमेंट्स आपको देने, वो कमेंट्स ऑलरेडी टेबल में अपने पास लिखे हुए हैं, ये देखो टेबल में। तो इसका कमेंट टेबल के हिसाब से हम लोग दे देंगे लास्ट वाले का, कि राइज टाइम बढ़ जाएगा, ये कम हो जाएगा, ये कम, ये कम, ये लेफ्ट शिफ्ट हो जाएगा एंड सो ऑन। बताइए आगे सारी बात समझ में सबको? तो इसी के साथ आपका ये MAHA REVISION होता है फिनिश्ड, ठीक है, MAHA REVISION होता है फिनिश्ड। मेरे ख्याल से मैंने सारी इंपॉर्टेंट बातें इसमें इंक्लूड करने की कोशिश की, जितनी बातें। अच्छा एक क्वेश्चन जाते आते कर लो, ये gate का ही क्वेश्चन आई थिंक। हम्म, बताओ क्या आंसर करेक्ट होना चाहिए। Which of the following statement is are correct? अभी अभी आपको पूरी कहानी सुनाई मैंने। पोलर प्लॉट के लिए क्रैश कोर्स जाके देख लो। पोलर कोई प्लॉटिंग, अ, आपको नहीं सिखाई जा सकती, अ, MAHA REVISION में, ठीक है। अगर आप 8-9 घंटे में पूरा कंट्रोल पढ़ना चाहते हो तो ऑब्वियसली प्लॉटिंग के लिए आपको जाना पड़ेगा, अ, देखने के लिए क्रैश कोर्स। क्रैश कोर्स में देख लो, वहाँ पे पूरी प्लॉटिंग सिखा रखी है, ओके। इस आर पूछा भाई, एक से ज़्यादा ऑप्शन करेक्ट हो सकते हैं। आओ ज़रा देखते हैं, देखो ज़रा पहला option, first option, first option पे आइए। देखिए क्या फर्स्ट ऑप्शन में PI controller improve steady state response, बिल्कुल सही बात है, मतलब स्टेडी स्टेट एरर को रिड्यूस करता है ना ये, ठीक है। PD controller improves transient response, बिल्कुल सही बात है। PI controller improves transient response, नहीं। PD controller improve steady state response, है ना, करता है PD controller steady state response को इंप्रूव, बट जीरो नहीं कर पाता ना, पीआई तो जीरो ही कर देता है, खत्म कर देता है। वैसे ही पीडी कंट्रोलर ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स को ठीक ठाक इंप्रूव कर देता है, ओके। चलो इसी के साथ आज का सेशन खत्म करते हैं। नेट 500 पेजेस थे हमारे इस MAHA REVISION में। आई होप आपको सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अच्छी तरीके से याद आ गए। किसी को अगर प्लॉटिंग में जैसे रूट लोकस कैसे प्लॉट करना है, अ, पोलर प्लॉट कैसे प्लॉट करना है, नाइक्विस्ट प्लॉट, तो भाई उसके लिए आप एक बार क्रैश कोर्स को जाके गो थ्रू कर लीजिए, ठीक है। Thank you so much everyone for attending this session. और MAHA REVISION में और भी सब्जेक्ट आते रहेंगे। आई होप आप सभी लोग सारे सेशंस अटेंड करेंगे और उसके साथ साथ एक अच्छी रैंक लेके आएँगे। Thank you so much.